डिस्क्लेमर, यह वीडियो केवल शिक्षा के उद्देश्य से बनाया गया है, कोई व्यावसायिक लक्ष्य या कोई कॉपीराइट उद्देश्य नहीं है। निवेदन, सभी श्रोताओं से निवेदन है कि इन ऑडियो बुक को बनाने में बहुत समय लगता है, ये दिनों या हफ्तों की मेहनत होती है, इसलिए कृपया मेरे चैनल ऑडियो बुक मॉल एवं Audiobook Godown को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। आपको यहाँ ऑडियो बुक पसंद आई तो लाइक जरूर करें। छह crore ka murda. Vimal इकतीस। surendra mohan pathak। दिल्ली के अंडरवर्ल्ड के महंतों को विमल की वार्निंग थी कि उन्होंने कभी ड्रग्स के कारोबार में हाथ डालने की कोशिश की तो उन्हें खबर भी नहीं लगेगी कि मौत का निवाला बन चुके होंगे। लेकिन यारमारी और वादा खिलाफी के आदि वे लोग विदेशी बड़े सौदागरों की शह पाकर शेर हो गए और अपनी मनमानी पर उतर आए। मरने का खौफ खाना तो दूर, मारने की ऐसी तैयारी करने लगे जिसमें उन्हें अपनी कामयाबी निश्चित दिखाई देने लगी। पूर्वाभास। हजार हाथ के अंत में मायाराम बावा की विमल के खिलाफ हाल दुहाई नक्कार खाने में तूती की आवाज बन के रह जाती है। बावजूद अपना कत्ल और सशस्त्र डकैती का अपराध कबूल करने के वो पुलिस को ये विश्वास नहीं दिला पाता कि दिल्ली में अरविंद कौल के नाम से जाना जाने वाला सफेदपोश बाबू मशहूर इश्तिहारी मुजरिम सरदार सुरेंद्र सिंह सोहल था। यूं दिल्ली पुलिस के चंगुल में फंसने से बाल बाल बचे विमल को उसके खास दोस्त और सीबीआई के एंटी टेररिस्ट स्क्वाड के उच्चाधिकारी योगेश पांडे की संजीदा राय ये होती है कि वो फौरन से पेशतर दिल्ली से कूच कर जाए, क्योंकि मायाराम बाबा चुप नहीं होने वाला था और अगर आज नहीं आया था तो कल पुलिस को उसकी बातों पर यकीन आ सकता था। विमल योगेश पांडे की राय पर अमल करता है। वो मॉडल टाउन वाली कोठी बमय सामान खड़े पैर बेच देता है। सुमन वर्मा को वापस गोल मार्केट की कोविल हाउसिंग सोसाइटी में स्थित उसके फ्लैट में भेज देता है। अपने चार मास के दुधमुहे बच्चे सूरज को सुमन के पास छोड़ता है और नीलम की जिद पर उसे साथ लेकर मुंबई के लिए रवाना हो जाता है। एयरपोर्ट पर विमल को सुमन से फोन पर वार्निंग मिलती है कि पुलिस फिर उसकी फिराक में सुमन तक पहुंच गई थी, लिहाजा वो जितनी जल्दी हो सके दिल्ली से निकल जाए। एयरपोर्ट पर ही डाक के जरिए उसे इरफान की वार्निंग मिलती है कि उसकी मुंबई से संक्षिप्त सी गैरहाजिरी में होटल सीव्यू पर ओरिएंटल होटल्स एंड रिजॉर्ट्स नामक कंपनी ने, जो स्वयं को होटल का मालिक बताती थी, होटल।
को मुकम्मल तौर से खाली कराकर उस पर अपना कब्जा कर लिया था और कंपनी के भूतपूर्व सिपहसालार और होटल के वर्तमान सिक्योरिटी ऑफिसर श्याम डोंगरे का यूँ कत्ल हो गया था कि कत्ल साफ साफ गैंग किलिंग जान पड़ता था। लिहाजा हो सके तो वो वक्ती तौर पर मुंबई में कदम रखने से परहेज करे। विमल इरफान की वार्निंग को नजरअंदाज करके मुंबई का प्लेन पकड़ लेता है। कंपनी का पतन अमरीकी माफिया के एशियन एम्पायर के चीफ कंट्रोलर रिकियो फिगुएरा को मुंबई अंडरवर्ल्ड के हालात में दखलंदाज होने के लिए मजबूर वर्टिकल बार करता है। वो दुबई के भाई से काठमांडू में मीटिंग करता है। वो भाई को हुक्म देता है कि वो दिल्ली में गुरबख्श लाल की जगह लेने के लिए वहां के लोकल दादा लेखमूल झामनानी को तैयार करे और मुंबई में या तो सोहल को गजरे की जगह कंपनी का सरगना बनने के लिए मनाए या उसकी हस्ती मिटा दे। वर्टिकल बार। पहाड़गंज थाने वाले अरविंद कौल को छोड़ चुकने के बाद महसूस करते हैं कि वे उसके साथ आए योगेश पांडे और उसकी हिमायत में थाने पहुंचे उसके एम्प्लॉयर शिवशंकर शुक्ला का कुछ ज्यादा ही रौब खा गए थे। लिहाजा वो नए सिरे से खामोशी से कौल की तफ्तीश में लगते हैं तो सब इंस्पेक्टर जनकराज को मालूम होता है कि कौल घर और दफ्तर से गायब था, उसकी बीवी नीलम का कहीं पता नहीं था और सुमन वर्मा नाम की कुमारी लड़की के पास एक चार महीने का बच्चा था जो कि कौल और नीलम की औलाद हो सकता था। इस बात से बेखबर कि नीलम विमल के साथ मुंबई चली गई थी, वो इस उम्मीद में सुमन की निगरानी शुरू करा देता है कि देर सबेर मां बच्चे के पास लौट के आएगी, वो नीलम को गिरफ्तार कर लेंगे और फिर उसी से कबूलवाएंगे कि कौल कहाँ गायब हो गया था। उंगलियों के निशानों के एक लंबे जंजाल के बाद जनकराज ये स्थापित करने में कामयाब हो जाता है कि कौल वास्तव में सोहल था और मायाराम ने उसकी बाबत तो कुछ भी कहा था, बिल्कुल सच कहा था। तब कौल की बाबत शुक्ला से सवाल किया जाता है तो वो कहता है कि कौल उसकी नौकरी छोड़कर वापस सोपोर चला गया था। उसे बताया जाता है कि कौल सोपोर नहीं मुंबई गया था तो शुक्ला इस बाबत अनभिज्ञता जाहिर करता है। विमल और नीलम मुंबई पहुंचते हैं तो एयरपोर्ट पर मुस्लिम वेशभूषा अख्तियार करके अताउल्लाह खान नाम के शारजाह के अन्य मुसाफिर और उसके एयरपोर्ट पर उसे लेने आए उसके बेटे मोहसिन खान की मदद से निर्विघ्न एयरपोर्ट से निकलते हैं और मालाबार हिल पर स्थित एक लोकल इंडस्ट्रियलिस्ट शेषनारायण लोहिया की शरण में पहुंचते हैं।
पहले ही विमल की इरफान और विक्टर से मुलाकात हो चुकी होती है, जो कि इस बात की तस्दीक करते हैं कि एयरपोर्ट पर कुछ लोग उसकी निगरानी के लिए मौजूद थे जो कि उसके मुस्लिम बहुरूप में उसे पहचान नहीं पाए थे। इरफान से उसे मालूम होता है कि जो कंपनी होटल सीव्यू पर काबिज हुई बैठी थी, उसका मैनेजिंग डायरेक्टर महेश दांडेकर एक हल्का जरायम पेशा आदमी था जो कि गजरे की मौत के बाद कंपनी की उजड़ी गद्दी पर काबिज होने के सपने देख रहा था और उसने खुद या भाई की शह पर श्याम डोंगरे का कत्ल करवाया हो सकता था। विमल लोहिया से ओरिएंटल होटल्स एंड रिजॉर्ट्स नामक कंपनी की बाबत, उसके निज़ाम की बाबत और उसके एमडी महेश दांडेकर की बाबत जानकारी हासिल करता है। वो लोहिया को बताता है कि अपने किसी व्यक्तिगत लाभ के लिए वो खुद भी होटल सीव्यू पर कंपनी पर नहीं काबिज होने का तमन्नाई था और ऐसा वो राजा गजेंद्र सिंह नामक एक नई शख्सियत को सामने लाकर करना चाहता था। लोहिया उसकी अपने दोस्त और ओरिएंटल के एक डायरेक्टर राजेश जठार से मुलाकात कराता है, जो कि उसे ओरिएंटल एमडी महेश दांडेकर और ओरिएंटल के होटल सीव्यू की बाबत आइंदा इरादों से ताल्लुक रखती बहुत मार्के की बातें तो बताता ही है, उसकी आइंदा होने वाली बोर्ड मीटिंग के बारे में भी बताता है, जहां कि विमल राजा गजेंद्र सिंह के प्रतिनिधि के तौर पर जाने का फैसला करता है। दिल्ली में तुगलकाबाद के खंडहरों में दिल्ली के दादाओं की बिरादरी की यानी कि झामनानी, पवित्र सिंह, भोगीलाल और ब्रजवासी की मीटिंग होती है, जहां झामनानी उन्हें बताता है कि दुबई से भाई का और सिंगापुर से रिकियो फिगुएरा का हुक्म था कि वो दिल्ली में हेरोइन के उस व्यापार को अपने हाथ में लें जो कि सोहल के हाथों गुरबख्शलाल की मौत के बाद से ठप पड़ा था। यानी कि वो सोहल की इस धमकी का मुकाबला करने के लिए कमर कसें कि अगर उन्होंने हेरोइन के धंधे में हाथ डालने की जुर्रत की तो वो सबको मार गिराएगा। झामनानी बिरादरी का सरगना बन के सोहल के खिलाफ ये स्ट्रेटेजी तैयार करता है कि जैसे सोहल अपने दुश्मनों को नंगा करके मारता था, वैसे ही वो भी सोहल को नंगा करके मारें। यानी कि वो उसके दिल्ली और मुंबई में उपलब्ध तमाम हिमायतियों की शिनाख्त करें और बारी बारी सबका कत्ल कर दें। यूं सोहल जब तन्हा रह जाएगा तो उसको मार गिराना मामूली बात होगी। झामनानी बताता है कि सोहल के तमाम हिमायतियों की उन्हें शिनाख्त मायाराम बावा नाम का वो शख्स करा सकता था जो कि।
पहाड़गंज थाने के लाकअप में बंद था और सोहल का जानी दुश्मन था क्योंकि उसी की वजह से वो गिरफ्तार था, लेकिन अब वो आगे पंजाब पुलिस को सौंपा जाने वाला था क्योंकि उन्हें मायाराम की बतौर इश्तिहारी मुजरिम तलाश थी। बिरादरी में फैसला होता है कि मायाराम को तब पंजाब पुलिस के चंगुल से छुड़ा लिया जाए जबकि वो जेल वैन में बंद करके दिल्ली से अमृतसर ले जाया जा रहा होगा। मायाराम सोहल की बाबत मालूमात की खान था और वो तमाम मालूमात सोहल की लाश गिराने के सिलसिले में उनके खूब काम आ सकती थी। लिहाजा दिल्ली की अंडरवर्ल्ड बिरादरी हेरोइन का व्यापार फिर खड़ा करने के लिए और सोहल का मुकाबला करने के लिए मुकम्मल तौर से तैयार थी। मुंबई में विमल इरफान, विक्टर और तालातोड़ आकरे के साथ होटल की खुफिया सुरंग के रास्ते रात को चोरों की तरह होटल में दाखिल होता है और वहां से गजरे का पासपोर्ट, जिस पर कि गजरे के हस्ताक्षरों का नमूना था, और वो शेयर सर्टिफिकेट जो कि गजरे को ओरिएंटल के 20 प्रतिशत शेयरों का मालिक बताता था, चोरी करता है। उन दोनों चीजों के साथ वो अपने पूर्व परिचित मास्टर फोर्जर दरबारी लाल के पास नागपाड़ा पहुंचता है। दरबारी लाल शेयर सर्टिफिकेट पर गजरे के नकली दस्तखत बनाकर ये स्थापित करने में विमल की मदद करता है कि गजरे ने काठमांडू में वो शेयर राजा गजेंद्र सिंह नाम के अनिवासी भारतीय को कैश पेमेंट के बदले में बेच दिए थे और वो पेमेंट गजरे ने वहां के ज्यूरिच ट्रेड बैंक में अपने नाम जमा करा दी थी। गजरे के हस्ताक्षरों के अंतर्गत वो कैश पेमेंट की एक नकली रसीद भी तैयार कराता है। विमल उससे राजा गजेंद्र सिंह का जाली पासपोर्ट तैयार करवाता है और साथ में कुछ ऐसे कागजात भी तैयार करवाता है जिससे ये स्थापित हो कि वो राजा साहब मूल रूप से पटियाले के थे, लेकिन नैरोबी में जा बसे थे तो नॉन रेजिडेंट इंडियन बन गए थे। वर्टिकल बार। इरफान से विमल को खबर लगती है कि कोई अंडरवर्ल्ड में फैला रहा था कि भाई उससे मिलना चाहता था। विमल उस बात को शह देता है तो धारावी में स्थित पास्कल के बार में उसकी मुलाकात भाई की जगह उसके खास आदमी और दाहिने हाथ छोटा अंजुम से होती है। छोटा अंजुम भाई के खास नुमाइंदे के तौर पर विमल की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाता है और कंपनी की खाली गद्दी पर काबिज होने की कोशिश करेगा। वो कंपनी के पिछले तीन आकाओं की तरह ही उसके हाथों मारा जाएगा। छोटा अंजुम उसे भाई की ताकत का, रिकियो फिगुएरा के जलाल का खौफ दिलाता है, लेकिन विमल पर उसका कोई असर नहीं होता। आखिरकार वो विमल के इनकार की सूरत में उसकी निश्चित मौत की तरफ इशारा करता है, लेकिन न वो विमल को भाई का तरफदार बनाने में कामयाब हो पाता है और न उसे उसकी किसी हौलनाक अंजाम से खौफजदा कर पाता है।
उल्टे विमल की ये घोषणा उसके छक्के छुड़ा देती है कि वक्त आने पर वो कंपनी के बड़े महंतों की तरह भाई और फिगुएरा को भी खत्म कर देगा, भले ही दोनों भारत से बाहर पाए जाते थे। छोटा अंजुम विमल से ये दरख्वास्त करके कि वो भाई से उसके मोबाइल फोन पर बात कर ले, उससे जुदा होता है। विमल विक्टर को उसके पीछे लगा देता है और इरफान को कहता है कि वो छोटा अंजुम के लोकल पते ठिकाने की खोज खबर निकाले। दिल्ली में झामनानी बिरादरी भाइयों को बताता है कि छह किलो प्योर हेरोइन की पहली खेप उनके लिए मुंबई पहुंच गई थी और अब कैसे उसे सेफ वहां से दिल्ली लाया जाना था। फिर वो सब सोहल के हिमायतियों का सर्वनाश करने की शुरुआत कुशवाहा से करने का फैसला करते हैं। वो लोटस क्लब पहुंचते हैं, जहां वो पहले कुशवाहा को समझाते हैं कि वो सोहल की चमचागिरी छोड़ दे और हेरोइन के नए शुरू होने जा रहे धंधे में उनके साथ शामिल हो जाए। कुशवाहा इनकार कर देता है तो ब्रजवासी उसे और उसके एक सहायक द्विवेदी को पॉइंट ब्लैक शूट कर देता है। एन उसी वक्त वहां पुलिस का एक सब इंस्पेक्टर पहुंच जाता है और दो कत्लों का चश्मदीद गवाह बन जाता है। बिरादरी भाई कनाट प्लेस थाने के एस एच ओ देवीलाल को लाखों की रिश्वत देकर उस दुश्वारी से निजात पाते हैं। पहाड़गंज थाने में एस एच ओ नसीब सिंह अपने ए सी पी प्राण सक्सेना को रिपोर्ट करता है कि वो निर्विवाद रूप से साबित कर सकता था कि गैलेक्सी का मुलाजिम अरविंद कौल वास्तव में सोहल था और उसका हिमायती और उसे थाने से छुड़ा ले जाने वाला सीबीआई का बड़ा साहब योगेश पांडे उस हकीकत से वाकिफ था। वे पांडे से मिलने उसके ऑफिस में पहुंचते हैं, उसके सामने अपनी खोज को सविस्तार बयान करते हैं और पांडे पर ढका छुपा इल्जाम लगाते हैं कि वो कौल की हकीकत से वाकिफ था और जानबूझकर एक खतरनाक इश्तिहारी मुजरिम का हिमायती बनने का अपराध कर रहा था। पांडे घबरा जाता है। वो उनसे थोड़ी देर की गैरहाजिरी की इजाजत मांगकर अपने बॉस जगदीप कनौजिया के पास जाता है, जो पहले तो तमाम किस्से को पांडेय की व्यक्तिगत समस्या बताकर उसकी कोई मदद करने से इनकार कर देता है, लेकिन जवाब में जब पांडे उसे धमकी के अंदाज में ये बताता है कि उसकी गिरफ्तारी से महकमे की ये पोल खुल सकती थी कि बादशाह अब्दुल मजीद दलवई नाम के।
टेररिस्ट आर्म्स स्मगलर और देश के दुश्मन को उन्होंने अपनी कोशिशों से गिरफ्तार नहीं किया था, बल्कि सोहल ने बादशाह को तश्तरी में सजाकर उसके हवाले किया था, जबकि उसकी गिरफ्तारी का यश खुद कनौजिया ने लूटा था तो कनौजिया उसको उस संकट से उबारने को तैयार हो जाता है। वो सीधे पुलिस कमिश्नर से बात करता है, जो आगे टेलीफोन पर ही एसीपी प्राण सक्सेना को झाड़ लगाता है और उसे फौरन हेडक्वार्टर अपने हुजूर में पेश होने का हुक्म देता है। नतीजा ये होता है कि थाने को हुक्म हो जाता है कि अरविंद कौल वाले केस को खामखाह तूल न दी जाए, उसे सोहल समझकर उसे तलाश करने में वक्त बर्बाद न किया जाए और योगेश पांडे के तो करीब भी न फटका जाए। वो काम वैसे भी मुमकिन नहीं रह जाता क्योंकि कनौजिया पांडेय को लंबी छुट्टी अप्लाई करके फौरन सपरिवार किसी अज्ञात स्थान के लिए रवाना हो जाने पर मजबूर कर देता है। लेकिन एसएचओ अपनी जाति जिद के तहत सुमन की निगरानी फिर भी इस उम्मीद में बरकरार रखता है कि आखिर कभी तो नीलम कौल वहां अपने बच्चे के पास लौटकर आएगी। मुंबई में विमल मेकअप में नीलम के साथ वो भी मर्दाना मेकअप किए विमल की सेक्रेटरी बनी होती है। ओरिएंटल की बोर्ड मीटिंग में पहुंचता है और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के सामने गजरे का 20 प्रतिशत का शेयर सर्टिफिकेट राजा गजेंद्र सिंह के नाम ट्रांसफर किए जाने के लिए पेश करता है। एमडी महेश दांडेकर उसकी सख्त मुखालफत करता है, लेकिन वो चेयरमैन रणदीवे को वैसी ही पुरजोर मुखालफत के कृपया मेरे चैनल ऑडियो बुक मॉल एवं ऑडियो बुक Godown को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। आपको यहाँ ऑडियो बुक पसंद आई तो लाइक ज़रूर करें। के लिए तैयार नहीं कर पाता। विमल वहां ये घोषणा भी करता है कि राजा साहब होटल को टेकओवर करके खुद चलाना चाहते थे और वो ही वो इकलौते शख्स थे जो मवालियों के अड्डे के तौर पर बदनाम हो चुके उस होटल की बिगड़ी साख संवार सके थे। वो इस मामले में राजा साहब को सिर्फ छह महीने आजमाने की फरमाइश करता है। चेयरमैन इस मुद्दे पर डायरेक्टर्स की वोटिंग कराने की बात कहता है। दांडेकर की सीधे पेश नहीं चलती तो वो चेयरमैन को गुपचुप में ये समझाने की कोशिश करता है कि राजा साहब का सेक्रेटरी वो कथित कॉल वास्तव में सोहल था, लेकिन इस मामले में वो किसी को भी आश्वस्त नहीं कर पाता। आखिरकार वोटिंग होती है।
लेकिन फैसला नहीं हो पाता क्योंकि वहां हाजिर दस डायरेक्टरों के पांच पांच वोट बंट जाते हैं और नतीजा टाई हो जाता है। नतीजतन विमल को अगले रोज फिर आने को कहा जाता है, जबकि डायरेक्टरों की बेहतर या बदतर हाजिरी में वोटिंग फिर होनी होती है। वर्टिकल बार। अपने हक में बोर्ड का फैसला न हो पाने में विमल को दांडेकर ही अड़गा दिखाई देता है, जो कि उसे साफ लगा था कि गजरे की तरह होटल पर और कंपनी के निज़ाम पर काबिज होने के सपने देख रहा था। दांडेकर के होते अगले रोज की वोटिंग में विमल को राजा गजेंद्र सिंह को होटल सौंप देने के प्रस्ताव का पिट जाना निश्चित दिखाई देता है। लिहाजा उसी रात को वो दांडेकर को यूं मार डालता है कि देखने पर और तफ्तीश पर भी उसकी मौत साफ साफ एक हादसा लगे। छोटा अंजुम के पीछे लगा विक्टर पता लगाता है कि वो दादा भाई नौरोजी रोड पर स्थित एक हाई क्लास वेश्यालय का रेगुलर क्लाइंट था, जहां कि वो हमेशा रात 11 बजे ही पहुंचता था और जहां वो वीआईपी ट्रीटमेंट पाता था। छोटा अंजुम को दांडेकर के हादसे की खबर लगती है, जिसे कि वो आगे भाई तक पहुंचाता है। उस हादसे के बाद मौका वारदात से थोड़ा परे ही सड़क से गुजरती एक टैक्सी में से विमल पर गोलियां बरसाई जाती हैं। विमल उस हमले से बाल बाल बचता है। वर्टिकल बार हमलावर भाग जाते हैं। पीछे विमल को जो बात हैरान करती है वो ये होती है कि हमलावर उसे उसके मेकअप में भी पहचानते थे। आधी रात को करनाल के पास बिरादरी भाइयों के आदमी उस जेल वैन पर घात लगाते हैं जिसमें बंद करके मायाराम को अमृतसर ले जाया जा रहा होता है। वो बड़ी कामयाबी से मायाराम को रिहा करा लेते हैं और उसे एक उजाड़ नामालूम जगह पर ले जाते हैं जहां की उसने आखिरकार झामनानी और बाकी बिरादरी भाइयों के रूबरू होना होता है। यहां तक की कहानी आपने दमन चक्र में पढ़ी। अब आगे। चैप्टर एक। मंगलवार 9 मई, मुंबई करनाल दिल्ली। सुबह सवेरे विमल ने काठमांडू में जूरिच ट्रेड बैंक के प्रेसिडेंट मारुति देवाल को उसके प्राइवेट नंबर पर टेलीफोन किया। तत्काल उत्तर मिला, गुड मॉर्निंग सर। विमल बोला, मैं कॉल बोल रहा। Very good morning mister Kaul, Deval का उत्तर मिला।
ओरिएंटल से कोई टेलीफोन कॉल आई, सर? हाँ, कल ही आ गई थी। कॉल करने वाला कोई महेश दांडेकर था जो कि अपने आप को ओरिएंटल का मैनेजिंग डायरेक्टर बताता था। मैंने उसे वो जवाब दे दिया था जो कि तुम चाहते थे कि उसे मिले। संतुष्ट हो गया था वो। संतुष्ट तो लगता था वो आवाज से, लेकिन संतुष्ट से ज्यादा हैरान लगता था। उम्मीद जो नहीं थी उसे करेक्ट जवाब मिलने की। हाँ। बहरहाल अपनी नामुराद जिंदगी में जितना हैरान उसने होना था वो हो चुका। क्या मतलब? मुंबई का कोई आज का अखबार देखिएगा, समझ जाएंगे। आई सी। देवाल साहब, आपने मेरी खातिर अपने बैंकिंग सिस्टम की गोपनीयता का नियम तोड़ा, इसके लिए मैं आपका तहेदिल से शुक्रगुजार हूं। That is not necessary. जिस शख्स ने मेरी जान बचाई हो, जिसने वक्त रहते मुझे अपना बैंक बचा लेने का मौका दिया हो, उसके लिए ये एक मामूली काम था जो मैंने किया। So rest assured you owe me nothing vertical bar. Thank you sir. ऐसा था विमल के व्यक्तित्व का जादू कि मारुति देवाल जैसा शख्स, जिसने अपने बैंकिंग सिस्टम की जगत प्रसिद्ध गोपनीयता बनाए रखने की खातिर अपनी दुल्हन बनी नौजवान बेटी की बलि देना कबूल कर लिया था, जिसने खुद बेशुमार ताड़नाएं सहकर अपनी जुबान खोलन कबूल नहीं किया था, जुबान न खोलने की जिद की वजह से जिसकी मौत निश्चित थी, वो स्वेच्छा से विमल की खातिर झूठ बोलने को तैयार हो गया था। वे विमल की वो ताकत थी जिससे कोई पार नहीं पा सकता था। दीन के हित में लड़ने वाले को हासिल ये वो खुदाई मदद थी जो पता नहीं कितने बिगड़े काम संवार देने की कुवत रखती थी। दाता, मैं निर्गुणियारे को गुणु नाही, आपे तरसु पयोई। उसने टेलीफोन डायरेक्टरी में राजेश जठार का नंबर तलाश करके उसके घर पर कॉल लगाई वर्टिकल बार। जठार से उसका संपर्क हुआ। लोहिया साहब के यहां से विमल बोल रहा हूं सर। विमल बोला, गुड मॉर्निंग। Good morning. जठार की आवाज आई, मैं तुम्हें ही याद कर रहा था। अच्छा, अभी अभी मैंने टाइम्स ऑफ इंडिया में दांडेकर के साथ हुए हादसे की खबर पढ़ी। मैंने भी पढ़ी। मुझे आपके एमडी साहब की बेवक्त की मौत का अफसोस है।
तुम्हारे लिए तो वो बड़े मौके की मौत साबित हुई। मेरे लिए? कौल के लिए? राजा साहब के लिए? जठार साहब, लगता है आप मुझे कोई गलत शख्स समझ रहे हैं। मैंने अर्ज किया था कि मैं विमल बोल रहा हूं। वर्टिकल बार। विमल, लोहिया साहब का फ्रेंड जो कि कल आपसे लोहिया साहब की कोठी पर मिला था। कोई भी बोलो भाई, लेकिन एक काम न करो। कौन सा काम? दाई से पेट छुपाने की कोशिश न करो। विमल के मुंह से बोल न फूटा। पेट ताड़ लिया आपने। फिर वो बोला, ताड़ भी लिया और टटोल भी लिया। अच्छा, लोहिया मेरा जिगरी दोस्त है, उसने मुझे सब बता दिया है। सब? हाँ सब। लेकिन खातिर जमा रखो, दाई भी अपनी है और पेट भी अपना है। मतलब? मैं लोहिया की ही कल की बात दोहराता हूं। तुम्हारी जुबान से निकली हर बात मेरे पास भी उतनी ही महफूज होगी जितनी कि लोहिया के पास। जैसे ये लोहिया की गारंटी थी, वैसे ही इसे मेरी भी गारंटी जानो। वो तो आपकी मेहरबानी है, लेकिन मैं पसंद करता अगर लोहिया साहब इस बाबत अपना मुंह न फाड़ते। अमूमन नहीं फाड़ते, लेकिन गिलास हाथ में हो तो गैरजिम्मेदार हो जाते हैं, खास तौर से अपनों के सामने और गैरों के सामने। गैरों की बात गैर जाने। आई सी। बहरहाल मैं कह रहा था कि तुम्हारे लिए तो दांडेकर की मौत बड़ी मौके की मौत साबित हुई। हो जाता है कभी कभार ऐसा। ऐसे नफे नुकसान चलते ही रहते हैं इस फानी दुनिया में। कुछ चलते रहते हैं, कुछ चलाए जाते हैं। जी क्या फरमाया? कुछ नहीं, यूं ही जरा लाउड थिंकिंग कर रहा था। फोन कैसे किया? ये जानने के लिए किया कि शायद आपको खबर हो कि आपके एमडी साहब की मौत की रू में क्या आज की बोर्ड मीटिंग होगी। अभी अभी चेयरमैन रणदीवे साहब को फोन करके यही सवाल मैंने उनसे किया था। उनका कहना था कि मीटिंग होगी और जरूर होगी। Good. He says the show must go on. Very good. तो अब मीटिंग में आपसे मुलाकात होगी। एक बात और फरमाइए, मोहसिन खान से कैसे वाकिफ हो? वो जो डायरेक्टर्स में से एक थे।
वही। किसने कहा मैं उनसे वाकिफ हूं? उसकी वोट देने की मर्जी नहीं थी। तुमने उसके कान में कोई खास फूंक मारी थी तो तभी उसने अपना हाथ उठाया था और खास उसी की वोट से दांडेकर का खेल बिगड़ा था। ऐसी मेहरबानी कोई किसी नावाकिफकार के लिए तो नहीं करता। करता है जनाब। क्यों नहीं करता? मिसाल कल आपने खुद अपनी आंखों से देखी थी। फिर भी जठार साहब, मोहसिन खान साहब आपके बिरादरी भाई हैं, आपके फेलो डायरेक्टर हैं, आप उन्हीं से क्यों नहीं पूछते कि उन्होंने ऐसा क्यों किया था? मैंने पूछा था। क्या जवाब मिला था? कोई जवाब नहीं मिला था। He was not willing to talk on this subject. That's too bad. Lohia से कब से यारी है? क्यों पूछ रहे हैं? कल वो तुम्हें अपना खास दोस्त बता रहा था। लोहिया से मेरा बड़ा पुराना परिचय है। मैं उसके तमाम खास दोस्तों को जानता हूं, लेकिन तुम्हें नहीं जानता था। ऐसा क्यों? इत्तफाक की बात है। फिर भी वर्टिकल बार। आप कहते हैं कि लोहिया साहब ने मेरे बारे में आपको सब बता दिया। क्या सब में ये बात शामिल नहीं है कि मेरी उनसे कब से यारी है? नहीं शामिल है। तभी तो तुमसे सवाल कर रहा हूं। Sir, may I offer a word to the wise? Yes. Sometimes ignorance is bliss. कई बार अज्ञान ही वरदान होता है। जठार खामोश रहा। वर्टिकल बार। कल लोहिया साहब ने मुझे अपना दोस्त नहीं, अजीज भी कहा था। अब जब तक वो अपने इस अजीज से आजिज नहीं आ जाते, तब तक तो आप इस नाचीज की तरफ नजर इनायत ही रखें, मेहरबानी होगी। Mister Kaul, I mean Vimal. Sir, you are a very mysterious person. Nothing like that sir. बहुत गहरी शख्सियत पाई है तुमने। तुम्हारी शख्सियत के जिस पहलू पर भी मैं नजर डालता हूं, मुझे पर्दे ही पर्दे दिखाई देते हैं। दो चार मुलाकात और होने दीजिए जनाब, तमाम पर्दे उड़ जाएंगे। देखेंगे। संबंध विच्छेद हो गया।
विमल ने भी रिसीवर वापस क्रेडल पर रखा। तो नीलम बोली, मीटिंग होगी? हाँ। विमल बोली, बड़ा थिएट्रिकल मिजाज पाया जान पड़ता है चेयरमैन साहब ने। कहते हैं show must go on. Vertical bar vertical bar. हिंदुस्तानी में इसका क्या मतलब हुआ? वही जो बोला। मीटिंग होगी। हम सीधे वहीं पहुंचेंगे या कहीं और का भी प्रोग्राम है? और कोई प्रोग्राम नहीं। और सीधे हम नहीं पहुंचेंगे, मैं पहुंचूंगा। क्या मतलब? आज तू मेरे साथ नहीं जाएगी। आज मैं अकेला जाऊंगा। ये नहीं हो सकता। हो सकता है। होगा। होना जरूरी है। क्यों जरूरी है? तुझे नहीं पता क्यों? कृपया मेरे चैनल ऑडियोबुक मॉल एवं Audiobook Godown को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। आपको यहाँ ऑडियोबुक पसंद आई तो लाइक ज़रूर करें। ज़रूरी है। कल वो पुलिस वाले मेरिन ड्राइव पर हमारी तलाशी लेने का ख्याल न छोड़ देते तो जानती है न कि क्या होता। क्या होता? उन्हें पता चल जाता कि तू मर्द नहीं, औरत है। चला तो नहीं। अब ये ढीठो जैसी बातें तो तू मेरे से कर नहीं तू। सरदार जी जिन्नू रब रखे, ओनू कौन चखे। बातें न बना और बात का मर्म समझ। बिना इन बातों का हवाला दिए बात का मतलब समझ की क्लब उनतीस तू मेरे साथ गई थी, उस मवाली घोरपड़े की फिराक में कमाठीपुरे मेरे साथ गई थी, ज्ञान प्रकाश डोगरा का बोलो राम करने के अभियान में तू मेरे साथ थी, वगैरह। नीलम, उन दिनों तेरा साथ मेरे लिए इसलिए जरूरी था क्योंकि तब तेरे सिवाय मेरा कोई साथ नहीं था, कोई मददगार नहीं था। तब मैं एक तन्हा आदमी था जिसकी निगाह में तेरी कैसी भी मदद की कोई अहमियत थी। वाहे गुरु की कृपा से आज हालात वैसे नहीं हैं। आज न मैं तन्हा हूं और न बेयारो मददगार हूं। इसलिए पहले की तरह तेरा मेरे साथ कंधे से कंधा मिलाकर काम करना अब कतई जरूरी नहीं। अरे सरदार जी, एक से दो सदा भले होते हैं।
होते हैं, लेकिन जब दूसरा मर्द बनी जनानी हो तो भले नहीं होते। तो मुसीबत का बायस होते हैं। तो आ बैल मुझे मार जैसी हालत पैदा करते हैं। तुम खाम खाह बात का बतंगड़ बना रहे हो। नहीं, मैं एक सही और जायज़ बात कह रहा हूँ। मैं अब तुम्हारी परछाई हूँ। मैं नहीं टलने वाली। अरे खर दिमाग, तेरा क्या काम है? मेरी दुश्वारियाँ कम करना या उन्हें बढ़ाना? कम करना वर्टिकल बार बल्कि खत्म करना। तो करती क्यों नहीं? कर तो रही हूँ। नहीं कर रही। सदा मेरे साथ चिपके रहने की अपनी जिद छोड़ेगी तो करेगी। सरदार जी, मैं नहीं। अच्छा चल ऐसा करते हैं। जहाँ तेरे लिए बहुरूप की जरूरत नहीं होगी, जहाँ तुझे गूँगी करार देना जरूरी नहीं होगा, जहाँ तू मेरे साथ जैसी है वैसी जा सकेगी, वहाँ मैं तुझे साथ लेकर जाऊंगा। आज के बाद ऐसे ही सही। आज के बाद क्यों? आज क्यों नहीं? अब मुझे कुछ सोचने का, फैसला करने का मौका भी दोगे या नहीं? उन रुड़जाने बोर्ड वालों को 24 घंटों की मियाद मिल सकती है कोई फैसला करने के लिए। मुझे नहीं मिल सकती। यानी कि आज तो तू मेरे साथ चले ही चले। तू? हाँ, कल की तरह ही सूट पहन के और दाढ़ी मूछ लगा के। याद है कल वो पुलिस वाला हमें देख के क्या कह रहा था? क्या कह रहा था? भी कह रहा था हम सगे भाई लगते थे। मील से देखने पर। तू मेरा भाई बनना चाहती है? क्या हर्ज है? मर्द तो तू है नहीं, तू तो औरत है, यानी कि बहन। दुर्फिटे मुंह। नीलम उसकी पीठ पर एक धौल जमाती हुई बोली। विमल हंसा। अब दिल्ली फोन करो ताकि मुझे अपने सूरज की कोई खबर मिल सके। सहमति में सिर हिलाता विमल वो पीपी नंबर डायल करने लगा जो कि उसे एयरपोर्ट पर फोन करके सुमन ने दिया था। चारों बिरादरी भाई एक उजाड़ फार्म के उससे भी उजाड़ फार्म हाउस में जमा थे। वहीं वो आदमी भी जमा थे जिन्होंने कि पिछली रात मायाराम को पुलिस के चंगुल से छुड़ाया था। वो फार्म जीटी रोड से कई मील हटके था और जो करीबी कदरन बसी हुई जगह थी वो कुंजपुरा नाम का मुट्ठी भर लोगों का गांव था।
मायाराम की हथकड़ियां बेड़ियां खोली जा चुकी थीं, उसे काफी आराम का मौका दिया जा चुका था और वो नाश्ते पानी से भी नवाजा जा चुका था, जबकि एक एयर कंडीशन्ड फोर्ड एस्कॉर्ट पर सवार होकर बिरादरी भाई वहां पहुंचे थे। पिछली रात की अफरा-तफरी में उसकी बैसाखियां पीछे छूट गई थीं, लेकिन उसके मुक्तिदाता ने उसे आश्वासन दिया था कि बहुत जल्द उसके लिए नई बैसाखियों का इंतजाम कर दिया जाएगा। मुक्तिदाता से कथित नए कैदी से, जिसने अपना नाम टोकस बताया था, मायाराम कई बार सवाल कर चुका था कि वो कौन था और क्यों उसने उसे पुलिस कस्टडी से रिहा कराने का इतना जोखिम भरा काम किया था। हर बार उसे एक ही जवाब मिला था, साहब लोग आकर बताएंगे। बहरहाल साहब लोग जो कोई भी थे, उसके लिए वो संकटमोचन थे, मुश्किल कुशा थे। आखिरकार साहब लोग वहां पहुंचे थे। उनको देखते ही मायाराम पर उनका रौब गालिब हो गया था। उनके सम्मान में उसने उठ के खड़ा होने की कोशिश की थी, लेकिन सफेद दाढ़ी वाले सरदार जी ने उसे वापस उसकी चारपाई पर बिठा दिया था। खेचल नहीं मायारामा, खेचल नहीं। पवित्र सिंह आश्वासनपूर्ण स्वर में बोला, अब हम सब एक हैं। हम सब। वर्टिकल बार। हाँ, मैं पवित्र सिंह, ये झामनानी, ये भोगीलाल और ये ब्रजवासी। वड़ी अब तू ये समझ, झामनानी बोला, कि हम पांच पांच उंगलियां हैं जो कि इकट्ठी होके घूंसा बनेंगी तो सोहल की खोपड़ी से उसका मगज निकाल देंगी। सोहल? मायाराम सकपकाया, आप लोग सोहल को जानते हैं? वड़ी सोहल को तो जानते ही हैं, उसको भी जानते हैं जिसको तू सोहल बोला। कौल? ब्रजवासी बोला, कौल की बात कर रहा है सिंधी भाई। ओह, मायाराम के मुंह से निकला। मायारामा, पवित्र सिंह बोला, आज की तारीख में तू सोल का सताया हुआ है। ठीक, बहुत ठीक सरदार जी। सताया क्या हुआ हूं, उसका मारा हुआ हूं। सीधा फांसी के फंदे का रुख था, जबकि आप लोगों ने मुझे छुड़ाया। मैं किन अल्फाज में आपका शुक्रिया अदा करूं? शुक्रिया कादा कमलिया। ओए, हम तेरे काम आए हैं, तू हमारे काम आएगा, हिसाब बराबर हो जाएगा। एक हाथ दूसरे हाथ को धोवे है जी। भोगीलाल बोला। देखा। ब्रजवासी बोला, कितनी अक्ल की बात की अपने लाला ने। मैं आप लोगों के किस काम आ सकता हूं? मायाराम बोला। बता भाई सिंधी भाई।
वड़ी साई वो कर्मा मारा सोहल तेरा दुश्मन है ना? झामनानी बोला। बिल्कुल है जी, मायाराम बोला, जो उसने हाल ही में मेरे साथ किया है, उसके बाद तो घोर शत्रु है मेरा वो माईवा सोहल। साढ़ा वी पवित्र सिंह बोला। वड़ी तू जानता है न नी कि एक ही जने के दो दुश्मन दोस्त होते हैं? वो तो है। वड़ी तो हम दोस्त हुए न जी। यूं तो हुए मालको। तेरा साई जीवे। अब तेरी एक खास खूबी ये सुनने में आई है कि तू सोहल की नस नस से वाकिफ है। वड़ी सुना है कि पूरे दस महीने उसके पीछे लगे रहकर तूने सोहल की मुकम्मल क्रिमिनल लाइफ को सीन टू सीन रिकंस्ट्रक्ट किया था। वड़ी ये बात सच है नी? है तो सही। मालको दस महीने की अनथक मेहनत से मैंने सोहल के कारनामों का मनका मनका चुनकर उन्हें एक धागे में पिरोया था। वड़ी दोहरा तो सही कि क्या चुना और क्या पिरोया। सुनिए, इतना तो उससे अमृतसर में हुई मुलाकात से पहले ही मुझे मालूम था कि पहले वो इलाहाबाद में एरिक जॉनसन नाम की एक फर्म में अकाउंटेंट की नौकरी करता था, जहां की गबन के इल्ज़ाम में उसे दो साल की सजा हुई थी, लेकिन वो जेल तोड़ के भाग गया था। फिर दाढ़ी मूछ और केश कटा के मुंबई पहुंच गया था, जहां कि उसने विमल कुमार खन्ना बनकर सर गोकुलदास के यहाँ नौकरी की थी और जहां उसने लेडी शांता गोकुलदास का कत्ल किया था और उसका कीमती मोतियों का हार लेकर फरार हो गया था। मुंबई से भागकर वो मद्रास पहुंचा, जहां गिरीश माथुर बनकर और कुछ लोकल बदमाशों के साथ मिलकर उसने अन्ना स्टेडियम से सत्तर लाख रुपए की रकम लूटी। मद्रास से दिल्ली पहुंचा, जहां बनवारी लाल बन के तांगा चलाने लगा और एक बैंक वैन रॉबरी में शामिल हुआ। अपने साथियों की दगाबाजी से गिरफ्तार हुआ, लेकिन पता नहीं कैसे तिहाड़ जेल से निकलने में कामयाब हो गया। अमृतसर पहुंचा तो इत्तफाक से मेरे से टकरा गया और मैंने उसे पहचान लिया कि वो सोहल था। वहां भारत बैंक की पैंसठ लाख की डकैती में मेरा साथी बना। मुझे अधमरा करके अपनी तरफ से मुझे पुलिस के रहमोकरम पर छोड़कर खुद भाग के गोवा पहुंच गया, जहां पणजी में कैलाश मल्होत्रा बनकर लोकल गैंगस्टर्स में खिचड़ी में घी की तरह जा मिला और मुंबई के मशहूर स्मगलर बिशंभरदास नारंग, उसके सहायक रंजीत चौगुले और वहां के सोनवलकर नाम के एक पुलिस इंस्पेक्टर का कत्ल किया। वहां से भागकर जयपुर पहुंचा, जहां बसंत कुमार मोटर मैकेनिक बनकर बीकानेर बैंक की वैन लूटी। जयपुर से आगरा पहुंचा, जहां रत्नाकर स्टील मिल की पे रोल वाली बख्तरबंद गाड़ी लूटी। आगरे से भागा तो।
राजनगर पहुँच गया, जहाँ नितिन मेहता बनकर सिडनी फोस्टर नाम के अमरीकी डिप्लोमेट का फिरौती की रकम के लिए अपहरण किया। उसके बाद वापस मुंबई पहुँचा और एक लंबे अरसे तक वहीं डेरा जमाए रहा। मुंबई में तब राज बहादुर बखिया नाम के सुपर अंडरवर्ल्ड बॉस का बोलबाला था, जिसकी क्रिमिनल ऑर्गेनाइजेशन कंपनी के नाम से जानी जाती थी और मुंबई का होटल सीव्यू जिसका हेडक्वार्टर था। वहाँ पता नहीं किस बात पर उसकी बखिया से ठन गई। नतीजतन उसने बखिया के नाम रोड्रिगुएज, ज्ञान प्रकाश डोगरा, शिवाजीराव पालकीवाला, कांति देसाई, मोटलानी, दंडवते, मोहम्मद सुलेमान, शांतिलाल और जोजो जैसे बड़े ओहदेदार मार गिराए और रतनलाल जोशी, अमीरजादा आफ्ताब खान और मैक्सवेल परेरा नाम के तीन और बड़े ओहदेदारों की मौत की वजह बना। इसके अलावा कंपनी के और भी कई आदमी मार गिराए और कई ठिकानों पर हमला किया। उसने बखिया की कायनात तो उजाड़ी ही, आखिर में बखिया का भी काम तमाम कर। तीस। कृपया मेरे चैनल ऑडियो बुक मॉल एवं ऑडियो बुक Godown को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। आपको यहाँ ऑडियो बुक पसंद आई तो लाइक ज़रूर करें। दिया। वड़ी अकेले ने किया, नी। तब कुछ लोकल स्मगलर और गैंगस्टर्स उसका रौब खाकर उसके हिमायती बन गए थे, लेकिन मोटे तौर पर उसने जो कुछ किया था, अकेले ही किया था। झूलेलाल। फिर उसने मुंबई में ही आलमगीर म्यूजियम से बेशकीमती फ्रांसीसी पेंटिंगें चुराई। जौहरी बाजार में प्रीमियर वाल्ट सर्विस का अभेद्य वाल्ट खोल तो लिया, लेकिन किसी वजह से लूट न सका। उसकी जगह वहीं बनी सुनारों की मार्केट लूट ली। तब तक कंपनी की गद्दी पर बखिया का एक लेफ्टिनेंट इकबाल सिंह काबिज हो चुका था। उसने इकबाल सिंह के खिलाफ कंपनी के दुश्मन इब्राहिम कालिया से जुगलबंदी की और स्वैन नेक पॉइंट के नाम से जाने जाने वाले जजीरे पर आबाद कंपनी के बराबर के पार्टनर बादशाह अब्दुल मजीद दलवई का कैसीनो लूटा। उस दौरान उसने जो बड़ा करतब किया था, वो ये था कि उसने अपने चेहरे पर प्लास्टिक सर्जरी करा ली थी जिससे कि उसकी सूरत ही नहीं, आवाज़ भी बदल गई थी।
वड़ी आवाज भी बोला नी? हाँ। वड़ी कमाल है नी। उसके बाद उसके बाद कुछ अरसे के लिए वो मुंबई से गायब हो गया। फिर जैसे एकाएक गायब हुआ, वैसे ही एकाएक वापस मुंबई पहुंच गया। उसी दौरान कंपनी के सुपर बॉस और बखिया का वारिस बना इकबाल सिंह भी अपनी बीवी लवलीन समेत कहीं गायब हो गया था और उसकी जगह कंपनी का तब का दूसरे नंबर का ओहदेदार व्यास शंकर गजरे कंपनी की गद्दी पर काबिज हो गया था। गजरे के निज़ाम में सोहल ने कंपनी का समूल नाश कर देने का ऐलान किया और अपना अगला वार मुंबई से 300 किलोमीटर दूर स्थित गजविलास फोर्ट पर किया, जहां की डिस्टिलरी की ओट में कंपनी की हेरोइन बनाने की फैक्ट्री चलती थी। डिस्टिलरी के अकाउंटेंट सुबीर बापट और एक भूतपूर्व कर्मचारी विनोद शिंदे के साथ मिलकर वहां से 20 crore रुपया लूटा और कंपनी के तब के सुपर बॉस को उसने रूबरू होकर अल्टीमेटम दिया कि वो उसके समेत कंपनी के तमाम ओहदेदारों को खत्म कर देगा। अपने अल्टीमेटम पर उसने खरा उतर कर दिखाया और यूं कंपनी के जिन टॉप के ओहदेदारों का खात्मा किया, वो थे दशरथ किलेकर, भाई सावंत, रशीद पावले, कावस बिलीमोरिया, किशोर पिंगले और आखिर में खुद व्यास शंकर गजरे। आज की तारीख में कंपनी का मुकम्मल सर्वनाश हो चुका है। वड़ी अकेले सोहल के किए नी? मोटे तौर पर जो किया उसी ने किया, अलबत्ता कोई छोटी मोटी मदद उसे हर जगह हमेशा हासिल होती थी। जैसे ब्रजवासी बोला, दिल्ली में धोबियों की पलटन की। झामनानी ने सहमति में सिर हिलाया और फिर बोला, और और वो जो उसने पिछले दिनों मेरे साथ किया। मैंने अपनी पुरानी संगिनी नीलम से चार पैसे झटकने की कोशिश की तो माइव्या प्रेत की तरह दिल्ली पहुंच गया और मुझे अपने ही जोड़ीदार हरिदत्त पंत के कत्ल के झूठे केस में फंसा दिया। मैं गिरफ्तार हो गया तो मेरे पास पहाड़गंज थाने के लाकअप में पहुंचा और मुझे रिहा करा देने का झांसा देकर मेरे से वो तमाम सबूत निकलवाकर नष्ट कर दिए जो कि नीलम को मेरी बीवी और कौल को सोहल साबित करते थे। मैं चिल्ला चिल्ला कर वहां कहा कि वो सोहल था, लेकिन किसी ने एक न सुनी। उल्टे फिंगरप्रिंट्स की कोई जादूगरी दिखा के खुद थाने के इस एच ओ ने ही कौल के हिमायतियों के सामने साबित करके दिखा दिया कि कौल सोहल नहीं हो सकता था। हिमायती कौन नी? एक तो गैलेक्सी ट्रेडिंग कंपनी, जहां की कौल कहता था कि वो नौकरी करता था, का मालिक शिवशंकर शुक्ला ही था। दूसरा योगेश पांडे था जो कि सीबीआई का कोई बड़ा साहब बताया जाता था। क्या? ब्रजवासी हैरानी से बोला, यानी कि एक सरकारी आदमी भी सोहल का हिमायती था।
आम आदमी नहीं। बड़ा साहब। रहवे कित से भोगीलाल बोला। ई तेरह कालिंदी। और ये शिवशंकर शुक्ला। कोठी नंबर चौबीस, Pandara road. Office Curzon road की एक मल्टीस्टोरी बिल्डिंग की पांचवी मंजिल पर। तुम्हारे से निकलवाकर ब्रजवासी बोला, जो सबूत उसने नष्ट किए थे, वो क्या थे? वो मेरी और नीलम की शादी की तस्वीरों के नेगेटिव और शादी कराने वाले पंडित का जारी किया एक सर्टिफिकेट था। इन सब चीज़ों को उसने लाकअप में मेरे सामने लाइटर से जलाकर राख कर दिया था। वड़ी वो हमारे मतलब का सामान नहीं, नी। उसकी बीवी उसकी बीवी थी, तेरी बीवी थी या काले चोर की बीवी थी, ये बात हमारे लिए अहम नहीं। तू हमें ये बता कि हमारे मतलब का क्या था तेरे पास? सोहल की तस्वीरें थीं। बड़ी कैसी तस्वीरें नी? उसकी नई पुरानी सूरतों की तस्वीरें। मसलन उसकी सिख वाली असली सूरत की तस्वीर, उसकी तब की सूरत की तस्वीर जब वो अपना हुलिया छुपाने के लिए दाढ़ी मूछ और केश मुंडाकर मोना बाऊ बन गया था। उसकी फ्रेंच कट दाढ़ी मूछ वाली वो तस्वीर जबकि वो बड़ौदा का पेस्टनजी नौशेरवानी घड़ी वाला बना हुआ था और उसके प्लास्टिक सर्जरी के बाद के नए चेहरे की तस्वीर। झूलेलाल, जो सामान हमारे काम आने वाला है, उसका ज़िक्र आखिर में किया। वड़ी ये तस्वीरें भी जलाने के लिए सोहल को सौंप दी थीं। थीं? नहीं। तो और क्या किया था नी? पहाड़गंज थाने के सब इंस्पेक्टर जनकराज को सौंपी। अपित, ये साबित करने के लिए कि कॉल सोहल था। वड़ी कर तो न सका नी। मैं तो कर सका लेकिन मेरी किसी ने सुनी नहीं। ज़रूर वो सारे ही मेरे खिलाफ थे और एक दूसरे से मिले हुए थे। और और कुछ नहीं। ये ही है सोहल की मुकम्मल लाइफ स्टोरी। मुकम्मल ता नहीं, वीर मेरे पवित्र सिंह बोला, बीच में से एक हिस्सा गायब है। हाँ। ब्रजवासी ने भी अनुमोदन किया, तू नहीं जानता कि वो बीच में कुछ अरसे के लिए मुंबई से कहाँ गायब हो गया था। वड़ी वो हम जानते हैं नी। झामनानी बोला, तब वो दिल्ली में था और गुरबख्शलाल की आँख में डंडा किए था।
गुरबख्शलाल कौन था और उसने उसके साथ क्या किया था? मायाराम बोला, ये मैं नहीं जानता, लेकिन इतना तो अपने आप जाहिर है कि तब वो दिल्ली में था, तभी उसने नीलम से शादी की थी, औलाद पैदा की थी और अरविंद कौल बनकर गैलेक्सी में नौकरी शुरू की थी। अब बीवी कहाँ है? बच्चा कहाँ है? मॉडल टाउन की कोठी नंबर डी नौ में जहां की सुमन वर्मा नाम की एक लड़की भी उसके साथ रहती है। अब नहीं रहती। ब्रजवासी बोला, अब उस कोठी में कोई नहीं रहता। वो कोठी बिक गई है और वो सब लोग गायब हो गए हैं, गए हैं। कोई वड्डी बात नहीं, पवित्र सिंह बोला कि तेरी सोल्दी बाबत हाल दुहाई से घबराकर ही उसने वो कदम उठाया हो। हो सकता है। मायाराम बोला, लेकिन वो लड़की सुमन वर्मा, वो तो यहां दिल्ली में महानगर टेलीफोन निगम की नौकरी करती थी। क्या वो भी अपनी नौकरी छोड़ छाड़ के उन लोगों के साथ चल दी होगी? चारों बिरादरी भाई सोचने लगे। ये लड़की फिर ब्रजवासी बोला, हमेशा से ही तो कौल के साथ नहीं रहती होगी? हमेशा से तो नहीं रहती होगी। तब से या तब के बाद कभी से ही तो रहती होगी जब कि सोहल ने दिल्ली में डेरा डाला था। आहो जी, तो पहले कहाँ रहती थी? ये तो मुझे मालूम नहीं। फिर क्या बात बनी? लेकिन ये मुझे पक्का मालूम है कि वो महानगर टेलीफोन निगम की मुलाजिम है और किदवई भवन में ट्रंक ऑपरेटर की ड्यूटी भुगताती है। माल को वहां से उसके अपने घर का पता जाना जा सकता है। और वहां को भोगीलाल आशापूर्ण स्वर में बोला, मालूम हो सकता है कि सोहल दिल्ली छोड़ के कित गया था। झामनानी ने सहमति में सिर हिलाया। दिल्ली में फिर वो बोला, और कौन है हिमायती उसके? और पक्का तो मुझे मालूम नहीं, मायाराम बोला, लेकिन जिस जिसने मुझे फंसाने के लिए मेरे खिलाफ गवाही दी थी वो सब यकीनन इधर सोहल के हिमायती होंगे। मसलन कौन? मसलन वो कालगर्ल सीमा सिकंद। पता? पता बोल। मायाराम ने निजामुद्दीन का एक पता बोला। और मुबारक अली। वो कौन हुआ नी? वो टैक्सी ड्राइवर है। उसने खुद मुझे बताया था कि सुजान सिंह पार्क में एम्बेसडर होटल के बराबर में जो टैक्सी स्टैंड था वो उसका पक्का अड्डा था। और मायाराम कुछ क्षण सोचता रहा, फिर उसने इनकार में सिर हिलाया। है। अब मुंबई की बोलनी। उधर की क्या बोलूं? उधर कौन है उसके हिमायती जो कि तेरी जानकारी में? उधर उसका सबसे बड़ा हिमायती तो तुकाराम ही था। वो कौन हुआ नी? कृपया मेरे चैनल ऑडियोबुक मॉल एवं Audiobook Godown को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। आपको यहाँ ऑडियोबुक पसंद आई तो लाइक ज़रूर करें। वो उधर का एक पुराना गैंगस्टर है, जिसने कभी अपने चार भाइयों की ऐंठ में आकर बखिया से टक्कर लेने की कोशिश की थी। बखिया ने सबसे बड़े भाई शांताराम का कत्ल करवा दिया था तो सबको अक्ल आ गई थी और सब पेशाब की झाग की तरह बैठ गए थे। अब तुकाराम और उसके बाकी के तीन भाई मुंबई में सोहल के सबसे बड़े हिमायती हैं। सब नहीं, सिर्फ तुकाराम। बालेराम, जीवाराम और देवाराम तो सोहल की बखिया के खिलाफ छेड़ी जंग में शहीद हो गए थे। जंग सोहल की शहीद वो हुए। तभी तो तुकाराम को सबसे बड़ा हिमायती बोला। यानी कि तुकाराम अकेला सोहल का साथ देता है? अकेला नहीं, उसका एक रामभक्त हनुमान जैसा साथी वाले है जो कि परछाई की तरह हमेशा तुकाराम के साथ रहता है। और तुकाराम सोहल के साथ रहता है था, लेकिन अब नहीं रहता। अब तो वो मुंबई में ही नहीं है। तुकाराम को कोई गंभीर बीमारी थी जिसका इलाज कराने वो इंग्लैंड गया हुआ है। उसकी परछाई, उसका भक्त वागले उसके साथ गया है। इंग्लैंड में कहा ये तो मालूम नहीं। वड़ी फिर क्या फायदा हुआ नी? लेकिन मालूम किया जा सकता है। कैसे कैसे मालूम किया जा सकता है नी? तुकाराम की बीमारी का देशमुख नाम का मुंबई का एक स्पेशलिस्ट तुकाराम का इलाज करवाने उसके साथ इंग्लैंड गया हुआ है। इस डॉक्टर देशमुख का कोलाबा में अपना प्राइवेट नर्सिंग होम है। वहां से पता चल सकता है कि डॉक्टर देशमुख इंग्लैंड के कौन से शहर में कहाँ गया है।
तेरा मतलब है जहां डॉक्टर देशमुख होगा वहीं उसका मरीज तुकाराम होगा। हाँ, ये तो पते की बात कही नी तूने। बड़ी शाबाशी है नी तेरे को। मायाराम खुश होगा। इस तुकाराम का मुंबई का पता बोल। मायाराम ने चैम्बूर का एक पता बोला। और वागले का? वागले का भी यही पता है। वो तुकाराम के साथ ही रहता था हमेशा। हाँ, लौटेगा भी तो तुकाराम के साथ ही लौटेगा। तो सबसे बड़ा सोहल का हिमायती ये तुकाराम है। उधर मुंबई में बड़े से छोटा हिमायती कौन है नी? सलाउद्दीन। वो कौन हुआ नी? कोई बड़ा मवाली है उधर का। मवाली नहीं है, होटल चलाता है उधर कोलीवाड़े में। मराठा नाम है होटल का। मालको सलाउद्दीन सोहल का एक ऐसा खास हिमायती है जिसकी की कभी कंपनी को भी खबर नहीं लगी। लेकिन तेरे को लगी? हाँ, मैंने वक्त भी तो देखो कितना लगाया सोहल की टोह में। दस महीने, पूरे दस महीने। मेरे से भला कहाँ छुपता कुछ। खुशफहमी छोड़ पवित्र सिंह बोला, आगे बढ़। हाँ। झामनानी बोला, वड़ी अगला नाम बोलनी मुंबई में सोहल के हिमायतियों की लिस्ट का। फिरोजा घड़ीवाला। वो कौन हुई? वो चर्च गेट के बापू बालघर नाम के एक यतीम खाने की इंचार्ज है, जहां की गजरे ने अपनी मौत से पहले हल्ला बोला था और फिरोजा के पति नौशेरवानजी को सोहल समझकर मार गिराया था। वो लोग पहले भी सोहल की कई तरह से मदद कर चुके थे। फिरोजा तो सोहल को अपने खसम पेस्टनजी नौशेरवानजी घड़ीवाला का दर्जा देकर यास्मीन और आदिल नाम के अपने दो बच्चों को उसके बच्चे बताकर होटल सीव्यू तक में तब ठहर चुकी थी जबकि सोहल की तलाश में सारी मुंबई में कुओं में जाल डलवाए जा रहे थे। ये तो वही मसल हुई जी, चिराग तले अंधेरा। भोगीलाल बोला कि या पवित्र सिंह बोला, कुच्छड़ कुड़ी ते शहर ढिंढोरा।
बिल्कुल। फिरोजा पर पता नहीं विमल ने क्या जादू किया हुआ था कि वो कई बार उस यतीम खाने में पनाह पा चुका था। हद तो तब हो गई थी जबकि उसे मालूम था कि यतीम खाने के अहाते में गजरे के सामने पेश हुआ शख्स सोहल नहीं, सोहल के भेष में उसका पति था, लेकिन फिर भी उसने उसे अपनी आंखों के सामने हलाक हो जाने दिया था और मुंह से उफ नहीं निकाली थी। तारीफ छोड़ ब्रजवासी बोला, औरतों होती हैं ऐसी ही अक्ल की अंधी, और आगे बढ़। वड़ी अगला नाम बोलनी। झामनानी बोला, अकरम लाटरी वाला। मायाराम बोला, वो कौन हुआ? दिखाने को लाटरी का धंधा करता है, असल में घड़ियों का सगलर है। दिखाने को ही भिंडी बाजार की झोंपड़पट्टी एक खोली में रहता है। असल में कहाँ रहता है? जोगेश्वरी में। पता बोल। मायाराम ने बोला। और और शेषनारायण लोहिया बड़ा सेठ है, कई कारखानों का मालिक है, नेपियन हिल पर आलीशान कोठी में रहता है। नंबर है चौदह। कंपनी का आखिरी सुल्तान व्यास शंकर गजरे उसका पड़ोसी हुआ करता था। इतना बड़ा आदमी भी सोहल का दोस्त है। वो इब्राहिम कालिया का दोस्त था। कालिया बड़ा मवाली था जो कि कंपनी को टक्कर देने के लिए सोहल से टाइम्स मिल गया था। पहले सोहल ने ही उसे गिरफ्तार कर कराया था, लेकिन फिर अपने स्वार्थ की खातिर खुद ही उसे पूना की सेंट्रल जेल से रिहा कराया था। कालिया ने सोहल की दोस्ती लोहिया से करवाई थी। कालिया तो नेपाल में कंपनी के आदमियों के हाथों मारा गया था, लेकिन लोहिया की सोहल दोस्ती आज भी बरकरार है। बल्ले भाई, पवित्र सिंह बोला, किद्दा बना लेता है वो इतने बड़े और रसूख वाले आदमियों को अपना दोस्त। हैरानी की बात है। ब्रजवासी बोला, जो लोग किसी गुंडे बदमाश को, मवाली को करीब न खड़े होने दें, वो सोहल को गले लगाते हैं। बहुत मायावी आदमी है ये सोहल का बच्चा। मायाराम नफरत भरे स्वर में बोला, दोस्ती गांठनी हो तो मिश्रा की तरह घुलता जाता है। वड़ी हम भी मिश्री की तरह ही घोलेंगे कर्मा मारे को। झामनानी बोला, और घोल के गटर में बहाएंगे। अब तू ये बोल, उसने कंपनी के इतने ओहदेदारों को मारा कैसे? मारा कैसे? कैसे उनमें से हर एक तक पहुंच बनाई और क्या तरीका इस्तेमाल किया कत्ल का? क्यों जानना चाहते हो माल को? झामनानी ने पवित्र सिंह की तरफ देखा।
उमायवा पवित्र सिंह बोला, हम चार जनों के सिर पर भी ये धमकी टांग गया हुआ है कि वो हम सबको मार डालेगा। क्यों? मायाराम बोला, है कोई वजह वर्टिकल बार वजह का तू क्या लेगा? वफ्थीएची एफ्ट। ओए माँ सदके हड़काया हुआ कुत्ता जब काटता है तो क्या बताता है क्यों काटा? हमें मालूम है कि वो काटेगा। ब्रजवासी बोला, जिनको काट चुका है, उनकी बाबत जानने से हमारे लिए ये समझना आसान होगा कि वो काटने के लिए कैसे घात लगाता है। यूँ हम तैयारी कर सकते हैं। भोगीलाल बोला, जब काटने आएगा तो लाठी खाकर जाएगा। गोली, वही वही। तब देखने वाले भी कहेंगे कि जो तीर चला रिया है, उसी पे वार हो रिया है, मजा आ रिया है कि शिकारी शिकार हो रिया है। वड़ी हमलावर के हमला करने के स्टाइल की खबर हो, झामनानी बोला, तो डिफेंस आसान होता है नी। उन समझ आए? आहो मालको। पवित्र सिंह बोला। मायाराम बोला, तेरा साई जीवे। झामनानी बोला, वड़ी अब बोलनी, किसको कैसे मारा उसने? बोलता हूं मालको। सुनो, इस कत्लेआम की शुरुआत ज्ञानप्रकाश डोगरा से हुई थी, जो कि कंपनी का ओहदेदार था और कहते हैं कि उसी की वजह से सोहल को इलाहाबाद जेल की सजा हुई थी। डोगरा इलाहाबाद से मुंबई बुला लिया गया था और होटल सीव्यू के ही एक कमरे में रहने लगा था। सोहल उसके पीछे पीछे मुंबई पहुंचा था। उसने पहले तो डोगरा को उधर ही खत्म करने की कोशिश की थी, लेकिन कामयाब नहीं हो सका था। डोगरा उसके नाकाम हमलों से डरकर मेरिन ड्राइव के एक होटल में जा छुपा था, लेकिन सोहल किसी तरह से उसकी वहां मौजूदगी की बाबत जान गया था। उसने उस होटल में पहुंचकर डोगरा के कमरे की बगल वाला कमरा खुद किराए पर लिया था और रात को अपने कमरे की खिड़की से निकलकर उसके कमरे की खिड़की में घुस गया था और डोगरा के सिर पर जा खड़ा हुआ था। फिर उसने उसे वहीं शूट कर दिया था। फिर फिर अलग नंबर कंपनी के एक और ओहदेदार शिवाजी राव का लगा था। शिवाजी राव वो शख्स था जिसने तुकाराम और उसके भाइयों को कंपनी की मुखालफत से बाज आने की वार्निंग के तौर पर सबसे बड़े भाई शांताराम का कत्ल किया था। बदकिस्मती से गिरफ्तार हो गया था, लेकिन अदालत से संदेह लाभ पाकर छूट गया था। जिस रोज वो छूटा था, उसी रोज सोहल ने ट्रैफिक पुलिस का सब इंस्पेक्टर बन के होटल सीव्यू के रास्ते में चालान करने के बहाने उसकी कार रुकवाई थी और उसे कार में ही शूट।
कर दिया था। ट्रैफिक पुलिस का सब इंस्पेक्टर बनके। वड़ी सरदार जी नोट करोनी। वीर भ्रावो पवित्र सिंह बोला, आने वाले दिना विच पुलिस दा कोई बावर्दी मामा चालान के बहाने गाड़ी रोके तो पहले उसकी शक्ल पछाननी है कि कहीं वो मायवा सोलते नहीं। ब्रजवासी और भोगीलाल के सिर सहमति में हिले। अब आगे बढ़ने झामनानी बोला। फिर उसने हर्नबी रोड के पौश इलाके में स्थित कंपनी के कैसीनो क्लब 29 फीट को हिट किया, लेकिन वहां के एक अकाउंटेंट की होशियारी से वाल्ट लुटने से और क्लब का इंचार्ज और कंपनी का ओहदेदार शांतिलाल जान से जाने से बच गया। बाद में उसी शांतिलाल को सोहल ने विले पार्ले के लक्ष्मी नारायण मंदिर में मारा। कैसे? मंदिर का पुजारी बनके। शांतिलाल शाम की आरती के वक्त रोज उस मंदिर में जाता था। वो मंदिर ही एक जगह थी जहां कि शांतिलाल के बॉडीगार्ड उसके साथ नहीं जाते थे। शांतिलाल की ये भी ट्रेजेडी थी कि सोहल के खौफ से थर्राया हुआ अपनी स्थापित रूटीन के खिलाफ अपनी जिंदगी के उस आखिरी दिन वो अपने बॉडीगार्डों को मंदिर के भीतर लेकर गया था, लेकिन फिर भी उसकी जान नहीं बची थी। क्या हुआ था? वहां सोहल मंदिर के पुजारी को गिरफ्तार करके उसकी जगह खुद पुजारी बन गया। आरती की थाली में उसने एक रिवॉल्वर छुपा कर रख ली। अन्य भक्तजनों के साथ शांतिलाल को तिलक लगाने और प्रसाद देने के लिए उसके सामने पहुंचा और आरती की थाली में से रिवॉल्वर निकालकर भक्तों से भरे हुए मंदिर में उसे पॉइंट ब्लैंक शूट कर दिया। झूलेलाल, इतनी दीदा दिलेरी। उसके सारे ही कारनामे दीदा दिलेरी वाले थे। मालको सायन में मिसेस पिंटो के बंगले पर तो उसने बहुत ही उत्पात मचाया था। मिसेस पिंटो कौन? वो सायन के एक बंगले में चलने वाले उस वेश्यालय की इंचार्ज थी जो कि कंपनी के टॉप के ओहदेदारों को लड़कियां सप्लाई करता था। कंपनी के प्रॉस्टिट्यूशन ट्रेड का इंचार्ज पालकी वाला था, जिसे वहां पहुंचने के लिए मजबूर करने के लिए सोहल कुकिंग गैस का डिलीवरी मैन बनकर उस बंगले में घुसा और उसने बंगले को आग लगा दी। खबर पालकी वाला तक पहुंची जो, जैसा कि उससे अपेक्षित था, गोली की तरह वहां पहुंचा। तब विमल फायर फाइटरों वाली वर्दी और टोप पहनकर आग बुझाने के लिए वहां पहुंचे फायर फाइटरों में मिल गया और वहां मची अफरा तफरी में उसने पालकी वाला को शूट कर दिया।
साई लोगों, गौर करो। गौर करो और नोट करो नी। वो कुकिंग गैस डिलीवर करने आपके घर आ सकता है। वो आपके घर को आग लगाकर खुद फायर ब्रिगेड का इंजन लेकर वहां पहुंच सकता है। बिरादरी भाइयों के सिर सहमति में हिले। आगे बढ़ भैया, फिर भोगीलाल बोला। जेकब सर्कल की चंपक भाई मेंशन नाम की एक इमारत में कंपनी का वो दफ्तर था जहां से मटका नाम का जुआ कंट्रोल होता था, मायाराम बोला, और जिसका चार्ज शांति देसाई नाम का कंपनी का एक ओहदेदार था। वर्टिकल बार विमल वहां डाकिए के बहुरूप में पहुंचा। उसने पहले वहां का कैश लूटा और फिर सारा दफ्तर ही फूंक दिया, जिसके साथ की शांति देसाई भी स्वाहा हो गया। बल्ले, पवित्र सिंह बोला, पहले पुलसिया, फिर मंदिर का पुजारी, फिर फायर फाइटर ते हुन डाकिया। सोहल का अगला निशाना कंपनी का कफ परेड पर स्थित सुवेगा इंटरनेशनल नाम का ऑफिस था, जहां से कि ड्रग्स के ट्रेड को कंट्रोल किया जाता था। वहां वो जेकब सर्कल ऑफिस से आया कंपनी का आदमी कालीचरण बनकर पहुंचा और कंपनी के एक बड़े ओहदेदार मोटलानी को शूट कर दिया। उसी ऑफिस में मोटलानी के बराबर के रुतबे का ओहदेदार और कंपनी के नारकोटिक्स ट्रेड का इंचार्ज रतनलाल जोशी भी बैठता था। जोशी को सोहल ने खुद अपने हाथों तो न मारा, लेकिन ऐसे हालात उसी माईवे ने पैदा किए कि जोशी बेचारा खुदकुशी करके मर गया। क्या थे वो हालात? ब्रजवासी बोला के कंपनी के कफ परेड वाले ऑफिस में एक वाल्ट था जिसका कोड सिर्फ जोशी को मालूम होता था और वो कोड रोज तब्दील होता था। उस वाल्ट में जो सबसे कीमती चीज थी वो बखिया की एक डायरी थी, जो कि लिटिल ब्लैक बुक नाम से जानी जाती थी। वो डायरी किस्से कहानियों के एक ऐसे तोते की तरह थी जिसमें किसी जिन्न की जान थी, यानी कि तोता खत्म तो जिन्न खत्म, डायरी खत्म तो बखिया खत्म। वर्टिकल बार। क्या खूबी थी उस डायरी में? मुझे मुकम्मल तौर से नहीं मालूम। तब मैं इतना ही मालूम कर सका था कि उस डायरी के बिना बखिया का नारकोटिक्स का धंधा नहीं चल सकता था। वो डायरी गलत हाथों में पहुंचकर बखिया के धंधे का पूरे तौर से नाश कर सकती थी। कहते हैं कि बखिया की सारे एशिया में फैली बादशाहत को एक ही झटके में धराशायी करने के लिए वो इकलौती डायरी ही काफी थी। ओह!
वो डायरी जिस वाल्ट में बंद थी, पहले तो उसको खोलने वाला नंबर जान लेना ही नामुमकिन था। ऊपर से उस वाल्ट में साउंड कंट्रोल भी था जिसकी खबर किसी को नहीं थी। वो साउंड कंट्रोल खुल जा सिमसिम बंद हो जा सिमसिम जैसा था। जोशी अगर आवाज़ लगा देता था कि वाल्ट को खोलने में काम आने वाला उसका कंप्यूटर सिस्टम न चले तो वो नहीं चलता था। वो आवाज़ लगाता था कि कंप्यूटर सिस्टम चल पड़े तो वो पड़ता था। बढ़िया। साउंड कंट्रोल की तरह उस वाल्ट में हीट कंट्रोल भी था। वाल्ट का टेम्परेचर अगर कभी एक पहले से तयशुदा टेम्परेचर से ऊपर उठ जाता था तो वाल्ट में भीतर मौजूद सारे सामान को अपने आप आग लग जाने का इंतज़ाम था। यूँ अगर कोई वाल्ट को गलाकर उसे खोलने की कोशिश करता तो वो कामयाब हो भी जाता तो भीतर उसे नारकोटिक्स के स्टॉक या बखिया की लिटिल ब्लैक बुक की जगह राख का ढेर ही मिलता। वड़ी साई झामनानी बोला, तू ये तो नहीं कहना चाहता कि उस नसीब मारे सोहल ने वो वाल्ट भी खोल लिया। मैं यही कहना चाहता हूँ। झूलेलाल, वो आदमी है कि जादूगर। कैसे खोल लिया? ब्रजवासी बोला, वो एक, एक लंबी कहानी है, मालको मायाराम बोला, जिसका लुबोलुआब ये है कि सोहल वहाँ टेलीफोन कंपनी का लंगड़ा लाइनमैन बन के घुसा और उसने वाल्ट खोल लिया। जोशी ने वाल्ट की हिफाजत की अपनी ज़िम्मेदारी को ठीक से अंजाम न दे पाने की शर्म में खुदकुशी कर ली। भई वाह! भोगीलाल बोला, इसे कहते हैं स्वामी भक्ति। कंपनी की एक बाई संध्या सोहल की हमदर्द बन गई थी। मायाराम आगे बढ़ा, उसने अपनी मर्ज़ी से सोहल को कंपनी और उसके ओहदेदारों की बाबत भरपूर जानकारी दी थी। उसकी मैडम मिसेस पिंटो को उस पर शक हो गया था, जो कि उसने आगे कंपनी के सिपहसालार दंडवते को पास आन कर दिया था। दंडवते ने संध्या को उसके दादर वाले फ्लैट से अपने काबू में कर लिया था और वो उसे सजा देने की नीयत से कंपनी के हेडक्वार्टर होटल सीव्यू की बदनाम बेसमेंट में ले जा रहा था कि सोहल ने रास्ते में ही उसे शूट कर दिया था और संध्या को छुड़वा लिया था। बखिया के खिलाफ छेड़ी अपनी जंग के आखिर में जब सोहल बखिया की गिरफ्त में आ गया था तो इसी लड़की ने सोहल को होटल सीव्यू से रिहा कराया था और वो बखिया को खत्म करने में कामयाब हुआ था।
अगला नंबर किसका लगा? ब्रजवासी बोला, बहुत बड़े ओहदेदार का, बखिया के दाएं हाथ का, जान रोड्रिगुएज का, जिसे कि सोहल और तुकाराम के सबसे छोटे भाई देवाराम ने रात को उसके बंगले में घुसकर मारा। मायाराम एक क्षण ठिठका और फिर बोला, उसके बाद सोहल ने कल्याण में बखिया को मारने की कोशिश की, लेकिन बखिया तो बच गया। उसकी जगह सोहल के साथ वहां गया तुकाराम का एक भाई बालेराम मारा गया। बखिया के कत्ल की उस कोशिश में खुद उसका एक बड़ा ओहदेदार अमीरजादा आफताब खान मोहरा बना था। वड़ी कैसे नी? झामनानी बोला, क्या किया था उसने? बखिया जब कल्याण जाने वाला था तो उसने उसकी कार बिगाड़ दी थी और ऐन वक्त पर बखिया को अपनी मर्सिडीज कार सौंप दी थी जिसके शीशे बुलेट प्रूफ होते थे, लेकिन जिसकी पिछली सीट की दोनों साइडों के बुलेट प्रूफ शीशे निकलवाकर आफताब खान ने उनकी जगह आम किस्म के शीशे लगवा दिए थे ताकि उनके रास्ते भीतर बैठे बखिया को गोली मार दी जाती। बखिया किसी तरह से बच गया, इसलिए आफताब खान की दगाबाजी की पोल खुल गई, वरना उसकी करतूत की पोल कभी न खुलती। ओए खुल भी जाती, पवित्र सिंह बोला, तो जब बखिया ही मर गया होता तो कोई उसका क्या कर लेता? बिल्कुल। वड़ी मरा कैसे वो कर्मा मारा आफताब खान? झामनानी बोला। बखिया ने ही मारा, मायाराम बोला, कहते हैं उसे साथ बिठाकर ब्रेकफास्ट कराया और जानलेवा जहर मिली कॉफी पिला दी, यानी कि उसे सोहल ने न मारा। हाँ, जोशी की तरह उसे भी सोहल ने नहीं मारा था, लेकिन वजह तो सोहल ही बना था अंत पंत उनकी मौत का। सोहल न होता तो। अब बच्चे न पढ़ा साई और आगे बढ़। आगे बारी आई मोहम्मद सुलेमान की। बखिया उससे इतना खफा था कि उससे उसे होटल सीव्यू से अपना बिस्तर गोल कर लेने का हुक्म सुना दिया था। तब मोहम्मद सुलेमान भायखला के इलाके में स्थित हेनस रोड की एक इमारत की चौथी मंजिल के एक फ्लैट में रहने लगा था, जहां कि उसके दो बॉडीगार्डों पर काबू पा लेने के बाद सोहल उसके सिर पर पहुंच गया। सुलेमान उससे इतना खौफ खा गया कि वो सोहल से दोस्ती करने को तैयार हो गया। सोहल ने उस नई दोस्ती को मुहरबंद करने के लिए उसे शराब पीने पर मजबूर किया। शराब को हराम शय मानने वाले सुलेमान ने शराब पी और नशे में झूमते हुए सोहल को उसके मतलब की कई जानकारियां दी। फिर अपना मतलब हल होते ही सोहल उसे शूट कर दिया।
चोखो। भोगीलाल बोला, गोया वो ईमान से भी गया और जान से भी गया। ये लोक भी बिगाड़ा, ब्रजवासी बोला, परलोक भी बिगाड़ा। फिर कंपनी का नया सिपहसालार मायाराम बोला, और ओहदेदार मैक्सवेल परेरा मरा। वड़ी कैसे नी झामनानी ने पूछा। वो आगरा रोड नीलम को अपने साथ लेकर गया था जहां की एक पहले से तयशुदा जगह पर बखिया और सोहल के बीच पहले तयशुदा तरीके से सोहल ने परेरा को बखिया की डायरी लिटिल ब्लैक बुक सौंपनी थी और बदले में परेरा ने नीलम को सोहल हवाले करना था, लेकिन एक तीसरी पार्टी के एकाएक दखलंदाज हो जाने की वजह से ऐसा नहीं हो सका था। उस तीसरी पार्टी ने परेरा को घायल कर दिया था और डायरी लेकर भाग गई थी, लेकिन जैसा कि बाद में पता चला, वो डायरी नकली थी। परेरा जब नीलम के साथ आगरा रोड से वापस होटल सीव्यू लौट रहा था तो तुकाराम के सबसे छोटे भाई देवाराम ने उसे रास्ते में घेर लिया था और गंभीर गोलीबारी के बाद नीलम को छुड़ा लिया था। उसी गोलीबारी में परेरा मारा गया था और देवाराम बाद में नीलम को सोहल के हवाले करने के बाद मर गया था। यानी कि उस तुकाराम के सब भाई मर गए नी? हाँ। अब अकेला हो वो कर्मा मारा। अकेला कहाँ है? भाइयों से भी बढ़कर वागले हैं न उसके साथ। और सबसे बढ़कर ब्रजवासी बोला, वो कमबख्त सोहल है। वड़ी ठीक बोला नी। अब नंबर आता है कंपनी के जल्लाद जोजो का। ये जोजो कंपनी के बड़े ओहदेदार इकबाल सिंह की पारसी बीवी लवलीन का यार था और ज़रूर मोहम्मद सुलेमान के बताए सोहल को इस बात की खबर थी। जोजो और लवलीन मेरिन ड्राइव के एक फ्लैट में छुप छुप के मिलते थे। वहां सोहल ने लवलीन के सामने जोजो को शूट कर दिया था। वड़ी अब कौन बचा नी? खुद बखिया या अभी और भी कोई? वो भी कहाँ बचा? माल को मैंने पहले बताया था कि सोहल कंपनी की एक बाई संध्या की मदद से बखिया की कैद से छूटा था और छूटते ही उसका काल बन गया था। वड़ी तूने एक और ओहदेदार इकबाल सिंह का नाम लिया था। इकबाल सिंह को सोहल ने उससे ये वादा लेकर छोड़ दिया था कि वो बखिया की मौत के बाद खाली पड़ी उसकी गद्दी पर काबिज होकर खुद बखिया बनने की कोशिश नहीं करेगा। वो बाज आया नहीं? नहीं मालको, ऐसे कोई बाज आता है।
वो सिर्फ कुछ दिन खामोश रहा, लेकिन जब उसने देखा कि कंपनी का सिंहासन वो नहीं तो कोई और हथिया लेगा, तो उसने उस पर अपना दावा ठोक दिया और बखिया की जगह कंपनी का टॉप बॉस बन गया। बाद में सोहल से उसने ये कहकर अपनी जानबख्शी करवाई थी कि वो उसे नीलम से मिलवा सकता था। सोहल, जो कि नीलम को मरा समझ रहा था, उस सौदे को न ठुकरा सका। लिहाजा सोहल को नीलम मिल गई और इकबाल सिंह को उसकी जिंदगी। वो कंपनी का ढेरों माल लेकर अपनी बीवी लवलीन के साथ नेपाल भाग गया, जहां की बाद में कंपनी के प्यादों ने उसे ढूंढ ही निकाला और पोखरा में उसकी बीवी समेत उसका काम तमाम कर दिया। उस दौरान कंपनी के तख्त पर जो शख्स टॉप बॉस बनकर बैठा था उसका नाम व्यास शंकर गजरे था और कंपनी के तब के निजाम पर जो और उस जैसे मवाली काबिज थे वो थे कावस बिलीमोरिया, रशीद पावले, भाई सावंत, किशोर पिंगले और दशरथ किलेकर। श्याम डोंगरे कंपनी का सिपहसालार था। तब सोहल ने गजरे को बाकायदा ये अल्टीमेटम जारी किया था कि अगर वो कंपनी की मेहनती नहीं छोड़ेगा और ऑर्गेनाइज्ड क्राइम को तरह देना बंद नहीं करेगा तो सोहल बारी बारी उन सब को खत्म कर देगा। वड़ी कर दिया नी? बिल्कुल कर दिया माल को। ऐसा कर दिया कि उनके साथ कंपनी ही खत्म हो गई। कैसे किया नी? पहला नंबर किसका लगा? रशीद पावले का। कैसे लगा नी? बताता हूं माल को। उधर माटुंगा में एडवर्ड फिलिपो करके एक गैंगस्टर था जो कि वैसे ही कंपनी की मुखालफत में अपना धंधा खड़ा करने के सपने देखने लगा था, जैसे कि कभी तुकाराम और उसके चार भाइयों ने देखे थे। गजरे ने उसे नोटिस जारी किया कि वो दो दिन में सीधा हो जाए। ठीक दो दिन बाद फिलिपो मनोरी बीच पर पुलिस मुठभेड़ में मारा गया। सोहल ने उसकी बीवी जेन और साले रोजर की मदद से ये स्थापित किया कि फिलिपो असल में जिंदा था और जो शख्स पुलिस मुठभेड़ में मारा गया था वो फिलिपो नहीं, कोई और ही था। तब गजरे ने रशीद पावले नाम के अपने ओहदेदार को ये देखने के लिए माटुंगा भेजा कि वहां दफनाई जाने के लिए तैयार जो लाश ताबूत में पड़ी थी वो एडवर्ड फिलिपो की थी या किसी और की थी। पावले वहां पहुंचा। उसने लाश की शिनाख्त के लिए ताबूत का ढक्कन उठाया तो भीतर लाश की जगह लेटे सोहल ने उसे शूट कर दिया और लाश उसी ताबूत में उसे बंद करके कंपनी के हेडक्वार्टर होटल सीव्यू भिजवा दिया। हनेर साइदा। पवित्र सिंह आंखें फैलाता बोला, तबूत विच लेटिया होया सी मायवा।
मैं तो अब ब्रजवासी बोला, आइंदा दिनों में किसी करीबी के जनाजे के करीब भी नहीं फटकने वाला। सही बोल रिया है। भोगीलाल बोला, चार भाइयों के कंधों पर सवार मुर्दा ही उठ के गोलियाँ दागने लगा तो कोई पनाह तो मतियों मिली। आगे बढ़नी, आगे बढ़। झामनानी उतावले स्वर में बोला। गजरे के अगले ओहदेदार को मायाराम बोला, उसने सेंध लगाकर मारा। वड़ी सेंध बोला नी? हाँ। मुंबई जैसे शहर में? आज के जमाने में? हाँ। क्या किया? किसके घर सेंध लगाई? भाई सावंत के जो की कंपनी का लोन शार्किक का इंचार्ज था। वो मेरिन ड्राइव पर वहाँ की एक इमारत की। घुस। तीसरी मंजिल के एक फ्लैट में रहता था। उस इमारत की बगल की इमारत की तीसरी मंजिल पर वीनस ट्रैवल्स नाम की एक ट्रैवल एजेंसी थी। सोहल अपने कुछ साथियों के साथ रात को ऑफ़िस बंद होने के बाद उस ऑफ़िस में गया और रातों रात उस ऑफ़िस के और भाई सावंत के फ्लैट के बीच की जो सांझी दीवार थी, वो खोल दी। उस सेंध के रास्ते उसने भाई सावंत के बेडरूम तक पहुँच बना ली और फिर भाई सावंत जब अगले रोज दोपहर के करीब घर पहुँचा तो सोहल ने उसे उसके बेडरूम में तब शूट कर दिया, जबकि उस बिग बॉस की हिफाजत के लिए वहाँ कंपनी के आधा दर्जन प्यादे मौजूद थे। आगे कावस बिलीमोरिया को अपना शिकार बनाने के लिए सोहल ने उसकी सुजाता नायक नाम की एक रखैल को, जो कि फ़ैशन मॉडल थी, फ़ैशन फोटोग्राफर बन के शीशे में उतारा। सुजाता नायक से उसे बिलीमोरिया के रेस का और रेस के घोड़ों का शौकीन होने की बाबत पता चला और उसके ब्लैक ब्यूटी नाम के एक कीमती घोड़े के बारे में पता चला जो कि जोगेश्वरी में चंदन जाधव नाम के एक हार्स ट्रेनर के स्टड फार्म में रखा जाता था। एक रात को सोहल अपने हिमायतियों के साथ उस स्टड फार्म में पहुँचा जहाँ की ब्लैक ब्यूटी को कोई ऐसा इंजेक्शन दिया गया कि वो फर्श पर गिरकर तड़पने लगा। फ़ौरन उस बेशकीमती घोड़े की हालात की खबर चंदन जाधव के ज़रिए बिलीमोरिया को पहुंचाई गई जो कि आधी रात को अपने प्यादों के साथ उड़ता हुआ वहाँ पहुँचा। वहाँ बिलीमोरिया अस्तबल में घोड़ों की टापों से कुचला जाकर मरा। हर किसी ने उसे हादसा करार दिया, लेकिन मेरे बिलीमोरिया की अस्तबल में मौजूदगी।
के दौरान घोड़ों को भड़काने का सामान किया था। कैसे? अल्तबल में पटाखों की लड़ियां लटकाकर उनमें आग लगा दी गई थी और दरवाज़ा बाहर से बंद कर दिया गया था ताकि घोड़े भड़कते पाकर बिलीमोरिया वहां से बाहर न निकल पाता। ओह! कहते हैं भुरता बन गया था, उस बड़े साहब का कोई अंग साबुत नहीं बचा था। झूलेलाल दशरथ किलेकर नेपाल में मरा। कैसे मरा ये मुझे नहीं मालूम। बड़ी शुक्र है नी कि कोई तो बात है जो तुझे नहीं मालूम। लेकिन इतना मुझे मालूम है कि वो भी सोहल का ही कारनामा था। कैसे? कैसे मालूम है? और किसका होता? वो ही तो कंपनी के ओहदेदारों को एक एक करके खत्म कर देने का अहद लिए था। चलो ओवी खत्म, पवित्र सिंह बोला, हुन बाकी किन्ने बचे? बाकी बचे दो, मायाराम बोला, एक किशोर पिंगले और एक खुद गजरे। किशोर पिंगले को सोहल ने जेकब सर्कल पर स्थित चंपक भाई मेशन नाम की इमारत में मारा, जहां की कंपनी का एक दफ्तर था। किशोर पिंगले का रोज शाम को चार से छह बजे तक वहां हाजिरी भरना निश्चित होता था। वहां कंपनी का दफ्तर इमारत की पांचवी मंजिल पर था और एक लिफ्ट ऐसी थी उस इमारत में जो कि ग्राउंड फ्लोर से चलकर सीधी पांचवी मंजिल पर ही टाइम्स रुकती थी। वो न ऊपर टॉप तक जाती थी, जबकि इमारत में ऊपर अभी तीन मंजिल और थीं और न बीच में कहीं रुकती थी। एक रोज जब किशोर पिंगले अपने दो बॉडीगार्डों के साथ ऊपर ऑफिस में जाने के लिए उस लिफ्ट में सवार हुआ तो लिफ्ट रास्ते में ही रुक गई। लिफ्ट के ऊपर जो एक झरोखा सा होता है जिसे कि ट्रैप डोर कहते हैं, उसमें से सोहल भीतर दाखिल हुआ और उसने दोनों बॉडीगार्डों समेत किशोर पिंगले को शूट कर दिया। दिया। तौबा, ब्रजवासी के मुंह से निकला। अब बचा गजरे। गजरे की मौत का सामान सोहल ने कोलाबा पॉइंट पर स्थित सीराक एस्टेट में किया, जो कि उसके एक बिरादरी भाई लेकिन बाद में नेता बन गए। बहराम जी कॉन्ट्रैक्टर की प्रॉपर्टी थी और जहां 17 मार्च की शाम को उसके नवासे को जन्मदिन की ढाई तीन हजार लोगों की ग्रैंड पार्टी होने वाली थी, जिसमें कि गजरे भी गया था। सोहल ने पता नहीं कैसे उस पार्टी का एक निमंत्रण पत्र हासिल कर लिया था। उसने पार्टी के केटरिंग कॉन्ट्रैक्टर्स।
जॉर्ज एंड ड्रैगन पर दबाव डालकर केटरिंग स्टाफ के तौर पर अपने कुछ हिमायती भी उस पार्टी में घुसा लिए थे। उसका इरादा पार्टी में ही गजरे को शूट कर देने का था, लेकिन वहां ऐन वक्त पर कोई ऐसा पंगा पड़ गया था कि सोहल गजरे को तो मार नहीं सका था, वहां खुद उसको जान बचाने के लाले पड़ गए थे। बड़ी मुश्किल से वो मेजबान के नवासे को ढाल बनाकर वहां से भाग निकलने में कामयाब हुआ था। वड़ी गजरे तो न मरा। नी, वो बाद में मरा। कहते हैं कि सोहल ने उसे इतना शर्मसार कर दिया था कि उसने खुद अपने आप को गोली मार ली थी। ओह, गजरे बदकिस्मत था जो सोहल को काबू में कर चुका पर भी उसे खत्म न कर सका और खुद खत्म हो गया। वड़ी क्या बोला नी? वो सोहल को काबू कर चुका था। हाँ, महालक्ष्मी के बापू बालघर नाम के एक यतीम खाने में सोहल छुपा हुआ था, जहां की अपने दल बल के साथ गजरे पहुंच गया था। वो सोहल को शूट करने ही वाला था कि पता नहीं कैसे और कहां से गजरे के दल बल से भी ज्यादा बड़ी अपने हिमायतियों की फौज बनाकर नीलम वहां पहुंच गई थी और उसने सोहल को निश्चित मौत से बचा लिया था। नीलम, नीलम, वो औरत जो पीछे दिल्ली में थी और अपने आप को किसी कौल की बीवी कहती थी, वही वो मुंबई कैसे पहुंच गई? पता नहीं मालको। वो तो न सिर्फ पहुंच गई, ऐन मौके पर पहुंच गई और गजरे को ताकत दिखा दी। गजरे दुम दबाकर वहां से भागा बताया जाता है, लेकिन सोहल उसके पीछे होटल सीव्यू पहुंच गया जहां कि उसने गजरे को खुदकुशी पर मजबूर कर दिया। वड़ी साई लोगो, सुनो नी ये क्या कहता है नीलम के बारे में। अगर पवित्र सिंह बोला, वो जनानी ऐसा करतब कर सकती थी तो वो केड़ी घट होई किसी गुंडे बदमाश से, किसी मवाली से, किसी गैंगस्टर से। कमाल है। ब्रजवासी बोला, ऐसी दिलेर औरत को ये चूहा सा लंगड़ा ब्लैकमेल कर सका। कर ही सका था, मालको मायाराम बोला, और कामयाबी से कर सका था। नीलम का ब्लैकमेल की पहली किश्त चुका देना ही मेरी कामयाबी का भरपूर सबूत था। मैं तो आगे भी रकमें ऐंठता ही रहा था उससे कि। क्या? झामनानी बोला, वड़ी बोलनी। अटक क्यों गया? सोहल दिल्ली पहुंच गया। कैसे पहुंच गया? मैं खुद हैरान हूं। मैंने इस बाबत नीलम को ऐसा धमकाया हुआ था कि वो किस्सा अब खत्म है। ब्रजवासी बोला, उस पर सिर धुनना अब बेकार है।
वड़ी, ठीक बोला नी, झामनानी बोला, वो कैसे भी पहुंचा पहुंचा और तेरी आंख में डंडा कर गया। सही कहा जी, मालको, मायाराम बोला। और भोगीलाल बोला, और कोई बात जिसका तने बेरा हो पर तू बताना भूल गया हो। और तो और तो कोई बात नहीं। ठीक है। झामनानी बोला, तो साई लोगों, अब हमको मालूम है कि कैसे कैसे सोहल हम तक अपनी पहुंच बना सकता है। वो बावर्दी ट्रैफिक पुलिसिया बनकर हमारे सिर पर आन खड़ा हो सकता है, वो धोती खड़ाऊं वाला मंदिर का पुजारी बनकर हमारी आंख में डंडा कर सकता है, वो गैस का डिलीवरी मैन बनकर या पोस्टमैन बनकर या टेलीफोन वाला लाइनमैन बनकर हमारे घरों में या दफ्तरों में घुसा चला आ सकता है, वो खुद आग लगाकर और फिर फायर फाइटर बनकर हमारी दुकान फाड़ सकता है। ऐसे और भी कई बहुरूप मुमकिन हैं जिन्हें वो बहुरूपिया धारण करके हमारे तक पहुंचने की कोशिश कर सकता है। वड़ी साई लोगों, अब क्या बताने की जरूरत है कि आइंदा दिनों में आपने किन बातों से खबरदार रहना है। सबके सिर इनकार में हिले। सोहल के ग्यारह हिमायतियों का इस शख्स ने हमें भेद दिया है, जिनमें दो तुकाराम और वागले इंग्लैंड में कहीं हैं, चार सलाउद्दीन, शेषनारायण लोहिया, फिरोजा घड़ीवाला और अकरम लाटरी वाला मुंबई में हैं और बाकी के पांच शिव शंकर शुक्ला, योगेश पांडे, सीमा सिकंद, मुबारक अली और सुमन वर्मा दिल्ली में हैं। दिल्ली क्योंकि हमारा शहर है, इसलिए हम पहले दिल्ली वालों की ही खबर लेंगे और उनमें से भी सबसे पहले उस लड़की सुमन वर्मा को अपना निशाना बनाएंगे जिसका मौजूदा पता ये मायाराम साई कहता है कि किदवई भवन से चल सकता है। मुंबई में हम उस डॉक्टर देशमुख से तुकाराम और वागले का मौजूदा पता ठिकाना निकलवाने को तरजीह देंगे। मुंबई में आजकल हमारे आदमी हैं जो लोग उधर से हमारी हेरोइन की खेप इधर लाने का इंतजाम करेंगे, वो ही ये काम भी कर लेंगे। या ब्रजवासी बोला, हम चारों में से कोई चुपचाप मुंबई चला जाएगा। ए ठीक होवेगा। पवित्र सिंह बोला, क्यों नहीं ठीक होगा सरदार जी? अभी सोहल हमारी फिराक में नहीं है। अभी उसे नहीं खबर कि हम हेरोइन के उसी धंधे में हाथ डाल भी चुके हैं जिसकी बाबत की वो हमें चेता के गया था। वो खबर अभी उसे होते होते होगी। तब तक तो उसका हमारे पीछे पड़ने का कोई मतलब ही नहीं है।
अपने विभीषण भोगीलाल बोला, कुशवाहा के अंजाम की खबर उसे झट लग सके हैं, जी। वड़ी तू ठीक बोला नी, झामनानी बोला, लेकिन उसे ये खबर नहीं लग सकती कि वो कर्मामारा कुशवाहा अपने बुरे अंजाम तक हमारी वजह से पहुंचा था। लग भी से जाएगी तो लगते लगते लगेगी। तब तक तो वो हेरोइन के व्यापार की वजह से भी हमारे पीछे पड़ चुका होगा वर्टिकल बार, फिर क्या फर्क पड़ेगा कि वो एक वजह से हमारे पीछे पड़ा, दो वजह से हमारे पीछे पड़ा या सौ वजह से हमारे पीछे पड़ा। ठीक। ब्रजवासी बोला, तब उसने हमारा जो उखाड़ना होगा उखाड़ ले साला। चोखो भोगीलाल बोला। वदिया। पवित्र सिंह बोला, बैजा बैजा। साई लोगो झामनानी बोला, सोहल के हमले के खिलाफ एक जो खास सावधानी हमने बरतनी है, वो ये है कि आइंदा दिनों में, मेरा मतलब है, जब तक कि हम सोहल पर से ऊपर वाले की मेहर की छतरी हटाने में कामयाब नहीं हो जाते, तब तक हमने अपनी किसी फिक्स्ड, पक्की आदत जैसी रूटीन से किनारा करके रखना है। मतलब की होया? मतलब ये हुआ, सरदार साई, कि हमने कहीं आने जाने के लिए हमेशा वाला एक ही रास्ता नहीं पकड़ना, किसी एक ही बार या रेस्टोरेंट में एक ही पक्के वक्त पर नहीं जाना और जाकर एक ही पक्की जगह पर नहीं बैठना। किसी एक ही औरत को हमेशा गले नहीं लगाना, लगाना भी पड़ जाए तो मुलाकात के ठिए बदलते रहना है और उस औरत के ठिए पर तो हरगिज नहीं जाना। गुरुद्वारे मत्था टेकना हो या मंदिर में घंटी बजानी हो तो शांतिलाल की तरह किसी एक ही पक्के वक्त पर किसी एक ही मंदिर गुरुद्वारे नहीं जाना। किसी नए आदमी को अपने पास नहीं फटकने देना और कोशिश करनी है कि कोई अकेला कहीं न जाए। साई लोगों, सोहल के खौफ से हम लोग छुप के नहीं बैठ सकते, लेकिन अगर ये सावधानियां बरतेंगे तो छुप के बैठना जरूरी नहीं होगा। सबने सहमति में सिर हिलाया। हमारे पीछे लगने को वो कर्मामारा दिल्ली आया। कुशवाहा कहता था कि जरूर आएगा तो हमारा ही काम आसान करेगा। हम उसे बिरादरी की भरपूर ताकत दिखाएंगे और भरपूर कोशिश करेंगे कि वो यहां से बच के न जाने पाए। वो तो पता नहीं कब आएगा, ब्रजवासी बोला, उसके इंतजार में हम क्या करेंगे? बड़ी लख रुपए का सवाल की नी। जवाब ये है साई कि उस दौरान हम उसकी तलाश जारी रखेंगे, जिसमें कि हम कामयाब हो गए तो उधर मुंबई में ही उसकी लाश गिरा देंगे, नहीं तो हम एक एक करके उसके तमाम हिमायतियों को खत्म करने की कोशिश करेंगे ताकि हम अपनी असल स्कीम के मुताबिक उसे नंगा और यारोमददगार करके मार सकें। साई लोगों, मैं पहले ही कह।
चुका हूं कि हम उसी की स्ट्रेटेजी उसी के खिलाफ इस्तेमाल करेंगे। हम उसको बैसाखियां हटाएंगे ताकि वो मुंह के बल गिरे और फिर कभी न उठ सके। अब हम जानते हैं कि उसने बखिया तक पहुंचने से पहले उसके सारे ओहदेदार मार गिराए थे। ऐसा ही उसने गजरे के साथ किया था। हमारे साथ ये नौबत तो नहीं आई थी, लेकिन उसने बिरादरी को तो गुरबख्शलाल के खिलाफ कर ही दिया था। हमारी जानबख्शी की जो शर्त उसने हमारे सामने रखी थी, अगर हम उसे न कबूल करते तो हम जानते हैं कि हम सब भी गुरबख्शलाल की फरीदाबाद वाली कोठी में उसके साथ ही मरे पड़े होते। बहरहाल साई लोगों, जो सोहल ने औरों के साथ किया वही हम उसके साथ करेंगे। वड़ी हम उसका कोई संगी साथी, कोई जोड़ीदार जिंदा नहीं छोड़ेंगे। सोहल रावण मारता है, लेकिन अब वो खुद रावण है। वो रावण के सिर काटता है नी, हम उसके हाथ पाव भी नहीं छोड़ेंगे। वड़ी फिर देखेंगे नी कि कैसे लूला लंगड़ा सोहल हमारे खिलाफ ताकत दिखाता है। उसको लूला लंगड़ा करने की शुरुआत मैं पहले ही बोला साई लोगों, हम उस लड़की सुमन वर्मा से करेंगे। वो तड़प कर यहां पहुंचेगा। सुमन वर्मा के बुरे अंजाम का बदला लेने के लिए और हमें हमारी वादा खिलाफी की सजा देने के लिए तो हम उधर मुंबई में उसके सगे वालों पर ऐसा कहर बरपाएंगे कि वो समझ नहीं पाएगा कि वो लौट मुंबई जाए या हमारी मुखालफत करता यहीं रहे। साई लोगों, वो बहुत रावण मार चुका, अब हम रावण मार के दिखाएंगे। आमीन। बिरादरी भाई मुसाहबी लहजे में बोले। वदिया। मायाराम भी जैसे सुर में सुर मिलाने की गरज से बोला। झामनानी ने सकपकाकर उसकी तरफ देखा। वड़ी तू वो बोला, अभी यही है नी? मैंने कहाँ जाना है माल को? मायाराम खीसे निपोरता हुआ बोला, मेरा स्थान तो अब आप लोगों के कदमों में ही है। वड़ी चढ़िया हो गया है नी? मायाराम ने हकबकाकर झामनानी की तरफ देखा। वड़ी तेरा तो फौरन किसी सेफ जगह पहुंचना निहायत जरूरी है नी। सेफ जगह? जहां पुलिस तेरी परछाई भी न छू सके नी, जहां तुझे ऐसा चैन और सुकून मिले कि आज तक के सारे दुख दर्द तुझे भूल जाएं, जहां न सोहल प्रेत बनकर तेरी रातों की नींद उड़ा सके और न फांसी का फंदा तुझे हर घड़ी अपनी आंखों के सामने झूलता दिखाई दे, जहां न तुझे तेरा लंगड़ापन सताए और न बुढ़ापा हलकान करे। ऐसी कौन सी जगह है?
वो हम बता देंगे साई, लेकिन पहले तू ये बोल कि तू जाना तो चाहता है न ऐसी जगह। वो तो ठीक है मालको, लेकिन मैं जाऊंगा कैसे? हम भेजेंगे। कब? कैसे? अभी? ऐसे? झामनानी के हाथ में एक रिवॉल्वर प्रकट हुई। तत्काल मायाराम के नेत्र आतंक से फट पड़े। वो उछलकर अपने पैरों पर खड़ा हुआ। वड़ी क्या फायदा नहीं खामखाह काया को कष्ट देने का आखिरी वक्त। तू बैसाखियों का मोहताज है नहीं। उनके बिना आठ दस कदम उठा भी लेगा तो क्या फायदा होगा। वड़ी एक ही तो बात है नहीं कि चारपाई पर मरा या दस कदम दूर मरा। मालको मायाराम गिड़गिड़ाता सा बोला, क्यों मारना चाहते हो मुझे? मैं तो तुम्हारी गाय हूं जो। लाला, वड़ी गाय पालेगा नी? राम भजो सिंधी भाई। भोगीलाल बोला, मुझे तो दूध घी दही वैसे ही मना है। भैयन, वड़ी डेयरी खोलेगा नी? ब्रजवासी यूं हंसा जैसे उसे कोई चुटकुला सुनाया गया हो। पवित्र सिंह ने हंसी में उसका साथ दिया। सुन लिया साई, झामनानी बोला। मालको दोनों हाथ जोड़ता मायाराम बड़ी कठिनाई बोल पाया, रहम करो। वड़ी रहम ही कर रहे हैं नी, झामनानी सहज भाव से बोला, तेरे पर भी और अपने पर भी वड़ी, तू पकड़ा गया तो तू जहां भी बंद होगा, तेरी अगल बगल की कड़ियों में ही हम सब होंगे। इसलिए ऐसी दुश्वारी से तू खुद निजात पा और हमें निजात पाने दे। माल को मैं नहीं पकड़ा जाऊंगा। वड़ी क्या करेगा नी? अमेरिका भाग जाएगा? माल को मैं इतना काम आया आप लोगों के, फिर भी आप। वड़ी हम भी तो तेरे काम ही आ रहे हैं नी? तिल तिल करके मरने की जगह तुझे बादशाही मौत मरने का मौका दे रहे हैं। मालको रहम, गुरमुखो रहम, भ्रावो रहम। अभी करते हैं साई, अभी करते हैं। पहले तू। सिंधी भाई पवित्र सिंह धीरे से बोला, क्यों खिजा रहा है बेचारे को? अब भेज भी चुको। ब्रजवासी बोला, जो जारिया है। भोगीलाल बोला, उसके साथ चूहे बिल्ली का खेल क्यों खेल रिया है?
वड़ी, ठीक बोला नी, झामनानी बोला, मायाराम साई, मैं लेट सर्विस के लिए माफी मांगता हूं नी। उसकी रिवॉल्वर ने दो बार आंख उगली। मायाराम पछाड़ खाकर पीछे चारपाई पर गिरा। सबने उसकी आंखों से जीवन ज्योति बुझती साफ देखी। परे एक कुना है नी, झामनानी धीरे से बोला, जिसमें कभी रहट चलता था। अब रहट का टीन कनस्तर सब कुएं में ही जा गिरा हुआ है और नीचे पानी की सतह पर ये मोटी काई की परत जमी हुई है। वैसे तो इसकी लाश यहीं पड़ी रहे तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता, कुएं में तो उसकी सात जन्म किसी को खबर नहीं लगेगी। भैयन टोकस को बुलानी और उसको बोल कि वो लाश को और इसके लोहे के जेवरों को वहां ठिकाने लगाए। सहमति में सिर हिलाता ब्रजवासी बाहर को लपका। चैप्टर दो। नहीं मिल रहा। विमल फोन वापस क्रेडल पर रखता हुआ बोला। सुबह से विमल वो पीपी नंबर ट्राई कर रहा था जो कि सुमन ने उसे दिल्ली एयरपोर्ट पर फोन पर हुए वार्तालाप के दौरान दिया था, लेकिन वो तब दोपहर बाद तक भी उसे नहीं मिला था। क्यों नहीं मिल रहा? नीलम व्यग्र भाव से बोली। घंटी बजने का सिग्नल तो आता है, लेकिन जवाब नहीं मिलता। अरे क्यों? क्यों क्या? या तो जिनका फोन है वो घर पर नहीं होंगे या फिर फोन खराब होगा। ये तो कोई बात न हुई। हौसला रख, शाम को फिर ट्राई करेंगे। तब तक फोन खराब भी होगा तो ठीक हो गया होगा, और अगर घर बंद होगा तो घर वाले लौट आए होंगे। सरदार जी, मेरा मन बेचैन है। तू तो ऐसे बात कर रही है जैसे काल लग जाएगी तो खुद सूरज ही तेरे से बात करेगा। सुमन तो बात करेगी, उसकी खोज खबर तो देगी। क्या खोज खबर देगी? यही न कि सो रहा है या रो रहा है। कुछ भी। शाम तक चैन दे अपने मन को, तब भी बात न हुई तो कुछ करेंगे। क्रिट। अरे इतने वाकिफकार हैं दिल्ली में, किसी को भी कहेंगे कि गोल मार्केट जाए और सुमन को ये नंबर बताकर उसे यहां बात करने को कहे। किसे कहोगे? किसी को भी कह सकते हैं, लेकिन मुबारक अली को कहूंगा। तू फिलहाल हौसला रख और शाम होने दे। ओके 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 नहीं, ओके ओके। अच्छा भाई, ओके तो होके सही। तभी दरवाजे पर दस्तक हुई।
खुला है, विमल उच्च स्वर में बोला। दरवाजा खुला और इरफान ने भीतर कदम रखा। वर्टिकल बार। तुका के पते पर कुरियर से तेरी एक चिट्ठी आई है, इरफान एक बंद लिफाफा उसकी तरफ बढ़ाता हुआ बोला। चौकीदार ने रिसीव की, तभी मैं इत्तफाक से वहां गया था। मैं चिट्ठी इधर लेके आया। किसकी है? विमल उत्सुक भाव से बोला। खुद देख, दिल्ली से है। विमल ने सहमति में सिर हिलाते हुए लिफाफा खोलकर उसमें से चिट्ठी बरामद की। चिट्ठी योगेश पांडे की थी। लिखा था, my dear call, तुम्हारी दिल्ली से गैरहाजिरी में यहाँ कुछ ऐसी घटनाएं घटित हो गई हैं जिनकी खबर तुम्हें लगना जरूरी था। इधर पहाड़गंज थाने वालों ने बहुत मुस्तैदी दिखाई है और वो फिंगरप्रिंट्स के मायाजाल से उबरकर असलियत भांपने में कामयाब हो गए हैं। वो ये भी जान गए हैं कि दिल्ली पुलिस हेडक्वार्टर में मौजूद तेरे फिंगरप्रिंट्स के साथ छेड़खानी की गई थी और वो असली नहीं थे। उनके प्राण सक्सेना नाम के एसीपी ने मेरे पर साफ इल्जाम लगाया था कि मैं तुम्हारा मददगार था और मैंने बाकायदा षड्यंत्र करके तुम्हें पहाड़गंज थाने से छुड़वाने में और फरार हो जाने में तुम्हारी मदद की थी। ये बात खुल जाने पर मेरी बहुत छीछालेदारी हो सकती थी, लेकिन मैंने अपने बॉस जगदीप कनौजिया की मदद से मामला न सिर्फ संभाल लिया है बल्कि रफा दफा भी करवा दिया है। जिस एक बात पर मेरी पेश न चली और जिसकी वजह से मैं इस चिट्ठी के माध्यम से तुम्हारे साथ संपर्क साध रहा हूं, वो ये है कि तुम्हारे असली फिंगरप्रिंट्स, रिपीट, असली फिंगरप्रिंट्स वापस दिल्ली पुलिस के रिकॉर्ड में पहुंच गए हैं और बॉम्बे पुलिस हेडक्वार्टर के रिकॉर्ड में मौजूद तुम्हारे फिंगरप्रिंट्स के नकली होने की पोल खुल जाने की भी पूरी पूरी संभावना बन गई है। अगर ऐसा हो गया तो ये उधर के फिंगरप्रिंट्स डिपार्टमेंट के हवलदार केशवराव भोंसले पर गरीब मार होगी जिसने कि उधर तुम्हारे फिंगरप्रिंट्स तब्दील किए थे। मैंने बहुत खुफिया तरीके से मालूम किया है कि पहाड़गंज थाने वालों ने हर राज्य से जहां की तुम घोषित इश्तिहारी मुजरिम हो और जहां की तुम्हारे फिंगरप्रिंट्स उपलब्ध हैं, उनकी प्रतिलिपियां तलब की हैं। गोवा, मुंबई और मद्रास से ऐसी प्रतिलिपियां उन्हें हासिल होना अभी बाकी है। तुम्हारे लिए मेरी राय है कि तुम फौरन केशवराव भोंसले से मिलो और मालूम करो कि क्या उधर से वैसी वांछित प्रतिलिपि दिल्ली भेजी जा चुकी है।
अगर वो नहीं भेजी जा चुकी तो ऐसा इंतजाम करो कि जो प्रतिलिपि भेजी जाए वो तुम्हारे असली फिंगरप्रिंट्स की हो। अगर वो भेजी जो चुकी है तो रिकॉर्ड में मौजूद अपने नकली फिंगरप्रिंट्स निकलवाकर जो कि भगवान न करे कि अभी भी केशवराव भोंसले के खुद के हों, उनकी जगह असली प्रिंट्स रखवाने का प्रबंध करो ताकि उस बाबत बाद में कोई इंक्वायरी हो तो वो डिस्पैच क्लर्क की कोई गलती मानी जाए, न कि हवलदार भोंसले की तुम्हारे से मिलीभगत का नतीजा। वर्टिकल बार चिट्ठी लिखने के पीछे अहम वजह ये ही है कि कहीं वो बेचारा भोंसले खामखा शहीद न हो जाए, जिसने कि तुम्हारे एहसानों के तले दबा होने की वजह से तुम्हारी खातिर सरकारी रिकॉर्ड में हेराफेरी की थी। संपर्क के लिए चिट्ठी का सहारा इसलिए लेना पड़ा क्योंकि जो दो टेलीफोन नंबर तुमने मुझे बताए थे उनमें से किसी पर से भी जवाब नहीं मिल रहा था। चिट्ठी की पावती देने की कोशिश न करना क्योंकि कल सुबह ही मैं सपरिवार बैंगलोर के लिए रवाना हो रहा हूं। वहां पहुंचकर मैं चिट्ठी के जरिए फिर संपर्क करूंगा तो चिट्ठी में मेरा बैंगलोर का फोन नंबर भी होगा। एकाएक सपरिवार बैंगलोर रवाना होने के पीछे वजह यह है कि तुम्हारे वाले वाक्य के ज़ेर-साया मेरे बॉस कनौजिया का मुझे हुक्म हुआ है कि मैं लंबी छुट्टी अप्लाई करूं और दिल्ली से दूर कहीं निकल जाऊं ताकि किसी एक्सप्लेनेशन के लिए पुलिस को या प्रेस को मैं किसी को उपलब्ध न रह सकूं। ऐसे जबरन थोपी जाने वाली लंबी छुट्टी का अमूमन मतलब फोर्स्ड रिटायरमेंट ही होता है। प्रभु की कृपा से ऐसा न हुआ, नौकरी बच भी गई तो किसी दूरदराज जगह पर मेरी ट्रांसफर तो यकीनन होगी। आइंदा संपर्क होने तक तुम्हारा दोस्त योगेश पांडे। पुनश्च चिट्ठी पास न रखना, पढ़ते ही नष्ट कर देना। विमल ने ऐन वही किया। उसने लाइटर निकालकर चिट्ठी और लिफाफे को नष्ट कर दिया। किसकी चिट्ठी थी? नीलम उत्सुक भाव से बोली। विमल ने बताया, जो कि इरफान ने भी सुना। और क्या खबर है? फिर विमल इरफान से बोला। कृपया मेरे चैनल ऑडियोबुक मॉल एवं Audiobook Godown को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। आपको यहाँ ऑडियोबुक पसंद आई तो लाइक ज़रूर करें। और खबर छोटा अंजुम की है, इरफान बोला, और नौरोजी रोड वाले ठिए की है। पहले छोटा अंजुम की बोल। भिंडी बाजार की उस ट्रैवल एजेंसी में उसकी हाजिरी पक्की है। कहीं जाता है तो उधर ही लौट के आता है। वहां एजेंसी वाली इमारत के टॉप फ्लोर पर एक फ्लैट भी है जो कि आजकल उसके कब्जे में है।
रात को उधर ही सोता है। मैं आगे बोलेगा न बा। सॉरी। वो सारी इमारत ही मवालियों का अड्डा जान पड़ती है। उधर से छोटा अंजुम जब भी जिधर भी मूव करता है, तीन चार हथियारबंद आदमी उसके साथ होते हैं। बॉडीगार्ड। सिवाय एक जगह के सहमति में सिर हिलाता इरफान बोला, जहां कि वो एक ही गार्ड के साथ जाता है, जो कि उसके ड्राइवर की भी ड्यूटी भुगताता है। वो एक जगह कौन सी हुई? सोच बाप। वो नौरोजी रोड वाला ठिया। हाँ, लगता है उसके उधर पहुंचने का ग्यारह बजे का टाइम फिक्स्ड है। वो उधर जाता है तो ग्यारह बजे के करीब जाता है और रात को उधर ही रहता है। उधर न जा पाए तो भिंडी बाजार वाले फ्लैट में सोता है। और क्या जाना उस ठिये की बाबत? और ये जाना बाप कि वो कंपनी के ही सुनहरे दिनों की यादगार है, जबकि कंपनी का प्रॉस्टिट्यूशन ट्रेड में पूरा पूरा दखल था और उसके संरक्षण में चलने वाले मुंबई में ऐसे ठिये दर्जन से ऊपर थे, जैसे कि सायन वाला वो ठिया जिसे कि मिसेस पिंटो चलाती थी। हाँ बाप, ठिया तूने फूंक दिया था और बाद में मिसेस पिंटो कैंसर से मर गई थी। मौजूदा ठिया कौन चलाता है? औरत ही है कोई, गोवानी, मिसेस सीक्वेरा। बहुत ठस्सेदार वर्टिकल बार, बहुत पहुंच वाली। कमिश्नर की खास वर्टिकल बार सीधे उसके सिर पर जाके खड़ी होती है, इसीलिए पुलिस उसके ठिये की तरफ आंख भी नहीं उठाती। बड़े रसूख वाले लोग उसके क्लाइंट बताए जाते हैं, जिनमें एक दो मंत्री भी हैं। और बाप और कुछ जानने के लिए भीतर दाखिला जरूरी, जो मेरे जैसे टपोरी के लिए मुमकिन नहीं। इस काम के लिए कोई खास आदमी चाहिए जिसका कोई रोब हो, कोई हैसियत हो, जैसे कि Raja Gajendra Singh N R I from Nairobi, Irfan Hansa या बड़ा कारखानेदार और औरतों का रसिया शेषनारायण लोहिया। बरोबर बोला बाप। आज रात लोहिया साहब राजा साहब को उस ठिये की सैर कराएंगे। बढ़िया।
अब तू हेडक्वार्टर पहुँच और वहाँ हवलदार केशवराव भोंसले को पकड़। उसे अपने साथ लेकर तूने उल्टे पाव यहाँ आना है। पूछे तो बोलना गंभीर इमरजेंसी है। उसे कहना कि वो फिंगरप्रिंट्स का रिकॉर्ड रखने में काम आने वाला एक कोरा चार्ट अपने साथ लेकर आए। समझ गया? इरफान ने सहमति में सिर हिलाया और फिर वहाँ से रुखसत हो गया। मैं साथ चलूँगी, तत्काल नीलम बोली। वो तो तू चलेगी ही, विमल बोला, मेरे गूँगे असिस्टेंट के बिना तो हो सकता है कि ओरिएंटल वाले मुझे ही खातिर में न लाएँ। मैं वहाँ की बात नहीं कर रही। तो और कहाँ की बात कर रही है? मैं उस जगह की बात कर रही हूँ जिसे तुमने ठिया कहा। और जहाँ तुम रात को जाने वाले हो। मैं नहीं, राजा गजेंद्र सिंह वर्टिकल बार। एक ही बात है। तू वहाँ नहीं जा सकती। क्यों? क्योंकि वो ऐसी वैसी जगह है। फिर तो मैं ज़रूर ही जाऊँगी। पागल हुई है। अरे, कोई डिनर करने निकले तो क्या खाना घर से बाँध के लेके जाता है? अच्छा तो अब मैं घर का खाना हूँ। तू तो छप्पन व्यंजनों की थाली है, लेकिन वहाँ नहीं जा सकती। वहाँ मैंने लोहिया के साथ जाना। वहाँ तू नहीं खप सकती। गैर को हर भेद नहीं देते। मैं नहीं चाहता कि लोहिया को मालूम हो कि तू मर्द बनकर मेरे साथ विचरती है। हम दोनों चलते हैं। उनका साथ जाना क्यों ज़रूरी है? क्योंकि वो ही मेरे वहाँ दाखिले का इंतज़ाम करेगा। ओह! नीलम कुछ क्षण सोचती रही और फिर बोली, सच में ही वहाँ डिनर करने न बैठ जाना। अरे, लोहिया साथ होगा। उसी की वजह से मुझे अंदेशा है, वर्टिकल बार सोहबत ही तो बिगाड़ती है, सरदार जी। मैं नहीं बिगड़ने वाला। पक्की बात? हाँ। खाओ मेरी कसम। तेरी कसम। ठीक है फिर। दोपहर बाद टोकस झामनानी के करोल बाग स्थित ऑफ़िस में पहुँचा जहाँ कि वो उस घड़ी अकेला मौजूद था। किदवई भवन में वो अदब से बोला, सुमन वर्मा नाम की उस ट्रक ऑपरेटर का पता बड़ी आसानी से मालूम हो गया था। वो गोल मार्केट के इलाके में बने कोविल मल्टीस्टोरी हाउसिंग कम्प्लेक्स की आठवीं मंजिल के एक फ्लैट में अकेली रहती है। वहाँ से ये भी मालूम हुआ कि आजकल वो लंबी छुट्टी पर है, जो कि कल से ही शुरू हुई है।
उधर पहुंचा। झामनानी ने पूछा, उधर गोल मार्केट? उस हाउसिंग कम्प्लेक्स में। पक्की हुआ कि वो उधर ही रहती है? हाँ जी। हुआ। वो उधर ही रहती है। वो फ्लैट किराए का नहीं, उसका अपना है। घर में और कितने मेंबर हैं? और कोई नहीं है। अकेली रहती है वो वहां। पहले मां और एक छोटी बहन साथ रहती थीं, लेकिन वो दोनों मर चुकी है। बड़ी खसम भी नहीं है, नी? नहीं है। अभी उसकी शादी नहीं हुई। लेकिन वड़ी क्या है लेकिन नी? बच्चा है। क्या? गोदी का। दुधमुहा। देखने में चार पांच महीने का जान पड़ता था। कुंवारी लड़की के बच्चा। चढ़िया हुआ है। बॉस, वो बच्चा कौल का हो सकता है। वड़ी कौल के एक पिल्ला तो है नहीं, लेकिन जब वो घर बार बेच गया, शहर छोड़ गया, बीवी साथ ले गया तो पिल्ला कैसे पीछे छोड़ गया? कोई तो वजह होगी। ये पक्की है नहीं कि वो बच्चा सोहल का है। पक्की नहीं है बॉस, लेकिन वो और किसका हो सकता है? वो लड़की पहले मॉडल टाउन वाली कोठी में उन लोगों के साथ रहती थी, अब उधर गोल मार्केट पहुंच गई जहां उसके देखभाल के लिए ही जरूर वो छुट्टी लेकर घर बैठी हुई है। बॉस, वो बच्चा जरूर कौल का है। बॉस, बच्चे में कोई भेद है, इसका एक और सबूत मिला है वहां से। वड़ी और क्या सबूत मिला है नी? वहां सुमन के फ्लैट की निगरानी पर पुलिस तैनात है। वड़ी पुलिस बोला नी? हाँ, दो पुलिसिए सादे कपड़ों में उधर मौजूद थे। एक को मैं पहचानता न होता तो कभी न जान पाता कि वो पुलिस वाले थे। शीशपाल नाम है मेरी पहचान वाले हवलदार का। पहले वो मंदिर मार्ग थाने में था, लेकिन अब का पता नहीं कौन से थाने में हाजिरी भरता है। वड़ी कहीं भरता होनी। मतलब की बात यह है कि वो उधर उस पुटड़ी सुमन वर्मा की निगरानी कर रहा है। खामोशी से, जैसे किसी का इंतजार हो, जैसे किसी के वहां पहुंचने की उन्हें खास उम्मीद हो। वड़ी मालूम है नहीं मेरे को कि उनकी क्या उम्मीदें हैं, किधर से उम्मीदें हैं।
जो चोखी खबर तू लाया है, वो ये है नहीं कि उस पुटड़ी के हवाले कोई बच्चा है, जो कि कोई बच्चा नहीं, एक खास बच्चा है। अब वो पुटड़ी अपनी ज़ुबान नहीं भी खोलेगी तो वो बेजुबान बच्चा उस कर्मा मारे सोहल तक हमारी पहुँच बनाएगा। वड़ी समझानी कुछ। टोकस ने झिझकते हुए सहमति में सिर हिलाया। वो, वो बच्चा तो डोर साबित होगा नहीं जिसके साथ पतंग की तरह बंधा वो कर्मा मारा सोहल पता नहीं कहाँ डोल रहा है। वड़ी हम डोर खींचेगे तो पतंग अपने आप खींचती चली आएगी। पुटरे ये तो तू बहुत चोखी खबर लाया नी। वड़ी शाबाशी है नी तेरे को। टोकस प्रसन्न हो गया। अब जाके उस लड़की को और उस बच्चे को थाम और उन्हें लेकर छतरपुर वाले फार्म हाउस में पहुँच, तब तक मैं बिरादरी भाइयों को उधर बुलाता हूँ। सहमति में सिर हिलाता टोकस रुखसत हो गया। कनाट प्लेस थाने का एस एच ओ देवीलाल झामनानी के ऑफ़िस में पहुँचा। वो उस वक्त वर्दी में नहीं था। उसने झामनानी का अभिवादन किया। बैठ साई झामनानी बोला, शुक्र है तेरे को फुर्सत लगी इधर आने की। मैं तो नाउम्मीद हो गया था। आजकल थाने में बहुत काम है। एस एच ओ एक कुर्सी पर ढेर होता हुआ बोला, क्राइम बहुत बढ़ता जा रहा दिल्ली में। उठना नहीं हो पाता। बड़ी मुश्किल से टाइम निकाल पाया। फिर भी टाइम पर आ गया नी। मैं तो बस जा रहा था। कैसे याद किया? वड़ी बोलता हूँ नी। पहले तू बोल। कल वाला मामला काबू में है न? काबू में है। डबल मर्डर का केस था, डीसीपी तक बात पहुँची, लेकिन फिर भी काबू में है। असल बात यही काम आई कि कुशवाहा जरायम पेशा आदमी था। गुरबख्शलाल जैसे नॉन गैंगस्टर का सहायक रह चुका था, इसलिए वैसे खून खराबे पर किसी ने हैरानी न ज़ाहिर की। पेपर वालों ने जरा गहरा कुरेदने की कोशिश की थी, लेकिन मैंने उनकी तसल्ली कर दी थी। पैसा पूरा पहुँच गया नहीं? हाँ, लेकिन कम पहुँचा। वड़ी क्या बोलता है नी? दस मांगे, बारह करा लिए फिर भी कम। बड़ा केस था। पंद्रह होने चाहिए थे। वड़ी जो हो गया, उस पर खाक डालनी। आगे की सोच। बोलिए आगे की। मैं तो हाजिर हूँ। एक काम है जो हम भी करा सकते हैं, लेकिन साई तू आसानी से करा सकता है।
कैसा काम? पहाड़गंज थाने में जनकराज करके एक सब इंस्पेक्टर है। काम असल में उससे है। मैं जानता हूं उसे। क्या काम है? उसने मायाराम करके एक आदमी को गिरफ्तार किया था और उसके पास से कुछ तस्वीरें बरामद की थीं। वो तस्वीरें या उनकी कापियां हमें चाहिए नहीं क्योंकि वो एक खास आदमी की हैं। कौन खास आदमी? अरविंद कौल नाम है नी। केजी मार्ग पर गैलेक्सी ट्रेडिंग करके एक कंपनी है जहां की नौकरी करता बताता है वो अपने आप को। उसे भी जानता हूं मैं। वड़ी उसे भी जानती है नी? एक बार थाने आया था। गैलेक्सी का सात लाख रुपए नोटों से भरा एक ब्रीफ केस थाने पहुंच गया था। उसी को क्लेम करने आया था अपनी बहन के साथ। शायद सुमन वर्मा नाम था। साई, तू तो बहुत कुछ जानता है। उस आदमी की तस्वीरें जनकराज ने किसी मायाराम से बरामद की हैं? हाँ। किस्सा क्या है? वड़ी क्या करेगा जान के नी। मतलब की बात यह है कि उस जनकराज एस आई के पास कुछ तस्वीरें हैं जो कि उस अरविंद कौल की हो भी सकती हैं और नहीं भी हो सकती। वो हो या न हो, हमें दोनों तरह के कबूल हैं और इतने से काम की जो फीस तेरे को मुनासिब लगे। मेरे को नहीं, एस आई जनकराज को, जिसके पास की तस्वीरें हैं। एक ही बात है, जो फीस मुनासिब लगे बोलना, भर देंगे। उसने मुनासिब बात न की, ज्यादा पैसे मांगे। वड़ी साईं, ये तू कह रहा है। आजकल लिहाज का जमाना नहीं रहा। हर कोई अपनी ही रोटियां सेंकने की ताक में रहता है। तो सेंक लेने देनी, आखिर पैसा ही मांगेगा ना। वड़ी मोरे तो नहीं मांगेगा नी? अशरफियां तो नहीं मांगेगा नी? मैं समझ गया आपकी बात। मैं करता हूं बात जनकराज से। तेरा साई जीवे। चलता हूं, शाम तक खबर करूंगा। वड़ी जीता रहनी। एक एम्बेसडर कार गोल मार्केट में कोविल मल्टीस्टोरी हाउसिंग कम्प्लेक्स के आयरन गेट पर आकर रुकी, जिनमें कार में ड्राइवर के अलावा तीन जने और मौजूद थे। एक टोकस था, एक जुगनू नाम का उसका उसी जैसा जोड़ीदार था और एक शैलजा नाम की सुंदर युवती थी।
ड्राइवर ने कार का हॉर्न बजाया। चौकीदार रामसेवक गेट पर पहुंचा। अरे गेट खोल, ड्राइवर बोला। कहाँ जाना है? रामसेवक ने पूछा। क्यों पूछता है? रजिस्टर में भरना होगा, दस्तखत करने होंगे। हमने सब जगह जाना है। क्या मतलब? राशनिंग दफ्तर से आए हैं। मैडम राशनिंग अफसर हैं, दोनों जने मैडम के असिस्टेंट हैं, मैं ड्राइवर हूं। सारी फैमिलीज के राशन कार्ड चेक करने हैं। शैलजा मधुर स्वर में बोली, आजकल जाली राशन कार्ड बहुत बनने लगे हैं। इधर तो सब इज्जतदार लोग रहते हैं। रामसेवक बोला, इधर जाली राशन कार्ड कौन रखेगा बीबी जी? इधर तो सब कार्ड असली असली कार्ड वालों ने भी छह छह नाम फालतू लिखवाए होते हैं। सब चेक करना होगा, सरकारी हुक्म है। टोकस बोला, इतना काम है। जुगनू बोला, और ये ड्राइवर भुनभुनाया, शाम तक हमें इधर ही खड़ा करके रखेगा। नहीं नहीं, तत्काल रामसेवक बोला, मैं अभी खोलता हूं। मैं भला कैसे अड़ंगा लगा सकता हूं सरकारी काम में? अब बोला सुर में। रामसेवक ने गेट खोल दिया। कार भीतर दाखिल हो गई तो उसने गेट वापस बंद कर दिया। वर्टिकल बार। गेट के साथ बने चौकीदार के केबिन में एक व्यक्ति और बैठा था। उसने वो तमाम डायलॉग सुना था और फिर मन होकर बीड़ी के कश लगाने लगा था। कार मंथर गति से आगे बढ़ी। दूसरा पुलिसिया टोकस धीरे सो बोला, लिफ्ट के पास होगा। मैं उसे पहचानता हूं, इसलिए हो सकता है वो भी मुझे पहचानता हो। तो शैलजा बोली, लिफ्ट में सवार होने से पहले उससे कोई भी उल्टा सीधा सवाल कर देना, लेकिन बात उससे यूं करना कि उसकी पीठ मेरी तरफ हो। तब मैं चुपचाप सीढ़ियां चढ़ जाऊंगा और पहली मंजिल से लिफ्ट पर सवार हो जाऊंगा। ठीक। वो जुगनू बोला, हमसे तो नहीं पूछेगा कि हम कहाँ जा रहे थे। नहीं पूछेगा। पूछताछ करना उसका काम नहीं। और फिर जो पूछताछ होनी थी वो गेट पर हो चुकी। दी एफ्ट। फिर भी पूछे तो जवाब वही जो गेट पर दिया। ठीक।
अब तुमने टोक ही दिया है तो एक सावधानी बरतना। क्या? लिफ्ट पर से सातवीं मंजिल पर उतर जाना। बाकी की एक मंजिल पैदल चढ़ जाना। समझ गए? हाँ। तभी कार मल्टीस्टोरी बिल्डिंग के पहलू में रुकी। सुमन बैठक में टीवी के सामने बैठी थी और अचार डालने की नीयत से गाजर, गोभी और शलगम काट रही थी। उसके हाथ में थमी छुरी इतनी तीखी थी कि दो बार उसकी उंगली कटते कटते बची थी। कालबेल बजी। सुमन ने रिमोट से टीवी बंद किया और प्रवेश द्वार पर पहुँची। वहाँ लगे लेंस में आँख लगाकर उसने बाहर झांका तो उसे एक नौजवान लड़की का खूबसूरत चेहरा अपनी तरफ़ झांकता दिखाई दिया। उसने दरवाजे को सेफ्टी चेन पर लगाकर खोला तो वो इतना ही खुला कि आर पार वार्तालाप हो सकता। जब से उसकी माँ स्वर्णलता और छोटी बहन राधा उसी फ्लैट में दिनदहाड़े बलात्कार और कत्ल की जघन्य वारदात का शिकार हुई थीं, तभी से लेंस और सेफ्टी चेन वाली वो एहतियात वहाँ फिट कराई गई थी। फरमाइए, वो बोली। मैं राशनिंग ऑफ़िस से आई हूँ, शैलजा मधुर स्वर बोली, आप राशन कार्ड होल्डर हैं। हाँ, चेक करना होगा। दिल्ली स्टेट के राशन कार्ड होल्डर्स का जनरल सर्वे चल रहा है। और भी कुछ बातें पूछनी होंगी, वर्टिकल बार पाँच मिनट लगेंगे। सुमन ने देखा कि लड़की के एक हाथ में एक मोटा रजिस्टर था, दूसरे में एक बाल पॉइंट पेन था और गले में एक जंजीर के सहारे एक आई कार्ड लटक रहा था। उसने उसके पीछे निगाह दौड़ाई तो लिफ्ट और सीढ़ियों के दहाने तक कॉरिडोर को खाली पाया। सहमति में सिर हिलाते उसने सेफ्टी चेन हटाकर दरवाजा खोला। लड़की ने जिसमें भीतर कदम डाला तो उसने उसके पीछे दरवाजा बंद करके उसकी चिटखनी चढ़ा दी। बैठिए, सुमन बोली। Thank you. Shailaja बड़े ही मधुर भाव से मुस्कराती एक कुर्सी पर ढेर हुई। उसने एक गुप्त निगाह सारे फ्लैट में दौड़ाई और फिर बोली, सब्जी काट रही थी अचार के लिए। सुमन उसके सामने बैठती हुई बोली, मैंने डिस्टर्ब किया। कोई बात नहीं, मजबूरी है। एक दिन में सौ घर कवर करने होते हैं, इसलिए वक्त बेवक्त भी जाना पड़ता है। बोला न, कोई बात नहीं, पूछिए क्या पूछना है? फैमिली हेड कौन है? मेरा मतलब है राशन कार्ड किसके नाम है?
श्रीमती स्वर्णलता वर्मा के नाम। यहीं रहती हैं? रहती थीं लेकिन अब वो इस दुनिया में नहीं हैं। ओह, आपने उनका नाम राशन कार्ड से कटवाया? अभी नहीं। ये ते जरूरी था। किसी गुजर चुके शख्स का राशन लेना। नहीं लिया। कभी नहीं लिया। फिर तो खैरियत है। उनके बाद घर का करता कौन है? मैं। आप और और कौन? सिर्फ मैं। तभी बेडरूम से सूरज के कुनमुनाने की आवाज आई। शैलजा की भवें उठीं। मेरी बहन का बच्चा है, सुमन जल्दी से बोली, अभी सिर्फ चार महीने का है। बहन साथ रहती हैं? नहीं। फिर तो उनका राशन कार्ड अलग होगा। हाँ। आपको राशन कार्ड अपने नाम ट्रांसफर कराना चाहिए। करा लूंगी। अब जरा राशन कार्ड दिखाइए। चेक करना होगा कि आपने वाकई श्रीमती स्वर्णलता का राशन ड्रा नहीं किया है। मैं लाती हूँ। राशन कार्ड की सूरत देखे उसे मुद्दत हो गई थी, पता नहीं किचन में वो कहाँ पड़ा था। वो उठकर किचन में गई और राशन कार्ड तलाश करने लगी। आखिरकार वो उसे मिला। राशन कार्ड के साथ वो वापस बैठक में लौटी तो उसका दिल धक से रह गया। जिस मधुरभाषी लड़की को वो पीछे अकेला छोड़ के गई थी, वो अब वहां अकेली नहीं थी। वो अब बैठी भी नहीं हुई थी। वो दरवाजे के करीब खड़ी थी और उसके आजू बाजू सूरत से ही क्रूर लगने वाले दो व्यक्ति खड़े थे। उन दोनों के हाथ में रिवॉल्वरें थीं जिनका रुख सुमन की सुमन की ओर था। ये ये सुमन हकलाई। क्या क्या? भीतर जो बच्चा है, टोकस कर्कश स्वर में बोला, वो सोहल का है। सोहल का नाम सुनते ही उसके रहे सहे होश भी उड़ गए। कौन? वो हिम्मत करके बोली, कौन सोहल? तुझे पता है कौन सोहल? मैं किसी सोहल को नहीं जानती। कौल को तो जानती है? कौल? अरविंद कौल, जिसके साथ मॉडल टाउन में कोठी नंबर डी नौ में रहती थी। मॉडल टाउन से तू तो यहां आ तू गई, वो कहाँ गया? उसकी बीवी कहाँ गई?
तुम लोग कौन हो? बकवास न कर। जो पूछा जाए उसका जवाब दे। तुम जरूर कोई गुंडे बदमाश हो। डाकू लुटेरे भी। अब बक के दे। ये ये भी तुम्हारे साथ हैं। हाँ, मैं सुल्ताना डाकू हूं। ये पुतलीबाई है। ये बहराम डाकू है। तुम लोग लूटने आए हो तो यहां कुछ नहीं रखा। बातें न बना। जो पूछा है उसका जवाब दे। मैं मैं शोर मचा दूंगी। आवाज हलक से निकली भी नहीं होगी कि मरी पड़ी होगी कमबख्त। तुम लोग क्या चाहते हो? बोल तो दिया। कॉल कहाँ है? मुझे नहीं मालूम। उसका पता बोल देगी तो सस्ते में छूट जाएगी, वरना हमें तेरे को अपने साथ ले जाना होगा। कहाँ? मालूम पड़ जाएगा। तुम लोग दिन दहाड़े जबरन मुझे यहां से नहीं ले जा सकते। जबरन कौन बोला? मुनिया, तू राजी से हमारे साथ चलेगी। रा राजी से? बच्चे की खैर चाहेगी तो राजी से ही चलेगी। बच्चे की? बच्चे को क्या कहोगे तुम? हल्ला करने की धमकियां देना बंद नहीं करेगी तो सबसे पहले हम बच्चे की ही खबर लेंगे। उसे कुछ न कहना। वो मेरे पास किसी की अमानत है। उसे कुछ हो गया तो। आई। कुछ नहीं होगा उसे। तुझे भी कुछ नहीं होगा। देख, मैं मान लिया कि तुझे कॉल का पता नहीं मालूम। अब मेरे साथ चल और मेरे बॉस को भी इस बात का विश्वास दिला। कहाँ चलना होगा? जहां हम ले जाए। बच्चे का क्या होगा? उसे ये संभाल लेगी। टोकस ने शैलजा की तरफ इशारा किया। तुझे बस आना और जाना करना होगा। तेरे लौट आने तक ये बच्चे का पूरा ख्याल रखेगी। ये ये यहां रहेगी? तू घर में इसे अकेला नहीं छोड़ना चाहती तो बच्चे को भी साथ लेके चल। मैं मैं कपड़े बदल लूं। जरूरत नहीं। जो पहने हैं वो ही ठीक हैं। कार पर जाना है, कार पर आना है। नुमाइश नहीं होनी तेरी।
लेकिन अब बस कर, बहुत जुबान चला, बच्चे को लेके आ और चल। अच्छा। मन मन के कदम उठाती सुमन बेडरूम में पहुंची। बीच के खुले दरवाजे की ओर पीठ करके उसने पलंग पर से बच्चे को उठाया। उस क्रिया में उसका एक हाथ हौले से तकिए के नीचे सरक गया जहां की रिवॉल्वर पड़ी थी। वो रिवॉल्वर नोटों से भरे उस ब्रीफकेस में से निकली थी जो दिल्ली से रवानगी के वक्त विमल ने उसे दिया था। उसे नहीं मालूम था कि रिवॉल्वर इत्तफाक से रह गई थी या वो छोड़ी ही उसके लिए गई थी। उसे सपने में भी कभी ख्याल नहीं आया था कि वो कभी उसके किसी काम आएगी। कितना गलत ख्याल था उसका। उसने करीब पड़ा डायफर उठाया, डायफर के नीचे अपना रिवॉल्वर वाला हाथ छुपाया और रिवॉल्वर वाला हाथ सूरज के नीचे छुपाए वो बाहर पहुंची। शाबाश, टोकस बोला। उसने कातर भाव से टोकस की तरफ देखा। खाम खा हलकान होती है। बोला न तुझे कुछ नहीं होगा। लेकिन एकाएक टोकस का स्वर हिंसक हो उठा। अगर चिल्लाने की, रास्ते में किसी को खबरदार करने की या कैसी भी कोई होशियारी दिखाने को कोशिश की तो खोपड़ी में से भेजा बाहर छितरा पड़ा होगा। समझी? सुमन ने भयभीत भाव से सहमति में सिर हिलाया। चल अब इसका डायफर चेंज करना है। टोकस ने शैलजा की तरफ देखा। पोतरा बदलने को कह रही है, शैलजा बोली। ओह, कर जल्दी कर। सुमन सोफे पर बैठ गई। उसने एक हाथ से सामने मेज पर पड़ी सब्जियों को यूं एक तरफ सरकाना आरंभ किया जैसे वो सूरज को वहीं लिटाकर डायफर बदलने का इरादा रखती हो। उसने सूरज को मेज पर लिटाया। उसने नीचे से हाथ निकालते वक्त एकाएक उसने खाली हाथ से मेज पर पड़ी तीखी छुरी उठा ली। पलक झपकते दाएं हाथ में थमी छुरी की नोक उसने सूरज की छाती पर रखी और बाएं हाथ में थमी रिवॉल्वर की नाल अपनी कनपटी से लगा ली। आत्ताइयों ने वो नजारा देखा तो वो हक्के बक्के रह गए। ठहर जा साली, फिर टोकस कर्कश स्वर में बोला। खबरदार कमीनों कुत्तों, सुमन चंडिका की तरह गरजी, किसी ने मेरी तरफ कदम भी बढ़ाया तो मैं बच्चे के दिल में छुरी उतार दूंगी और खुद को गोली मार लूंगी।
क्या बकती है? टोकस हकबकाया सा बोला। वही जो तू सुनता है, कुत्ते। तू खुद को गोली नहीं मार सकती। एक कदम आगे बढ़ा के देख क्या होता है। तू खुद बोली, ये बच्चा तेरे पास किसी की अमानत है। तू इसकी जान नहीं ले सकती। ले सकती हूँ। जो जान जान का जंजाल बनी जा रही हो, वो ले सकती हूँ। लूँगी। तू पराए बच्चे पर ऐसा जुल्म नहीं ढा सकती। जो बच्चा माँ बाप के पाव की बेड़ियाँ बन जाए, उसका न होना ही अच्छा है। सोहल तुझे कभी माफ नहीं करेगा। जिंदा रहूँगी तो माफी की तलबगार बनूँगी न। यानी कि तू कबूल करती है कि ये सोहल का बच्चा है। बातें न बना, कमीने। यहां से दफा हो जाओ वरना। तू गोली नहीं चला सकती। तू छुरी नहीं चला सकती। अरे अक्ल के अंधे, मेरा ऐसा इरादा न होता तो मैं रिवॉल्वर हाथ में आते ही तुम लोगों को शूट करती। हड़बड़ाए। तुम्हें ख्याल भी नहीं आ सकता था मेरे पास रिवॉल्वर होने का। जब ख्याल आता, तीनों मरे पड़े होते। क्यों नहीं किया ऐसा? टोकस बोला। मैं अपने हाथ तुम्हारे नापाक खून से नहीं रंगना चाहती। हमारा कत्ल कबूल नहीं, बच्चे का कत्ल कबूल है। मुझे बातों में उलझाने का कोई फायदा नहीं होगा। दो सेकंड में यहां से दफा हो जाओ वरना। ठीक है, ठीक है, लेकिन एक बात हमारी भी याद रखना। बक। आज होशियारी दिखा ली, आइंदा ऐसी होशियारी नहीं चलेगी। अगली बार मैं तेरी वो गत बनाऊंगा कि तू अगली बार की अगली बार देखेंगे। अब यहां से हिलता है या नहीं। तीनों घूमे और भारी कदमों से बाहर को बढ़े। एक बात और सुनते जाओ। पीछे से सुमन बोली, ये न समझना कि तुम यहां से निकलकर बाहर घात लगा बैठने में कामयाब हो जाओगे। यहां की खिड़की से सोसाइटी का आयरन गेट दिखाई देता है। पांच मिनट में तुम मुझे वहां से बाहर जाते न दिखाई दिए तो मैं समझ जाऊंगी कि तुम यहां से टले ही नहीं हो। समझ गए? कोई कुछ न बोला। बाहर निकल गए।
सुमन ने दरवाजे के पास जाने का उपक्रम न किया। अपनी जगह से बिना हिले वो उचक कर उस खिड़की से बाहर झांकने लगी, जिसमें से आयरन गेट सच में ही दिखाई देता था। उसका दिल धाड़ धाड़ उसकी पसलियों के साथ बज रहा था। चाह कर भी वो अपने आप को यकीन नहीं दिला पा रही थी कि संकट टल गया था। वो प्रतीक्षा करने लगी। निर्धारित समय पर पिछले रोज वाले ही काले सूटों में सुसज्जित और वैसा ही हुलिया बनाए विमल और नीलम तारदेव में Oriental Hotels and Resorts Limited के बोर्डरूम में मौजूद थे। उस रोज वहां मैनेजिंग डायरेक्टर की कुर्सी खाली थी और दिवंगत आत्मा के सम्मान में चेयरमैन समेत तमाम डायरेक्टर अपनी अपनी दाईं बाह पर काला रिबन बांधे थे। विमल ने यह देखकर बड़ा इत्मीनान महसूस किया कि माइनस एमडी महेश दांडेकर हाजिरी कल जैसी ही थी। यानी कंपनी के जो चार डायरेक्टर कल गैरहाजिर थे, वो आज भी गैरहाजिर थे। हमने आज के अखबार में आपके एमडी साहब की बाबत पढ़ा है, विमल गंभीरता से बोला, हमें उनकी मौत का दिली अफसोस है। राजा साहब ने विशेष रूप से कहलवाया है कि इस दुख की घड़ी में आप उन्हें अपने साथ जानें। मिस्टर कौल चेयरमैन रणदीवे बोला, अगर हमें गारंटी न होती कि मिस्टर दांडेकर की मौत एक हादसा थी, वो अपनी ही लापरवाही से खिड़की से नीचे जा गिरे थे, तो हम यकीनन इस वारदात में आपका कोई हाथ समझते। मेरा? विमल ने हड़बड़ाने का अभिनय किया। या आपके राजा साहब का? राजा साहब वायलेंट आदमी नहीं हैं। उनका आदर्श गांधी जी हैं, इसलिए वो अहिंसा के उपासक हैं। जानकर खुशी हुई। बहरहाल इतना मैं फिर भी कहूंगा कि आपके लिए तो बहुत छांट कर मौका निकाला ऊपर वाले ने मिस्टर दांडेकर को अपने घर बुलाने का। मैं समझा नहीं, जनाब। मिस्टर कौल कल वोटिंग में जो डेडलॉक पैदा हो गया था, वो मिस्टर दांडेकर की मौत से अपने आप खत्म हो गया है। इसका क्या मतलब हुआ? क्या अब वोटिंग दोबारा होने की जरूरत नहीं रही? अगर हाजिर डायरेक्टर साहबान अपनी कल की वोट पर बरकरार रहेंगे तो दोबारा वोटिंग की जरूरत नहीं होगी। मैं डायरेक्टर साहबान से सवाल करता हूं, क्या सब लोग अपनी कल की वोट पर बरकरार हैं?
हाँ, सब समवेत स्वर में बोले। कोई साहब हक में या मुखालफत में अपनी वोट पलटना चाहते हों तो वो बराए मेहरबानी हाथ खड़ा करें। कोई हाथ खड़ा न हुआ। So the matter is settled. Board of directors छह महीने के लिए होटल सीव्यू राजा साहब को सौंप देने का प्रस्ताव पास करता है। सबने सहमति जताई। मिस्टर कौल, अब आप अपने राजा साहब के पास ये गुड न्यूज ले जा सकते हैं। और शेयर ट्रांसफर? विमल बोला। शेयर ट्रांसफर हो चुके हैं। कंपनी के रजिस्ट्रार का ऑफिस इसी बिल्डिंग में है। आप जाती बार वहां से राजा गजेंद्र सिंह के नाम जारी किया गया नया शेयर सर्टिफिकेट कलेक्ट कर सकते हैं। Thank you sir. तो राजा साहब कब होटल को टेक ओवर कर सकते हैं? तहरीरी करार पर साइन कर चुकने के बाद कभी भी। मैं राजा साहब के प्रतिनिधि की हैसियत से। No, that will not do. Your boss must sign the agreement himself. तहरीरी करार नुमाइंदे के जरिए नहीं चलेगा। मोहसिन खान ने जैसे चेयरमैन की बात का अनुवाद किया, उसके लिए तुम्हारे राजा साहब को खुद यहां आना होगा। नो प्रॉब्लम, विमल बोला, राजा साहब जरूर आएंगे। उन्हें खुशी होगी आप लोगों से मिलकर। हमें भी। कल सुबह साढ़े ग्यारह बजे आ जाएं। चेयरमैन बोला, हम यहां एग्रीमेंट तैयार रखेंगे। ठीक है। उसके बाद उनके सामने ही सिक्योरिटी स्टाफ को हिदायत जारी कर दी जाएगी कि होटल की लॉक आउट की स्थिति खत्म कर दी जाए, तमाम ताले खोल दिए जाएं और होटल राजा साहब के हवाले कर दिया जाए। गुड। तो फिर मैं इजाजत चाहता हूं। रजिस्ट्रार के ऑफिस से शेयर सर्टिफिकेट कलेक्ट करना न भूलिएगा। जी नहीं, नहीं भूलूंगा। चलिए एकाएक मोहसिन खान बोला, मैं आपको रजिस्ट्रार के ऑफिस तक ले चलता हूं। Thank you. Now I wish you all a very good night gentleman. Neelam के साथ वो वहां से रुखसत हुआ तो मोहसिन खान उनके साथ हो लिया। ऑफिस दो मंजिल नीचे है, मोहसिन खान बोला, आइए सीढ़ियों के रास्ते चलते हैं।
विमल ने सहमति में सिर हिलाया। कल रात मैंने अपने वालिद साहब से बात की थी, मोहसिन खान धीरे से बोला, वो तो किसी अरविंद कौल को नहीं जानते। नाम भूल गए होंगे, विमल सहज भाव से बोला, सूरत देखेंगे तो जान जाएँगे। उनकी याददाश्त बहुत तीखी है। सिर्फ एक मर्तबा भी किसी से मिले हो तो न नाम भूलते हैं, न सूरत। फिर तो मैं इसे अपनी बदकिस्मती ही कहूंगा कि वो मेरा नाम भूल गए। कहाँ मिले थे आप मेरे वालिद से? कैसे वाकफियत हुई? क्यों जानना चाहते हैं? आपको बताने से कोई एतराज है? एतराज तो नहीं है, लेकिन। क्या लेकिन? मैं बात को दूसरे तरीके से कहता हूं। कहिए। जनाब, जैसे बुरे काम हमेशा इरादतन ही नहीं किए जाते, वो अनजाने में भी हो जाते हैं, वैसे ही कभी कभी कभार कुछ अच्छे काम भी अनजाने में हो जाते हैं। बरा मेहरबानी आप इस बात को ये जान के यहीं ख़त्म कर दीजिए कि कल की बोर्ड मीटिंग में जब आपने मेरे कहने पर वोट के लिए हाथ उठाया तो आपने अनजाने में एक अच्छा काम किया। समझ लीजिए कि जैसे भले लोग good deed of the day करते हैं, वैसे कल आपने good deed of the life किया जिसका सिला आपको अल्लाह देगा। जो सबाब जियारत से हासिल होता है, वो कल आपने मेरे कहने पर हाथ उठाकर कमाया। मोहसिन खान भौचक्का सा उसका मुंह देखने लगा। फिर उसका सिर अपने आप ही सहमति में हिलने लगा। बात सच में ही वहीं खत्म हो गई। सुमन ने खिड़की में से उन बदमाशों को एक एम्बेसडर कार में सवार होकर वहां से रवाना होते देखा तो उसकी जान में जान आई। लेकिन वो एहसास क्षणभंगुर था। गुड। तो फिर मैं इजाजत चाहता हूं। रजिस्ट्रार के ऑफिस से शेयर सर्टिफिकेट कलेक्ट करना न भूलिएगा। जी नहीं, नहीं भूलूंगा। चलिए एकाएक मोहसिन खान बोला, मैं आपको रजिस्ट्रार के ऑफिस तक ले चलता हूं। Thank you. Now I wish you all a very good night gentleman. Neelam के साथ वो वहां से रुखसत हुआ तो मोहसिन खान उनके साथ हो लिया। ऑफिस दो मंजिल नीचे है, मोहसिन खान बोला, आइए सीढ़ियों के रास्ते चलते हैं।
विमल ने सहमति में सिर हिलाया। कल रात मैंने अपने वालिद साहब से बात की थी, मोहसिन खान धीरे से बोला, वो तो किसी अरविंद कौल को नहीं जानते। नाम भूल गए होंगे, विमल सहज भाव से बोला, सूरत देखेंगे तो जान जाएँगे। उनकी याददाश्त बहुत तीखी है। सिर्फ एक मर्तबा भी किसी से मिले हो तो न नाम भूलते हैं, न सूरत। फिर तो मैं इसे अपनी बदकिस्मती ही कहूंगा कि वो मेरा नाम भूल गए। कहाँ मिले थे आप मेरे वालिद से? कैसे वाकफियत हुई? क्यों जानना चाहते हैं? आपको बताने से कोई एतराज है? एतराज तो नहीं है, लेकिन। क्या लेकिन? मैं बात को दूसरे तरीके से कहता हूं। कहिए। जनाब, जैसे बुरे काम हमेशा इरादतन ही नहीं किए जाते, वो अनजाने में भी हो जाते हैं, वैसे ही कभी कभी कभार कुछ अच्छे काम भी अनजाने में हो जाते हैं। बरा मेहरबानी आप इस बात को ये जान के यहीं ख़त्म कर दीजिए कि कल की बोर्ड मीटिंग में जब आपने मेरे कहने पर वोट के लिए हाथ उठाया तो आपने अनजाने में एक अच्छा काम किया। समझ लीजिए कि जैसे भले लोग good deed of the day करते हैं, वैसे कल आपने good deed of the life किया जिसका सिला आपको अल्लाह देगा। जो सबाब जियारत से हासिल होता है, वो कल आपने मेरे कहने पर हाथ उठाकर कमाया। मोहसिन खान भौचक्का सा उसका मुंह देखने लगा। फिर उसका सिर अपने आप ही सहमति में हिलने लगा। बात सच में ही वहीं खत्म हो गई। सुमन ने खिड़की में से उन बदमाशों को एक एम्बेसडर कार में सवार होकर वहां से रवाना होते देखा तो उसकी जान में जान आई। लेकिन वो एहसास क्षणभंगुर था। वो जानती थी कि जो चले गए थे, वो फिर लौट सकते थे। वो उस पर तब तक घात लगाए रह सकते थे, जब तक कि वो उनकी तरफ से असावधान न हो जाती। पुलिस के पास जाने का तो वो ख्याल भी नहीं कर सकती थी। तब बच्चे के बारे में सौ सवाल होते। सवाल होते तो उसे कबूल करना पड़ता कि बच्चा कौल साहब का था। तब क्या पुलिस को वो यकीन दिला पाती कि उसे नहीं मालूम था कि बच्चे के माँ बाप कहाँ चले गए थे? कोई यकीन न करता। सब यही कहते कि वो झूठ बोल रही थी कि उसे कौल साहब का मौजूदा पता नहीं मालूम था। तो फिर क्या करे वो?
उस फ्लैट में बने रहने का तो अब मतलब ही नहीं रहा था, कोई और पनाहगाह तो उसने तलाश करनी ही थी, इसलिए उसने अपनी और बच्चे की जरूरत के कुछ कपड़े और सामान लंबी डोरी वाले एक एयर बैग के हवाले किया। उसी में रिवॉल्वर डाली, घर में मौजूद वो नकद रुपया डाला जो कि लॉकर में नहीं समा पाया था और फ्लैट को ताले लगाने लगी। उस घड़ी सबसे ज्यादा वो अपने बॉयफ्रेंड प्रदीप बाहरी को मिस कर रही थी, जो कि उन दिनों एक मेडिकल सेमिनार के सिलसिले में कलकत्ता गया हुआ था और अभी और तीन दिन तक वापस नहीं लौटने वाला था। वो दिल्ली में होता तो उसकी भीषण संकट की उस घड़ी में वो हजार तरीकों से उसका मददगार बन सकता था। तो फिर उसे योगेश पांडे का ख्याल आया। बिल्कुल ठीक, तत्काल उसके दिल ने गवाही दी, पांडे साहब ही वो शख्स थे जो बड़ी आसानी से उसे उसकी मौजूदा दुश्वारी से निजात दिला सकते थे। वो सावधानी से फ्लैट से बाहर निकली। उसने फ्लैट को ताला लगाया और फिर बगल के फ्लैट के दरवाजे पर पहुंचकर उसकी घंटी बजाई। दरवाजा एक अधेड़ महिला ने खोला। नमस्ते प्रेरणा आंटी, सुमन बोली, जरा फोन करना था। फोन तो आज सुबह से खराब पड़ा है। ओह, कोई खास फोन करना है? बहुत खास तो नहीं, लेकिन मेरा भाई आया हुआ है, उसके पास सेलुलर है। मैं अभी आती हूं। सेलुलर से सुमन ने टैक्सी स्टैंड पर फोन किया और एक टैक्सी वहां बुलाई। जब तक टैक्सी सोसाइटी के कंपाउंड में न पहुंच गई, वो वहीं प्रेरणा आंटी के पास बनी रही, जो कि बहुत भली औरत थी, उनकी पुरानी पड़ोसन थी और उसकी पर्सनल ट्रेजेडी से वाकिफ थी। उसी का पीपी फोन नंबर सुमन ने विमल को दिया था। वो हैरान थी कि तब तक एक बार भी उस फोन पर उसके लिए मुंबई से कॉल नहीं आई थी, लेकिन अब कॉल न आने की वजह उसकी समझ में आ चुकी थी। फोन तो खराब था। लिफ्ट में सवार होने की जगह सीढ़ियों के रास्ते वो नीचे पहुंची और जाकर प्रतीक्षारत टैक्सी में सवार हुई। हवलदार शीशपाल ने वो नजारा देखा। उस एयरबैग पर उसकी निगाह खासतौर से फिरी, जो कि सूरत से तो नहीं लेकिन उसे सुमन के संभालने के ढंग से ऐसा लगता था कि वो भारी था, क्योंकि उसकी वजह से साफ जान पड़ता था कि उसे बच्चे को संभालने में दिक्कत महसूस हो रही थी।
टैक्सी वहाँ से रवाना हुई तो वो सहज भाव से बाहर दीवार के साथ लगी खड़ी एक मोटरसाइकिल पर सवार हुआ और उसे स्टार्ट करके आयरन गेट की ओर ले चला। वहाँ चौकीदार के केबिन के करीब उसने क्षण भर को उसे रोका तो उसके पीछे उसका जोड़ीदार सिपाही भूरेलाल सवार हो गया। कहाँ चलूं? टैक्सी आयरन गेट से बाहर निकल आई तो ड्राइवर बोला, लोधी। सुमन बोली, ऑफिस कम्प्लेक्स, जवाहरलाल स्टेडियम के पास। ड्राइवर ने सहमति में सिर हिलाया। टैक्सी उसकी मंजिल की ओर बढ़ चली। सुमन व्याकुल भाव से रह रहकर दाएँ बाएँ पीछे देख रही थी और हर उस वाहन को परख रही थी जिसमें कि वो बदमाश सवार हो सकते थे। टैक्सी के पीछे लगे शीशपाल और भूरेलाल पर उसकी निगाह हरगिज न पड़ती, अगरचे कि वो पहले से सावधान न होती कि कोई उसके पीछे लग सकता था। उनकी मोटरसाइकिल मुतवातर उसे टैक्सी के पीछे दिखाई देती रही तो वो घबराने लगी। उसे इस बात में तसल्ली महसूस न हुई कि मोटरसाइकिल सवारों में से किसी की सूरत उन बदमाशों से नहीं मिलती थी। लोधी निर्विघ्न पहुँच जाऊँ, उसने अपने आप को तसल्ली दी, फिर पांडे साहब सब संभाल लेंगे। आखिर सीबीआई के महकमे के इतने बड़े अफसर थे। टैक्सी निर्विघ्न लोधी पहुँची। वहाँ योगेश पांडे के ऑफिस से उनकी बाबत जो जवाब उसे मिला वो काफी हलकान करने वाला था। पता लगा कि मिस्टर पांडे न सिर्फ उस रोज नहीं आए थे, वो आइंदा कई दिनों तक नहीं आने वाले थे क्योंकि वो लंबी छुट्टी पर थे। वजह नहीं मालूम थी, लेकिन कहने का ढंग ऐसा था जैसे कि बताई नहीं जा सकती थी। क्या घर पर होंगे? क्या कहा जा सकता था? संयोगवश वही टैक्सी वाला अभी बाहर सड़क पर मौजूद था। वो वापस उस टैक्सी में जा सवार हुई। वर्टिकल बार तू यहीं उतर जा, शीशपाल बोला, और मालूम कर कि ये औरत यहाँ सी बी आई में क्यों आई? मैं टैक्सी के पीछे लगता हूँ। ठीक है, भूरेलाल बोला, बाद में मैं कहाँ पहुंचूं? वापस गोल मार्केट, वहीं मुलाकात होगी। फिर वो अकेला सुमन की टैक्सी के पीछे लग गया। टैक्सी कालिंदी पहुँची।
सुमन का दिल ये देखकर धक से रह गया कि पांडे साहब की कोठी को ताला लगा हुआ था। उनकी कार तिरपाल से ढकी भीतर कंपाउंड में खड़ी थी। वो नीलम के साथ इतने दिन उस कोठी में रह चुकी थी, उसने कार को कभी तिरपाल से ढके जाते नहीं देखा था और न ही कोठी को मुकम्मल तौर से ताला लगा देखा था। तभी उसे वो वॉचमैन दिखाई दिया जो कि कोठी के पिछवाड़े में बने एक छोटे से कमरे में स्थायी रूप से रहता था। सुमन ने उसे आवाज लगाई। तत्काल वो टैक्सी के करीब पहुंचा। सुमन को पहचान कर उसने उसे सलाम किया। साहब कहाँ गए? सुमन बोली। वो तो बैंगलोर चले गए आज सुबह के जहाज से। जवाब मिला। कब लौटेंगे? पता नहीं, लेकिन लंबा प्रोग्राम बनाकर गए हैं। बीवी बच्चे साथ गए हैं? हाँ जी। ओह, कोई सेवा हो तो बताइए। सेवा? नहीं, कोई नहीं। उसने टैक्सी ड्राइवर को इशारा किया। तत्काल टैक्सी आगे बढ़ चली। अब उसे कोई नई पनाहगाह न सूझी। सबसे ज्यादा हलकान उसे वो मोटरसाइकिल वाला कर रहा था जो कि पहले जोड़ीदार के साथ था और अब अकेला उसके पीछे दिखाई दे रहा था। उसे शिवशंकर शुक्ला का ख्याल आया। उसने कलाई घड़ी पर निगाह डाली। छह बजने को थे। गैलेक्सी का ऑफिस तो अब बंद हो चुका होगा और शुक्ला साहब के घर का पता उसे मालूम नहीं था। लेकिन उसे याद आया कौल साहब ने कहा था कि गैलेक्सी का दफ्तर देर रात तक खुलता था। अब कहाँ चलूं? ड्राइवर बोला। कनाट प्लेस, वो बोली, केजी मार्ग। टैक्सी आगे बढ़ी। रास्ते में सुमन ने जब भी अपने पीछे निगाह दौड़ाई, उसे में वो मोटरसाइकिल अपने पीछे दिखाई दी। क्या वो टैक्सी ड्राइवर से कहे कि वो ही किसी तरीके से उस मोटरसाइकिल से पीछा छुड़ाए? उसके दिल ने गवाही न दी। वो शाम के हैवी ट्रैफिक का वक्त था जिसमें वो टैक्सी वाला भी क्या कर सकता था। मोटरसाइकिल की जगह उसके पीछे कोई कार लगी होती तो कोई बात भी थी। टैक्सी एक स्थान पर रुकी। उसने उचक कर देखा तो पाया कि आगे चौराहा था जहां कि उधर की ट्रैफिक लाइट लाल होने की वजह से वाहन रुके हुए थे। खुद उसकी टैक्सी रुके हुए वाहनों में इतनी पीछे थी कि बत्ती हरी हो जाने पर भी चौराहा पार करने की टैक्सी की बारी आने की उम्मीद नहीं दिखाई दे रही थी।
वैसा ही हाल सड़क से पार विपरीत दिशा के ट्रैफिक का भी दिखाई दे रहा था। उसने फिर एक सावधान निगाह पीछे डाली तो मोटरसाइकिल बदस्तूर उसे अपने पीछे दिखाई दी। इस बार मोटरसाइकिल उसके इतने करीब थी, उसे अंदेशा सताने लगा कि कहीं मोटरसाइकिल वाला आकर उसकी बगल में न बैठ जाए। मोटरसाइकिल छोड़कर बीच सड़क में मोटरसाइकिल कैसे छोड़ सकता था वो? यूं कौन छोड़ने देता मोटरसाइकिल उसे? नहीं छोड़ सकता था। पटरी से पार परली सड़क पर आगे रास्ता न होने की वजह से डीटीसी की एक बस स्थिर खड़ी थी। तत्काल उसने अपना अगला कदम निर्धारित किया। उसने उचक कर मीटर देखा तो उस पर एक सौ बत्तीस रुपये बने पाए। उसने पचास पचास के तीन नोट टैक्सी की अगली पैसेंजर सीट पर डाले और बोली, मैं यहीं उतर रही हूँ। ड्राइवर सकपकाया और फिर बोला, आगे बत्ती हरी हो तो गई है, मैं फिर भी यहीं उतर रही हूँ। मेहरबानी, मर्जी आपकी। एयरबैग और सूरज को संभाले वो टैक्सी से बाहर निकली और ऊंची पटरी पर चढ़ गई। आगे सड़क पर उतरकर बस के पृष्ठ भाग का घेरा काटकर वो उसके प्रवेश द्वार पर पहुंची और उसमें सवार हो गई। तभी बस चल पड़ी। परली तरफ बौखलाया खड़ा मोटरसाइकिल सवार उसे दिखाई दिया, लेकिन वो जानती थी कि वो अब कुछ नहीं कर सकता था। न वो मोटरसाइकिल को बीच सड़क में छोड़ सकता था और न उसे ऊंची पटरी पर चढ़ा सकता था। बड़ी हद वो आगे चौराहे से यू टर्न काट कर बस वाली सड़क पर आ सकता था, लेकिन जब तक वो ऐसा कर पाता, बस कहीं को कहीं निकल गई होती। फिर भी ये देखने के लिए कि मोटरसाइकिल वाला पीछे आता था या नहीं, वो प्रवेश द्वार के करीब ही खड़ी रही। मोटरसाइकिल दोबारा उसे पीछे दिखाई न दी। आगे एक चौराहा आया जिस पर से बस दाएं बाएं या सामने तीन रास्तों पर जा सकती थी। बस दाएं वाले रास्ते पर मुड़ी जिस पर की कदरन कम ट्रैफिक था। मोटरसाइकिल पीछे न आई। वो पीछे आती भी, उसने अपने आप को तसल्ली दी तो सीधी जा सकती थी, बाएं मुड़ सकती थी। शुक्र है भगवान का ही। बस रास्ते में दो तीन जगह रुकी। हर जगह उसमें से कई सवारियां उतरीं, लेकिन चढ़ने वाला कोई इक्का दुक्का निकला। आखिरकार जब बस एक स्थान पर रुकी तो ड्राइवर ने उसका इंजन बंद कर दिया। तमाम सवारियां उतरने लगीं। आपने कहाँ जाना है?
उसने सकपकाकर पीछे सड़क पर से निगाह हटाकर आवाज की दिशा में देखा तो पाया कि बस खाली हो चुकी थी और बस कंडक्टर उससे संबोधित था। कहाँ जाना है, उसके मुंह से निकला। मैं आपसे पूछ रहा हूं। ये आखिरी स्टॉप है इस बस का। ये यहां से आगे नहीं जाती। अब जब चलेगी तो वापस जाएगी। ये ये कौन सी जगह है? Nizamuddin railway station. टिकट ले लिया आपने? नहीं। लेना चाहिए था। कहां से बैठी? ध्यान नहीं। पांच रुपए दीजिए। सुमन ने उसे एक पांच का सिक्का सौंपा और बस से नीचे उतरी। सामने ही स्टेशन का प्रवेश द्वार था जिससे आगे प्लेटफार्म पर एक गाड़ी खड़ी दिखाई दे रही थी। तभी एक मोटरसाइकिल के इंजन की गर्जन उसके कानों में पड़ी। वो घबराकर स्टेशन में दाखिल हो गई। तभी सामने ट्रेन सरकने लगी। वो झपटकर चेकिंग गेट से पार हुई और प्लेटफार्म पर पहुंच गई। उसने एक बार घूमकर पीछे देखा तो उसे अपनी पहचानी हुई मोटरसाइकिल और पहचाना हुआ उसका सवार बस के पहलू में दिखाई दिए। सवार बस कंडक्टर से कुछ पूछ रहा था और उचक उचक कर आजू बाजू देख रहा था। तभी उसने कंडक्टर का एक हाथ स्टेशन की तरफ उठता देखा। साथ ही सवार मोटरसाइकिल स्टैंड पर लगाकर स्टेशन की तरफ बढ़ा। सुमन चलती गाड़ी की तरफ लपकी। एक डिब्बे का दरवाजा उसके सामने आया तो उसने अपना एयरबैग उसके भीतर फेंका और बच्चा संभाले खुद भी दरवाजे से भीतर छलांग लगा दी। तब उसे एहसास हुआ कि गाड़ी तब तक काफी तेज रफ्तार पकड़ चुकी थी। बहुत जोखिम का काम किया बहन जी, कोई उसके करीब से बोला, अपना नहीं तो बच्चे का ख्याल किया होता। सा सॉरी, वो हांफती हुई बोली। अब शुक्र मनाइए भगवान का कि कोई हादसा न हुआ। जी हाँ, जी हाँ। ये गाड़ी कहाँ जा रही है? आपने कहाँ जाना है? मैंने तो मैंने तो अगले स्टेशन तक ही। अब ये फरीदाबाद रुकेगी। फरीदाबाद, जो कि ज्यादा दूर नहीं था। वो वहां से कोई बस या टैक्सी पकड़कर वापस दिल्ली लौट सकती थी। बहरहाल वो खुश थी कि उसका अपना पीछा करने वालों से पीछा छूट गया था। वैसे ये मुंबई जा रही है।
जी, वो बोली। मैंने कहा, वैसे ये गाड़ी मुंबई जा रही है। मुंबई? क्या हर्ज था? वहां वो नीलम की अमानत उसे सौंप सकती थी और उस गंभीर जिम्मेदारी से मुक्ति पा सकती थी। लेकिन टिकट, टिकट कहाँ था उसके पास? बन जाएगा, ट्रेन में बन जाएगा, जुर्माना ही तो लग जाएगा। बहुत पैसा था उसके पास। तो आप फरीदाबाद? नहीं, वो निस्संकोच बोली, मुंबई। मुबारक अली अपने टैक्सी स्टैंड पर तख्तपोश पर बैठा पत्ते पीट रहा था। मियाँ, फोन है तेरा। मुबारक अली ने उस खोखे की तरफ देखा जिसमें फोन था और जहां से उसका एक टैक्सी ड्राइवर भाई रिसीवर दिखाकर उसे पुकार रहा था। कौन है? वो उच्च स्वर में बोला। मालूम नहीं, कोई मुंबई से बोलता है। मुंबई का नाम सुनते ही अन्य खिलाड़ियों के तीव्र विरोध के बावजूद मुबारक अली ने पत्ते फेंक दिए और लपक कर खोखे पर पहुंचा। बाजू हट, वो रिसीवर थामता हुआ बोला, प्राइवेट फोन है, सुनने का नहीं है। ही है। मुंबई से तुझे प्राइवेट फोन कौन करेगा मुबारक अली? माधुरी दीक्षित। मैं इधर आ गया पण पीछा नहीं छोड़ती, कहीं भी फोन लगा देती है। तू परे हट, सुनने का नहीं है। अपनी माधुरी नाराज हो जाएगी। वो रेजा खड़ा हुआ तो मुबारक अली सावधानी से माउथपीस में बोला, हल्लो। मुबारक अली बोलता है। सलाम अलैकुम, उसे विमल की आवाज आई। वालेकम सलाम बा। मुबारक अली बोला, कैसा है उधर? वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में, खैरियत से तो हैं। हाँ, अभी तक तो मेहर है बाबे की, आगे भी रहेगी, हमेशा रहेगी। तू मुझे अपना फोन नंबर बता। क्यों, कोई खास बात है? हाँ, तेरा फोन आया नहीं, मेरे को तेरा नंबर नहीं मालूम, वर्टिकल बार कैसे पहुंचाता मैं वो खास बात तेरे तक। विमल ने उसे लोहिया का नंबर नोट कराया और फिर बोला, क्या खास बात है? सुमन तो खैरियत से है।
हाँ, वो खैरियत से है अल्लाह के फजल से। तेरा साहबजादा भी। वो पुलिस वाला भी जो परसों सुबह तेरे को पूछता उधर पहुंचा था, वापस लौटकर नहीं आया था। कल शाम मैं वली को भेजा था उधर। सुमन बीबी वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में, एकदम ठेक्यू ठीक है। खास बात क्या है? बाप कुशवाहा खलास। अरे कब, कैसे? कल का वाकया है बाप। इधर छापे में छपा है। पुलिस बोलता है कि कोई मवाली उधर घुस आया और दिन दहाड़े कुशवाहा के ऑफिस में उसको और उसके द्विवेदी करके एक जोड़ीदार को शूट कर दिया। दोनों वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में उधरीच खलास। मवाली पकड़ा गया। कैसे पकड़ा जाएगा? उसकी तो न किसी को आते की खबर लगी, न जाते की खबर लगी। ऐसा कैसे हुआ? ऑफिस तक तो हाल में से गुजर कर जाना पड़ता है। अब नहीं जाना पड़ता। मेरे को भी अभी मालूम हुआ कि गुरबख्शलाल के बाद जब कुशवाहा उधर लोटस क्लब पर वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में काबिज हुआ था तो उसने ऑफिस में पहुंचने का एक नया रास्ता खुलवाया था जो कि बाजू की एक गली से है। उधर एक दरवाजा उसने नवा खुलवाया था जिसके आगे एक ड्योढ़ी थी और ड्योढ़ी से आगे वो दफ्तर था जिसमें नसीब मारो का वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में कत्ल होएला है। यानी कि कोई उधर से आया और कुशवाहा और उसके जोड़ीदार को शूट करके उधर से ही चलता बना। ऐसी है। उन्होंने आत्मरक्षा की कोई कोशिश न की। कौन सी रिक्शा की बाप? रक्षा वर्टिकल बार आत्मरक्षा वर्टिकल बार अपने को बचाने की, हमलावर पर हमला करने की कोई कोशिश न की। मैं समझ गया बाप। वो द्विवेदी करके भीड़ किएला था अपनी और कुशवाहा की आतम की रिक्शा की कोशिश। एक गोली चला भी पाया था हमलावर पर, पण वो उसको लगी नहीं। वारदात की खबर कैसे आम हुई? उधर थाने का कोई सब इंस्पेक्टर आयला था। खाम खाह खाम खाह नहीं बाप वर्टिकल बार वो कुशवाहा उधर ऐसा इंतजाम करके रखे था कि वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में खतरे की एक घंटी नजदीकी थाने में उस सब इंस्पेक्टर के दफ्तर में बजती थी, पण वो टेप पर लोटस क्लब न पहुंच सका। जब तक पहुंचा तब तक वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में सब फिनिश दो तती। पुलिस ने किसी पर वारदात का शक जाहिर किया है। नक्को क्लब के स्टाफ में से किसी ने कोई निशानदेही की है।
नक्को, तुम्हें कैसे खबर लगी? छापे में देखा। इधर के अखबारों में नहीं छपी ये खबर। अभी कल का तो वाकया है। अभी खबर उधर नहीं पहुंचेला होएगा। या मेरी निगाह नहीं पड़ी होगी। मुबारक अली, मैंने तुझे एक काम के लिए फोन किया था। अब तेरे लिए दो काम हैं। बीस बोल बाप वर्टिकल बार में तेरा खिदमतगार। एक तो गोल मार्केट खुट जा और सुमन की खैरियत का पता कर। परसों उसने मुझे अपने पड़ोस का एक फ़ोन नंबर दिया था जिसे कि मैं सुबह से ट्राई कर रहा हूँ। मुबारक अली, सुबह से शाम हो गई है, लेकिन वो नंबर नहीं मिल रहा। खराब होएगा। शायद जो नंबर मैंने तुझे दिया है, एक तो अपने सामने उस पर सुमन से मेरी बात कराना। मेरी नहीं तो नीलम की बात कराना। वो बेचारी सूरज के लिए फिक्रमंद है। माओ का काम ही होता है औलाद के लिए फिक्रमंद होना। मैं अब आधे घंटे में सुमन से फोन लगवाता हूँ, तू दूसरा काम बोल। मियाँ, कुशवाहा का कत्ल मुझे फिक्र में डाल रहा है। मुझे ये अंदेशा सताने लगा है कि अब तक चुप बैठे गुरबख्शलाल मरहूम के बिरादरी भाई अब सिर उठाने लगे हैं। कुशवाहा का कत्ल मेरी मुखालफत के उनके नए प्रोग्राम का कदम हो सकता है। तू अपने कुछ काबिल धोबियों को अंडरवर्ल्ड में फिरा जो कि ये भांपने की कोशिश करें कि ये बिरादरी भाई किस फिराक में हैं। होंगे सही किसी फिराक में? हो सकते हैं। नहीं भी हो सकते हैं। होंगे तो सबसे पहले हेरोइन के धंधे का ही दामन थामेंगे। कुशवाहा जिंदा होता तो चुटकियों में उनकी ऐसी किसी मंशा की खबर पा लेता, लेकिन अब बाप मैं भी कुछ करेंगा। तू फिक्र नक्को कर, अपना हाशमी बहुत होशियार। अली वली भी कम नहीं, वर्टिकल बार कोई खबर निकालेंगे बा। बढ़िया। और फिलहाल बस। उधर सब तेरे काबू में है। फिलहाल है। न हो तो बोल, मैं धोबियों की पलटन के साथ उधर उड़ के आता है। अभी नहीं, जब जरूरत होगी तब खबर करूंगा। ठीक। पिटा सा मुंह लिए टोकस झामनानी के सामने पेश हुआ और उसने अपनी हार और नाकामी की दास्तान उसे सुनाई।
लख दी लानत हुई, झामनानी भड़का, चार जने उसके पीछे लगे, एक पुटड़ी काबू में न कर पाए। सवा लख दी लानत हुई। सब रिवॉल्वर की वजह से हुआ। बॉस, टोकस धीरे से बोला, कौन सोच सकता था कि उस मामूली घरेलू क्लर्क पेशा लड़की के पास रिवॉल्वर होगी। रिवॉल्वर थी तो भी क्या हुआ? वड़ी, वो खुद को गोली नहीं मार सकती थी, वो बच्चे को नहीं मार सकती थी। उसने तुम लोगों के साथ ब्लफ खेला और तुम ब्लफ में मात खा गए। बॉस, वो ब्लफ नहीं था। लड़की के खतरनाक इरादे उसकी सूरत से साफ झलक रहे थे। हम उसकी बात न मानते तो वो यकीनन बच्चे के कलेजे में छुरी उतार देती और खुद को शूट कर लेती। उसने कुत्ते की तरह दूर दूरा के भगाया तो भाग क्यों खड़ा हुआ नहीं? उसके पीछे लगता। मैं लगा था। मैं बराबर लगा था, वो जहां जहां गई थी, मैं उसके पीछे था, लेकिन उस पर कहीं हाथ डालने का हाल नहीं था। वड़ी क्यों नहीं था नी? क्योंकि जो पुलिसिए गोल मार्केट में उसकी निगरानी कर रहे थे, वो उसके पीछे लगे हुए थे। उनकी मौजूदगी में मैं लड़की पर हाथ डालता तो कोहराम मच जाता। लड़की तो हाथ फिर भी न आती, मैं जरूर गिरफ्तार हो जाता। लड़की कुछ ज्यादा ही चालाक निकली, बॉस। उस कर्मामारे सोहल की शगिर्दी में जो थी, वो तो पीछे लगे पुलिसियों को भी डांच दे गई। अब गई कहाँ वो कमबख्त मारी? मैंने उसे निजामुद्दीन स्टेशन से एक चलती गाड़ी में चढ़ते देखा था। गाड़ी के पीछे जाता। झामनानी की उस नाजायज बात पर टोकस तनिक हड़बड़ाया और फिर बोला, वो सुपर एक्सप्रेस ट्रेन थी, बॉस। शाम की ट्रैफिक की भीड़ में उससे पहले किसी अगले स्टेशन पर पहुंच पाना नामुमकिन था। वो गाड़ी में क्यों चढ़ी नहीं? जाहिर है पुलिसियों से पीछा छुड़ाने के लिए, क्योंकि मेरी तो उसे खबर नहीं जान पड़ती थी। यानी कि सफर पर नहीं निकली थी। गाड़ी सामने देखकर खामखा चढ़ गई थी। ऐसा ही जान पड़ता है। वड़ी, फिर तो वो अगले किसी स्टेशन पर उतरकर वापस दिल्ली आ जाएगी। मैं भी यही उम्मीद कर रहा हूं। मैं जुगनू को उधर गोल मार्केट में बिठा के आया हूं। वो वहां लौटेगी तो फौरन मुझे खबर लग जाएगी। फिर इस बार नहीं छोड़ने वाला मैं उसे वर्टिकल बार। वड़ी न लौटी तो? उस तो कर टोकस के पास कोई जवाब नहीं था। जवाब देने की जगह उसने बेचैनी से पहलू बदला।
गाड़ी कहाँ की थी? वड़ी पता किया नहीं? किया। मुंबई की थी। जहाँ की सोहल है। आपका मतलब है वो मुंबई चल दी होगी? वड़ी क्या मुश्किल काम है नी? उधर जाने का क्या कोई पासपोर्ट लगता है? टोकस ने इनकार में सिर हिलाया। वो गाड़ी कल 10-11 बजे से पहले मुंबई नहीं पहुँचने वाली वर्टिकल बार ब्रजवासी कल सुबह सवेरे की फ़्लाइट से मुंबई जा रहा है। तू ब्रजवासी के साथ मुंबई जा और गाड़ी उधर पहुँचने पर उस लड़की को थाम थाम न सके तो उसके पीछे लगना। उसके पास सोहल का बच्चा है। मुंबई उतरते ही वो नाक की सीध में सोहल के पास पहुंचेगी कि नहीं पहुंचेगी? टोकस चुप रहा। वड़ी लकवा मार गया नी ज़ुबान को? जवाब क्यों नहीं देता? वो क्या जवाब देता? बॉस उसे एक ऐसा कठिन काम बता रहा था जिसमें नाकामी गले पड़ना मामूली बात थी क्योंकि इस बात की कोई गारंटी नहीं थी कि वो मुंबई जाने के लिए ट्रेन में सवार थी। बॉस वो कठिन स्वर में बोला, उसके घर लौटने की संभावना ज़्यादा है। वड़ी क्यों ज़्यादा है नी? क्योंकि सोहल अपने बच्चे को इधर उसके पास छोड़ के गया है। ऐसा करने की ज़रूर कोई वजह होगी। मसलन यही वजह हो सकती है कि फ़िलहाल बच्चे को पास रख पाने के हालात उसके नहीं होंगे। ये बात सुमन वर्मा को भी मालूम होगी, तभी तो बच्चा उसके पास है और वो उसको संभालने के लिए अपनी नौकरी से छुट्टी लेकर घर बैठी हुई है। इन बातों से तो ऐसा नहीं लगता कि वो बच्चे को लेकर सोहल के सिर पर जा खड़ी होगी। तू चढ़िया हो गया है जो इतनी सी बात नहीं समझता कि वो घर नहीं लौटने वाली। वो इतनी मूर्ख नहीं होगी कि समझ बैठेगी कि तेरे से इधर उसको जो खतरा था, वो टल गया था। तू लिख ले, वो मुंबई भले ही न पहुँचे, वो घर नहीं लौटने वाली। यानी कि जुगनू को मैंने गोल मार्केट बेकार बिठाया हुआ है। वो वो उधर बैठा है तो बैठा रहे। पुटली की मत ही मारी जाए और वो वापस लौट आए तो उसका वहाँ होना काम आएगा। ठीक। तू ब्रजवासी के साथ मुंबई जाने की तैयारी कर। झूलेलाल की कृपा हमारे पर हुई तो वो लड़की मुंबई पहुंचेगी और तेरे को दिखाई भी देगी। वड़ी, क्या पता उधर सोहल को मार गिराने का कारनामा तेरी और ब्रजवासी की किस्मत में ही लिखा हो। नहीं। हाँ। टोकस कठिन स्वर में बोला।
कृपया मेरे चैनल ऑडियोबुक मॉल एवं Audiobook Godown को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। आपको यहाँ ऑडियोबुक पसंद आई तो लाइक ज़रूर करें। एन उसी वक्त पहाड़गंज थाने में एस एच ओ नसीब सिंह के सामने खड़ा हवलदार शीशपाल अपनी नाकामी की कहानी बयान कर रहा था। उस घड़ी सिपाही भूरेलाल भी वहां मौजूद था और वो अलग से अपनी कहानी सुना चुका था। एस एच ओ के अलावा उन दोनों के बयान का एक श्रोता सब इंस्पेक्टर जनकराज भी था जो कि एस एच ओ के सामने एक कुर्सी पर बैठा हुआ था। कमाल है, नसीब सिंह बोला, ऐसा करतब दिखाया उस सीधी सादी लड़की ने। न सिर्फ ये जान गई कि तुम उसके पीछे लगे हुए थे, इतनी आसानी से तुम्हारे से छुड़ाने में भी कामयाब हो गई। जी हाँ, शीशपाल मातमी अंदाज में बोला। एकाएक ऐसा क्यों किया उसने? मेरी समझ से बाहर है साहब। तुम्हारा जोड़ीदार कहता है, एस एच ओ ने भूरेलाल की तरफ देखा कि वो लोधी सीबीआई की बिल्डिंग में योगेश पांडे से मिलने गई थी और फिर कालिंदी में उसकी कोठी पर पहुंची थी। साहब, उसकी सूरत बता रही थी कि पांडे साहब को वहां भी न पाकर वो बहुत हलकान हुई थी। सर, जनकराज बोला, इस लड़की की मूवमेंट्स ने तो और भी साबित कर दिया कि हमारे ये पांडे साहब हाथ में दस्ताने की तरह सोहल के साथ हैं और सोहल का कोई भी करीबी कैसी भी मदद के लिए उनके पास पहुंच सकता है। एस एच ओ ने बड़ी संजीदगी से सहमति में सिर हिलाया और फिर शीशपाल से संबोधित हुआ, अब पोजीशन क्या है? वो लड़की जो तुम्हारे से पीछा छुड़ाने के लिए निजामुद्दीन स्टेशन से ट्रेन में चढ़ गई, क्या वापस लौटेगी? वापस नहीं लौटगी, शीशपाल बोला, तो और कहाँ जाएगी साहब एक गोदी के बच्चे के साथ? पता नहीं पांडे जैसे इस शहर में उसके कितने और हिमायती हैं। आई एक तो टाइम्स जनकराज बोला, गैलेक्सी वाले शुक्ला साहब ही हो सकते हैं। मुझे वो टैक्सी पर कनाट प्लेस की तरफ ही जाती लगी थी साहब, शीशपाल बोला, जबकि वो रास्ते में मुझे गच्चा दे गई थी। हम अब क्या कर सकते हैं? एस एच ओ बोला, मेरे ख्याल से तो सिर्फ उसके गोल मार्केट लौटने का इंतजार कर सकते हैं।
न लौटी तो जनकराज बोला तो खेल खत्म, पैसा हजम। सोहल को काबू में करने की दिशा में की गई हमारी सारी मेहनत जाया। ओह शीशपाल जी साहब, वापस गोल मार्केट जा, भूरेलाल को भी लेके जा। वो लड़की वहां लौट आए तो फौरन उसे हिरासत में ले लेना और यहां ले आना। एसीपी साहब के मुताबिक इस मामले में हमें कल सुबह तक इंतजार करना चाहिए, लेकिन मौजूदा हालात में इंतजार करना नादानी होगी। जनकराज ने सहमति में सिर हिलाया। और अपने इष्ट देव से दुआ करते जाना कि वो लड़की वापस लौट आए, वरना जो तुम लोगों ने किया, जो हमने किया, समझना सब जाया गया। सहमति में सिर हिलाता शीशपाल भूरेलाल के साथ वहां से विदा हुआ। अब तुम बोलो, एस एच ओ जनकराज से संबोधित हुआ, तुम कैसे आए? बड़ी सनसनीखेज खबर है। जनकराज बोला, हेडक्वार्टर में पहुंची थी, वहां मेरे बैच का एक सब इंस्पेक्टर कम्युनिकेशन में है। यारी दोस्ती में उसी ने फोन करके वो खबरें मुझे बताई, वरना अभी। भूमिका छोड़ यार, एस एच ओ उकताए स्वर में बोला, और वो खबर सुना जो कि तू कहता है कि सनसनीखेज है। कल रात पंजाब पुलिस की जो जेल वैन मायाराम को लेकर यहां से गई थी, वो जीटी रोड पर करनाल के पास लावारिस खड़ी पाई गई थी। उसमें टीम का in charge sub inspector Dilip Singh गोली खा के मरा पड़ा था और बाकी के तीनों पुलिस वाले वैन में ही बेहोश पड़े मिले थे। और मायाराम गायब है। कैसे हुआ ये सब? जाहिर है कि उसके किन्हीं हिमायतियों ने जेल वैन पर हल्ला बोलकर उसे छुड़ा लिया। कैसे कैसे छुड़ा लिया? डिटेल्स अभी मालूम नहीं। आज के अखबारों में भी ये खबर नहीं है। कल ये खबर छपेगी, काफी सनसनी फैलाएगी। जाहिर है बड़ी वारदात है ये। पुलिस पार्टी पर सशस्त्र हमला करके कैदी छुड़ा ले जाना हौसले का और जोखम का काम है। हैरानी है कि उस लंगड़े के ऐसे हिमायती निकल आए। हमारे लिए तो अच्छा ही हुआ सर, जो वक्त रहते हमारा मायाराम से पीछा छूट गया। जो हुआ तब जबकि वो पंजाब पुलिस की कस्टडी में था।
वो तो ठीक है, लेकिन हुआ ये कमाल ही। इतने साल हो गए थानेदारी करते और पुलिस की नौकरी करते। विलायती फ़िल्मों जैसी ऐसी बातें पहले तो कभी नहीं हुई थीं। मुझे तो हर ऐसी हालिया वारदात का धुरा सोहल जान पड़ता है। पता नहीं क्या बला है ये शख्स। सोहल ने भला क्यों छुड़ाया होगा मायाराम को? एक ही वजह सामने है। उसका मुँह बंद करने के लिए। उसकी ये रट खत्म करने के लिए कि कौल सोहल था। अब उसका क्या फ़ायदा? अब तो हमें वैसे ही मालूम है कि कौल सोहल था। हमें मालूम है वर्टिकल बार सोहल को तो नहीं मालूम कि हमें क्या मालूम है। मायाराम को तो नहीं मालूम है। मायाराम को तो नहीं मालूम कि अब हम उसकी तोताटंत के बिना भी जानते हैं कि कौल साहल था। सर, अगर आपकी बात सच मानी जाए तो अब मायाराम तो क्या मिलेगा? जब भी मिलेगी उसकी लाश ही मिलेगी। ज़ाहिर है। लेकिन कौल तो मुंबई चला गया था। लौट आया होगा। ये काम करने के लिए इधर लौटना था तो गया ही क्यों? होगी कोई वजह। उसे खबर कैसे लगी होगी कि मायाराम को पंजाब पुलिस को सौंपा जा रहा था और वो लोग उसे जेल वैन में बंद करके रातों रात यहाँ से अमृतसर पहुँचाने वाले थे। क्या कहना चाहते हो? सर, गुस्ताखी माफ़, मुझे ये बात हजम नहीं हो रही कि काम सोहल ने किया होगा। अगर वो ऐसा करने में सक्षम था तो उसे खड़े पैर दिल्ली से खिसक जाने की क्या ज़रूरत थी? न खिसकता तो हम पकड़ लेते। सर, उसे तो नहीं मालूम था कि हम सिद्ध कर सकते थे कि कौल सोहल था। भाई, जब उसके योगेश पांडे जैसे हिमायती दिल्ली में बैठे हैं तो मालूम हो जाना क्या बड़ी बात है। जनकराज खामोश रहा, लेकिन उसके चेहरे पर आश्वासन के भाव न आए। एस एच ओ कुछ क्षण अपलक उसे देखता रहा और फिर बोला, भाई, ये वारदात अगर सोहल ने नहीं की तो सोहल की वजह से तो ये यकीनन हुई है, वरना मायाराम से किसी ने क्या लेना देना था। शायद आप ठीक कह रहे हैं। हतप्राण सब इंस्पेक्टर संगी साथी होश में आ चुके होंगे तो उनके बयानात से ही कोई रोशनी पड़ी होगी इस वारदात पर। मालूम पड़ जाएगा। कल के अखबार से ही सब मालूम पड़ जाएगा। ठीक। और मद्रास और पणजी से सोहल की उंगलियों के निशानों की कापी यहाँ पहुँच गई है। वो कापियाँ भी हमारे पास उपलब्ध निशानों से मिलती हैं।
यानी कि अब जहाँ की भी पुलिस के पास सोहल की उंगलियों के निशान हैं, वो असली हैं। मुंबई की बाबत अभी ये नहीं कहा जा सकता क्योंकि वहाँ से अभी कोई जवाब नहीं आया है। ऐसा क्यों? क्या पता? लापरवाही ही वजह होगी। हो सकता है। मैं एसीपी साहब से बात करता हूँ और उनसे कहता हूँ कि वे मुंबई पुलिस के किसी आला अफसर से इस बाबत ट्रक काल पर बात करें। ये ठीक रहेगा। vimal होटल ताज इंटरकॉन्टिनेंटल में उसके जनरल मैनेजर कपिल उदैनिया के ऑफिस में उसके सामने बैठा था। नीलम तब भी उसके साथ थी। vimal राजा गजेंद्र सिंह एनआरआई के प्रतिनिधि के तौर पर उसे अपना परिचय दे चुका था। हमारी एक प्रॉब्लम है मिस्टर उदैनिया, vimal गंभीरता से बोला, आज की तारीख में जिसका हल आपके और सिर्फ आपके पास है। अच्छा। जी हाँ, vimal एक क्षण ठिठका और फिर बोला, जनाब, मेरे सिर पर टोपी होती तो मैं उसे आपके कदमों में रखकर आपसे दरख्वास्त करता कि आप हमारी लाज रखें, हमारी मदद करें। अरे, ऐसी क्या समस्या है आपकी? बताता हूँ, बताने ही आया हूँ। जनाब, हमें मालूम हुआ है कि होटल मैनेजमेंट के कारोबार में आपसे ज्यादा काबिल आदमी आज की तारीख में मुंबई में तो क्या सारे हिंदुस्तान में नहीं है। काफी पड़ताल करके उदैनिया विनोदपूर्ण स्वर में बोला, आए मालूम होते हैं आप मेरी बाबत। पड़ताल नहीं मिस्टर उदैनिया, अलबत्ता हमने ये सीखने की कोशिश जरूर की कि जब सूरज और चिराग दोनों का ही काम रोशनी देना होता है तो क्यों हम सूरज के सामने अदब से झुकते हैं, चिराग के सामने नहीं। मिस्टर कौल, आप मेरी तुलना चिराग से कर रहे हैं या सूरज से? सूरज को तो ये सवाल नहीं पूछना चाहिए। बहुत ऊँचा दर्जा दे रहे हैं आप मुझे सूरज बनाकर। होटल मैनेजमेंट के धंधे में तो आपका दर्जा सूरज का ही है। चलिए ऐसा ही सही। आगे आपको यहाँ की अपना एम्प्लॉयमेंट में होटल में फ्री रेजिडेंस, कार वगैरह जैसे पर्क्स के अलावा एक लाख रुपए माहाना तनख्वाह मिलती है। मैं आपके लिए डेढ़ लाख रुपए माहाना की तनख्वाह की पेशकश लेकर आया हूँ। तनख्वाह के अलावा, यूजुअल पर्क्स के अलावा जो भी सुविधा आप चाहते हैं उसे आप खुद मुकर्रर कर सकते हैं।
Mister Udainiya, you name it, you have it. Udainiya सकपकाया, वो कुछ क्षण गौर से विमल को देखता रहा और फिर बोला, is that a serious offer? It most certainly is, sir. ऐसी बातें कहीं हँसी मजाक में की जाती हैं, फर्जी की जाती हैं? ये पेशकश कितनी संजीदा है, उसका अंदाजा आप इस नौ लाख रुपए के चेक से लगा सकते हैं, जो कि मैं छह महीने की एडवांस तनख्वाह के तौर पर आपके लिए लाया हूं। विमल ने उसके सामने चेक रखा। उदैनिया ने चेक उठाकर गौर से उसका मुआयना किया। कमाल है, फिर वो बोला, आपने पहले मेरे से तस्दीक करना भी जरूरी न समझा कि मुझे आप लोगों की ऑफर कबूल भी होगी या नहीं। हमारा दिल गवाही देता था जनाब कि ऑफर आपको जरूर कबूल होगी। इसलिए नहीं कि ये आर्थिक रूप से आकर्षक है, बल्कि इसलिए कि आप ये ऑफर कबूल करके पुण्य का काम करेंगे। वो कैसे? आई वो तो आने वाला वक्त बताएगा। वर्टिकल बार अभी मुंह जुबानी तो इतना ही कहा जा सकता है कि आप अपनी नई असाइनमेंट में महज नौकरी नहीं करेंगे, एक ऐसे अनुष्ठान में राजा साहब के सहयोगी होंगे जिससे कि प्राणी मात्र का भला होगा। बड़ी राजभरी बातें करते हैं आप। आप मिस्टर कौल। विमल खामोश रहा। ये चेक तो उदैनिया बोला, किसी फॉरेन बैंक का मालूम होता है। जी हाँ, ज्यूरिच ट्रेड बैंक काठमांडू का। इसकी पेमेंट यहां कैसे होगी? बड़ी आसानी से होगी। यूरोपियन ट्रेड सेंटर से होगी कि जो ग्रांट रोड पर है। इंस्टेंट पेमेंट होगी। आई सी। आप नकद रकम चाहें तो मैं पूरा टैक्स भरता हूं। मुझे मालूम है, इसीलिए नकद रकम लाना ठीक न लगा। अगर आपको ये तनख्वाह कम लगती है तो ये आपकी इच्छा के मुताबिक बढ़ाई जा सकती है। क्या? किस हद तक? किसी भी हद तक। I already said sir, you name it you have it. शायद आपके राजा साहब के मेरी इच्छा कबूल न हो। ऐसा नहीं होगा। आपकी हर मांग कबूल करने के लिए मुझे राजा साहब की तरफ से फ्री हैंड मिला हुआ है। सर, राजा साहब इस बात को बाखूबी समझते हैं कि बढ़िया माल की बढ़िया कीमत ही अदा करनी पड़ती है। आप लोग मेरी काबिलियत को बढ़ा चढ़ा के आंक रहे हैं।
नो सर, बल्कि ऐसा कहकर आप अपनी काबिलियत को कम करके आंक रहे हैं। राजा साहब का प्रोजेक्ट क्या है जिसको कि मेरी सेवाओं की जरूरत है? प्रोजेक्ट का नाम होटल सीव्यू है। सीव्यू? वो तो गैंगस्टर्स का हेडक्वार्टर है। था, जहां की कोई इज्जतदार आदमी कदम रखना पसंद नहीं करता। होटल सीव्यू के माथे पर जो ये बदनुमा दाग लगा हुआ है मिस्टर उदैनिया, उसे भी आप ही ने धोकर दिखाना है और मेरा दिल पुकार पुकार कर कह रहा है कि आप और सिर्फ आप ऐसा करके दिखा सकते हैं। मैं न कर पाया तो? अव्वल तो हमें यकीन है कि ऐसा होगा, नहीं हुआ तो हमें फिर भी आपसे कोई शिकायत नहीं होगी। आपकी छह महीने की तनख्वाह आपके सामने है, आप एक महीने में भी हाथ खड़े कर देंगे तो ये रकम आपकी होगी। मैं नाकाम हुआ तो आप किसी और को ट्राई करेंगे? नहीं, क्योंकि ट्राई करने लायक आपके अलावा कोई और हमें दिखाई दे रहा होता तो हम यहां न होते। तो क्या करेंगे आप? आपके साथ या आपके बिना होटल को उसकी खोई हुई प्रतिष्ठा वापस दिलाने की छह महीने तक कोशिश करेंगे। हमें नाकामी का मुंह देखना पड़ा तो हम ये प्रोजेक्ट ही ड्रॉप कर देंगे। तब मेरा क्या होगा? मैं आपका इशारा समझ रहा हूं। उदैनिया साहब, होटल ट्रेड में आपका बहुत नाम है। You are one of the kind in this business. जैसी नौकरी आप इस वक्त कर रहे हैं वैसी आप आप जब चाहेंगे एक इशारे में हासिल कर लेंगे। So you have nothing to lose. लेकिन अगर आपके जहूरे से प्रोजेक्ट कामयाब हो गया तो then you have everything to gain. ये तो चैलेंज हो गया। जी हाँ, बिल्कुल ठीक पहचाना आपने। लेकिन आप क्या ऐसे किसी चैलेंज से डरते हैं? हरगिज नहीं। जो शख्स किसी मुकाम पर पहुंचना चाहता हो उसके सामने तो ताजिंदगी चैलेंज ही चैलेंज होते हैं। एन मेरे मन की बात कही। तो फिर मैंने सुना है इस वक्त होटल लॉक आउट की स्थिति में है। लॉक आउट कल दोपहर तक उठ जाएगा। शाम तक होटल आपके हवाले होगा। आप परसों सुबह साढ़े ग्यारह बजे लॉबी में होटल के सारे स्टाफ को जमा करके रखिएगा। उसके बाद उसके बाद वही होगा जो आप चाहते हैं।
God bless you, sir. Vimal ने उठकर बड़ी गर्मजोशी से उदैनिया से हाथ टाइम्स मिलाया। विमल ने उसका हाथ छोड़ा तो उदैनिया ने बड़े सहज भाव से हाथ नीलम की तरफ बढ़ा दिया। नीलम ने झिझकते हुए हाथ मिलाया। दोनों वहां से रुखसत हुए। नहीं चलेगा। लॉबी में पहुंचकर विमल भुनभुनाया। क्या नहीं चलेगा? नीलम बोली। तुझे मालूम है क्या नहीं चलेगा? उसने तेरे से हाथ मिलाया था तो छोड़ ही नहीं रहा था हाथ को। क्यों भला? क्यों भला बाद में? पहले बोल ऐसा था या नहीं? था तो सही कुछ कुछ। कुछ कुछ। काफी। कुछ। खसमा खाना हाथ मिला नहीं रहा था, हाथ पर कब्जा कर रहा था। क्यों? तुम बताओ। क्योंकि खूबसूरत औरत का खूबसूरत हाथ हाथ में आने पर उसे अंधा भी पहचान जाता है। उसकी तो दोनों आंखें बल्बों की तरह चमक रही थीं। बात का मतलब समझ कमबख्त। और खूबसूरत औरत कौन? तू और कौन? दाढ़ी मूछ वाली खूबसूरत औरत। वो मुदित मन से बोली, कोई हाथ का भी मेकअप सोचो न सरदार जी। किसी तरीके से इसे ऐसा मर्दाना बना दो कि जिसको एक पड़ जाए वो दूसरा खाने के काबिल न रहे। सपने देखती रह। ऐसा नहीं हो सकता, वो बड़ी मासूमियत से बोली। नहीं हो सकता। ठीक है, आइंदा मैं किसी से हाथ नहीं मिलाऊंगी। हाथ मिलाने की नौबत आने पर मैं फासले से नमस्ते करूंगी। ऐसे। नीलम ने ऐसी अदा से दोनों हाथ जोड़े कि विमल की हंसी छूट गई। मुझे क्यों कर रही है? वो बोला। क्या? नमस्ते? ओह, सारी गलती हो गई, मैं अभी सुधारती हूं। कैसे? ऐसे। सरदार जी सत श्री अकाल जी की तुहाड़ा हाल जी। विमल की हंसी छूटी। उसने जोर से नीलम की पीठ पर एक धौल जमाई। सत्यनाश, नीलम बोली। क्या हुआ? मूछ गिर गई। क्या? दाढ़ी गिर सकती थी, बाल बाल बची। अरे सलामत तो है मूछ अपनी जगह पर। फिर तो शुक्र है। अब आइंदा ख्याल रखना, मेरी पीठ पर इतना करारा हाथ कभी न जमाना।
अच्छा अच्छा। तब तक वो होटल से बाहर निकल आए थे। विक्टर की टैक्सी उन्हें कहीं दिखाई न दी। कहाँ गई? नीलम बोली। क्या? अरे, हमारी टैक्सी। और क्या? बड़ा होटल है। डोरमैन ने टैक्सी को मार्की में नहीं टिकने दिया होगा। उधर टैक्सी स्टैंड पर देखते हैं। टैक्सी स्टैंड होटल से उसकी कार पार्किंग से काफी परे एक कदरन अंधेरे मैदान में था। उस घड़ी दो तीन टैक्सियां तो वहां खड़ी थीं, लेकिन किसी में ड्राइवर नहीं दिखाई दे रहा था। यहां तो नहीं है। विमल बोला, कहाँ चला गया विक्टर? शायद सड़क पर हो, नीलम बोली। हाँ, वापस चलते हैं। विमल वापसी के लिए घूमा तो एकाएक थमक कर खड़ा हो गया। सामने पांच जने मौजूद थे। नीम अंधेरे में प्रेतों की तरह पता नहीं कहां से वो वहां पहुंचे थे। पांच में से तीन के हाथों में हाकी, लोहे का डंडा, साइकिल की चेन जैसे हथियार थे और पांचों ने सिर पर सामने शीशे वाली हेलमेट पहनी हुई थीं। वो धीरे धीरे यूं आगे बढ़ने लगे जैसे उन दोनों को घेरने की कोशिश कर रहे हों। जो दो जने खाली हाथ थे, उन्होंने अपनी अपनी पीठ पीछे हाथ डालकर हाथ वापस खींचा तो दोनों के हाथों में नंगी तलवारें चमकी। विमल ने नीलम की बाह थामकर उसे जबरन अपने पीछे कर लिया और सावधानी की प्रतिमूर्ति बना चौकन्नी आंखों से उन्हें देखने लगा। एक ने विमल की खोपड़ी का निशाना बनाकर हाकी चलाई। विमल ने नीचे झुककर वार बचाया और अपने दाएं हाथ का घूंसा उसके पेट में जड़ा। वो दोहरा हुआ तो उसने टांग चलाई। विमल ने नीचे झुककर वार बचाया और अपने दाएं हाथ घूंसा उसके पेट में जड़ा। वो दोहरा हुआ तो उसने टांग चलाई। तभी साइकिल चेन हवा में घूमी। नीलम ने झपटकर हवा में चेन थामकर उसे अपनी तरफ जोर का झटका दिया तो चेन वाला उसके कदमों में आकर गिरा। कोई विमल पर झपटा। विमल उससे गुत्थम गुत्था हुआ जमीन पर गिरा। नीलम ने उस पर सवार आदमी पर पाव की ठोकर जमाई, तभी एक तलवार हवा में घूमी। नीलम ने झुकाई दी तो तलवार जाकर उस आदमी की खोपड़ी से टकराई जो कि अभी कुछ क्षण पहले विमल पर सवार था। वार के जोर से उसकी हेलमेट उसके सिर पर से उतरकर परे जा गिरी और उसने अपना सिर थाम लिया। तलवारों वाले एक साथ विमल की ओर बढ़े। करीब आकर दोनों के हाथ हवा में उठे। तभी एक कार की हेडलाइट्स उधर चमकी।
कोई जोर से चिल्लाया। ठहर जाओ कमीनो। कोई गरजा। विमल ने इरफान की आवाज साफ पहचानी वर्टिकल बार। विक्टर ने टैक्सी तलवार वालों की तरफ दौड़ाई। जब तक दोनों वापस घूमे, तब तक टैक्सी उनके सिर पर सवार थी। फिर एक तो किसी प्रकार टैक्सी की चपेट में आने से बाल बाल बच गया, दूसरा धड़ाम की आवाज के साथ टैक्सी से टकराया, उसके हाथ से तलवार निकल गई, वो पहले से ज्यादा तीखी धड़ाम की आवाज के साथ टैक्सी के हुड पर आकर गिरा और फिर उस पर से लुढ़क कर एक तरफ उलट गया। विक्टर ने टैक्सी को रिवर्स गियर में डालकर गोल घुमाया। फिर कोई टैक्सी के पृष्ठ भाग से टकराया। फिर भगदड़ मच गई। विमल ने झपट कर सामने हाथ चलाए तो एक भागते आदमी की बाह उसके हाथ में आ गई। उसने उसे अपनी तरफ घसीटा और फिर ताबड़तोड़ कई घूंसे उसके मुंह, गर्दन और छाती पर जमाए। बाकी चारों भाग निकलने के कामयाब हो गए। टैक्सी रुकी। इरफान और विक्टर झपटकर उसमें से बाहर निकले और विमल के करीब पहुंचे। विक्टर के हाथ में टैक्सी का पहिया खोलने वाला पाना था। इरफान खाली हाथ था। भाग गए साले, इरफान बोला। सब नहीं। विमल बोला, रसीद छोड़ गए। तब इरफान की निगाह विमल की पकड़ में छटपटाते व्यक्ति पर पड़ी। ओह! उसके मुंह से निकला, बढ़िया। उसने उस आदमी को गिरहबान से थामा और उसे जोर झिझोड़ता हुआ बोला, सीधा खड़ा हो और हाथ पांव झटकना बंद कर। उसके हाथ पांव शिथिल पड़े। इरफान ने उसके सिर पर से हेलमेट नोच कर उतारी और फिर जबरन उसका मुंह टैक्सी की जलती हेडलाइट्स की तरफ घुमाया। कोई पहचानी सूरत सामने न आई। कौन है बे तू? वो डपट कर बोला। मैं हेलमेट वाला हकलाया, मैं कोई नहीं हूं। इरफान ने एक झापड़ उसके चेहरे पर रसीद किया। गणपति कसम, मैं कोई नहीं हूं, वो घिघियाता सा बोला, मेरे को तो वो लोग ट्रांजिट कैंप में अजमेर सिंह के ढाबे पर मिले थे। बोले किसी को ठोकना था, हजार रुपए मिलेंगे। मैं चला आया। जो भाग गए, इरफान बोला, उनमें से तू किसी को तू नहीं जानता। नहीं बाप। झूठ बोलेगा तो इधरीच मरा पड़ा होगा।
मैं झूठ नहीं बोलता, बा। वो गिड़गिड़ाने लगा, मैं तो ये भी नहीं जानता कि ये साहब लोग कौन हैं। हजार रुपए में खून करने को तैयार हो गया। खून करने के कोई नहीं बोला, बा। बस जरा हाथ पाव सेंकने का था। क्यों? मालूम नहीं। ये झूठ बोलता है, विमल बोला, ये उन्हीं लोगों का साथी है जिन्होंने कल भी गोली चलाकर मेरी जान लेने की कोशिश की थी। यहाँ उन्होंने गोली चलाने से इसलिए परहेज किया क्योंकि ये भरा पूरा होटल है, गोली चलाकर भाग निकलना उनके लिए आसान न होता। इसलिए तलवारें, डंडे, हाकी, चेन जैसे खामोश हथियारों से काम लिया। मेरे को नहीं मालूम था, बा। मेरे को तो ठोकने का बोला। बस। ठोकना तलवारों से होता है? इरफान बोला। तलवार किधर से आएगा, बाप? इरफान ने जमीन पर गिरी पड़ी तलवार उठाई और उसकी तरफ तानी। ये क्या है? वो बोला, जो तेरे जोड़ीदार भीड़ू इधर छोड़ के गए। बाप, कसम गणपति की, मेरे को नहीं मालूम था। मैं तो तलवार अब्बी का अब्बी देखा। तलवार मालूम होता तो मैं कभी उनका साथ न देता। साले, बंडल मारेगा तो जान से जाएगा। मैं बंडल नहीं मारेला है, बाप। इरफान ने विमल की तरफ देखा। नाम क्या है तेरा? विमल बोला, पंड्या। जवाब मिला। हजार रुपए मिल गए या अभी मिलने हैं? मिलने हैं। कहाँ? वहीं। वही कहाँ? अजमेर सिंह के ढाबे पर, जो कि ट्रांजिट कैंप में है। ट्रांजिट कैंप उधर धारावी में। कब मिलेंगे? दस बजे। कौन देगा? वो ही भीड़ जो मेरे को उधर मिला था और इधर साथ लेकर आया था, जिसका तू नाम नहीं जानता। हाँ, लेकिन शक्ल पहचानता है? हाँ। पहले से? नहीं बाप, वर्टिकल बार आज ही पहली बार देखा। बाकी तीन को भी पहली बार देखा था। हाँ, वो भी तेरी तरह हजार रुपए में ठीक किए गए भाड़े के टट्टू थे। मेरे को नहीं मालूम। काम क्या करता है?
कुछ नहीं बाप, खाली हूं। तभी तो हजार रुपए में अभी पल्ले चार पैसे हैं। क्या बोला बाप? टूटी टांग पर पलस्तर चढ़वे के लिए? पलस्तर वाले डॉक्टर की फीस भर पाएगा तो सुख पाएगा, वरना सरकारी अस्पताल के धक्के खाने पड़ेंगे। टांग टूटी किसकी? तेरी? मेरी? पण मेरी टांग तो अभी सलामत है। यही रवैया अख्तियार किए रहेगा तो हाथ पांव तो तेरे तोड़ने ही पड़ेंगे। क्या जरूरत है? इरफान ने हाथ में थमी तलवार चमकाई, मैं इसका फुल काम कर देता हूं। मारना नहीं बाप, पंड्या गिड़गिड़ाया, मारना नहीं। तो जो बाप पूछा उसका जवाब दे। बाप, मैं गरीब आदमी हूं, मेरे पल्ले कुछ नहीं है। मैं तो इसकी तलाशी लो, विमल बोला। इरफान ने उसे दबोचा। विक्टर ने उसकी जेबें टटोली। उसकी जेब में से नाइयों वाला उस्तरा और कोई सवा तीन हजार रुपए बरामद हुए। तू तो विमल उसे घूरता हुआ बोला, अपने आप को हजार रुपए का मोहताज बताता था और बोलता था। इरफान आंखें निकालता हुआ बोला कि तेरे पल्ले कुछ नहीं है। ये ये रोकड़ा बाद में हाथ लगा, पंड्या बोला। कैसे? विमल बोला, कहां से? पाकेट मारी बाप। फिर भी हजार रुपए का लालच न छूटा, कमाने चला आया। वो वो बहुत महंगाई है न बा। हम ट्रांजिट कैंप तेरे साथ चलेंगे और देखेंगे कि कौन वहां तुझे हजार रुपए अदा करता है। कोई एतराज? वो निगाहें चुराने लगा। विमल ने उसके चेहरे पर एक चपत जमाई और बोला, कोई एतराज? मैं साथ नहीं ले जा सकता। क्यों? वो मुझे मार डालेंगे। मार डालने के लिए भी तो किसी को उधर आना पड़ेगा। जब वो नौबत आएगी तो तुझे हम बचा लेंगे। नहीं। क्या नहीं? ऐसे वहां कोई नहीं आएगा। उधर मेरा अकेला होना जरूरी। उन्हें नहीं पता लगेगा कि तू अकेला नहीं है। तू लग जाएगा। कैसे लग जाएगा? तू ही उन्हें कोई इशारा कर देगा। बाप, वो क्या है कि जरूर यही बात है।
वो खामोश रहा। ये ऐसे नहीं मानने का। इरफान बोला, इसकी ढोलक बजानी पड़ेगी। ये वैसी भी नहीं मानेगा। ये कंपनी का प्यादा जान पड़ता है। इसे ट्रेनिंग है अपने साथियों के बारे में जुबान न खोलने की। क्यों बे? इरफान घुड़क कर बोला, कंपनी से है। उसने इनकार में सिर हिलाया। मुंह से बोल, नहीं। हाँ। छह crore का गुस्सा। कैसे जानता है? मुंबई में हर कोई जानता है। जो तेरे साथी यहां से भाग गए उनका अता पता बोल, मैं तेरे को एक की जगह पांच दूंगा वर्टिकल बार। वो मेरे साथी नहीं थे। मैं बोला, बेकार की सिर खपाई है। विमल धीरे से बोला, जाने दे इसे। जाने तो मैं, तू बोलता है तो इसे देता हूं, पण खाली हाथ नहीं। हाथ में ये कुछ लेके जाएगा। वो पंड्या की तरफ घूमा, क्या क्या? पंड्या थूक निगलता हुआ बोला, अपनी टूटी टांग। इरफान ने तलवार फेंक कर जमीन पर पड़ी हाकी उठाई और उसका ऐसा भरपूर वार उसके घुटने के नीचे टांग पर किया कि हड्डी चटकने की आवाज साफ सुनाई दी। वो पीड़ा से बिलबिला उठा। उसने चीखने के लिए मुंह खोला तो इरफान ने उसके मुंह में हाकी का हैंडल ठूंस दिया। उसे जमीन पर तड़पता पड़ा छोड़कर वो टैक्सी पर सवार हुए। विक्टर ने दक्षता से टैक्सी को यू टर्न देकर आगे बढ़ाया। गुदा कहाँ चले गए थे टैक्सी के साथ? विमल बोला, होटल के सामने ही थे बाप। इरफान बोला, वो होटल के भीतर से एक वर्दी वाला बैलबवाय आया और बोला, साहब टैक्सी की पिछवाड़े में बुलाता था, हम उधर पहुंच गए। वहां तू न पहुंचा तो हमें शक हुआ। वापस आकर इधर उधर देखा तो टैक्सी स्टैंड के मैदान का वो नजारा देखा। प्राण कांप गए बाप। थोड़ी देर और पीछे अटके रहते तो तू तो खलास था। वो बैलबवाय थी इन्हीं का आदमी होगा, इनका नहीं तो इनका सिखाया पढ़ाया होगा। पण ये थे कौन? कंपनी के आदमी थे।
यकीन से बोलता है, बाप। हाँ। उनमें से जिस एक ही हेलमेट उतर गई थी, उसकी सूरत मैंने साफ पहचानी थी। ऐसा, बाप। नीलम की फिराक में गजरे के भेजे जो चार प्यादे दिल्ली पहुंचे हुए थे, ये उनमें से एक था। मॉडल टाउन वाली कोठी में मैंने अपनी आंखों से उसके साथियों के साथ इसे उधर देखा था। नाम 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 नहीं मालूम। प्यादे तेरे पीछे पड़े हैं, बा। यकीन नहीं आता। कंपनी के प्यादे ही हैं जो मेरा ये फ्रेंच कट दाढ़ी मूछ वाला मौजूदा हुलिया बाखूबी पहचानते हैं। गजरे ने उनमें इश्तिहार की तरह मेरी इस सूरत की तस्वीरें बंटवाई थीं। पण प्यादे अपनी मर्जी से तेरे पीछे, क्योंकि उनको हुक्म देने वाला तो कोई बचा नहीं। मुझे खुद हैरानी है। गजरे की मौत के बाद श्याम डोंगरे ने गारंटी की थी कि कोई भी प्यादा मेरी मुखालफत करने का तमन्नाई नहीं था। फिर भी हैं कोई कमीने जो तेरे खून के प्यासे हैं। हाँ। बाप, हमें ट्रांजिट कैंप के इस ढाबे में जाना चाहिए जिसका नाम वो भी लिया। किस लिए? हो सकता है जिस प्यादे की सूरत तूने पहचानी वो दस बजे उधर आए। मुझे उम्मीद नहीं। पंड्या ने उस बाबत जो कहा था, झूठ कहा था। अजमेर सिंह के ढाबे में दस बजे कोई नहीं आने वाला। तो फिर फिर परसों तक इंतजार। किस बात का? होटल खुलने का। कल लॉक आउट हट जाएगा और होटल हमारे हवाले होगा। कल से ही होटल का निज़ाम एक नए जनरल मैनेजर के हवाले होगा जिसका नाम कपिल उदैनिया है। नए जीएम का हुक्म है कि परसों सुबह साढ़े ग्यारह बजे होटल का सारा स्टाफ लॉबी में जमा हो। फिर देखेंगे कि हमारी पहचानी सूरत परसों सुबह हमें लॉबी में दिखाई देती है या नहीं। ओह, कल हमने होटल के स्टाफ के इंचार्ज का पता करना है और उसकी मार्फत ये काम कराना है। ठीक। एस एच ओ देवीलाल सादे कपड़ों में सब इंस्पेक्टर जनकराज के घर पहुंचा। जनकराज थाने के परिसर में ही बने स्टाफ क्वार्टरों में से एक में रहता था। उस घड़ी रात के दस बजे थे।
जनकराज उसे देखकर सकपकाया, फिर उसने उसे बैठक में बिठाया। तेरे से काम था। देवीलाल बोला, थाने जाना मुनासिब न लगा। तेरा एस एच ओ उल्टा सीधा सोचता। तुझे अपने थाने बुलाता तो तुझे हद तक लगती। ऐसी कोई बात नहीं। जनकराज अनमने स्वर में बोला, साहब लोगों का हुक्म बजा लाना तो मातहतों का फर्ज होता है। अरे कैसे साहब लोग, कैसा मातहत, कैसा फर्ज। भाई मेरे, तेरा दोस्त तेरे घर आया है मेहमान बनकर। मेहमान सिर माथे। अब बोलिए क्या खिदमत करूं? घूंट लगा चुका। हाँ, खाना भी खा चुका। अब तो बस सोने की तैयारी कर रहा था। मैं तेरा इशारा समझ गया। मैं तेरा ज्यादा वक्त नहीं मैं लूंगा। मेरा वो मतलब नहीं था देवीलाल जी। आप जितना मर्जी वक्त लो और हुक्म करो, क्या काम है। बल्कि पहले घूंट की बात हुक्म करो। पैग पेश करूं? नहीं, आज नहीं, फिर कभी। आज तो बस मतलब की बात हो जाए, यही काफी है। बोलो साहब, हुक्म करो। जनकराज देवीलाल तनिक आगे को झुककर राजदराना लहजे में बोला, हाल ही में तुम लोगों ने मायाराम नाम के एक आदमी को गिरफ्तार किया था। जी हाँ, जनकराज बोला, लेकिन उसे तो पंजाब पुलिस को सौंपा जा चुका है और उधर से खबर आई है कि मायाराम का किस्सा छोड़, जिस काम के वास्ते मैं आया हूं उसका मायाराम से कुछ लेना देना नहीं। अच्छा, हाँ, तो फिर मायाराम का जिक्र किस लिए? तूने मायाराम से कुछ तस्वीरें बरामद की थीं। ओह, तो काम मायाराम से नहीं, उन तस्वीरों से ताल्लुक रखता है। हाँ, अब समझ तू। जनकराज, किसी को उन तस्वीरों की कापियां चाहिए। किसको? उसको जो तुझे उन कापियों की भरपूर कीमत अदा करेगा। कौन? नाम से क्या लेगा? समझ ले कि मैं। क्यों चाहिए किसी को उन तस्वीरों की कापियां? उससे भी तुझे क्या लेना देना। तू वो रकम बोल जो तू इस छोटे से काम की एवज में चाहता है, मैं अभी भरता हूं। आप भरते हैं।
मेरा मतलब है कि वो शख्स अभी भरता है जिसे कि वो तस्वीरें चाहिए। कितनी कीमत मुनासिब होगी इस खिदमत की? तू बोल भाई। मेरा मतलब है मेरी जगह अगर आप होते तो इस खिदमत को कितनी कीमत के काबिल समझते? एक हजार। देवीलाल हिचकिचाता हुआ बोला, बड़ी हद पंद्रह सौ। दो हजार। लेकिन अगर तू ओरिजिनल ही सौंपना कबूल करे तो पांच हजार। ओरिजिनल तो नहीं सौंपी जा सकती। एस एच ओ को उनकी खबर है, एसीपी को भी खबर है। तो कापियां ही सही। अभी उनकी जेरोक्स कापियां निकलवा ले, मैं ही तुझे दो हजार रुपए दे दूंगा। आप दे देंगे? मैं आगे से वसूल कर लूंगा ना। कितने? भाई जितने तुझे दूंगा। दो हजार। क्या वाकई? देवीलाल ने घूर कर उसे देखा। जनकराज ने निडर भाव से उससे निगाह मिलाई। मन ही मन तिलमिलाता जनकराज को कोसता देवीलाल प्रत्यक्षत ठठाकर हंसा। हाँ भाई वाकई, वो बोला, मामूली काम है ये। इसमें अपनी भांजी मारने की मेरी कोई मंशा नहीं है। कैसे होगी? कोई गिरहकट किसी दूसरे गिरहकट की गिरह काटता है कभी? जनकराज जबरन हंसा। तो फिर देवीलाल बोला, मैं यहीं बैठता हूं, तू कापियां बनवाला। ये काम आज तो नहीं हो सकता देवीलाल जी। क्यों भला? वो तस्वीरें तो एसीपी साहब के पास हैं। खाम खाह? खाम खाह नहीं देवीलाल जी, उस शख्स मायाराम के संदर्भ में कल रात एक बड़ी वारदात हो गई है। बड़ी वारदात? हाँ, मैं उस बाबत आपको बताने लगा था तो आपने मुझे टोक दिया था। क्या हो गया है? मायाराम का अगवा हो गया है। क्या? पंजाब से जो पुलिस पार्टी पिछली रात को उसे यहां से लेकर चली थी, उस पर करनाल के पास किन्हीं लोगों ने घात लगा दी थी। नतीजतन उस पार्टी का इंचार्ज सब इंस्पेक्टर मारा गया है, बाकी के तीन पुलिस वाले भी बुरे हाल में बताए जाते हैं और मायाराम गायब है। तौबा! किन्होंने किया ऐसा? क्या पता किन्होंने किया। बहरहाल उस वारदात की खबर हेडक्वार्टर पहुंचते ही एसीपी साहब ने मायाराम की फाइल अपने पास मंगवा ली थी। वो तस्वीरें भी उस फाइल में ही है।
अरे, फ़ाइल होगी तो दफ्तर में ही। पाँच मिनट का तो ये काम है। पाँच मिनट में या बड़ी हद दस मिनट में वो फ़ाइल वहाँ से निकला के तस्वीरों की जेरोक्स करा के उसे वापस भी रखाया होगा। तो फंसने वाला काम है देवीलाल जी। रात के इस वक्त किसी ने एसीपी के दफ्तर में मुझे देख लिया तो। जनकराज, ये सब तू भाव बढ़ाने के लिए तो नहीं कह रहा? भाव? अगर दो हज़ार रुपए तुझे कम लगते हैं तो साफ़ बोल। पैसे की बात नहीं है, साहब, लेकिन ये रात को होने वाला काम नहीं। कल ऑफ़िस खुलने पर करेगा? जनकराज सोचने लगा। दिन में तो तू फ़ाइल वैसे ही अपनी ज़रूरत जताकर मांग सकता है। वो तो है। एक सौ। कृपया मेरे चैनल ऑडियोबुक मॉल एवं Audiobook Godown को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। आपको यहाँ ऑडियोबुक पसंद आई तो लाइक ज़रूर करें। तो फिर पाँच हज़ार। क्या? आपने अपने पल्ले से थोड़े ही देने हैं। वो तो ठीक है, लेकिन जमा एक शर्त। अभी शर्त भी। हाँ वो भी बोल। तस्वीरों के तलबगार का नाम बताइए। क्या करेगा जानकर? जनकराज ने एक नकली जम्हाई ली। ठीक है। देवीलाल कठिन स्वर में बोला, बताता हूँ। लेकिन एक वादा तुझे भी करना होगा। क्या? नाम की बाबत जानकारी का तू कोई बेजा इस्तेमाल नहीं करेगा। क्या बेजा इस्तेमाल? मसलन तू उस शख्स के पास नहीं पहुँच जाएगा। वो किस लिए? डायरेक्ट सौदा करने के लिए। और बड़ी रकम की उम्मीद में। या ये अंदेशा दूर करने के लिए के बीच देवीलाल तो कोई। तौबा। कैसी बातें करते हो देवीलाल जी? मैं और आप पर शक करूँगा। वैसे भी पाँच हज़ार इस मामूली काम की बहुत बड़ी उजरत है। बिल्कुल है। मुझे पाँच हज़ार की उजरत सधन्यवाद। कबूल है। ठीक है फिर। कल मेरे थाने में तस्वीरों की कापियाँ ले आना और पाँच हज़ार रुपए ले जाना। बेहतर। अब नाम बोलिए खरीदार का।
हिचकिचाते हुए देवीलाल ने बोला। आधी रात के बाद विमल और लोहिया नेपियन हाल वापस लौटे। विमल को इस बात से कोई हैरानी न हुई कि लोहिया नौरोजी रोड वाले उस ठिये से पहले से वाकिफ था। लिहाजा उसने वहां की मदाम मिसेस सीक्वेरा से राजा गजेंद्र सिंह का ऐसा परिचय करा दिया था कि अब राजा साहब कभी भी किसी को भी अपने साथ लेकर वहां जा सकते थे। लोहिया को गुड नाइट बोलकर वो कोठी की पहली मंजिल पर पहुंचा। नीलम को उसने टीवी देखते पाया। विमल पर निगाह पड़ते ही उसने रिमोट से टीवी बंद कर दिया। तू जाग रही है अभी तक? वो सकपकाया सा बोला। मुबारक अली का फोन आया था, वो बोली दो बार। शायद अभी फिर आए। अब क्या आएगा? विमल घड़ी देखता हुआ बोला, क्या कहता था वो? कोई खास बात थी? खास ही होगी। पूछा होता। पूछा था। मुझे नहीं बताया कुछ भी। टाल दिया। सरदार जी, मुझे सूरज की फिक्र लग रही है। कहीं उसी की बाबत कुछ? खाम खा। अरे, ऐसी कोई बात होती तो वो तुझे जरूर बताता। हम क्या कोई दो हैं? नीलम खामोश रही। गई। खाना खा लिया? विमल ने खामखाह पूछा। हाँ, वो बोली, कब का? तो सोती क्यों नहीं? उसने सहमति में सिर हिलाया और फिर पलंग पर ढेर हो। विमल ने राजा गजेंद्र सिंह वाला मेकअप त्यागा, कपड़े तब्दील किए, बत्ती बुझाई और नीलम के पहलू में पलंग पर पहुंच गया। पता नहीं कब उसे नींद आई। फोन की घंटी बजी। विमल ने हड़बड़ाकर आंखें खोलीं और जल्दी से फोन उठाया। उसने एक निगाह पहलू में सोई पड़ी नीलम पर डाली जो कि घंटी की आवाज होते ही कसमसाई थी, लेकिन घंटी के तत्काल खामोश हो जाने पर फिर नींद के हवाले हो गई थी। हल्लो। विमल माउथ पीस के साथ होंठ सटाकर दबे स्वर में बोला, मैं मुबारक अली। आवाज आई, खुदई सुन रहा। हेन? हाँ, क्या खबर है?
बाप, खबर खराब वर्टिकल बार। अरे, सब खैरियत तो है न उधर। ये भी तो मालूम नहीं कि सब वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में खैरियत है या नहीं। क्या किस्सा है मियाँ? सुमन गायब है। क्या? अभी रात का डेढ़ बजने को है, फिर भी उसके फ्लैट के दरवाजे पर बदस्तूर ताला है। कहाँ गई? अपना हाशमी अड़ोस पड़ोस से पूछेला था। सुमन के फ्लैट के बाजू में प्रेरणा करके एक औरत रहती हैं। क्या करके? प्रेरणा। ओह, प्रेरणा। वही सुमन बीबी दोपहर बाद उधर से, वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में, जेबी फोन से फोन करके, क्योंकि दूसरा फोन खराब पड़ेला है, टैक्सी स्टैंड से टैक्सी मंगायला था। मैं अपने ड्राइवर भाइयों से पूछताछ करके उस ड्राइवर का पता लगाया। वो बोलता है सुमन बीबी पहले लोधी गई, फिर कालिंदी गई, फिर कनाट प्लेस के लिए रवाना हुई, पण रास्ते में ही टैक्सी से उतरकर एक बस में सवार हो गई और फिर पता नहीं कहाँ गई। अकेली? नहीं बाप, तेरा साहबजादा साथ। एक वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में, हवा वाला बैग साथ वर्टिकल बार। एयर बैग। वही। और बाप, मालूम पड़ा है उधर कोई भीड़ू लोग सुमन बीबी के फ्लैट को वॉच करता था। कौन लोग? हाशमी उधर के चौकीदार रामसेवक के खामोशी से दरियाफ्त किया। बाप, दो तो कोई पुलिस वाला था जो कि परसों से ही उधर बैठेला है। ओह, यानी कि उस सब इंस्पेक्टर ने जो मेरी बाबत पूछताछ करता सुमन के पास पहुंचा था, सुमन का पीछा छोड़ा नहीं था। ऐसीच जान पड़ता है। और वो चौकीदार बोलता है कि सुमन बीवी के फ्लैट से जाने से पहले उधर एक बाई और तीन भीड़ लोग आए थे जो कि अपने आप के राशन के दफ्तर से आया बताते थे और बोलते थे कि अक्खी सोसाइटी के फ्लैटों के राशन कार्ड चेक करने का था। तो क्या हुआ? ऐसी चेकिंग आम बात है, पण हुई तो नहीं। क्या मतलब?
हाशमी मालूम किया। वो एक भी फ्लैट में राशन कार्ड पूछने नहीं गए थे। बाप समझा कुछ? नहीं। जब सब फ्लैटों पर पूछकर वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में तस्दीक किया कि वो किधर भी नहीं गए थे तो उधरीच गए होंगे जिधर से पूछताछ तस्दीक मुमकिन न हो सकी क्योंकि उधर ताला पड़ेला है। तुम्हारा मतलब है वो लोग सुमन की फिराक में वहां पहुंचे थे? मेरा यही मतलब है। पण चौकीदार रामसेवक बोलता है कि जब वो अपनी एम्बेसडर में उधर से गए थे तो उसमें वो चारों ही थे। सुमन बीबी उनके बाद में टैक्सी बुलाकर अकेली उधर से गएली थी। वो सुमन के पीछ लगे होंगे। उसकी टैक्सी का ड्राइवर नक्को बोला। क्या माजरा है मियाँ? माजरा मैं पहले ही बोला कि खराब है। है या जान पड़ता है? है। कैसे जाना? उधर एक भीड़ मिला था जो सुमन बीबी के फ्लैट की, वो क्या कहते हैं, अंग्रेजी में ताक में था। जुगनू नाम बोला। अपना नाम कैसे जाना? पकड़ के थोड़ी धुलाई की, थोड़ा कलफ लगाया तो खुद बोला। और बोला कि वो झामनानी साहब के कहने पर उधर सुमन बीबी के फ्लैट को वाच किएला था। बाप मैं झामनानी बोला। तू समझा कुछ? कुछ क्या, बहुत कुछ समझा। यानी कि वो झामनानी तगड़ा हो रहा है और समझता है कि वो सुमन के जरिए मेरे। कृपया मेरे चैनल ऑडियो बुक मॉल एवं Audiobook Godown को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। आपको यहाँ ऑडियो बुक पसंद आई तो लाइक ज़रूर करें। तक पहुंच बना सकता है। सुमन से ज्यादा तेरे साहबजादे के जरिए वो उसकी काबू में कर ले तो ऐसी होगा जैसे उसने तेरी जान मुट्ठी में जकड़ ली हो। ठीक, लेकिन जिसको तू जुगनू बोला, अगर वो अभी भी उधर फ्लैट की निगरानी ही कर रहा था तो इसका मतलब है कि अभी तक ऐसा नहीं हो पाया है, वरना वो वहां न होता। बरोबर बोला बाप। मियाँ, ये मेरी नादानी थी जो मैंने उधर के हालात को बहुत कम करके आका। पुलिस के थोड़ा बहुत पीछे पड़ने से सुमन निपट सकती थी, लेकिन झामनानी का या गुरबख्शलाल के किसी और बिरादरी भाई का तो मुझे सपने में भी ख्याल नहीं आया था। बावजूद इसके नहीं आया था कि कुशवाहा ने मुझे झामनानी की बाबत वार्न किया था। अब अगर सुमन की ताक में लगा आदमी झामनानी का निकला है तो फिर कुशवाहा की मौत में भी यकीनन कोई भेद है।
बाप, वो जुदा मसला है। जो मसला इस वक्त सामने है, उसकी बाबत बोल। क्या बोलूं उसकी बाबत? पहले मुझे ये फिक्र सता रही थी कि सुमन कहाँ चली गई। अब ये फिक्र सता रही है कि जहां वो गई थी वो वहां से लौट न आए। उसकी फिक्र तो तू नक्को कर। मैं अब्बी का अब्बी उधर ऐसा इंतजाम करता है कि लौट आने पर सुमन बीबी का बाल भी बाका न हो। हाँ, और जब वो लौट आए तो उसे अपने किसी भरोसे के आदमी के साथ पहली फ्लाइट से मुंबई रवाना कर। उसकी फ्लाइट की मुझे फ़ोन कर खबर कर देना ताकि मैं इधर एयरपोर्ट पर उसे रिसीव करने का इंतजाम कर सकूं। ऐसी होगा बा। शुक्रिया। कल फिर फोन करना। मैं तुम्हारी कॉल का इंतजार करूंगा। ठीक। उसने रिसीवर वापस क्रेडल पर रख दिया। नीलम ने करवट बदली, मिचमिचाकर आंखें खोली और उनीदे स्वर में बोली, मुबारक अली का फोन था। नहीं, विमल अनमने भाव से बोला। तो रॉन्ग नंबर था। रॉन्ग नंबर पर इतनी देर बाद। वहम है तेरा। मैंने तो जरा सी बात की थी। लेकिन अब सो जा चुपचाप। नीलम ने अपलक उसकी तरफ देखा तो विमल ने उसकी तरफ से पीठ फेर ली। अब खुद उसकी आंखों से नींद कोसों दूर थी। उसका दिल गवाही दे रहा था कि झामनानी सिर उठा रहा था, उसकी वार्निंग को नजरअंदाज करके सिर उठा रहा था। उसके बाकी के तीन बिरादरी भाई भी उस दीदा दिलेरी में उससे पीछे नहीं हो सकते थे। कुशवाहा के बताए उसे झामनानी के घर को फोन नंबर मालूम था। उसका जी चाहा कि वो उसी घड़ी उसे फोन लगाए, लेकिन उसने दो वजह से ऐसा न किया। एक तो फोन पर जो वो कहता उसे नीलम भी सुनती और फिर और फिक्र करती। दूसरे, गुस्से में भड़कर कर कोई कदम उठाना नादान था। गुस्सा विवेक पर पर्दा डालता था और विवेक का दामन छोड़कर कोई बात मुंह से निकालना नादानी होता। आई जो कर तुम दीना प्रभधीर, ताके निकट न आवे पीर। उसने सुबह तक इंतजार करने का फैसला किया। चैप्टर तीन। बुधवार 10 मई, दिल्ली मुंबई। इश्तिहारी मुजरिम फरार। करनाल के पास पंजाब पुलिस की वैन घात की शिकार। एक सब इंस्पेक्टर हलाक।
उस रोज के अखबार में बैनर हेडलाइंस में वो खबर छपी थी जो कि एस एच ओ नसीब सिंह ने सब इंस्पेक्टर जनकराज के सामने पढ़ी। खबर पंजाब पुलिस पार्टी के ड्राइवर चानन सिंह, हवलदार किशनलाल और सिपाही दाताराम के बयानों पर आधारित थी जो कि वारदात के कई घंटों बाद अस्पताल में होश में आए थे और उसके भी कई घंटों बाद पंजाब पुलिस के उच्चाधिकारियों को बयान देने के काबिल हुए थे। कमाल है, एस एच ओ बोला, उनकी जेल वैन हथियारबंद नकली कैदी घुसा दिया जो कि साथ में सांप भी ले गया। सर, जनकराज बोला, इस खबर में खास गौर के बात यह है कि साफ जाहिर हो रहा है कि मायाराम को छुड़ाने वालों को पंजाब पुलिस के पूरे प्रोग्राम की खबर थी। उन्हें उनकी जेल वैन की भी वक्त रहते खबर थी जिसकी कि वो डुप्लीकेट तैयार करवाने में कामयाब हो सके। कैसे खबर थी? ये तमाम जानकारी तो हमारे थाने के दायरे में ही सीमित थी। कोई बाहरी आदमी कैसे जान सकता था इन बातों को? सोचिए। तुम्हारा मतलब है कि हमारे थाने का ही कोई आदमी फोड़ लिया होगा मायाराम को छुड़ाने वालों ने। और तो किसी तरीके से ये जानकारी थाने से बाहर जा नहीं सकती थी। शायद पंजाब पुलिस वालों ने किसी के सामने मुंह फाड़ा हो। उन्हें यहां कौन जानता था? ऐसे मामलों में नए आदमी के मत्थे भला कौन लगता है? तुम्हारा मतलब है कि कोई पहले से हमारे थाने के किसी आदमी से वाकिफ था जिससे कि ये जानकारी निकलवाई गई? जी हाँ। कौन होगा वो? सर, जो कोई भी वो होगा किसी लोकल आदमी का पिटू होगा। कोई बाहरी आदमी किसी लोकल थाने में ऐसी यारी नहीं गांठ के रख सकता। लोकल आदमी से तुम्हारा क्या मतलब है? किन्हीं दिल्ली के दादाओं ने करनाल पहुंचकर मायाराम को छुड़ाया होगा। क्या नहीं हो सकता? हो तो सकता है, इसलिए तो खासतौर से हो सकता है क्योंकि तुम्हें एतबार नहीं कि ये काम सोहल का है, लेकिन क्यों? क्यों किया किसी ने या किन्हीं ने ऐसा? बेचारगी की हद तक पहुंचे उस लंगड़े के ऐसे मेहरबान दोस्त कहां से निकल आए कि खून खराबा करके उसे छुड़ा ले गए? यही तो समझ में नहीं आ रहा। इस बात पर अगर कोई शख्स रोशनी डाल सकता है तो वो हमारे स्टाफ का वो बंदा होगा जिसने की तमाम जानकारी किसी के हवाले की। उसका पता चल पाना क्या कोई हंसी खेल है? 140 आदमियों का स्टाफ है इस थाने में, कैसे एक एक जने को स्क्रीन किया जा सकता है? वो तो है।
जनकराज, सोहल उसका मुंह बंद करना चाहता था, इसलिए उसने उसे छुड़ाया। अगर हम इस थ्योरी को रिजेक्ट कर दें तो दूसरी संभावना ये है कि मायाराम के किसी पुराने हमपेशा साथी या शागिर्द या उस्ताद ने उस पर तरस खाकर, उस पर मेहरबान होकर उसे छुड़ाया। मायाराम अपराध की दुनिया का पुराना पापी है। उसका ऐसा मुलाहजा किसी से भी हो सकता है। सर, एक संभावना और भी है। वो क्या? शायद मायाराम ऐसा कुछ जानता था, कोई ऐसी खास जानकारी रखता था जो कि किसी के लिए बहुत मुफीद थी। हो सकता है मायाराम ने अपनी रिहाई वो जानकारी उगलने की शर्त रखी हो। ऐसा क्या जानता होगा वो? वो भी किन्हीं लोकल दादाओं के काम का। किन लोकल दादाओं के काम का? जनकराज को झामनानी का ख्याल आया। क्या वो अपने आला अफसर को बताए कि कनाट प्लेस थाने का एस एच ओ देवीलाल पिछली रात उसके घर आकर उसके साथ क्या खुसर पुसर करके गया था? आखिर वो तस्वीरें जिनकी कापियां हासिल करने का तमन्नाई झामनानी था, मायाराम का लिंक झामनानी से मिलाती थीं। उसने फिलहाल खामोश रहना ही मुनासिब समझा। उसकी स्टार जानकारी तो ये ही थी, एस एच ओ कह रहा था को वो सोहल की पूरी केस हिस्ट्री से वाकिफ था। अब ये जानकारी किसी लोकल दादा के भला किस काम की? किस काम की? मेरे से पूछ रहा है। नहीं सर, अपने आप से ही पूछ रहा हूं। कोई जवाब मिल रहा है? नहीं। तो फिर छोड़ ये किस्सा। अब बोल गोल मार्केट में क्या हुआ? वो लड़की रात को वापस लौटी? नहीं। यानी कि उसके इंतजार में वहां आदमी बिठाए रखना बेकार है। ऐसा ही जान पड़ता है। ठीक है, शाम को उन्हें वापस बुला लेना। ये सोच के वापस बुला लेना के सोहल को गिरफ्तार करने का यश हमारी किस्मत में नहीं लिखा। जनकराज ने हिचकिचाते हुए सहमति में सिर हिला दिया। वही खबर सुबह की चाय के साथ विमल ने भी पढ़ी। अलबत्ता उसके अखबार में वो मुख पृष्ठ पर होने की जगह पांचवें पृष्ठ पर छपी थी जिस पर कि अन्य राज्यों के समाचार छपते थे। उसे सख्त हैरानी हुई। किसने मायाराम जैसे बहसियत और लुंजपुंज आदमी पर वो एहसान किया था और क्यों किया था? वो उस्ताद जी कहलाता था।
क्या किसी ने उस्ताद को उसकी उस्तादी अदा की थी? पुलिस पर वार करके, एक पुलिस अधिकारी का कत्ल करके। बात उसे हजम न हुई। हजम न हुई तो स्वयं में भी उसका ध्यान झामनानी और उसकी बिरादरी की तरफ चला गया। वो टॉप के गैंगस्टर सक्षम तो थे उस काम को करवाने में, लेकिन किस हासिल की खातिर? मायाराम उनके किस काम आ सकता था? क्या संवार सकता था वो उनका? कोई माकूल जवाब उसे न सूझा। दिल्ली से मुबारक अली का अपेक्षित फोन तब तक नहीं आया था, लेकिन फोन न आना भी इस बात की तरफ साफ इशारा था कि पिछली रात सुमन घर नहीं लौटी थी। वो घर टी होती तो मुबारक अली को उसकी खबर जरूर लगी होती और फिर उसने उस बाबत उसे जरूर फोन लगाया होता। कहाँ चली गई थी वो? फिलहाल वो वाहेगुरु से सिर्फ दुआ कर सकता था कि वो जहां भी गई हो खैरियत से हो, वो भी और सूरज भी। उसने फोन अपनी तरफ घसीटा और सुमन के बताए पीपी नंबर पर कॉल लगाई। कोई जवाब न मिला। हार कर उसने रिसीवर वापस क्रेडल पर रख दिया। तुम मुझसे कुछ छुपा रहे हो। विमल ने हड़बड़ाकर सिर उठाया और नीलम की तरफ देखा। क्या वो बोला, क्या कहा? मैंने कहा तुम मुझसे कुछ छुपा रहे हो। क्या? तुम बताओ। ऐसी कोई बात नहीं है भी तो साफ बोलो। अगर सूरज की कोई बुरी खबर है तो भी साफ बोलो। तुम्हें मेरी कसम है, बल्कि सूरज की कसम है सरदार जी, बुरी खबर नहीं है, लेकिन। क्या लेकिन? खामखा हलकान करने वाली खबर है। क्या? कल दोपहर बाद सुमन सूरज के साथ घर से निकली थी तो आधी रात तक वापस नहीं लौटी थी। कैसे जाना? विमल ने उसे मुबारक अली को फोन कॉल की बाबत बताया। ओह, नीलम बोली। वो एक क्षण खामोश रही और फिर बोली, उसने सूरज के लिए कोई खतरा महसूस किया होगा, इसलिए वो उसे लेकर किसी सेफ जगह चली गई होगी। चसी कहीं भी, जो भी जगह उसे सेफ लगी होगी, मसलन अपने बॉयफ्रेंड और होने वाले पति प्रदीप के यहाँ, जो कि क्र है और बहुत जिम्मेदार लड़का है।
विमल खामोश रहा। हौसला रखो प्राणनाथ, नीलम मुस्कराती हुई बोली। वो दोनों जहां भी होंगे ऐन भले चंगे होंगे। विमल ने हैरानी से उसकी तरफ देखा। हौसला रखो, मां भगवती सब ठीक करेगी। करेगी न? विमल ने हौले से सहमति में सिर हिलाया। एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क। पौने ग्यारह बजे के करीब सुमन दादर जंक्शन पर ट्रेन से उतरी। वो पता कर चुकी थी कि ट्रेन आगे मुंबई सेंट्रल स्टेशन तक जाती थी, लेकिन उसने वहीं उतरना मुनासिब समझा था क्योंकि मुंबई सेंट्रल के मुकाबले में वहां से होटल सीव्यू करीब था। सूरज उसके कंधे से चिपका सोया हुआ था। सूरज और अपने एयरबैग को संभाले वो निकास द्वार की ओर बढ़ी। उसने टिकट कलेक्टर को वो टिकट थमाया जो कि उसने ट्रेन के आगरा पहुंचने पर जुर्माना भर के टीटी से बनवाया था और बाहर हाल में उस ओर बढ़ी जिधर एक कोने में पब्लिक टेलीफोन के बूथ बने हुए थे। निकास द्वार पर हाल में टिकट कलेक्टर से जरा परे हट दो सूरत से ही मवाली लगने वाले व्यक्ति खड़े थे। अलबत्ता कपड़े वो काफी सलीके के पहने थे। उसमें से एक डेनिम की जीन जैकेट में था और दूसरा खुले कॉलर वाली कमीज के साथ सूट पहने था। जीन जैकेट वाले का नाम कोली था और सूट वाले का नाम हमने था। अकेली थी। सूट वाला हमने बोला। हाँ। जीन जैकेट वाला कोली बोला और हल्कान वर्टिकल बार सूरत से फासले की पैसेंजर जान पड़ती थी। सामान का भी पंगा नहीं, खाली एक एयरबैग। पण बच्चा हमें क्या कहता है, उसका क्या होगा? वही जो बच्चे की मां का होगा। अभी तो दुधमुहा है यार, मुश्किल से चार महीने का जान पड़ता है। तो क्या हुआ? अब क्या बोलूं? इतने छोटे बच्चे के ख्याल से मेरे को अंदर से कुछ होता है। साला पाखंडी। वो तो मैं नहीं हूं, पण अबे हलकट जान जान होती है। सालम वर्टिकल बार वो आधी पौनी या छोटी बड़ी नहीं होती। पण अभी हौसला रख, अभी वो फोन कर रही है। अभी कोई उसे इधर लेने पहुंच गया तो वो हमारे काम की नहीं। अभी वेट करते हैं और देखते हैं आगे क्या होता है। ठीक ठीक। सुमन ने एक पब्लिक टेलीफोन से होटल सीव्यू में फोन लगाया। घंटी निरंतर बजती रही।
दूसरी ओर से फोन न उठाया गया। उसने लाइन काट कर फिर फोन मिलाया तो फिर वो ही हाल हुआ। हार कर उसने फोन वापस हुक पर टांग दिया और बूथ से निकलकर हाल से बाहर की ओर बढ़ी। उनने और कोली निकास द्वार के करीब से हटे और लापरवाही से टहलते हुए अपने शिकार के पीछे हो लिए। कोई नहीं आया, रास्ते में हमने बोला, अकेली जा रही है। बढ़िया, कोली बोला। सुमन टैक्सी स्टैंड पर पहुंची और एक टैक्सी पर सवार हो गई। दोनों मवाली एक दूसरी टैक्सी में सवार हुए और फिर उनकी टैक्सी खामोशी से सुमन की टैक्सी की टैक्सी के पीछे लग गई। किधर जाने का है बाई? टैक्सी ड्राइवर बोला। जुहू। सुमन बोली, hotel sea view. Taxi driver ने सहमति में सिर हिलाया और टैक्सी सड़क पर दौड़ा दी। होटल सीव्यू पहुंचकर सुमन ने सामने निगाह डाली तो उसका दिल धक से रह गया। ये तो बंद है, उसके मुंह से निकला। बाई, मैं तो उधर दादर में ही बोलने लगा था, टैक्सी ड्राइवर बोला कि होटल तो कई दिनों से टोटल बंद है। क्यों बंद है? कैसे मालूम होएगा? इसके तो बाहरले आयरन गेट को भी ताला लगा हुआ है। ऐसी है कई दिनों से। ओह, इधर जुहू में बहुत होटल हैं। मैं तुम्हारे को किसी दूसरे होटल में लेके चलता है। नहीं, चैम्बूर चलो। चैम्बर में तुकाराम का आवास था, बाजरिया नीलम, जिसकी उसे खबर थी। लेकिन वहां भी ताला पड़ा मिला। अब परेशान हाल उसने सोचा, चर्चगेट, जहां की बापू बालघर नाम का वो यतीम खाना था जिसमें अभी कल की बात थी कि इतना कोहराम बरपा था, जहां नीम की बहादुरी से विमल की हारी बाजी पलट न गई होती तो वो आज इस दुनिया में न होता। चर्चगेट चलो, वो ड्राइवर से बोली। टैक्सी नई मंजिल की ओर दौड़ चली। एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क। ग्यारह बजे के करीब दिल्ली की गाड़ी मुंबई सेंट्रल स्टेशन पर आकर लगी। ब्रजवासी द्वारा उसके हवाले किए गए चिरकुट नाम के एक लोकल आदमी के साथ टोकस स्टेशन के निकास द्वार पर मौजूद था। ट्रेन आने से मुश्किल से दो मिनट पहले वो वहां पहुंचे थे। टोकस बार बार खुदा का शुक्र मना रहा कि वो वक्त रहते वहां पहुंच गए थे, वरना झामनानी उस देरी के लिए भी उसे ही जिम्मेदार ठहराता।
ऐसा ही नाशुक्रा काम था वो। उसका दिल अभी भी यही कह रहा था कि इस बात की कोई गारंटी नहीं थी कि वो लड़की मुंबई जाने के लिए ट्रेन में सवार हुई थी। उसके रास्ते में कहीं उतरकर दिल्ली लौट जाने की ही संभावना उसे ज्यादा लग रही थी। सैकड़ों की तादाद में मुसाफिर उस गाड़ी से उतरते दिखाई दे रहे थे और एक हुजूम की सूरत में निकास द्वार की ओर बढ़ रहे थे। इतने लोगों में एक लड़की को सिंगल आउट करना क्या कोई हंसी खेल था? फिर उसके स्टेशन से बाहर निकलने की ही क्या गारंटी थी? वो दिल्ली की खाली होती गाड़ी से उतरती और स्टेशन से बाहर का रुख करने की जगह किसी लोकल में सवार होकर किसी और दिशा में चल देती तो उसे क्या खबर लगती? आंखें फाड़े वो निकास द्वार को पार करती भीड़ को देखता रहा। उसे सुमन वर्मा के दर्शन न हुए। तमाम हुजूम वहां से रुखसत हो गया तो उसने भीतर जाकर प्लेटफार्म को भी एक सिरे से दूसरे तक खंगाला और स्टेशन के रिटायरिंग रूम और रेस्टोरेंट में भी जाकर झांका। वो कहीं नहीं थी। हार कर वो वापस चिरकुट के पास पहुंचा। चल भाई, वो आहसी भरता हुआ बोला, ब्रजवासी के पास लेकर चल ताकि उसे बुरी खबर सुनाएं और उसकी झाड़ पुजार सुने। Asterisk asterisk asterisk. रोक, हमने बोला। ड्राइवर ने टैक्सी रोकी। अगली टैक्सी एक दो मंजिली इमारत के सामने पहुंचकर रुकी थी। हमने और कोली में से किसी ने टैक्सी से बाहर निकलने का उपक्रम न किया। यतीम खाना है, हमने बोला। बापू बाल घर लिखा है। कोली बोला, बच्चों का होगा। यतीम खाने में इसका क्या काम? बच्चा हराम का होगा, जमा कराने आई होगी। हो तो सकता है भी, क्योंकि शादीशुदा तो नहीं लगती थी वो शक्ल से। अभी मालूम पड़ जाएगा। बच्चे के साथ भीतर गई है, उसके बिना बाहर निकली तो यही बात होगी। देखते हैं। दोनों यतीम खाने के प्रवेश द्वार पर निगाह टिकाए खामोश टैक्सी में बैठे रहे। यतीम खाने की संचालिका फिरोजा घड़ीवाला यतीम खाने के ऑफिस में मौजूद थी। सुमन ने उसका अभिवादन किया। फिरोजा ने प्रश्नसूचक नेत्रों से सुमन की तरफ देखा।
मैं सुमन हूँ। सुमन बोली, दिल्ली से आई हूँ। दिल्ली से? फिरोजा भावहीन स्वर में बोली, मैं कौल साहब की बहन हूँ। कौल? सोहल? फिरोजा सकपकाई। ये सूरज है। उनका बेटा है। दिल्ली में मेरे पास छोड़ आए थे। आई सी। वहाँ मेरी जान पर आ बनी थी। बच्चे की जान पर आ बनी थी। मैं वहाँ से भाग न आती तो हम दोनों जान से जाते। ऐसा कौन लोग करते? वही जो जो उनकी जान के दुश्मन हैं। वो मुझे इस बच्चे को कौल साहब के खिलाफ हथियार बनाना चाहते थे। बच्चे को सीढ़ी बनाकर बाप तक पहुँचना चाहते थे ताकि वो उसे खत्म कर सकते। तकदीर से हमारी जान बची और मैं इसे लेकर इधर पहुँच सकी। वो सोहल, जिसे तुम कौल बोला, इधर है। हाँ, नीलम भी। नीलम उनकी बीवी, इस बच्चे की माँ। मेरे को तो खबर नहीं किया वो। क्या? यानी कि आपको नहीं मालूम कि कौल साहब इधर मुंबई में कहाँ है? कैसे मालूम होएगा? वो न इधर आया न फोन किया, कैसे मालूम होएगा? ओह, ये तो ये तो बहुत मुश्किल हो गई। मैं तो बड़ी उम्मीद से यहाँ आई थी। तुम उसको ढूंढना क्यों माँगता है? उनका बच्चा है मेरे पास, उनकी अमानत है मेरे पास। मुझे सख्त अंदेशा है कि उनकी अमानत की मैं अब और हिफाजत नहीं कर सकूँगी। मैं बच्चे को उनके हवाले करके इसकी हिफाजत की ज़िम्मेदारी से मुक्ति पाना चाहती हूँ। अब मैं कहाँ ढूंढूं उन्हें? आप मेरी कोई मदद नहीं कर सकती इस बाबत? कोशिश करेंगा। क्या कोशिश करेंगी? वो इधर यतीम खाने में हमारे पास रहता था। तब ये जगह उसको सेफ मालूम पड़ता था। तब विक्टर करके एक टैक्सी ड्राइवर था जो उसको लेने या छोड़ने इधर अक्सर आया करता था। मैं विक्टर को ढूँढने की कोशिश करेंगा। कोई और तरीका सोचेंगा। तब तक मैं तुम खुशी से इधर मेरे पास रह सकता है। इधर हमने सोहल के लिए जो बेडरूम ठीक किया था वो देंगा। शुक्रिया। मैं तुम्हारे को मैं तुम्हारे लिए खाने का इंतजाम करता है।
अभी जरूरत नहीं। Thank you all the same. As you wish. Madam. Yes. मुझे आपके हस्बैंड की मौत का अफसोस है, वो सकपकाई। तुम्हेरे को मालूम, वो बोली। मैंने वो तमाम नज़ारा अपनी आंखों से देखा था। कोहराम की उस घड़ी में मैं भी नीलम के साथ यहाँ मौजूद थी। आपके हस्बैंड बहुत बहादुर आदमी थे, जो कि मेहमान की जान बचाने के लिए अपनी जान पर खेल गए। He did the rightest thing. I am proud of him. मैं और पेस्टनजी सोहल को अपना वर्ड दिया कि जब तक हम जिंदा थे इधर उसका बाल भी बाका नहीं होना सकता। जो मेरा हस्बैंड किया उसके बारे में सोचकर मेरा सिर फसे ऊंचा हो जाता है। वो खामोश हो गई। उसकी आंखों से आंसुओं की दो मोटी मोटी बूंदें निकलकर उसके गालों पर ढुलक गईं। बहुत टिमिड, बहुत कमजोर आदमी था पेस्टनजी, वो रुधे कंठ से बोली, फिर भी कितना बहादुरी का काम किया। जब तक जिंदा था मुझे उसकी कभी कदर न हुई, अब मर गया तो। वो फफक कर रो पड़ी। खुद सुमन की आंखें डबडबा आईं। कुछ क्षण खामोशी रही। फिरोजा ने असहाय भाव से एक आह भरी, अपने आंसू पोंछे और फिर अपेक्षाकृत सुसंयत स्वर में बोली, God bless him vertical bar में his soul rest in peace. गया। आमीन। सुमन के मुंह से अपने आप ही निकल आओ। फिरोजा उठ खड़ी हुई, तुम्हारे को बेडरूम दिखाता है। सुमन उसके साथ हो ली। फिरोजा उसे एक साफ सुथरे बेडरूम में लेकर आई जहां सुमन ने सबसे पहले सूरज को पलंग पर लिटाया और फिर अपना एयरबैग एक साइड टेबल पर रखा। बाथरूम? फिर वो संकोचपूर्ण स्वर में बोली, उधर है। फिरोजा ने एक बंद दरवाजे की तरफ इशारा किया, तुम बाथ लो, मैं थोड़ा नाश्ते का इंतजाम करता है। सुमन ने सहमति में सिर हिलाया। सुमन ने स्नान किया, कपड़े बदले, फिरोजा के साथ चाय पान किया और फिर बोली, मैं फोन करना चाहती हूँ। ऑफिस में चल के करो। फिरोजा बोली, दिल्ली किधर भी, कोई वांदा नहीं, आओ। सुमन ने ऑफिस के टेलीफोन से दिल्ली में अपनी पड़ोसन प्रेरणा आंटी को ट्राई किया तो तत्काल जवाब मिला।
गनीमत थी कि पिछले रोज का बिगड़ा फोन ठीक हो चुका था। प्रेरणा आंटी वो बोली, मैं सुमन बोल रही हूँ। अरे बेटी, कहाँ से बोल रही है? आंटी, मैं मुंबई से बोल रही हूँ। अरे, मुंबई पहुँच गई एकाएक। आप मेरी बात सुनिए। सुन रही हूँ। तू बोल तो सही। मेरा कोई फोन तो नहीं आया। अभी तक तो नहीं आया। कैसे आता? अभी आधा घंटा पहले तो ये फोन ठीक हुआ है, इसीलिए नहीं आया। आंटी, फोन आता ही होगा। आंटी, कील साहब का फोन आएगा। कौल साहब? वो जो नीचे सातवीं मंजिल पर रहते थे। वही। उनका फोन आए तो आप बराए मेहरबानी उनसे कह दीजिएगा कि वो फौरन मुझे बापू बालघर में फोन करें या आकर मिलें। बापू बालघर? वो कहाँ है? इधर मुंबई में चर्चगेट पर है। उन्हें मालूम है वो कहाँ है। उन्हें फोन नंबर भी मालूम होगा, लेकिन फिर भी आप नोट कर लीजिए। बोल। सुमन ने डायल पर से पढ़कर नंबर माउथपीस में दोहराया। ठीक है, बोल दूंगी। शुक्रिया प्रेरणा आंटी। सुमन ने रिसीवर वापस क्रेडल पर रख दिया। मैडम, वो फिरोजा से बोली, इधर एक दो जगह मेरी निगाह में है जहां से कि कौल साहब का कोई अता पता मालूम हो सकता है। मैं जरा उन जगहों का चक्कर लगाकर आना चाहती हूँ। आप तब तक बच्चे को संभाल लेंगी? नो प्रॉब्लम, मैं जल्दी लौटने की कोशिश करूंगी। You take your own time. मैं देखेगा बेबी को। Thank you. Asterisk asterisk asterisk. ठीक साढ़े ग्यारह बजे राजा साहब ओरिएंटल होटल्स एंड रिजॉर्ट्स के ऑफिस में उस फ्लोर पर मौजूद थे जिस पर कि चेयरमैन का ऑफिस था। विमल के चेहरे पर उस घड़ी ईसाभाई विगवाला से हासिल हुई फुल दाढ़ी मूछ थीं। दाढ़ी पर उसने जाली बांधी हुई थी और मूछें फिक्सों से अकड़ाई हुई थी। उसकी आंखों पर बड़े स्टाइलिश सन ग्लासेज थे, सिर पर काली फिफ्टी के साथ लाल पगड़ी थी और जिस्म पर क्रीम कलर की पतलून, चक सफेद कमीज, लाल टाई, स्पोर्ट्समैनों जैसा नीला ब्लेजर था। टाई में हीरा जड़ा टाई पिन था। बाई कलाई पर रोलेक्स की गोल्ड वॉच थी और दाई में सोने का कड़ा था।
उसके बाएँ हाथ की तीन और दाएँ हाथ की दो उंगलियों में हीरे जवाहरात से जड़ी भारी अंगूठियाँ थीं। सबसे रौबदार जेवर पगड़ी में लगा ब्रोच था जिसमें छोटे मोटे अंडे के आकार का पुखराज जड़ा हुआ था। उसके हाथ में एक सोने की मूठ वाली आबनूस की लकड़ी का वैसा डंडा था जैसा कि फौजी जनरल बगल में दबा कर रखते थे। विमल के चेयरमैन के ऑफिस में पहुँचने तक वहाँ के स्टाफ के जिस शख्स ने भी Raja Gajendra Singh N R I from Nairobi को देखा, उस पर उनका रौब गालिब हुए बिना न रह सका। राजा साहब जिधर से भी गुजरे, हर किसी के हाथ स्वयं में भी अभिवादन में उठते चले गए। एन उसी सजधज में कल रात वो लोहिया के साथ नौरोजी रोड वाले मिसेस सिक्वेरा के ठिए पर गया था और वहाँ भी उसकी आमद का वैसा ही रौब पड़ा था। वस्तुतः विमल की उस लकदक का तमाम सामान नकली था जो उसने सिवरी में मिनरवा स्टूडियो के बाजू की कई बार माई हुई दुकान से हासिल किया था। विमल के चेयरमैन के ऑफिस में दाखिल होते ही दीवे उछलकर खड़ा हुआ और उसने बड़ी गर्मजोशी से विमल से हाथ मिलाया। वेलकम वेलकम सर, कान तक मुस्कराता हुआ बोला। रणदीवे एक कान से दूसरे, please have a seat. Thank you. Vimal एक कुर्सी पर ढेर होता हुआ बोला। मुझे आपसे मिलकर बहुत खुशी हुई राजा साहब। हमें भी, हमें भी, हमें और भी खुशी होती अगरचे कि हमें आपके एमडी साहब की बाबत बुरी खबर सुनने को न मिली होती। हम उनकी असामयिक मौत पर अपनी संवेदनाएँ पेश करते हैं और वाहेगुरु से दुआ मांगते हैं कि उनकी आत्मा जन्नतनशीन हो। चेयरमैन ने बड़ी संजीदगी से सहमति में सिर हिलाया। फिर उसके इशारे पर चपरासी ने विमल के सामने जगमग करता शीशे का पानी से भरा एक गिलास रखा। विमल ने उसमें से केवल एक घूंट पानी पिया और फिर बड़े स्टाइल से अपनी अकड़ी हुई मूछों पर हाथ फेरा। क्या पिएंगे? दांडेकर के जिक्र पर क्षण भर को गंभीर हो गया चेयरमैन, फिर मुस्कराता हुआ बोला, ठंडा, गर्म या और गर्म? जनाब, विमल बोला, और गर्म के हम बहुत रसिया हैं। आखिर गर्म खून वाले गर्म सरदार हैं, लेकिन ब्रेकफास्ट और गर्म से नहीं करते। ओह, उसमें भी हम बहुत जल्द शिरकत करेंगे आपके साथ, फिलहाल तो कोई कोल्ड ड्रिंक पिला दीजिए। जी हाँ, जरूर। तत्काल विमल की कोहनी के पास कोल्ड ड्रिंक का गिलास पहुँचा। वैसा ही गिलास चपरासी ने चेयरमैन के सामने रखा और फिर उसके इशारे पर वहाँ से रुखसत हो गया। वर्टिकल बार।
अकेले तशरीफ लाए राजा साहब? चेयरमैन बोला। जी हाँ, अकेले ही आए हैं। विमल तनिक हड़बड़ाहट का प्रदर्शन करता हुआ बोला, हमारे ही लिए तो इधर हाजिरी भरने का हुक्म हुआ था आपका। क्या किसी और को भी बुलाया था आपने? नहीं राजा साहब, वो बात नहीं। दरअसल मैं आपके सेक्रेटरी को याद कर रहा था। मैं उम्मीद कर रहा था कि आपके सेक्रेटरी मिस्टर कौल आपके साथ होंगे। बहुत ही होनहार और काबिल नौजवान हैं आपके सेक्रेटरी साहब। काहे का होनहार है जी? काहे का काबिल है? काबिल होता तो इस मामूली काम को खुद अंजाम दे चुका होता, हमें न आना पड़ा होता इधर। लेकिन कागजात पर दस्तखत तो आप ही के होना जरूरी था राजा साहब। कबूल। लेकिन अब हम कागजात के पास पहुंचे हैं। हमारा वो सेक्रेटरी सच में उतना काबिल होता जितना कि वो आपको लगा तो वो ऐसा इंतजाम भी तो कर सकता था कि कागजात हमारे पास पहुंचते। जनाब चेयरमैन ठठाकर हंसता हुआ बोला, फिर हमारी आपसे मुलाकात कैसे होती? कागजात खुद लेकर आप हमारे पास आए होते तो क्यों न होती? चेयरमैन हकबकाया। एक बारगी तो उसने यूं विमल का मुंह देखा जैसे कि उसने उसे गोली मारी हो। फिर वो खिसियाया सा फिर हंसा और बोला, very well said sir, very well said. बहरहाल क्या फर्क पड़ता है? कुआं प्यासे के पास जाए या प्यासा कुरों के पास जाए, मकसद तो प्यास बुझाना होता है, जो कि दोनों ही तरीकों से हल होता है। हमें फर्क पड़ता है। हम पटियाले के शाही खानदान से ताल्लुक रखते हैं। हम प्यासे भी हों तो कुएं के पास नहीं जाते, कुएं को अपने पास तलब करते हैं। वक्त बदल गया है राजा साहब। जी हाँ, तभी तो यहां हाजिरी भर रहे हैं। चेयरमैन फिर हड़बड़ाया। उसने तनिक बेचैनी से पहलू बदला। अब लाइए कागजात, विमल बोला, और दिखाइए कहाँ दस्तखत करने हैं हमने। चेयरमैन ने घंटी बजाई तो उसका प्राइवेट सेक्रेटरी वहां पहुंचा। उसने बड़े अदब के साथ विमल के सामने दो फाइलें रखीं और उन स्थानों की तरफ इशारा करना शुरू किया जहां की राजा साहब के दस्तखत दरकार थे। विमल ने कोट की जेब से पारकर का पेन निकाल का बड़ी अदा से सब जगह साइन किए। फिर सेक्रेटरी ने एक फाइल बंद करके उसके सामने ही छोड़ दी और दूसरी को साथ लेकर वहां से रुखसत हो गया।
ये फ़ाइल आपके लिए है, राजा साहब। चेयरमैन बोला, थैंक यू. अब इजाज़त हो तो एकाध बात दुनियादारी की हो जाए। जी हाँ। क्यों नहीं? मुंबई में कब से हैं? कोई ज़्यादा अरसा नहीं हुआ। यही कोई दो महीने से। मेरा भी यही ख्याल था। इस ख्याल की वजह? जनाब, इतनी अजीमोशान हस्ती हैं, आप वर्टिकल बार आप लंबे अरसे से इधर होते तो हमने वैसे ही आपके बहुत चर्चे सुन लिए होते। दम है आपकी बात में। इधर रिहाइश कहाँ है आपकी? अब तो सीव्यू में ही होगी। पहले कहाँ थी? चेयरमैन साहब, भविष्य में झांकना सीखिए। अतीत में क्या रखा है? पीछे मुड़ के वो देखते हैं जो आगे बढ़ने के तमन्नाई नहीं होते। लाख रुपए की बात कही जनाब, जो कि टैक्स कटौती के बाद साठ हज़ार की रह जाएगी। हाँ हाँ हाँ। विमल ने भी हँसी में उसका साथ दिया। राजा साहब, मुंबई में कोई ऐसा नामचीन शख्स है जो आपका रेफरेंस दे सके? अजीब सवाल है। आप ये समझिए कि ये सवाल मेरा नहीं, ओरिएंटल के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का है और आने वाले दिनों में आप भी उस बोर्ड का हिस्सा बनने वाले हैं। जनाब, तब ऐसा कोई सवाल करना आपको भी सूझ सकता है। खुद अपने बारे में? अजी नहीं साहब, किसी और डायरेक्टर के बारे में, किसी ऐसे डायरेक्टर के बारे में जो कि तब बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में शामिल होने वाला होगा, जैसे कि अब आप शामिल होने वाले हैं। तो रेफरेंस के तौर पर हम शेषनारायण लोहिया का नाम लेते हैं, जो कि हमारे करीबी दोस्त हैं। आप जानते ही होंगे उन्हें। जी हाँ, बाखूबी। बड़े उद्योगपति हैं। नेपियन हिल जैसी एक्सक्लूसिव जगह पर रहते हैं। वही। दैट्स ए ग्रेट रेफरेंस. हमारे डायरेक्टर साहबान सुनकर खुश हो जाएँगे। वो तो सुनेंगे तो होंगे, हम तो अभी खुश हो गए हैं ये सुनकर कि वो खुश हो जाएँगे।
हाँ हाँ हाँ। Very well said again. Chairman एक क्षण ठिठका और फिर बोला, नैरोबी से क्या शिकायत हुई आपको? शिकायत नहीं हुई, आजिज आ गए परदेश से, वतन याद आ गया, वरना पैसा कमाने के लिए बहुत माकूल जगह है नैरोबी। जो कि आपने खूब कमाया जान पड़ता है। मेहर है जी वाहे गुरु की। तभी तो इतने शेयर एक मुश्त खरीद पाए और साबित कर पाए। क्या? यही कि हम सरदार लोग भंगड़े गिद्धे तक ही सीमित नहीं हैं। नहीं, हम सिर्फ खेती बाड़ी करने और टैक्सी ट्रक चलाने के लिए पैदा हुए हैं। Very well said. आपका तकिया कलाम मालूम होता है। क्या? Very well said. हाँ हाँ हाँ। विमल ने भी हंसी में उसका साथ दिया। गजरे साहब से खूब वाकिफ थे आप? हमारे लिए काले चोर थे जी गजरे साहब। हमने क्या लेना था उनके खूब वाकिफ बनाकर? उनके पास शेयर थे जो कि वे बेचना चाहते थे, हम वो शेयर खरीदना चाहते थे। बस इतनी ही वाकफियत थी हमारी। सौदा काठमांडू में क्यों हुआ? उन्हीं की मांग पर हुआ। शायद इसलिए क्योंकि वहां जूरिच ट्रेड बैंक जैसी बैंकिंग इंडिया में नहीं है। यही बात होगी। राजा साहब, अब एक सवाल मैं बड़े संकोच से पूछ रहा हूं। आप चाहें तो उसका जवाब देने से इनकार कर सकते हैं। होटल चला लेंगे आप? आप हवाई जहाज उड़ा लेंगे? जी। हम कैसे चला लेंगे होटल? हमें क्या तजुर्बा है होटल चलाने का? टू। चेयरमैन साहब, कोई कार खरीदे तो क्या ये जरूरी होता है कि वो उसे ड्राइव भी खुद करे? मैं समझ गया आपका मतलब वर्टिकल बार तो आप किसी एक्सपर्ट को एंगेज करेंगे। कर चुके हैं। होटल इंडस्ट्री के टॉप मैन को। कल के बाद कभी तशरीफ लाइएगा सीव्यू में, आपको वहां इंकलाबी तब्दीलियां दिखाई देंगी। किसे किसे एंगेज किया आपने? ताज इंटरकॉन्टिनेंटल के मौजूदा जी एम को, कपिल उदैनिया को। जी हाँ। कबूल कर लिया उसने ताज को छोड़ना? मिस्टर चेयरमैन, हर शय की कीमत होती है, हर शख्स की कीमत होती है। अदा करने वाला होना चाहिए। सही फरमाया आपने।
कृपया मेरे चैनल ऑडियो बुक मॉल एवं Audiobook Godown को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। आपको यहाँ ऑडियो बुक पसंद आई तो लाइक ज़रूर करें। तो अब हम अपनी फाइल और डंडा संभालता हुआ विमल उठकर खड़ा हुआ इजाजत चाहते हैं। थोड़ी देर और रुकिए राजा साहब। चेयरमैन उछलकर खड़ा होता हुआ बोला। वजह? मैं आपको बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स से मिलाना चाहता हूं। वो इज्जत हम कभी फिर हासिल करेंगे, क्योंकि हमारी कहीं और भी पहले से मुकर्रर अपॉइंटमेंट है। ओह, so better luck next time. Of course, of course sir. Chairman Vimal को ऑफिस के दरवाजे तक छोड़ने आया। विमल के वहां से रुखसत होते ही वो बोर्डरूम में पहुंचा जहां की डायरेक्टर लोग मौजूद थे। सबकी प्रश्नसूचक निगाहें उसकी तरफ उठीं। जेंटलमैन, चेयरमैन संतोषपूर्ण स्वर में बोला, I assure you that the hotel has passed on to right hands. मैं पूरी तरह से मुतमिन हूं कि ये राजा साहब कुछ कर गुजरेंगे। ऐसा जठार बोला। हाँ, बहुत ही काबिल और तजुर्बेकार शख्स पाया है मैंने उन्हें। आत्मविश्वास से लबरेज था वो शख्स। ऐसा आदमी नाकाम हो ही नहीं सकता। ये तो बड़ी अच्छी खबर है। यकीनन है। और आप लोगों को बधाई है कि आपने सही निर्णय लिया। सबके चेहरों पर संतोष के भाव आए। Now we will wait and watch. सबके सिर सहमति में हिले। Asterisk asterisk asterisk. सुमन कोलीवाड़े पहुंची। टैक्सी ड्राइवर जानता था कि होटल मराठा उधर कहाँ था। उसने टैक्सी को सीधे उसकी चार मंजिली इमारत के सामने ले जाकर रोका। सुमन ने उसे भाड़ा चुकाकर रुखसत किया और होटल में दाखिल हुई। रिसेप्शन पर सलाउद्दीन का बड़ा लड़का जावेद मौजूद था। सुमन को देखकर वो स्वागतपूर्ण भाव से मुस्कराया। मेरा नाम सुमन है, सुमन बोली, मैं यहाँ कौल साहब का पता करने आई हूँ। कौल साहब? जावेद बोला। अरविंद कौल, जो दिल्ली से आते हैं, जो उधर गैलेक्सी ट्रेडिंग कारपोरेशन में अकाउंट्स ऑफिसर हैं, जो हमेशा मराठा में ठहरते हैं। गुस्ताखी माफ मैडम, आप क्यों पूछ रही हैं उनको?
मैं उनकी बहन हूँ। इधर मुंबई में रहती हैं? नहीं, दिल्ली से आई हूँ मैं। कौल साहब मेरे से पहले तीन दिन पहले इधर आए थे। एक ऐसी इमरजेंसी आन खड़ी हुई है जिसकी वजह से मुझे उनके पीछे इधर आना पड़ा। हमारे होटल की बाबत आपको किसने बताया? खुद कौल साहब ने बताया। और कौन बताता? आई सी। आप एक मिनट रुकिए, मैं अभी हाजिर हुआ। रिसेप्शन के पहलू में ऑफिस था जिसका बंद दरवाजा खोलकर जावेद भीतर दाखिल हुआ। देखा वर्टिकल बार। भीतर मौजूद सलाउद्दीन ने सिर उठाकर उसकी तरफ। एक नौजवान लड़की आई है, जावेद धीरे से बोला, कौल साहब को पूछ रही है। क्या जवाब दूं? है कौन? सुमन नाम है। बहन बताती है अपने आप को कौल साहब की। बहन? मुझे तो उसकी किसी बहन की खबर नहीं। दिल्ली से आई है। गैलेक्सी का नाम भी ले रही है। बहन है या नहीं, लेकिन जानती यकीनन है वो कौल साहब को। सलाउद्दीन कुछ क्षण सोचता रहा और फिर उठता हुआ बोला, मैं बात करता हूँ। वो बाहर रिसेप्शन पर पहुंचा। गुड मॉर्निंग मैडम, वो मुस्कराता हुआ बोला। कौल साहब को आप पूछ रही हैं? हाँ, सुमन बोली। वो तो यहां नहीं हैं। इस वक्त नहीं हैं या ठहरे नहीं हुए? ठहरे नहीं हुए। आप समझ तो रहे हैं न कि मैं किन कौल साहब की बात कर रही हूं? जी हां, बाखूबी समझ रहा हूं। मैं उनसे जाती तौर से वाकिफ हूं, लेकिन इस बार वो यहां नहीं पहुंचे। कब आए मुंबई? तीन दिन पहले। यहां तो नहीं पहुंचे? किसी और शहर की तरफ तो नहीं निकल गए? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। उन्होंने कहा था कि मुंबई पहुंचकर वो मराठा का ही रुख करेंगे। कहा तो नहीं था ऐसा, लेकिन मैं मैं उम्मीद कर रही थी उनके इधर होने की। जब वो और कहीं नहीं है तो। गोया आपने उन्हें और जगहों पर भी तलाश किया है।
हाँ। मसलन कहाँ? सबसे पहले तो मैं होटल सी व्यू ही पहुँची थी जहाँ कि उनके होने की मुझे पूरी पूरी उम्मीद थी, लेकिन वो तो बंद पड़ा था। फिर मैं चैम्बूर गई, लेकिन तुकाराम जी का घर भी बंद पड़ा था। चर्चगेट गई। तब पहली बार सलाउद्दीन के चेहरे पर आश्वासन के भाव आए। जो लड़की सोहल के इतने ठिकाने जानती थी, वो उसके लिए गैर नहीं हो सकती थी। फिर उसने सुमन को अभी और आजमाया। ये कौल साहब वो अर्थपूर्ण स्वर में बोला, एक और नाम से भी तो जाने जाते हैं? जी हाँ। क्या नाम है वो? सुमन हिचकिचाई। मोहतरमा, जो कहना है, बेखौफ कहिए। सोहल। सुमन धीरे से बोली, विमल। मेरे साथ आइए। सलाउद्दीन उसे ऑफ़िस में लेकर आया। सोहल मेरा दोस्त है, सलाउद्दीन संजीदगी से बोला, अज़ीज़ है। जो उसका सगा है, वो मेरा भी सगा है। अगर तुम उसकी बहन हो तो समझो मेरी बेटी हो। अब बोलो क्या माजरा है? क्यों इतनी बदहवास हुई उसे तलाश कर रही हो? सुमन ने सविस्तार वजह बयान की। तौबा। सलाउद्दीन बोला, इतना कुछ बीत गया तुम्हारे साथ? तुमने तो बहुत हौसला दिखाया, बेटी सुमन खामोश रही। अगर वो मुंबई में है तो पता तो मैं उसका लगा लूँगा, लेकिन वक्त लगेगा। तब तक तुम यहाँ मराठा में ही ठहरना चाहो तो तुम। नहीं। सुमन मजबूती से इनकार में सिर हिलाती हुई बोली, मैं चर्चगेट ही जाऊँगी क्योंकि बच्चा वहाँ है। उसे लेके यहाँ आ जाना। मैं वहीं ठीक हूँ। मर्ज़ी तुम्हारी। मैं सोहल का पता लगते ही तुम्हें उधर फ़ोन करूँगा। नंबर मालूम है आपको। हाँ। फिरोजा से भी वाकिफ हूँ। उसने खाविंद पेस्टनजी से भी वाकिफ था। अच्छा आदमी था। बेमिसाल कुर्बानी दी उसने मेहमान की खातिर। उसने अवसादपूर्ण भाव से गर्दन हिलाई। सुमन खामोश रही। ये मराठा का एक कार्ड रख लो। सलाउद्दीन ने उसे एक कार्ड सौंपा, इस पर यहाँ के फोन नंबर हैं। काम आएँगे। मेरा नाम सलाउद्दीन है। बाहर जो रिसेप्शन पर बैठा था, वो मेरा बड़ा लड़का जावेद है। इधर तुम्हें कैसी भी मदद की ज़रूरत हो, बेखौफ मेरे से बोलना, जावेद से बोलना, किसी से भी बोलना। ठीक। सुमन ने सहमति में सिर हिलाया।
चर्चगेट खुद चली जाओगी या किसी को बोलूं कि तुम्हें छोड़ के आए? चली जाऊंगी। ठीक है फिर। सुमन वहां से रुखसत हो गई। उसके जाते ही सलाउद्दीन ने जावेद को तलब किया। नासिर को रिसेप्शन पर बिठा सलाउद्दीन आदेशपूर्ण स्वर में बोला और आरिफ को लेकर इरफान के घर पहुंच। सोहल अगर मुंबई में है तो सिर्फ उसे ही मालूम होगा कि वो कहाँ है। इरफान कोई घर होगा इस वक्त? जावेद संदिग्ध भाव से बोला। जाकर देखेगा तो पता लगेगा ना। घर न हुआ तो? तो उधर ही टिकना है और मालूम करना है कि वो उधर नहीं है तो किधर हो सकता है। इसीलिए आरिफ को साथ ले जाने को बोला। चाहे तो आमिर को भी ले जा। वहां इरफान न मिले तो तीनों भाई शिफ्ट में उसके घर के दरवाजे पर तब तक ड्यूटी भरना जब तक कि वो लौट न आए। समझ गए? हाँ। शाबाश। एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क। बाप इरफान बोला, तू कल की बाबत कुछ न बोला। जुहू। वे विक्टर की टैक्सी में सवार थे जो कि तारदेव से जा रही थी। इरफान विक्टर के साथ आगे बैठा हुआ था और पीछे राजा साहब विराजमान थे। कल की बाबत विमल की भवें उठीं। तू उधर नौरोजी रोड वाले ठिए पर जाने वाला था ना, लोहिया साहब के साथ? अच्छा वो, हाँ गया था कल रात मैं वहां। अपना छोटा अंजुम आया था उधर। हाँ, कल तो अपने फिक्स्ड टाइम से 11 बजे से 10 मिनट पहले पहुंच गया था। उसके फिक्स्ड टाइम का राज भी मेरी समझ में आ गया है। क्या राज है? अपना छोटा अंजुम वहां का खास ग्राहक है। उधर की मैडम मिसेस सिक्वेरा उसका बहुत लिहाज करती है, इसलिए अपने ठिए की बेहतरीन लड़कियों को 11 बजे तक उसकी चायस के लिए होल्ड करके रखती है। यूं लड़की छांटने की डेड लाइन 11 बजे की मुकर्रर है। उसके बाद वो वहां पहुंचे तो लड़की नक्को हो जाती है। नक्को नहीं हो जाती, उसकी चायस खत्म हो जाती है। तब जो हासिल हो उसी से उसको काम चलाना पड़ता है।
जैसे मेल ट्रेन निकल जाने पर विक्टर बोला, पैसेंजर पर सफ़र करना पड़ता है। विमल हंसा। इरफान ने हँसी में उसका साथ दिया। पॉन्ट। वैसे लगता ये था, विमल बोला कि उसे पैसेंजर से सफ़र करना कबूल नहीं होता था। मैडम बोलती थी कि अगर वो ग्यारह बजे तक नहीं आता था तो आता ही नहीं था। ऐसा? इरफान बोला। हाँ। और विक्टर, तेरा अंदाज़ा सही था। ठीए की पहली मंजिल पर तफरीह के लिए ही कमरे हैं। वहाँ कुल जमा बारह कमरे हैं। उन कमरों में भी अपने छोटे अंजुम की चायस है और लिहाज है। क्या मतलब? ऊपर वो हमेशा सात नंबर कमरे में ही जाता है। उसमें कोई खूबी है? पता नहीं। वो कमरे में मौजूद था। उसकी मौजूदगी में कमरे में नहीं जाया जा सकता था। यानी कि वो कमरा हमेशा छोटा अंजुम के लिए रिजर्व है। रहता है। हमेशा नहीं। ग्यारह बजे के करीब तक उसमें कोई भी कस्टमर जा सकता है। छोटा अंजुम अगर ग्यारह बजे वहाँ नमूदार न हो तो ग्यारह बजे के बाद भी कोई भी जा सकता है। ओह! छोटा अंजुम ग्यारह से दस मिनट पहले वहाँ पहुँचा था। उसने एक लड़की छांटी थी और उसके साथ ऊपर चला गया था। उसके पीछे पीछे वेटर वैट उनहत्तर की बोतल और दो तंदूरी चिकन लेकर ऊपर गया था। खाने पीने का तगड़ा रसिया जान पड़ता है, बा। तगड़ा। एक घंटे बाद वेटर उसके लिए जो खाना लेकर गया था, वो इतना था कि हैरानी होती थी कि दो तंदूरी चिकन खा चुकने के बाद कोई उतना खाना खा सकता था। इतना खा पी के वो उठ के भिंडी बाज़ार तो क्या जाता होगा? उम्मीद नहीं, फिर भी तू अपने बुझेकर से तस्दीक कर। करेंगा, बाप। और ये बात गलत है कि वो वहाँ अपने साथ एक ही बॉडीगार्ड लेकर जाता था। कल उसके साथ दो बॉडीगार्ड थे। उनमें से एक ऊपर गलियारे में सीढ़ियों के दहाने पर जम गया था और दूसरा नीचे हाल में प्रवेश द्वार के करीब खड़ा हो गया था। मैं और लोहिया आधी रात तक ही वहाँ रुके थे, इसलिए छोटा अंजुम के वहाँ के प्रोग्राम की मुकम्मल पड़ताल नहीं हो सकी थी। वो पड़ताल आज होगी। कैसे?
आज ग्यारह बजे से बहुत पहले राजा साहब के दो मेहमान वहां पहुंचेंगे। कौन? तू और शोहाब। इरफान खुश हो गया। लेकिन सूट बूट डांट के, औकात बना के टपोरी बन उधर पहुंचोगे तो राजा साहब की सिफारिश से भी कोई नहीं घुसने देगा। तू फिक्र न कर बा, मैं अपना वही सूट निकालेगा जिसे पहन के मैं वैभवी के साथ जैकपॉट गया था। आज ही कटिंग भी कराता है और घोट के शेव भी कराता है। शोहाब तो वैसे ही टीप टाप से रहता है। बाप ऐन बारात का माफिक सज के जाएंगे। बढ़िया। बाप। रियर व्यू मिरर में से विमल को देखता विक्टर व्यग्र भाव से बोला। हाँ बाप, मेरे पास भी एक बढ़िया काला सूट है जो मैं लास्ट क्रिसमस के बाद से नहीं पहना। कोई मौका ही नहीं आया। बाप दे न मौका मेरे को भी सूट पहनने का और हाई फाई औकात बनाने का। विमल ठठाकर हंसा। तो ये इरादे हैं, वो बोला। बाप एप्लीकेशन लगाया है, विक्टर अनुनयपूर्ण स्वर में बोला, आगे तेरी मर्जी। ठीक है, समझ ले हो गई मेरी मर्जी। क्या? आज शाम राजा साहब के दो नहीं तीन मेहमान नौरोजी रोड पहुंचेंगे। Thank you very much boss, thank you very much. Taxi hotel Sea View पहुंची। एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क। टोकस और चिरकुट कोलाबा पहुंचे जहां की डॉक्टर देशमुख का प्राइवेट नर्सिंग होम था। उस वक्त वो दोनों बड़े सलीके के कपड़े पहने थे और बहुत भले और संभ्रांत दिखने की कोशिश कर रहे थे। रिसेप्शन पर उन्होंने अपने आगमन का मंतव्य बताया तो रिसेप्शनिस्ट ने उन्हें ऑफिस सुपरिंटेंडेंट डॉक्टर पुंडलिक के पास भेज दिया। हम तुकाराम के गांव से हैं, टोकस विनीत भाव से बोला। इधर मुंबई आ रहे थे तो तुका की बीवी ने कहा कि हम उसकी कोई खोज खबर लाएं। क्या बीवी को मालूम नहीं? डॉक्टर पुंडलिक बोला कि तुकाराम इलाज के लिए लंदन गया हुआ है। मालूम है जी, बराबर मालूम है। ये भी मालूम है कि वागले तुका के साथ गया है और खुद डॉक्टर देशमुख भी उन दोनों के साथ गए हैं, लेकिन जाने के बाद से तो कोई खोज खबर नहीं है न जी। बीवी बेचारी हलकान हो रही है। वो अनपढ़ औरत है, खुद मुंबई आ नहीं सकती, इसलिए उसका ये काम हमें करना पड़ रहा है। हम चैम्बूर गए थे, चिरकुट बोला, लेकिन वहां तो तुका के घर को ताला पड़ा है।
हम यहाँ इस उम्मीद में आए हैं, टोकस बोला कि डॉक्टर देशमुख तो लंदन से अपने नर्सिंग होम से संपर्क बनाए रखते होंगे, इसलिए आप लोगों को तो मालूम होगा कि अब तुका किस हालत में है और वो कब तक वापस लौट पाएगा। आप अगर चिरकुट बोला, लंदन काल लगाकर डॉक्टर देशमुख से हमारी बात करा दें या खुद कर लें, टोकस बोला, और हमें बता दें कि वो तुका की बाबत क्या कहते हैं तो उसकी जरूरत नहीं। डॉक्टर पुंडलिक बोला, जी क्या फरमाया आपने? बात की जरूरत नहीं? नहीं भाई, मैं बोला कि डॉक्टर देशमुख के लिए लंदन फोन लगाने की जरूरत नहीं क्योंकि वो तो यही हैं। यही हैं? हाँ, वो तो तुकाराम के इलाज का लंदन में इंतजाम कराने के लिए गए थे और इंतजाम करा के और अपनी सुपरविजन में तुकाराम की टांग की सर्जरी करा के हफ्ते बाद ही वापस लौट आए थे। यानी कि अब वो यहीं हैं, नर्सिंग होम में? हाँ, डॉक्टर देशमुख तो कब के मुंबई में हैं। फिर तो आप उन्हीं से पूछ सकते हैं कि तुकाराम, मैं बात करता हूं। डॉक्टर पुंडलिक ने इंटरकॉम पर डॉक्टर देशमुख से संक्षिप्त सा वार्तालाप किया जिसका कुछ भी उन दोनों की समझ में न आया। आखिरकार उसने रिसीवर वापस क्रेडल पर रखा और उठता हुआ बोला, आओ। कहाँ? टोकस सकपकाया। डॉक्टर देशमुख के पास, ताकि तुम जो पूछना चाहते हो सीधे उन्हीं से पूछ सको। ओह! झिझकते हुए दोनों उठे और उसके साथ हो लिए। डॉक्टर पुंडलिक उन्हें एक एयर कंडीशन्ड ऑफिस में लेकर आया। दोनों ने डॉक्टर देशमुख का अभिवादन किया। तो डॉक्टर देशमुख बोला, आप लोग तुकाराम के गांव से हैं? जी हाँ, टोकस विनीत भाव से बोला, तुका की बीवी बेचारी को बहुत फिक्र लगी हुई है तुका की। हम मुंबई आ रहे थे तो वो बोली। हाँ हाँ, मुझे डॉक्टर पुंडलिक ने बताया है। मेरे पास आप लोगों के लिए बहुत अच्छी खबर है। तुकाराम बिल्कुल ठीक है। सर, डॉक्टर पुंडलिक ने अभी बताया था कि वो लंदन में हैं। अगर आप हमें ये बता सकें कि वो वहां कहाँ हैं तो हम। अब ये सब जानने की कहाँ जरूरत रह गई मेरे भाई, वो तो वापस आ रहा है।
ये तो वाकई बहुत अच्छी खबर है। ताई खुश हो जाएगी सुनकर। वो एकदम तंदुरुस्त होके वापस आ रहा है। चल कल ही बीओएसी की एक फ्लाइट से, जो कि रात दस बजे शहर एयरपोर्ट पर पहुंचेगी। स्ट्रेचर पर लंदन गया तुकाराम कल अपने पैरों पर चलकर वापस लौटेगा। वागले के मामूली से सहारे के भी बिना खुद चलकर वापस लौटेगा। डॉक्टर साहब, आप महान हैं। मैं नहीं भाई, लंदन के डॉक्टर, जिन्होंने कि तुकाराम का इतना कामयाब इलाज किया। हम तुका को अपने साथ गांव लेकर जाएंगे। ताई खुश हो जाएगी। चिरकुट बोला। आप एकदम सही कदम उठाएंगे। डॉक्टर देशमुख बोला। बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब। दोनों वहां से रुखसत हुए। टोकस का उखड़ा मूड तब कुछ सुधरा। शुक्र था कि कोई तो काम ठीक हुआ था। वो बड़ा डॉक्टर उनकी आशा के विपरीत खुद नर्सिंग होम में मौजूद था, इसलिए तुका की बाबत कोई चुपचाप पूछताछ करने का तो स्कोप ही नहीं रहा था। खुद वो कुछ बताने की जगह उन्हें डांट के भगा देता तो तुका की बाबत वो ही जानकारी जो कि अब उन्हें सहज ही हासिल हो गई थी, पता नहीं कितने पापड़ बेलने पर और कितना वक्त जाया करने पर हासिल होती, या पता नहीं हासिल होती भी या नहीं। बढ़िया बढ़िया vertical bar asterisk asterisk asterisk. Suman ने मराठा से बाहर कदम रखा तो पाया कि एक ने टैक्सी होटल के सामने ही खड़ी थी। वो टैक्सी में सवार हो गई। टैक्सी ड्राइवर ने मीटर डाउन किया, रियर व्यू मिरर में से एक निगाह अपनी सवारी पर डाली और फिर बिना गर्दन घुमाए बोला, किधर चलने का है बाई? चर्चगेट। सुमन बोली। टैक्सी ने तत्काल रफ्तार पकड़ी। सुमन ने टैक्सी की सीट पर अपना शरीर ढीला छोड़ दिया और आंखें मूंद लीं। अपनी मराठा की विजिट उसे बहुत संतोषजनक लग रही थी। उसका दिल गवाही दे रहा था कि विमल की तलाश अब उसे और नहीं भटकना पड़ना था। वो फरिश्ताजात बुजुर्गवार जिन्होंने अपना नाम सलाउद्दीन बताया था, जरूर जरूर आज ही उसकी सूरज के मम्मी पापा से मुलाकात करा देने वाले थे।
उसकी निगाह में अभी एक ठिकाना और था जहां वो अपनी तलाश के सिलसिले में जा सकती थी। वो भिंडी बाजार में अकरम लाटरीवाला को तलाश करने की कोशिश कर सकती थी, लेकिन सलाउद्दीन के आश्वासन के बाद वो कदम उठाना अब उसे गैरजरूरी लग रहा था। उसने आंखें खोलीं और दौड़ती टैक्सी से बाहर झांका। दो। एकाएक वो सकपकाई और सीट पर सीधी हुई। उसने एक बार फिर टैक्सी से बाहर दाएं बाएं निगाह दौड़ाई। उसे टैक्सी उस रास्ते पर दौड़ती न लगी जिस पर होकर वो मराठा पहुंची थी। ड्राइवर फिर वो तीखे स्वर में बोली, ये तुम मुझे किधर ले जा रहे हो? ये तो चर्चगेट का रास्ता नहीं है। ये भी उधर ही पहुंचेगा, बाई। ड्राइवर इत्मीनान से बोला, लेकिन तुम सीधे रास्ते से उधर एक्सीडेंट होएला है, ट्रैफिक जाम होएला है, तुम्हें क्या मालूम? अपन उधर से ही आया था, अब तक जाम हट गया होगा, तुम उसी रास्ते से चलो। बाई बोला, न ये रास्ता भी चौकस है, उसी रास्ते से चलो, इतना वापस घुमाना पड़ेगा, भाड़ा बढ़ेगा, रोको। ड्राइवर के कान पर जूं भी न रेंगी। रोको वरना मैं चिल्लाऊंगी। इधर बीच सड़क में कैसे रोकेगा? बाजू में लगा के रोकता है न। आखिरकार उसने टैक्सी जहां रोकी वहां सड़क पर इक्का दुक्का ही वाहन था। मैं इधर ही उतरती हूं। सुमन अपना पर्स खोलती हुई बोली, मीटर देखो। देखता है, देखता है। तभी एक कार एंड टैक्सी के पहलू में आकर रुकी। उसकी ड्राइविंग सीट पर जीन जैकेटधारी कोली बैठा था और उसके पहलू में सूट वाला हुमने मौजूद था। हुमने झपटकर कार से बाहर निकला और सुमन को जबरन परे धकेलता टैक्सी की पिछली सीट पर सवार हो गया। ये ये क्या बदतमीजी है? सुमन चिल्लाई। आवाज नहीं। उनने उसके पेट से एक चाकू साता क्रूर स्वर में बोला, आवाज नहीं वरना आंतें बाहर निकालकर गले में लटका देगा।
भय से सुमन की घिग्घी बंध गई। कोली कार से बाहर निकला। उसके हाथ में एक इंजेक्शन की सिरिंज थी। वो टैक्सी की परली तरफ पहुंचा। उसने उधर का दरवाजा खोला और फिर सीरिंज की सुई जबरन सुमन की बाह में घुसेड़कर पिस्टन दबा दिया। तत्काल सुमन की आंखें मुंदने लगीं। दोनों ने उसे टैक्सी में से निकाला और कार की पिछली सीट पर डाल दिया। टैक्सी ड्राइवर अपनी टैक्सी में बैठा यूं सामने सड़क की तरफ देख रहा था जैसे जो कुछ हो रहा था उससे वो कतई बेखबर था। तेरा काम खत्म, उनने टैक्सी ड्राइवर से बोला, रास्ता नाप अपना। टैक्सी ड्राइवर ने सहमति में सिर हिलाया और टैक्सी वहां से दौड़ा दी। फिर उन दोनों के साथ कार भी वहां से रवाना हुई। इस बार कार की ड्राइविंग सीट पर हमने बैठा। उसने कार को दादर सी फेस की दिशा में दौड़ा दिया। थोड़ी देर कार खामोशी से सड़क पर दौड़ी। हिला इसे, फिर हमने बोला। सहमति में सिर हिलाते कोली ने पीछे घूमकर हाथ बढ़ाया और सुमन को हिलाया डुलाया, पहले हौले से और फिर जोर से झिंझोड़ा। बेहोश है, फिर वो बोला। अब दूसरी सुई निकाल। कोली ने जेब से एक और सिरिंज बरामद की और उसकी सुई को सुमन की बाह की एक नस में घुसेड़कर पिस्टन दबाया। सुमन पर उसकी कोई प्रतिक्रिया न हुई। कोली ने खाली सिरिंज खिड़की से बाहर फेंक दी। कार एक उजाड़ स्थान पर आकर रुकी जहां कि समुद्र में बने पायर के साथ लगी एक मोटरबोट खड़ी पानी में हिचकोले ले रही थी। दोनों कार में से निकले और सुमन को उठाए मोटरबोट के डेक पर पहुंचे। आजू बाजू देख, हमने बोला। कोई नहीं है, कोली बोली। उनने ने सुमन को डेक पर से पानी में उतारा, उसके सिर पर हाथ रखकर उसको पानी की सतह से नीचे दबाया। तत्काल सुमन तड़फड़ाई और सांस के लिए छटपटाई। मजबूती से उसका सिर पानी की सतह से नीचे दबा रहा। सुमन के हाथ पांव झटकना बंद कर देने के बाद भी काफी देर वो उसे पानी में डुबोए रहा। आखिरकार उसने उसे सतह पर उबरने दिया। वर्टिकल बार। उसने उसकी नब्ज टटोली। खत्म, वो बोला। बढ़िया, कोली बोला। दोनों ने लाश को डेक पर खींच लिया और उसे एक तिरपाल से ढक दिया।
उनने ने केबिन में जाकर मोटर बोट स्टार्ट की। मोटर बोट दादर सी फेस और माहिम बीच के समानांतर दौड़ने लगी। माहिम क्रीक से पार एक स्थान पर उसने मोटर बोट रोकी। केबिन से बाहर निकलकर डैक पर पहुंचा वर्टिकल बार। आजू बाजू देख वो बोला, पॉन्ट चौकस है। कोली बोला। उनने ने तिरपाल का एक कोना एक तरफ पलटा और फिर लाश को डैक पर से पानी में धकेल दिया। फिर मोटर बोट को उन्होंने एक जगह किनारे लगाया। उतर। उनने बोला, मैं मोटर बोट छोड़कर कार लेकर इधर ही आता हूं। ठीक है, कोली बोला। तब तक तू जानता है न कि तूने क्या करना है? हाँ, जानता हूं। बढ़िया। मोटर बोट वहां से रवाना हो गई। कोली एक पब्लिक टेलीफोन पर पहुंचा। उसने 100 फीट नंबर डायल किया और बोला, नवजीवन कॉलोनी से बोलता हूं। अभी मैं धारावी बांद्रा लिंक रोड से गुजरा था। मैं ये बताने को फोन किया कि माहिम क्रीक में पुल के पास एक नौजवान छोकरी का बाड़ी तैरेला है। जल्दी पहुंचो, शायद अभी जान हो। नाम बोलिए। अरे, छोकरी का नाम मेरे को कैसे मालूम होएगा? अपना अपना नाम बोलिए। ओह, अपना नाम बोलूं? अभी ताई से पूछ के आता है। उसने रिसीवर वापस हुक पर टांग दिया। Asterisk asterisk asterisk. Janakraj S H O के ऑफिस में पहुंचा। मुंबई से फिंगरप्रिंट्स की कॉपी कुरियर से आ गई है। Good S H O Naseeb Singh बोला, यानी कि एसीपी साहब की कल की ट्रंक कॉल ने असर दिखाया। ऐसा ही जान पड़ता है। चेक किया फिंगरप्रिंट्स को? जी हाँ, सोहल के और राज्यों से हासिल प्रिंट्स से वो प्रिंट्स हूबहू मिलते हैं। यानी कि अब हर जगह दिल्ली में भी सोहल के इन प्रिंट्स पुलिस के रिकॉर्ड में हैं। जी हाँ। है तो बड़ी अच्छी बात है, लेकिन इससे हमें क्या मिला? अभी तो कुछ नहीं मिला। आगे क्या मिलेगा? तब तक तो आगे भी कुछ मिलता नहीं दिखाई देता जब तक कि किसी वजह से वो बाबू कौल दिल्ली न लौट आए और किसी करिश्मा साज तरीके से हमारी पकड़ाई में न आ जाए। सपने देखने का काम है।
है तो ऐसा ही। जनकराज ने वाल क्लाक पर निगाह डाली, शाम तो हो गई है। तो फिर आपके कल के हुक्म के मुताबिक सच में ही शीशपाल और भूरेलाल को गोल मार्केट से वापस बुला लिया जाए। हाँ, यही मुनासिब है। तुम्हें मालूम है कि आजकल स्टाफ की शार्टेज चल रही है। जी हाँ। वैसे ये हैरानी की बात नहीं कि वो लड़की अपने फ्लैट से अभी तक गायब है, बच्चे समेत। साहब, हमारी उम्मीद ये थी कि माँ बच्चे के पास पहुंचेगी। मेरा अंदाजा ये कहता है कि किसी तरीके से सुमन वर्मा को खबर लग गई थी कि उसकी निगरानी हो रही थी। नतीजतन किसी तरीके से उसने नीलम को खबरदार कर दिया कि वो गोल मार्केट न लौटे। फिर कल वो खुद घर से निकली, उसने अपने पीछे लगे शीशपाल से पीछा छुड़ाया और बच्चे को लेकर उसकी माँ के पास पहुंच गई। चसी, क्या पता कहाँ ट्रेन पर सवार वो आगे कहीं माँ के पास पहुंची होगी या उतर का वापस दिल्ली आई होगी जहां की कहीं माँ छुपी हुई है। कुछ कहना मुहाल है सर। छोड़ो फिर इस बात का पीछा, खामखा हवा में लट चलाने का क्या फायदा। जनकराज ने सहमति में सिर हिलाया। तभी एक हवलदार भीतर पहुंचा और जनकराज से बोला, साहब, आपके कमरे में आपका फोन है। जनकराज ने एस एच ओ का अभिवादन किया और पकता हुआ अपने कमरे में पहुंचा। उसने मेज पर फोन से अलग पड़ा रिसीवर उठाया और माउथपीस में बोला, hello, S I Janakraj speaking. क्या बात है भाई जनकराज, कोई नाराजगी हो गई? मैं सुबह से तेरा माल सामने रखे अपने थाने में तेरा इंतजार कर रहा हूं। देवीलाल जी बोल रहे हैं? भाई बोल तो रहा हूं, अगर तेरी इजाजत हो तो। कैसी बातें करते हैं देवीलाल जी, मैं तो आपका खादिम हूं। की तो नहीं खिदमत? जी वो क्या है कि भाई मेरे, मैंने उस काम की बाबत पिछली शाम को आगे कोई जवाब देना था जो कि मैं शाम होने को है आज भी नहीं दे पा रहा हूं। साहब, आपका काम आज नहीं हो पाएगा। क्या मतलब? यानी कि आज हुआ तो है ही नहीं, वो भी नहीं पाएगा। ऐसा ही है साहब। वजह? आज एसीपी साहब ने ऑफिस में कदम ही नहीं रखा है।
वो तो और भी अच्छी बात है। तूने तो उनकी गैरहाजिरी में उनके ऑफिस में जाना था और मैं गया था। तू फाइल वहां नहीं है। लगता है वो साथ ले गए। जनकराज इस बार देवीलाल का स्वर बहुत सख्त हो गया, ये तू मुझे कोई पुड़िया तो नहीं दे रहा। मेरी मजाल नहीं हो सकती साहब। मजाल तो तेरी हो गई जान पड़ती है। साहब आप गलत। तूने वो मसल सुनी है न? कौन सी? दरिया में रहकर मगर से बैर वाली। साहब आप कल को मैं पहाड़गंज थाने का एस एच ओ बन सकता हूं या तेरी ट्रांसफर कनाट प्लेस थाने में हो सकती है। साहब जब ऐसा होगा तो मुझे आपके अंडर काम करके दिली खुशी होगी। ये लिफाफेबाजी छोड़ और साफ बोल, क्या मर्जी है तेरी? मर्जी ठीक है, लेकिन आज आपका काम नहीं हो सकता। कल करेगा? देखूंगा। कल भी अभी देखेगा। कल अगर एसीपी साहब, अरे जापान तो नहीं चला गया एसीपी? चीन तो नहीं चला गया? ऐसा तो नहीं है, लेकिन लेकिन वेकिन छोड़। तू या तो कोई पक्का वादा कर तू, या फिर जाने दे। अगर मेरे पास चायस है तो फिर तो जाने ही दीजिए जनाब। वर्टिकल बार टाइम्स जवाब में दूसरी तरफ से भड़ाक से रिसीवर क्रेडल पर पटके जाने की आवाज आई। साला धमकी देता है। जनकराज भी रिसीवर वापस रखता हुआ होठों में बुदबुदाया, आया बड़ा एस एच ओ, आया बड़ा मगरमच्छ। अब तो मैंने कुछ करना भी होगा तो नहीं करूंगा। दोबारा धमकाएगा तो एसीपी के आगे सब पोल खोल दूंगा। एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क। हुक्मनी ने झामनानी के ऑफिस में कदम रखा। हुक्मनी भी टोकस की तरह झामनानी का भरोसे का आदमी था और झामनानी के आदेश पर मुंबई रवाना होने से पहले टोकस हुक्मनी को ही पीछे अपने छोड़े काम समझा कर गया था। वड़ी क्या है नी? झामनानी भुनभुनाया, क्यों शाम को अपनी रोनी सूरत दिखा रहा है? जुगनू हुक्मनी धीरे से बोला, क्या हुआ उसे? किसी ने धुन दिया। क्या? अस्पताल में है।
वो तो गोल मार्केट उस लड़की सुमन वर्मा के फ्लैट की निगरानी पर था। टोकस मेरे को यही बोल कर गया था। मैं भी यही समझ रहा था। लेकिन अब सारा दिन उसकी कोई खोज खबर न मिली तो मैं खुद उधर कोविल हाउसिंग कम्प्लेक्स में गया था। वहां के चौकीदार रामसेवक से मालूम हुआ कि कल किसी ने उसके अच्छे हाथ पाव सेंके थे। चौकीदार कहता है कि उसी ने उसे लोहिया अस्पताल भिजवाया था। वो खुद क्या कहता है नी? तू उस कर्मामारे से अस्पताल में जाकर मिला या तुझे सूझा ही नहीं ऐसा करना। मैं अभी सीधा अस्पताल से आ रहा हूं। क्या कहता है वो? कहता है कि तीन चार लोगों ने एकाएक ही उसे काबू कर लिया था और धुनाई करनी शुरू कर दी थी। वड़ी किस लिए नी? कोई वजह तो होगी। लूटना चाहते थे उसे। उसके पास क्या रखा था? लख दी लानत हुई। वड़ी कोई सवाल करे तो उसको जवाब देते हैं या बदले में सवाल करते हैं? लूटने वाली बात नहीं थी। तो क्या बात थी? एक ही बार में बोलनी। वो लोग उससे पूछ रहे थे कि वो कौन था और उधर क्या कर रहा था। जुगनू कहता है उसे मजबूरन बताना पड़ा था कि वो आठवीं मंजिले के सुमन वर्मा के फ्लैट की निगरानी कर रहा था। वो ये भी बका कि क्यों निगरानी कर रहा था। हुक्मनी हिचकिचाया। वड़ी बोलता क्यों नहीं? खामोश क्यों है? मैं जुगनू बोला कि उसे बताना पड़ा कि वो आपका आदमी था और आपके हुक्म से वहां तैनात था और सुमन वर्मा के लौटने का इंतजार कर रहा था। सत्यानाश! वड़ी ये कैसा कच्चा आदमी पाल के रखा नी तूने? मैंने नहीं साहब, टोकस ने। टोकस ने इधर क्यों नहीं आया? आके खुद क्यों नहीं भौंका कर्मा मारा कि क्या हुआ उसके साथ? साहब वो अभी भी चलने फिरने लायक नहीं है। गोली लगे ऐसे आदमी को पता नहीं कब से नहीं है वो वहां। सब काम बिगाड़ दिया। इतने में तो वो लड़की दबार फ्लैट पर आकर चली गई हो सकती है। नहीं साहब। वड़ी क्या नहीं साहब नी? पुलिस वाले अभी भी वहीं हैं। वो लड़की लौटी होती तो वो उनकी निगाहों में जरूर आई होती। फिर वो अभी भी वहां न होते।
अब तूने जुगनू की जगह किसी और आदमी का उधर के लिए इंतजाम किया। मैं वही पूछने आया था। वड़ी क्या नहीं? साहब, एक आदमी को उधर भेजने का कोई फायदा नहीं होगा, क्योंकि अकेले आदमी को अंजाम फिर वही हो सकता है जो जुगनू का हुआ। टू उधर तीन चार आदमी होने चाहिए जो कि हथियारबंद भी हों, जो कि उधर कोई खून खराबा कर दें तो पकड़े जाने पर कहें कि झामनानी ने भेजा। हुक्मनी गड़बड़ाया। तीन चार आदमी भेज, बल्कि पांच छह आदमी भेज, हथियार बंद भी भेज, लेकिन समझा के भेज कि पुलिस से पंगा नहीं लेना, पुलिस वालों की जानकारी में किसी से पंगा नहीं लेना। कोई कर्मा मारे जुगनू की तरह उन पर भी हमला करें तो डटकर मुकाबला करना है और उनमें से एकाध को पकड़ के इधर लाना है ताकि पता चल सके कि कौन कर्मा मारा मेरे आदमी के पीछे पड़ा और क्यों पड़ा। वड़ी समझ गया नी? हुक्मनी ने सहमति में सिर हिलाया। तो हिलता क्यों नहीं इधर से? हुक्मनी अभिवादन करके वहां से रुखसत हो गया। झूलेलाल पीछे झामनानी माथा थामता हुआ बोला। तभी फोन की घंटी बजी। झामनानी ने फोन रिसीव किया। कनाट प्लेस थाने से एस एच ओ देवीलाल बोल रहा हूं झामनानी साहब, आवाज आई। शुक्र है। झामनानी भुनभुनाया, शुक्र है साई कि तेरे को याद तो आया कि कोई झामनानी भी है कर्मा मारा दिल्ली शहर में। वड़ी कल से तेरे फोन का इंतजार कर रहा हूं। झामनानी साहब, काम होता तो फोन करता ना। वड़ी काम नहीं हुआ नी? नहीं हुआ। वड़ी फोन तो फिर भी कर रहा है नी? अब कभी तो करना ही था। वड़ी हुआ क्या नी? वो सब इंस्पेक्टर जनकराज पहले तो हील हुज्जत करता रहा, अब साफ ही बोल रहा है कि वो ये काम नहीं कर सकता। वड़ी तेरे को बोला था उसकी कोई मांग पूरी करने को, मैंने वही किया था। उसने पांच हजार मांगे, मैंने पांच हजार की हामी भरी। वो फिर भी कुछ नहीं करता। अब तो साफ ही न बोल दी। वड़ी कैसा थानेदार है नी तू जो इतना सा काम अपने ही महकमे के आदमी से नहीं निकाल सका। थानेदार की थानेदारी थाने के इलाके में ही चलती है झामनानी साहब। दूसरे थाने के आदमी पर रौब गालिब करने लायक सीनियर अधिकारी पुलिस इंस्पेक्टर नहीं होता। वड़ी ठीक है नी, पता लग गई तेरी औकात। अब कहता क्या है?
मैं ये कह रहा था कि अगर आप खुद इस बाबत कुछ करें तो कैसा रहे। मैं जाके उस कर्मा मारे सब इंस्पेक्टर को बोलूं कि साई मेरा काम कर दे, झूलेलाल की कृपा होगी। उसे नहीं तो और किसे? थाने के किसी और आदमी को। कोई और भी ये काम कर सकता है, ये क्यों नहीं कर सकता? जनकराज खुद कहता था कि तस्वीरें फाइल में थीं और फाइल तक थाने के किसी भी आदमी की पहुंच हो सकती है। ऐसा है तो तू ही ये काम क्यों नहीं करता? मेरा करना अब ठीक नहीं होगा, क्योंकि जनकराज मेरे खिलाफ हो गया है। उसने एसीपी को इस बाबत कुछ बोल दिया तो मेरी बहुत छीछालेदारी होगी। वो कहते नहीं हैं कि कुत्ते का कुत्ता बैरी। इसीलिए कह रहा हूं कि आप ही किसी तरह से पहाड़गंज थाने के किसी आदमी से इस बाबत बात करें। झामनानी को उस हवलदार का ख्याल आया जिसने कि उसे मायाराम को पंजाब पुलिस द्वारा अमृतसर ले जाए जाने पूरे प्रोग्राम की खबर दी थी। ठीक है इंस्पेक्टर साई, वो बोला, मैं ही कुछ करता हूं। Asterisk asterisk asterisk. दोपहर बाद होटल सीव्यू का लॉक आउट हट गया। एनआरआई राजा गजेंद्र सिंह उसमें स्थापित हो गए। विमल ने सबसे पहला काम ये किया कि होटल के निज़ाम को चलाने वाले तमाम अधिकारियों को वहां तलब किया। लॉबी में सब लोग जमा हुए तो उसने उन्हें अपना परिचय दिया, उन्हें कपिल उदैनिया की वहां नियुक्ति की बाबत बताया और उन्हें अपना प्रोग्राम समझाया। सबके लिए ये अतिसुखद समाचार सिद्ध हुआ कि होटल फिर चालू हो रहा था। उसने अधिकारियों को अगली सुबह की स्टाफ की जनरल मीटिंग के बारे में भी बताया और उन्हें डिसमिस कर दिया। फिर उसने वो मोबाइल फोन अपने कब्जे में किया जो कि दिल्ली जाते वक्त वो वहीं छोड़ गया था। तब तक शाम हो चुकी थी। तब कहीं जाके उसे दिल्ली फोन करने का ख्याल आया, लेकिन पहले उसने नीलम को फोन किया। मालूम हुआ कि उसकी गैरहाजिरी में दिल्ली से कोई फोन नहीं आया था, जो कि भारी फिक्र की बात थी। ऐसा गैरजिम्मेदार या अलगर्ज था तो नहीं मुबारक अली। उसने सुमन का पीपी टेलीफोन ट्राई किया। इस बार तत्काल संपर्क हुआ। धन्य करतार। दूसरी ओर से कोई महिला बोल रही थी। नमस्ते जी, वो मीठे स्वर में माउथ पीस में बोला। मैं मुंबई से बोल रहा हूं। मैंने जरा सुमन वर्मा से बात करनी थी। मुंबई से? जी हाँ। आप जरूर मिस्टर कॉल बोल रहे हैं?
कैसे जाना? विमल हैरानी से बोला। सुमन ने कहा था आपका फोन आएगा। ओह, सुमन ने कहा था, यानी कि वो आज आपसे मिली थी। आज नहीं मिली तो वो कल थी। आज तो उसका फोन आया था। कहां से? वहीं से जहां आप हैं। जी। मिस्टर कॉल, सुमन भी मुंबई पहुंची हुई है। क्या कह रही हैं आप? भाई, आप मेरे सोसाइटी मेट रह चुके हैं। मैं आपसे झूठ बोलूंगी? आप मुझे जानती हैं? भाई, आप भी जानते हैं मुझे। मैं प्रेरणा बोल रही हूं। कोविल में आठवीं मंजिल पर एन सुमन की बगल का फ्लैट है मेरा। ओह, नीलम मुझे अच्छी तरह जानती थी। मुझे प्रेरणा आंटी कहती थी। सभी यही कहते हैं। मैं तो जगत आंटी हूं वर्टिकल बार आप शायद भूल गए। आई भूल गया था प्रेरणा जी, लेकिन अब सब याद आ गया है। वस्तुत विमल को उसकी बाबत कुछ भी याद नहीं आया था। मुझे नहीं मालूम था कि सुमन ने मुझे आपका नंबर दिया था, लेकिन फोन मिल तो नहीं रहा था आपका। कई बार ट्राई किया, खराब था, कल से खराब था, अभी दोपहर बाद ही ठीक हुआ। ठीक होने के बाद पहली कॉल सुमन की ही आई थी। मुंबई से विमल को अभी भी यकीन नहीं आ रहा था कि सुमन मुंबई पहुंची हुई थी। हाँ मिस्टर कॉल, उसने इधर आपके लिए एक मैसेज छोड़ा है। क्या? जरा जल्दी बताइए प्लीज। उसने आपको कहलवाया है कि वो उधर बापू बालघर में है, जो कि चर्चगेट पर है। बोलती थी कि आपको उस जगह की बाबत सब मालूम है, उधर का फोन नंबर भी। जी हाँ, मालूम है। शुक्रिया प्रेरणा जी। उसने तत्काल लाइन काटी और धड़कते दिल और कांपती उंगलियों के साथ फिरोजा के यतीमखाने फोन किया। कृपया मेरे चैनल ऑडियोबुक मॉल एवं Audiobook Godown को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। आपको यहाँ ऑडियोबुक पसंद आई तो लाइक ज़रूर करें। तत्काल उत्तर मिला।
मैं बोल रहा हूँ, फिरोजा, विमल बोला, मैं। किधर है मैन? फिरोजा बोली, मैं अक्खे दिन से तुम्हारा तलाश में है। विक्टर टैक्सी ड्राइवर का पता लगाने का कोशिश किया तो। Firoza Firoza, please come to the point. What point man? Suman करके कोई लड़की तुम्हारे पास उधर पहुँची है। हाँ, तुम्हारा सिस्टर बोला वो अपने आप को। तभी तो तुम्हेरे को ढूंढेला था। अब कहाँ है वो? वो इधर नहीं है। तुम्हेरा तलाश में आया था, फिर तलाश में निकल गया है। किधर? बोलकर नहीं गया। बोला एक दो जगह तुम्हेरी तलाश में जाना माँगता था, अभी लौट कर नहीं आया। पण आएगा उसका लगेज इधर है, बेबी इधर है। बेबी? तुम्हारा बेबी वेरी हैंडसम एंड तुम्हारा माफिक वो तुम्हारे पास है। हाँ, क्या कर रहा है? अभी सोता है। फिरोजा, मैं नीलम को लेकर फौरन वहाँ पहुँच रहा हूँ। गुड। उसने लाइन काटी और लोहिया की कोठी पर नीलम को फोन किया। खुश हो जा, अच्छी खबर है। क्या? सुमन इधर पहुँची हुई है। हाँ रब्बा, सही सलामत, सूरज के साथ। तू एक टैक्सी पकड़ और चर्च गेट फिरोजा के यतीम खाने पहुँच। मैं भी वहीं पहुँच रहा हूँ। मेरा सूरज उधर है तो मैं उड़ के पहुँचती हूँ। बढ़िया। उसने लाइन काट कर दिल्ली मुबारक अली के सुजान सिंह पार्क में स्थित टैक्सी स्टैंड का नंबर डायल किया। उत्तर मिला तो वो बोला, मुबारक अली से बात करनी है। कहाँ से बोल रहे हैं? क्यों पूछते हो भाई? अगर आप मुंबई से कौल साहब बोल रहे हैं तो मुबारक अली का आपके लिए एक संदेशा है। है? हाँ, मैं कौल हूँ और मुंबई से बोल रहा हूँ। क्या संदेशा? मुबारक अली ने फोन के लिए दिल्ली का एक और नंबर दिया है, नोट कीजिए। विमल ने नंबर नोट किया और उस पर कॉल लगाई। अली से बात हुई। तत्काल मुबारक। क्या बात है मियाँ? विमल बोला, सुबह से तुम्हारे फोन का इंतजार कर रहा हूँ। मैं शर्मिंदा हूँ बा। सुमन बीबी की कोई, वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में, खोज खबर में नहीं निकाल सका।
अगर उस वजह से शर्मिंदा है तो दफा कर शर्मिंदगी को। क्या बोला बाप? सुमन सूरज समेत बाखैरियत इधर मुंबई पहुंच गई है। ये तो वाकई बढ़िया खबर है। क्या बोली वो? क्यों एकाएक मुंबई चली आई? अभी मुलाकात नहीं हुई, लेकिन हो जाएगी। वो फिरोजा के पास यतीम खाने में है, कहीं गई है, लौट आएगी। साहबजादा फिरोजा के पास है, मैं बस वहीं जा रहा हूं। बढ़िया। दिल्ली की और क्या खबर है? बाप हाशमी बिरादरी भाइयों को टटोल रहा है, पर अभी कोई खास खबर नहीं है। ऐसा भी अभी कोई, वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में, इशारा नहीं है कि इधर नशे का कारोबार कोई खास उठान पकड़ने वाला है, पर अभी जांच पड़ताल कोई खास नहीं हो पाई है। मैं फिर खबर करेगा। होटल खुल गया है। हम सिर्फ आज की रात लोहिया वाले नंबर पर हैं। उसके बाद होटल सीव्यू फोन करना जहां के नंबर तुम्हें मालूम हैं। मालूम है या भूल गए? मालूम बाप, वर्टिकल बार बरोबर याद। उधर का तो तुम्हारा जेबी फोन का नंबर भी मेरे को याद। बढ़िया। तुम्हें फोन लगाने की मेरी असल मंशा यही थी कि अब तुम्हें सुमन और सूरज के लिए हलकान होने की जरूरत नहीं। अब मैं जल्दी में हूं इसलिए फोन रख रहा हूं। कोई वादा नहीं बाप। एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क। सूरत को निहायत फिक्रमंद बनाए हमने माहिम पुलिस स्टेशन पहुंचा। तब उसने अपनी कमीज के बटन बंद कर लिए हुए थे और सूट से मैच करती टाई लगा ली हुई थी। हुई थी। मेरा नाम रमेश वर्मा है। वो ड्यूटी ऑफिसर से बोला, मैं मैं दिल्ली से हूं। मैंने 100 फीट नंबर पर फोन लगाया था तो मुझे यहां आने की राय दी गई थी। असल में उसने 100 फीट नंबर पर ऐसा कोई फोन नहीं किया था। कोली ने 100 फीट नंबर पर लाश को क्योंकि माहिम क्रीक में तैरती बताया था, इसलिए उसे यकीन था कि उस बाबत जो भी कार्यवाही हुई होगी वो माहिम पुलिस स्टेशन से ही हुई होगी। क्यों फोन किया था? ड्यूटी ऑफिसर बोला, क्या राय दी गई थी? बात को जरा तरतीब से कहिए। मेरी छोटी बहन वापस नहीं आई। कहां से वापस नहीं आई? जहां वो आज सुबह गई थी।
ड्यूटी ऑफिसर ने असहाय भाव से गर्दन हिलाई। आप बैठ जाइए, वो बोला। वो क्या है कि बैठ जाइए जनाब वर्टिकल बार और ये लीजिए, पानी पीजिए। जरा अपने आप पर काबू कीजिए और ठीक से बताइए क्या प्रॉब्लम है आपकी। बैठा गिलास छकाते हुए उसने पानी पिया और फिर रुमाल निकालकर चेहरे पर फिराया। कुछ तबीयत ठिकाने आई, ड्यूटी ऑफिसर सहानुभूतिपूर्ण स्वर में बोला। जी हाँ। हमने बोला, जी हाँ। अब कहिए क्या कहना चाहते हैं? मैं दिल्ली से हूँ वर्टिकल बार अपनी नौकरी के सिलसिले में यहाँ आया था। मेरी छोटी बहन सुमन वर्मा मेरे साथ आई थी। आज सुबह वो सायन के इलाके में रहती अपनी किसी लोकल सहेली से मिलने गई थी। लंच तक लौट आने को बोल कर गई थी, लेकिन सूरज डूब जाने तक नहीं लौटी थी। घबरा कर मैंने 100 फीट नंबर पर फोन लगाया और वहां इस बात बताया। वहां से मुझे राय दी गई थी कि मैं माहिम पुलिस स्टेशन पहुंचूं। आपको ठीक राय दी गई थी। वो क्या है कि हमने माहिम क्रीम से एक नौजवान लड़की की लाश बरामद की है। हे भगवान, कहीं वो सुमन तो नहीं? अभी क्या कहा जा सकता है? आप अपनी बहन की उम्र, हुलिया वगैरह बयान कीजिए और बताइए कि जब वो घर से निकली थी तो क्या पहने थी। उनने ने अपनी दरिंदगी के शिकार का हुलिया वगैरह बयान किया। तत्काल ड्यूटी ऑफिसर का चेहरा गंभीर हो उठा। जनाब, उनने व्याकुल भाव से बोला, क्या क्या आपकी बहन ड्रग्स की आदी थी? ड्रग्स? मसलन हेरोइन, एलएसडी? हे भगवान, सुमन तो ऐसी चीजों का नाम भी नहीं जानती थी। जिस लड़की की लाश हमने बरामद की है वो हेरोइन के नशे के हवाले थी। उसकी बाईं कलाई पर सिरिंज का पंचर मार्क साफ दिखाई दे रहा था, लेकिन वैसा मार्क कलाई पर एक ही था। लगता था उसने पहली ही बार ड्रग्स का आनंद लेने की कोशिश की थी। नशा उससे संभाला नहीं गया था और वो पुल पर से समुद्र में जा गिरी थी। लेकिन मेरी बहन तो सोहबत बिगाड़ती है जनाब, सोहबत बिगाड़ती है। हो सकता है उसकी सहेली ड्रग एडिक्ट हो। आप इस बाबत कुछ जानते हैं?
जी नहीं, मैं तो सहेली को भी नहीं जानता। आपको एक अनजाने शहर में अपनी बहन को अकेले कहीं नहीं भेजना चाहिए था। अब मुझे क्या मालूम था कि तैरना जानती थी आपकी बहन। नहीं। यहाँ आप कहाँ ठहरे हुए हैं? घाटकोपर में, अपने एक दोस्त के यहाँ। दोस्त का नाम? जीवराम हुमने। पता? हमने अपना ही पता बोल दिया। लाश मोर्ग में है। मोर्ग? मुर्दाघर, जहाँ की उसका पोस्टमार्टम हुआ है। ओ, पोस्टमार्टम, चीरफाड़, जो कि मौत की वजह जानने के लिए सरकारी डॉक्टर करता है। पोस्टमार्टम से ही मालूम हुआ है कि वो डूबकर मरी थी और डूबते वक्त हेरोइन के नशे में थी। हे भगवान, हे भगवान। पोस्टमार्टम रिपोर्ट बस आपके आगे आगे ही यहाँ पहुँची थी। जनाब, आप तो मेरा दिल दहला रहे हैं। जरूरी थोड़े ही है कि वो लाश मेरी बहन की हो। पोशाक मिलती है, उम्र मिलती है, हुलिया मिलता है, लेकिन आदतें नहीं मिलती। मेरी बहन का ड्रग्स से क्या लेना देना? वो सायन गई थी, माहिम क्रीक पर उसका क्या काम? आपको लाश की शिनाख्त करनी होगी। नहीं नहीं, वो मेरी बहन नहीं हो सकती। फिर भी शिनाख्त करनी होगी। लाश आपकी बहन की नहीं, ये भी तो आप तभी जानेंगे जबकि आप उसे देखेंगे। हे भगवान! दिल मजबूत कीजिए मिस्टर वर्मा, ये जरूरी है। जरूरी है तो। उनने जानबूझकर खामोश हो गया और यूं जाहिर करने लगा जैसे एकाएक उसका गला रुध गया हो। वो मुर्दाघर बांद्रा में है। मैं आपको वहां भिजवाने का इंतजाम करता हूं। हुमने ने सहमति में सिर हिलाया। एस्ट्रिस्क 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 लगी। नीलम ने सूरज को भींच कर गले से लगाया और रोने। रोती क्यों है? विमल बोला, सूरज से मिल रही है, रोने की बात है या खुश होने की बात है? चुप करो जी। नीलम बोली, तुम्हें क्या मालूम मैं कितनी खुश हूं? इतनी खुश है कि सुमन को भूल गई। तत्काल नीलम संजीदा हुई।
वो विमल फिरोजा से संबोधित हुआ, कतई कुछ बोलकर नहीं गई थी कि वो कहाँ जा रही थी। नहीं। फिरोजा बोली, खाली इतना ही बोला कि इधर एक दो जगह उसकी निगाह में थी जहां की कौल साहब होना सकता। लौट के आने का क्या बोली थी? बोली तो कुछ नहीं थी, पण बातों से साफ लगता था कि जल्दी लौट के आना मांगता था, इसीलिए जाते वक्त खाने को नक्को बोला। लौटी तो नहीं, दिन से रात हो गई है। I myself am worried man. ये एयरबैग उसका है। हाँ। विमल ने हिचकिचाते हुए बैग खोला और उसके भीतर का सामान टटोला तो रिवॉल्वर उसके हाथ में आई। फिरोजा के नेत्र फैले। गन, वो बोली। इसका सुमन के सामान में होना ही साबित करता है। विमल गंभीरता से बोला कि दिल्ली में वो अपने आप को भारी खतरे में महसूस कर रही थी, इसीलिए सूरज के साथ वहां से कूच कर जाने में ही उसने अपनी और सूरज की भलाई जानी। इधर वो रिवॉल्वर पीछे छोड़ गई। इससे लगता है कि वैसा खतरा वो इधर मुंबई में महसूस नहीं कर रही थी। मैन, तुम भी तो घोस्ट का माफिक फिरता है। तुम्हारा बेबी उसका पास, फिर भी उसको इधर का एड्रेस बोलकर नहीं रखा। नौबत ही ना आई फिरोजा। पहले मेरे को ही नहीं मालूम था कि इधर मेरा पता क्या था। जब तक कहीं सेटल हुआ तो दिल्ली बात न हो सकी। इधर काहे नहीं आया? आया था न एक बार, मौत का पैगाम लेकर। मौत का पैगाम नहीं, मैन जिंदगी का वरदान लेकर आया। खुद को गजरे के सामने खड़ा करके तुम यतीम खाने सौ बच्चों का जान बचाया। तुम सरेंडर न करता तो गजरे सबको मार डालता। फिरोजा, ये सब लीपापोती की बातें हैं। असल में जो किया पेस्टनजी की बेमिसाल कुर्बानी ने किया। उसने उन बातों का इस वक्त कोई मतलब नहीं। मैं इस वक्त तुम्हें पेस्टनजी की नहीं, सुमन की सोचना मांगता है। हाँ फिरोजा, अगर हम सुमन के लौटने के इंतजार में कुछ अरसा इधर ही रुकें तो। I R I will be mighty glad. पण मेरा एक कंडीशन। क्या? डिनर इधर ही होएगा। मंजूर। एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क। वो तो दिल्ली में होगा। जी।
ऐसा कैसे हो सकता है कि मेरी विधवा माँ को अपनी इकलौती बेटी के अंतिम दर्शनों का भी मौका न मिले? आप लाश को दिल्ली लेकर जाएँगे? जी हाँ। हर हाल में। आप मुझे ये बताइए कि सुपुर्दगी कैसे होती है? उसमें कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि पोस्टमार्टम हो चुका है और दुर्घटनावश हुई मौत का सर्टिफिकेट पोस्टमार्टम करने वाला डॉक्टर जारी कर चुका है। इधर का एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस सुबह नौ बजे खुलता है। तब मैं भी आपको इधर ही मिलूंगा। मैं बड़ी हद आधे घंटे में आपको कागजी कार्यवाही से फारिंग करा दूंगा। लाश अभी नहीं मिल सकती? अभी कैसे मिल सकती है? कौन देगा? इधर तो एक अटेंडेंट के अलावा कोई भी नहीं है। वो क्यों है? क्योंकि मुर्दाघर 24 घंटे खुलता है। वो इधर न होता तो आप लाश की शिनाख्त कैसे कर पाए होते? ओह, लाश दिल्ली कैसे ले जाएंगे आप? कैसे क्या मतलब? आप प्लेन फेयर अफोर्ड कर सकते हैं? हमने हिचकिचाने का अभिनय किया। 800 मील का फासला आप बाई रोड तय करने की कोशिश करेंगे तो दिल्ली पहुंचने तक लाश की हालत बहुत बद हो जाएगी। लेकिन प्लेन फेयर, आपका प्लेन में जाना जरूरी नहीं। आप लाश को प्लेन से बुक करा सकते हैं और खुद ट्रेन से जा सकते हैं। ओह, दिन में एक ताबूत ठोकने वाला इधर ही होता है। उसे तजुर्बा है कि प्लेन से ले जाने के लिए लाश को कैसे पैक किया जाता है। वो पुलिस के सामने लाश को ताबूत में बंद करेगा और पुलिस ताबूत पर अपनी सील लगाएगी। पुलिस की सील की वजह से लाश को प्लेन से बुक कराने में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन उधर दिल्ली में छुड़ाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। कार्गो बुकिंग से मिलने वाली कंसाइनीज कॉपी को आप दिल्ली में कहीं फैक्स कर सकते हैं जहां कि वो आपके घर वालों को मिल जाए। दिल्ली में फैक्स का कोई इंतजाम है आपकी निगाह में? है तो सही। जहां मैं नौकरी करता हूं वहीं फैक्स है। मुर्दाघर के अटेंडेंट ने बेड जैसे एक स्ट्रेचर पर पड़ी लाश के चेहरे पर से चादर हटाई। लाश पर एक निगाह डाली और पछाड़ खाकर लाश के ऊपर गिरा। सुमन, मेरी बहन, वो रोने बिलखने का अद्वितीय अभिनय करता हुआ बोला, ये क्या हो गया तुझे? ये क्या? साथ आए सब इंस्पेक्टर ने, जिसका नाम रावले था, जबरन उसे लाश से परे खींचा। आपने पहचाना? वो बोला।
हाँ। उनने रुधे कंठ से बोला। क्या पहचाना? ये मेरी बहन है। पक्की बात? जनाब, मैं माँ जाई को नहीं पहचानूँगा। ये मेरी बहन सुमन वर्मा है। सब इंस्पेक्टर ने अटेंडेंट को इशारा किया। अटेंडेंट ने चादर को पूर्ववत लाश के सिर तक खींच दिया। ये हमने बोला, ये अब आइए बाहर चल के बात करते हैं। सहमति में सिर हिलाता वो सब इंस्पेक्टर के साथ हो लिया। दोनों पुलिस की जीप के करीब पहुंचकर ठिठके। मैं सब इंस्पेक्टर खेदपूर्ण स्वर में बोला, आपको वापस थाने तक ही ले जा सकता हूं। आप मेरी फिक्र न करें। उनने बोला, मैंने जहां जाना होगा चला जाऊंगा। रात भर यहीं बैठे रहने का इरादा तो नहीं आपका? हमने ने उत्तर न दिया। लगता है ऐसा ही कुछ है आपके जेहन में, लेकिन ऐसा करना नादानी होगी। मेरी बहन यहां अकेली, जब जिंदा थी तो बहन थी, अब कुछ नहीं है। कल पंचतत्व में विलीन हो जाएगी तो दो मुट्ठी राख ही पीछे बचेगी। लेकिन मरने वाले के साथ नहीं मर जाता कोई। इस वक्त घर सुबह टके आइएगा और आकर इसके अंतिम संस्कार का इंतजाम कीजिएगा। फिर क्या प्रॉब्लम है? कोई प्रॉब्लम नहीं। वैसे अगर आप भी प्लेन से जाना अफोर्ड कर सकें तो बात ही क्या है। मैं सोचूंगा इस बाबत। तो अब इधर से चलें। हमने सहमति में सिर हिलाया। एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क। रात दस बजे यतीम खाने के फोन की घंटी बजी। फिरोजा ने फोन सुना। सुमन है, विमल आशापूर्ण स्वर में बोला। नहीं। फिरोजा माउथपीस पर हाथ रखकर बोली, सलाउद्दीन उसी को पूछ रहा है। सलाउद्दीन सुमन को पूछ रहा है, विमल हैरानी से बोला। यस। फोन मुझे दो। फिरोजा ने उसे फोन थमा दिया। बड़े मियां को मेरा सलाम पहुंचे। विमल माउथपीस बोला, आपका खादिम कॉल बोलता हूं। अरे भाई, कहाँ छुपे बैठे हो मुंबई में? सलाउद्दीन की आवाज आई, तुम्हारे लिए तो कुएं में जाल डलवाने की कसर न छोड़ी मैंने, कहीं भी तो मिलके न दिए। सुमन के लिए यतीम खाने फोन लगाए तो जाना कि तुम वहां बैठे हो। क्या माजरा है?
दोपहर बाद सुमन नाम की एक नौजवान लड़की यहाँ मराठा में आई थी। खुद को तुम्हारी बहन बताती थी। बड़ी शिद्दत से तुम्हें तलाश कर रही थी। कई जगह टक्करें मार आई थी तुम्हारी खातिर। मैंने उसे ये कह के वापस भेज दिया था कि अगर तुम मुंबई में थे तो मैं तुम्हें तलाश कर लूंगा। कैसे कर लेते? इरफान की मार्फत कर लेता तो कर लेता, और तो कोई जरिया था नहीं निगाह में। दोपहर बाद से ही मेरे तीन साहबजादे इरफान की देहरी पर शिफ्ट में निगाहबानी कर रहे हैं, लेकिन दिन से रात हो गई, दस बज गए, अभी तक वो ही घर वापस नहीं लौटा। मैंने सुमन को यही खबर करने के लिए फोन किया था कि अभी तक तो तुम्हारी तलाश में हम नाकाम ही थे। अब देखो कि बात तुम्हारे से ही हो रही है। बहरहाल अंत भला सो भला। अब जबकि लड़की से तुम्हारी मुलाकात हो ही गई है तो मैं भी अपने बेटों को निगाहबानी से फारिग कराता हूँ। सलाउद्दीन, सुमन मुझे नहीं मिली है। वो यहाँ नहीं पहुंची है। ये कैसे हो सकता है? वो तो सीधी यहां से वापस चर्चगेट गई थी। वो यहां नहीं पहुंची। कमाल है। कहीं और जाने को तो नहीं कह रही थी। नहीं तो फिर भी कहीं गई होती तो वहां से भी तो उसे कब का लौट आया होना चाहिए था। था। वो नहीं लौटी। मुझे उसकी भारी फिक्र सता रही है। कोलीवाड़े और चर्चगेट के बीच में कहीं गायब हो गई। क्या पता क्या हुआ, लेकिन है सच में तुम्हारी बहन ही वो। और क्या मैं अपना बच्चा किसी गैर के हवाले कर देता? वो तो है। कहीं एक्सीडेंट न हो गया हो, तुम पुलिस से पता करो। उन्हें एक्सीडेंट्स की खबर होती है। करता हूं। जो मालूम हो उसकी खबर मुझे भी करना। अल्लाह खैर करे, सच में ही कुछ हो न गया हो इतनी भली लड़की को। करूंगा। विमल ने संबंध विच्छेद करके 100 फीट नंबर डायल किया। तुरंत उत्तर मिला। मेरा नाम कौल है, विमल बोला, मैं चर्चगेट से बोल रहा हूं। मेरी छोटी बहन दोपहर बाद की इधर से निकली, अभी तक घर नहीं लौटी है।
कोलीवाड़े के मराठा होटल से चर्चगेट की ओर उसकी वापसी की हमारे पास तस्दीक है। हमें अंदेशा है कि रास्ते में वो किसी एक्सीडेंट की शिकार न हो गई हो। क्या इस बाबत आप हमारी कोई मदद कर सकते हैं? होल्ड कीजिए। विमल रिसीवर कान से लगाए रहा। हल्लो। एक मिनट बाद आवाज़ आई। यस। विमल व्यग्र भाव से बोला। दोपहर बाद से अब तक उस रीजन से किसी रोड एक्सीडेंट की रिपोर्ट नहीं है। रोड एक्सीडेंट न सही, किसी और तरीके से किसी लड़की की बात कोई रिपोर्ट आपके पास पहुँची हो। कोई और फैटल या नियर फैटल केस आप लोगों के नोटिस में आया हो। फिर होल्ड कीजिए। इस बार विमल को लंबा होल्ड करना पड़ा। माहिम क्रीक से एक लड़की की लाश निकाली गई थी, आखिरकार जवाब मिला, लेकिन उसकी शिनाख्त हो भी चुकी है। आई सी। बाई the वे कौन थी वो? कोई ड्रग एडिक्ट थी जो कि नशे की हालत में समुद्र में जा गिरी थी और डूब गई थी। पोस्टमार्टम से उसके नशे में होने की तस्दीक हुई है। उसके सगे वाले मोर्ग में जाकर लाश की शिनाख्त कर चुके हैं। ओह! फर्दर डिटेल्स के लिए आप माहिम पुलिस स्टेशन के एस एच ओ को फ़ोन कर सकते हैं। क्या फ़ायदा? जब लाश की शिनाख्त हो भी चुकी है, जब उसके रिश्तेदार उसके पास पहुँच भी चुके हैं, तो वो हमारी बहन तो नहीं हो सकती। वो तो है। Thank you all the same. Vimal ने रिसीवर वापस क्रेडल पर रख दिया। कहाँ गायब हो गई थी सुमन? अब क्या चारा था उनके पास उसके खुद ही लौट आने का इंतजार करने के अलावा। The dinner is served, Firoza बोली। सख्त मायूसी और नाउम्मीदी के माहौल में विमल और नीलम का फिरोजा, उसके बेटे आदिल और बेटी यास्मीन के साथ डिनर हुआ जो कि बहुत लजीज होते हुए भी उन हालात में बदमजा था। आधी रात के करीब एक कार पर सवार हमने और कोली मुर्दाघर पहुँचे। उनके साथ कार में एक तीसरा आदमी भी सवार था जिसे हुमने ने कहा, इधर ही रहना, बुलाने पर आना। उस आदमी ने सहमति में सिर हिलाया। दोनों कार से निकलकर इमारत में दाखिल हुए।
जैसी कि हमने को उम्मीद थी, आधी रात को वहां वही अटेंडेंट ड्यूटी नहीं भर रहा था जो कि उसके पुलिस के साथ पहले फेरे में उसे वहां मिला था। मुर्दाघर के हाल के बंद दरवाजे के बाहर गलियारे में एक कुर्सी मेज लगी हुई थी जिस पर वो मेज पर सिर डाले ऊँघता सा पड़ा था। आहट सुनकर उसने सिर उठाया। वेस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे पर एक एक्सीडेंट हो गया है। उनने बोला, हमारा एक रिश्तेदार मारा गया है। कंट्रोल रूम से खबर लगी है कि लाश इधर पहुंचने वाली है। अभी कोई लाश इधर पहुंची नहीं। अटेंडेंट बोला, तीन घंटे से इधर कोई केस नहीं आया। अरे भीड़, मैं तीन घंटे की बात नहीं पूछ रहा हूं, क्योंकि ग्यारह के बाद तो एक्सीडेंट ही हुआ है। क्यों भाई? जब मैं बोला कि तीन घंटे से इधर कोई केस नहीं आया तो तुम्हारे वाला टाइम अपने आप शामिल न हो गया इसमें? यार तू तो नाराज हो रहा है। तुम लोग बातें ही ऐसी करते हो। यार घर का बंदा मर गया है हमारा, मातम में है, दिमाग ठिकाने नहीं है। ऐसे माहौल में जुबान से कोई ऊंच नीच निकल ही जाती है। कोई वांदा नहीं। इस बार अटेंडेंट नम्र स्वर में बोला, इधर कोई गिलास विलास मिल सकता है? वो किस लिए? बता भई, हमने कोली से बोला, किस लिए? कोली ने जैकेट की जेब से तीन चौथाई भरी हुई विस्की की बोतल बरामद करके उसे दिखाई। दो गिलास और पानी मिल जाए, हमने बोला, तो इंतजार आसान हो जाए। अटेंडेंट ने ललचाई आंखों से बोतल की तरफ देखा, लेकिन मुंह से कुछ न बोला। खुद भी पीता हो तो तीन। कोली अर्थपूर्ण स्वर में बोला। अटेंडेंट उछलकर खड़ा हुआ। दो मिनट में वो तीन गिलास और एक पानी का जग ले आया। अगले दस मिनटों में बोतल खाली हो गई। बोतल यूं खाली हुई कि दो तिहाई अटेंडेंट के पेट में गई और एक तिहाई उन दोनों ने पी। तुम्हारा केस तो आया नहीं, अटेंडेंट नशे में थरथराती आवाज में बोला। आ जाएगा, उनने लापरवाही से बोला, हम कार जाके बैठते हैं। मुर्दा गाड़ी इधर पहुंचेगी तो आएंगे। ठीक है।
दोनों वहाँ से हटे और फिर इमारत से निकलकर बाहर कंपाउंड में आ गए। पाँच मिनट बाद हमने अकेला इमारत में दाखिल हुआ। वो अटेंडेंट के करीबे पहुँचा तो उसने उसे घनघोर नींद के हवाले पाया। वो मेज के पीछे उसकी कुर्सी के पहलू में पहुँचा। उसने मेज का इकलौता दराज बाहर खींचा तो उसे भीतर पड़ा चाबियों का गुच्छा दिखाई दिया। उसने गुच्छा उठाकर दराज बंद कर दिया और वापस हाल के बंद दरवाजे की तरफ़ आकर्षित हुआ। गुच्छे में पाँच छह चाबियाँ थीं जिनमें से दूसरी ही उस दरवाजे के ताले को लग गई। दबे पाव वो वापस इमारत के प्रवेश द्वार पर पहुँचा। कोली ने उसकी तरफ़ देखा। उसने कोली को हाथ से इशारा किया और वापस लौटा। वो निशब्द हाल में दाखिल हुआ और उस स्ट्रेचर बेड के करीब पहुँचा जिस पर कि सुमन की लाश पड़ी थी। उसने लाश पर से चादर खींचकर फर्श पर डाल दी और जेब से टार्च निकालकर उसकी रोशनी उस पर डाली। जैसा कि पोस्टमार्टम के बाद अपेक्षित होता था, उसने लाश को मोटे मोटे सर्जिकल स्टिचेज के साथ गले से लेकर पेट तक सिला पाया। तभी कोली और तीसरा आदमी वहाँ पहुँचे। दोनों के हाथों में बड़े बड़े बैग थे। दोनों ने बैग लाश की टांगों के करीब आजू बाजू रख दिए। मैं दरवाजे पर खड़ा होता हूँ। कोली फुसफुसाया। यहीं खड़ा रह। वैसे ही दबे स्वर में हुमने ने उसे घुड़का। वो जाग गया तो तो मरेगा। यही लाशों में लाश बना पड़ा होगा। फिर भी यहीं खड़ा रह। मेरे से ये नजारा नहीं देखा जाएगा। मालूम, तभी खिसकने की जुगत कर रहा है। चुपचाप खड़ा रह। तेरी इधर ज़रूरत है। बेचैनी से पहलू बदलता कोली खामोश हो गया। तू शुरू कर भई अपना काम। तीसरे आदमी ने सहमति में सिर हिलाया और अपना बैग खोला। बैग में से उसने कुछ सर्जरी में काम आने वाले और खोला निकालकर स्ट्रेचर पर रखे। फिर कैंची उठाकर वो लाश के टांके काटने लगा। उनने टार्च की रोशनी लाश पर स्थिर किए रहा। कुछ ही क्षण बाद लाश की छाती पेट वगैरह सब खुला पड़ा था। तीसरे व्यक्ति ने पेट में से आंतें बाहर खींचनी शुरू कर दी। कोली ने ज़ोर की उबकाई ली। खबरदार, उनने सांप की तरह फुंफकारा। कोली बड़ी मुश्किल से हलक तक पहुँची उल्टी को रोक पाया।
तीसरे व्यक्ति ने आंतें काटकर दिल और लिवर निकालकर सब आर्गन एक पॉलीथीन की थैली में डाले और थैली आगे कोली को पकड़ा दी। कोली ने बिना थैली की तरफ निगाह उठाए उसके मुंह को बांधा और उसे फर्श पर डाल दिया। फिर उसने अपने वाला बैग खोला और उसका सामान निकाल निकाल कर तीसरे आदमी को पकड़ाने लगा। वो सामान छह किलो प्योर अनकट हेरोइन थी जो कि सौ सौ ग्राम की साठ थैलियों में बंद थी। तीसरा व्यक्ति उन थैलियों को लाश के खुले पेट और छाती में स्थानांतरित करने लगा। साठ की साठ थैलियां लाश में समा गईं तो उसने बड़ी दक्षता से लाश को ऐन पहले की तरह सी दिया। तब कहीं जाकर कोली के उड़े हुए हवास उसके काबू में आए। तीसरे आदमी ने अपने तमाम औजार संभाले। उसने आंतों की थैली उस दूसरे बैग में रखी जो कि हेरोइन की थैलियां निकाल ली जाने के बाद खाली हो गया था। खत्म, हमने बोला। तीसरे आदमी ने सहमति में सिर हिलाया। चादर डाल हमने कोली से बोला, और एक बैग संभाल। कोली ने आदेश का पालन किया। तब हमने ने आखिरी बार तस्दीक की कि सब कुछ पूर्ववत था और फिर टार्च बुझा दी। छह crore ka murda, वो धीरे से बोला। कोई कुछ न बोला। चलो। तीनों दबे पांव बाहर निकले। मेज पर सिर डाले पड़ा अटेंडेंट उन्हें पहले से भी ज्यादा गहरी नींद में मिला। उनने ने हाल के दरवाजे को पूर्ववत ताला लगाया और चाबियां वापस मेज के दराज में डाली। वो बाहर की तरफ बढ़े। वापसी के लिए अभी उन्होंने पहला ही कदम उठाया था कि एकाएक अटेंडेंट ने मेज पर से सिर उठाया और बड़ी विचित्र निगाहों से उनकी तरफ देखा। क्या? वो बोला। उसकी उस अप्रत्याशित हरकत से सदा संतुलित रहने वाला हमने भी घबरा गया। क्या? बड़ी मुश्किल से उसके मुंह से निकला। तुम्हारा केस नहीं आया। नहीं आया। वो क्या है कि ये तीसरा आदमी कौन है? हमारा ही साथी है। यही हमें यहां बताने आया है कि हमारा केस इधर क्यों नहीं आया। क्यों नहीं आया? मलाड पहुंच गया। वहां जो सरकारी अस्पताल है उसमें भी मुर्दाघर है।
उधर पहुंच गया। ओह, तो गए क्यों नहीं अभी? तुम तो कार में बैठे थे, इधर भीतर क्या कर रहे हो? तेरे को चेताने आए थे। काहे? पूछता है काहे? तब तक संभल चुका हमने दबंग स्वर में बोला, अरे मेज पर से बोतल गिलास वगैरह नक्की करेगा या नहीं? कोई अफसर आ गया तो। ओह, ठीक है, ठीक है, हम चलते हैं। ठीक है, बाहर का दरवाजा भिड़काते जाना। जरूर। चैन की लंबी सांस लेते तीनों वहां से रुखसत हुए। तीनों कार में सवार हुए। कोली ड्राइविंग सीट पर, हमने उसके पहलू में पैसेंजर सीट पर और तीसरा आदमी पीछे। कार मेन रोड पर पहुंची तो हुन्ने के कहने पर कोली ने उसे रोका। तेरा काम खत्म। उनने पीछे घूम कर बोला, तू इधर ही उतर, दोनों बैग साथ लेके जा, आंते वगैरह ठिकाने लगाना तेरा काम, बाकी का रोकड़ा। पीछे बैठा आदमी बोला, ब्रजवासी ही देगा, कल सुबह उसके पास पहुंच जाना। सहमति में सिर हिलाता दोनों बैग संभाले तीसरा आदमी कार से उतर गया। तत्काल कोली ने कार आगे बढ़ाई। आगे एक पेट्रोल पंप था जिस पर 24 घंटे चलने वाला एसटीडी बूथ था। वहां से हमने ने दिल्ली कॉल लगाई। झामनानी साहब। जवाब मिला तो हमने बोला, हाँ। वड़ी कौन है नी तू जो आधी रात को मुझे फोन पर? मुंबई से हमने बोलता है बा। ओह, वड़ी क्या खबर है नी? एन फिट खबर है बा, सब काम चौकस हो गया है। माल इंडियन एयरलाइंस की 11 बजे की फ्लाइट से इधर से रवाना हो रहा है। माल छुड़ाने का जो पर्चा आपके पास होना चाहिए वो सुबह फैक्स से पहुंच जाएगा। वड़ी फैक्स का पर्चा चलेगा नहीं? चलेगा। मैं इंडियन एयरलाइंस के लोकल ऑफिस से तस्दीक किएला है। कोई माल के साथ उसी फ्लाइट से पर्चा लेके क्यों नहीं आता नी? वो जरूरी नहीं है, ऐसे माल सेफ है। बाप, मैं इधर ये जाहिर करेंगा कि भेजने वाला इधर की पुलिस का महकमा है। अब पुलिस वाले क्या ऐसे माल के साथ आते हैं?
ओह, यही प्रोग्राम पक्का है, बा। कल माल हाथ में आने में कोई दिक्कत पेश आई तो मैं एडवांस में खबर करेंगा। दिक्कत आएगी नहीं? नहीं। एहतियातन बोला। ओह, एहतियातन बोला। नमस्ते। वड़ी जीता रह नी। हमने ने संबंध विच्छेद कर दिया। चैप्टर चार। गुरुवार 11 मई, मुंबई, दिल्ली। साढ़े नौ बजे विमल माहिम पुलिस स्टेशन पहुँचा। उस घड़ी उसके साथ शोहाब था जो कि तुका का इरफान जैसा ही भरोसे का आदमी था। इरफान और शोहाब में कोई फर्क था तो ये था कि इरफान निरा टपोरी था जबकि शोहाब पढ़ा लिखा संजीदा सूरत संजीदा मिजाज नौजवान था। ड्यूटी ऑफिसर के पास पहुँचे। ये मिस्टर कॉल हैं। शोहाब बोला, मेरे बॉस हैं। इनकी बहन कल से लापता है। बैठिए। ड्यूटी ऑफिसर बोला। दोनों ड्यूटी ऑफिसर के सामने बैठ गए। अब फरमाइए। ड्यूटी ऑफिसर बोला, मेरी बहन कल कोलीवाड़े में होटल मराठा से चर्चगेट के लिए रवाना हुई थी, लेकिन चर्चगेट न पहुँची। बीच में ही कहीं गायब हो गई। अभी तक गायब है। इधर क्यों आए? क्या मतलब? इस थाने के तहत तो न कोलीवाड़ा आता है और न चर्चगेट वर्टिकल बार आपको या सही थाने में जाना चाहिए था, या मिसिंग पर्सन्स ब्यूरो गुमशुदा तलाश केंद्र में जाना चाहिए था, या सेंट्रल कंट्रोल रूम से 100 फीट डायल करके दरियाफ्त करना चाहिए था। मैंने कल रात 100 फीट नंबर पर फोन लगाया था। मालूम हुआ था कि आपने इधर एक नौजवान लड़की की लाश बरामद की थी। आपको ठीक मालूम हुआ था, लेकिन उस लाश की शिनाख्त हो चुकी है। हम फिर भी लाश की सूरत देखना चाहते हैं। क्या फायदा? कोई दिखाई तो नहीं देता। समझ लीजिए कि मन की तसल्ली के लिए। नाम क्या था आपकी बहन का? अरे साहब, भगवान के लिए उसे था न बनाइए। मेरा दिल हिलता है। नाम क्या है आपकी बहन का? सुमन वर्मा। वर्मा, आप तो कॉल हैं।
वो मेरी मुँह बोली बहन है। दिल्ली से आई थी। हाँ। हुलिया बयान कीजिए। विमल ने किया। मिस्टर कील, मोटे तौर पर आप उसी लड़की का हलिया बयान कर रहे हैं, जिसकी लाश कल माहिम क्रीक से बरामद की गई थी। कल शाम उसका सगा भाई यहाँ आया था, जिसे कि हमने लाश की शिनाख्त के लिए बांद्रा के मुर्दाघर भेज दिया था। सगा भाई आया था। कहाँ से आया था? दिल्ली से उसके साथ ही आया बताता था वो अपने आप को। रमेश वर्मा नाम था। कोई लोकल पता इस रमेश वर्मा का? बताया तो था उसने, लेकिन जिस नोट शीट पर मैंने वो पता नोट किया था, वो मैंने सब इंस्पेक्टर रावले को सौंप दी थी। उसे किस लिए? क्योंकि वो इस केस का इंचार्ज था और वो ही रमेश वर्मा को लाश की शिनाख्त के लिए बांद्रा लेकर गया था। इस वक्त वो कहाँ होगा? इस वक्त वो कहाँ होगा? होगा तो बांद्रा के मुर्दाघर में ही होगा क्योंकि लाश की सुपुर्दगी उसी की देखरेख में होनी थी। आई सी। ये रमेश वर्मा। इसने अपनी बहन का नाम सुमन वर्मा बताया था। हाँ। सुमन का कोई भाई नहीं था, जनाब। उसका कोई सगा संबंधी इस दुनिया में ज़िंदा नहीं है। मेरे सिवाय उसका इस दुनिया में कोई नहीं है। कमाल है। फिर वो आदमी। यकीनन कोई फ्रॉड था। फ्रॉड किसी हासिल की खातिर किया जाता है। किसी गैर की लाश क्लेम करने में मुझे तो कोई फ्रॉड नहीं दिखाई देता। लाश क्लेम कर चुका होगा वो? कर ही चुका होगा। कल उसे सब इंस्पेक्टर रावले के साथ बांद्रा के मुर्दाघर में भेजा गया था। अगर उसने लाश पहचानी होगी तो क्लेम भी की होगी। कल ही? कल तो नहीं, क्योंकि वो यहाँ काफ़ी लेट पहुँचा था। उधर प्रशासनिक कार्यालय छह बजे बंद हो जाता है, इसलिए मेरे ख्याल से सुपुर्दगी की कार्यवाही आज कार्यालय खुलने पर ही हुई होगी। कितने बजे खुलता है कार्यालय? नौ बजे। विमल ने घड़ी देखी और उठ खड़ा हुआ। हम वहाँ जाते हैं। वो बोला, पता बताइए। वो तो मैं बताता हूँ। लेकिन मुझे नहीं लगता कि आपका वहाँ जाना आपके किसी काम आएगा। क्यों? क्यों नहीं लगता? क्योंकि मुझे नहीं लगता कि वो लड़की आपकी मुँह बोली बहन होगी। अगर उसका नाम सुमन वर्मा बताया गया है तो।
ये एक कामन नाम है जो कि इत्तफाक से दो गुमशुदा लड़कियों का निकल आया है। इसी वजह से नाम के अलावा कोई बात नहीं मिलती। आप कहते हैं आपकी बहन कोलीवाड़े से चर्चगेट के लिए रवाना हुई थी जबकि वो लड़की घाटकोपर से सायन अपनी किसी सहेली के पास गई थी जहां उसने हेरोइन का इंजेक्शन लिया था और फिर नशे का तजुर्बा न होने की वजह से बेध्यानी में समुद्र में गिर गई थी और डूबकर मर गई थी। मेरी बहन की सायन में या मुंबई में और किसी जगह कोई लोकल सहेली नहीं है और उसके हेरोइन का या कैसा भी कोई नशा करने का तो सवाल ही नहीं पैदा होता। तभी तो मैं बोला कि जिस सुमन वर्मा की लाश बरामद हुई है वो आपकी बहन नहीं हो सकती। मुर्दाघर का पता बोलिए, ड्यूटी ऑफिसर ने बोला। उनने ने अपनी देखरेख में लाश को ताबूत में पैक कराया और फिर सब इंस्पेक्टर रावले ने उसको अपनी देखरेख में सील कराया। फिर हमने को पोस्टमार्टम रिपोर्ट की कॉपी, डेथ सर्टिफिकेट और एक अन्य सर्टिफिकेट जो कि सर्टिफिकेट होल्डर को लाश को दिल्ली ले जाने का अधिकारी बताता था, सौंपा गया। देख लीजिए, रावले बोला, मैंने बोला था आप आधे घंटे में फारिग हो जाएंगे। वैसे तो शायद न हो पाता, उनने कृतज्ञ भाव से बोला, लेकिन आपकी मेहरबानी से हो गया हूं। उनने ने अतिरिक्त मेहरबानी सब इंस्पेक्टर की मुट्ठी में चुपचाप पांच पांच सौ के दो नोट ठूंस कर दिखाई। तत्काल रावले के चेहरे पर रौनक आई। टैक्सी आपको मैं ठीक कर देता हूं, वो बोला, ताकि वो आपको कार्गो ऑफिस ले जाने में कोई हुज्जत न करे। और दस मिनट बाद हमने ताबूत के साथ एक टैक्सी में सवार शहर एयरपोर्ट की तरफ उड़ा जा रहा था, जहां की इंडियन एयरलाइंस के कार्गो सेक्शन में उसने वो लाश जमा करानी थी और फिर हासिल कंसाइनीज कॉपी को झामनानी के लिए फैक्स कराना था। फिर सारा दिन आराम। दस बजे के करीब विमल और शोहाब बांद्रा के मुर्दाघर पहुंचे। कृपया मेरे चैनल ऑडियोबुक मॉल एवं Audiobook Godown को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। आपको यहाँ ऑडियोबुक पसंद आई तो लाइक जरूर करें। शोहाब ने सुमन वर्मा की लाश की बाबत दरियाफ्त किया। वो तो गई, एक अटेंडेंट से जवाब मिला। कहाँ गई? विलम बोला। हमें क्या पता कहाँ गई, इधर से गई। कौन ले गया? लड़की का भाई। कैसे ले गया? टैक्सी बुलाई और ताबूत को उस पर लाद कर ले गया।
लेकिन ये पता नहीं कि कहाँ ले गया। कैसे पता चलेगा? लाश की कोई तस्वीर पीछे रखी गई है? ऑफिस से मालूम करो। ऑफिस से मालूम हुआ कि तस्वीर उन लाशों की रखी जाती थी जिनकी शिनाख्त नहीं हो पाती थी। सुमन वर्मा की लाश की क्योंकि बाकायदा शिनाख्त हुई थी, इसलिए ऐसी कोई तस्वीर खींची जाने का कोई मतलब ही नहीं था। शिनाख्त करने वाला वही शख्स था जिसे कि लाश सुपुर्द की गई थी। सुपुर्दगी की कोई रसीद बहुत मिन्नत समाजत के बाद उन्हें दिखाई गई। उस पर रमेश वर्मा के हस्ताक्षर थे और पते के स्थान पर लिखा था मार्फत जीवराज हुमने बी छब्बीस घाटकोपर, मुंबई चार लाख सतहत्तर। वे माहिम थाने वापस पहुंचे। सब इंस्पेक्टर रावले वहां नहीं पहुंचा था, लेकिन ड्यूटी ऑफिसर ने ही बताया कि उसने हर हाल में लौटकर वहीं आना था। तुम इधर बैठो, शोहाब को अलग ले जाकर विमल बोला, और उस सब इंस्पेक्टर का इंतजार करो। किस लिए? शोहाब बोला। हो सकता है उसे मालूम हो कि लाश का क्लेमेंट ताबूत को कहाँ लेकर गया था। मैं समझ गया। बढ़िया, मैं घाटकोपर जाता हूं। अकेले? हाँ, मेरे पास बहुत थोड़ा वक्त है क्योंकि साढ़े ग्यारह बजे मेरी होटल सीव्यू में हाजिरी है। ओह, उस सब इंस्पेक्टर से ताबूत की बाबत की जानकारी हासिल हो तो उस पर अमल भी करना है। मेरी असल मंशा लाश पर एक निगाह डालने की है, जो करना इस बात को निगाह में रखकर करना। ओके। शोहाब ने सहमति में सिर हिलाया। एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क। हमने घाटकोपर अपने घर लौटा। वो अपने आप से और हालात से बहुत संतुष्ट था। सब कुछ ऐन मशीनी अंदाज से फिट हुआ था। एयर कार्गो सेक्शन से ताबूत बुक करा के, बुकिंग से हासिल हुई कंसाइनीज कॉपी को फैक्स करा के और झामनानी से टेलीफोन पर बात करके अपने आप को उस काम से मुकम्मल तौर से फारिग जानकर वो वापस लौटा था। वो टीवी चलाकर उसके सामने पलंग पर ढेर हुआ ही था कि कालबेल बजी। उसने दरवाजा खोला। आगंतुक को देखकर वो सन्न रह गया।
वो कंपनी का पुराना खिदमतगार रहा था, इसलिए वो कंपनी द्वारा अंडरवर्ल्ड में प्रचारित सोहल की हर सूरत से वाकिफ था, इसलिए उसने आगंतुक को तुरंत पहचाना। सोहल वहां अकेला। क्या उसे खबर लग गई थी कि सुमन वर्मा के साथ उन्होंने क्या सलूक किया था? ऐसा कैसे हो सकता था? तो फिर वो वहां कैसे पहुंच गया? क्या वाकई वो अकेला आया था या उसके संगी साथी कहीं दाएं बाएं छुपे हुए थे? कंपनी खत्म न हो गई होती तो उसे पचास पेटी का इनाम और कंपनी के निज़ाम में ओहदेदारी हासिल होती सोहल की लाश गिराने की एवज में। तीन लाख का सरकारी नाम तो अभी भी कहीं नहीं गया था। लेकिन क्या वो ऐसी जुर्रत कर सकता था? कंपनी के बड़े बड़े महंतों की जिस शख्स के सामने पेश नहीं चली थी, जिसे काल पर फतह पाया शख्स बताया जाता था, जो अकेला ही एक फौज के बराबर बताया जाता था, क्या वो अकेला उससे पार पा सकता था? नहीं, उसकी अक्ल ने जवाब दिया, अकेला नहीं। कहाँ खो गए भाई? विमल मुस्कराता हुआ बोला। क्या? क्या मांगता है? उनने बड़ी कठिनाई से कह पाया। रमेश वर्मा से मिलना मांगता है। कौन रमेश वर्मा? जो दिल्ली से है, जो आपका दोस्त है और जो आपके साथ ठहरा हुआ है। कौन बोला? कोई बोला, तभी तो मैं इधर आया। तुम उस उस रमेश वर्मा से क्या मांगता है? उसी को बताऊंगा। इधर की रमेश वर्मा नहीं है। न इस नाम का इधर या दिल्ली में मेरा कोई दोस्त है। कोई गलत बोला। बंडल मारा। तुम्हारा नाम जीवराज हुमने नहीं है। यही नाम है मेरा। पर मैं किसी रमेश वर्मा को नहीं जानता। लेकिन पता तो ये ही। कोई गलती। आजू बाजू पूछो। इधर जीवराज हुमने नाम का ही कोई और शख्स है। नहीं, वो तो मैं ही हूं। फिर आजू बाजू पूछने का क्या फायदा? वो तो है। तकलीफ माफ। क्या? मैंने कहा तकलीफ की माफी चाहता हूं। ओह, कोई वांदा नहीं। Asterisk asterisk asterisk. ठीक साढ़े ग्यारह बजे होटल सीव्यू की लॉबी में होटल का सारा स्टाफ जमा था।
विमल तब राजा गजेंद्र सिंह बना वहां मौजूद था। वो कपिल उदैनिया का परिचय प्राप्त कर चुका था, उसे अपना परिचय दे चुका था और कॉल की बाबत उसे बता चुका था कि उसका होनहार सेक्रेटरी किसी और ज़रूरी काम में कहीं और बिजी था। उदैनिया राजा साहब के व्यक्तित्व से बहुत प्रभावित हुआ था। विमल के पहलू में शानदार सूट पहने इरफान मौजूद था और रह रहकर लॉबी के किसी न किसी पिलर पर लगे शीशे में अपने आप को देखकर अपने आप पर बलिहार जा रहा था। जो लोग लॉबी मौजूद थे वो गिनती में एक हजार से ऊपर जान पड़ते थे। पर्सनल मैनेजर ने विमल को राजा साहब को बताया था कि हाजिरी शत प्रतिशत तो नहीं, लेकिन फिर भी वो अधिकतम लोगों को उधर निर्धारित वक्त पर तलब करने में कामयाब हो गया था। Ladies and gentleman cordless mic हाथ में लिए उदैनिया बोला, मेरा नाम कपिल उदैनिया है। मुझे राजा गजेंद्र सिंह ने, जो कि आपके सामने मौजूद हैं, होटल का जनरल मैनेजर नियुक्त किया है। राजा साहब इस होटल के नए मालिक हैं, जिन्होंने कि ओरिएंटल होटल्स एंड रिजॉर्ट्स से इसे लीज पर हासिल किया है। लीज की एक शर्त ये भी है कि राजा साहब छह महीने में होटल से मुनाफा कमा कर दिखाएंगे। राजा साहब ने अब ये जिम्मेदारी मुझे सौंपी है कि हम लोग सामूहिक प्रयत्नों से इस शर्त पर खरे उतर कर दिखाएं। अगर हम कामयाब हुए तो समझ लीजिएगा कि हम सबका भविष्य बहुत सुनहरा है। हमें नाकामी का मुंह देखना पड़ा तो आज की बेरोजगारी के जमाने में वो नाकामी सब पर भारी गुजरेगी। इसलिए मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग निर्धारित वक्त में इस प्रोजेक्ट को कामयाब बनाने में मेरे हाथ मजबूत करेंगे। उदैनिया के भाषण के दौरान विमल की तीखी निगाह पैन होती हुई एक एक चेहरे पर फिर रही थी। मैं यहाँ इस बात की कोई चर्चा नहीं करना चाहता कि आज से पहले ये होटल क्या था या क्या समझा जाता था, लेकिन इतना जरूर बताना चाहता हूँ कि आइंदा ये होटल क्या होगा। आइंदा ये होटल वैसी ही डिसेंट और इज्जतदार जगह होगी जैसी कि किसी फाइव स्टार होटल को होना चाहिए वर्टिकल बार। इसलिए अब यहाँ के स्टाफ की, यानी कि आप लोगों की ड्यूटियों का बंटवारा भी नए तरीके से होगा। मुझे मालूम हुआ है कि यहाँ का कुछ स्टाफ नाम को ही होटल का मुलाजिम था, असल में वो कुछ और ही काम करता था।
और तो और, यहाँ का भूतपूर्व सिक्योरिटी ऑफिसर नाम को ही सिक्योरिटी ऑफिसर था, असल में वो यहाँ के भूतपूर्व बॉस गजरे साहब का सिपहसालार था। ऐसा यहाँ और भी ढेरों स्टाफ है जो तनख्वाह तो होटल से पाता था, लेकिन भूतपूर्व बॉस लोगों के लिए कारोबार कोई और ही चलाता था। हमें उस स्टाफ से कोई जाती अदावत नहीं है, क्योंकि वो स्टाफ वही करता था जो बॉस लोग उसे करने को कहते थे, लेकिन मौजूदा निज़ाम में ये इंतहाई ज़रूरी होगा कि जो वेटर है वो वेटर का ही काम करे, जो स्टीवार्ड है वो स्टीवार्ड का ही काम करे, जो बारमैन है वो बारमैन का ही काम करे, जो बेल बॉय है वो बेल बॉय का ही काम करे वगैरह। तभी यहाँ मौजूद हर योग्य आदमी अपनी योग्यता और क्षमता के मुताबिक सही और भरपूर काम कर सकेगा। जो स्टाफ इन कैटेगरीज में नहीं आता, उनके लिए हमारे पास और योजना है, जिसका खुलासा अभी मैं थोड़ी देर बाद तब करूंगा जबकि दोनों किस्म का स्टाफ अलग अलग मेरे सामने मौजूद होगा। उदैनिया एक क्षण ठिठका और फिर बोला, अब मैं आप लोगों से दरख्वास्त करता हूं कि जनाब हाजरीन में से जो लोग कंपनी के काम करते थे वो बाईं ओर हो जाएं और जो लोग अपना शुमार होटल के क्वालिफाइड स्टाफ में मानते हैं वो दाईं ओर हो जाएं। कोई ढाई सौ आदमी हुजूम में से हटकर बाईं तरफ हुए। दस पंद्रह लोग ऐसे थे जो कि कंफ्यूजन में थे, इसलिए वो कभी दाएं जाते थे तो कभी बाएं। आखिरकार सब सेटल हुए। वो एकाएक विमल इरफान की बाह थामता हुआ बोला, वो काली पतलून और नीली कमीज वाला जो कमीज के नीचे गोलगले की काली टी शर्ट भी पहने हैं, वो कल रात ताज की टैक्सी पार्किंग में मेरे पांच हमलावरों में से एक था। चौकस पहचाना बाप? इरफान बोला। हाँ, यही था वो, अपने ही साथी के तलवार के वार से जिसकी हेलमेट सिर से उतरकर गिर गई थी। मैं थामूं इसे? अभी नहीं, इधर नहीं, पहले मालूम कर कि ये कौन है और गजरे के निजाम में इसकी कोई हैसियत थी या ये मामूली यादा ही था। ये आदमी बजाते खुद मेरे खून का प्यासा नहीं हो सकता। क्यों भला? होता तो इधर मौजूद न होता। समझता होगा कि तू इसे नहीं पहचाना था। हो सकता है, या हो सकता है कि मेरी उम्मीद से ज्यादा दीदा दिलेर हो। बाप, फिर तो ये बजाते खुद भी तेरे खून का प्यासा हो सकता है।
नहीं हो सकता। फिर भी नहीं। नहीं। क्यों? क्योंकि इसको मेरी मौत से कुछ हासिल नहीं होने वाला। वर्टिकल बार सोहल की लाश गिराने पर ऊंचे ओहदे का इनाम इकराम का वादा करने वाले तो सब जहन्नुम रसीद हो गए, अब ये क्यों मेरे पीछे पड़ेगा? वो भी मुझे मार डालने के लिए। मुझे गिरफ्तार करा के तीन लाख रुपए का सरकारी इनाम हासिल करने का तमन्नाई होता तो कोई बात भी थी। बाप, हमला तो ये तेरे पर किया। दो बार किया। पहले मेरिन ड्राइव पर और कल उधर ताज पैलेस की टैक्सी पार्किंग में। कोई तो वजह होगी, बाप। वो वजह ही तो जानना जरूरी है, वरना इन घात लगा के किए जाने वाले हमलों का सिलसिला तो तब तक चलता रहेगा जब तक कि ये कामयाब नहीं हो जाएंगे। तू इसके पीछे लग और पता कर कि ये है कौन और किसकी सोहबत में है। कुछ न पता चला तो? तो तब इसे थामेंगे और इसी से पूछेंगे। ये बताएगा। अब ये होटल हमारा है और यहाँ की बदनाम बेसमेंट भी हमारी है। ये कंपनी का आदमी है, बेसमेंट क्यों बदनाम है, इस बात से ये नावाकिफ न होगा। मियाँ मेरा यकीन जान, ये कितना ही बड़ा सूरमा क्यों न हो, बेसमेंट में ले जाने के ख्याल से ही देख लेना, इसके प्राण कांप जाएंगे। तू अभी इसके पीछे ही लग, लेकिन अकेला नहीं। मैं समझ गया, बा। तत्काल इरफान उससे परे सरक गया। जो लोग बाईं ओर खड़े हैं, उदैनिया कह रहा था, पर्सनल मैनेजर साहब अभी उन सब के नाम नोट करेंगे। मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि अब इन लोगों के लिए होटल में जगह नहीं है। ऐसे स्टाफ को एक महीने का नोटिस या एक महीने की तनख्वाह देकर डिसमिस करने का प्रावधान है, लेकिन राजा साहब बहुत दयानतदार आदमी हैं, इसलिए सबको छह छह महीने की तनख्वाह के बराबर की रकम दी जाएगी। हमें कबूल नहीं। बाईं ओर के हुजूम में से कोई बोला, जिसे ये पेशकश कबूल नहीं होगी वो यहां से सीधा जेल में पहुंचेगा। पुलिस उन नॉन क्रिमिनल्स और हिस्ट्री शीटर्स को गिरफ्तार करके बहुत खुश होगी जो कि कंपनी के ज़ेरे साया होटल सीव्यू को अपनी पनाहगार बनाए हुए थे। अब बोलो किसे ये पेशकश कबूल नहीं? कोई आवाज न आई।
उदैनिया के लिए विमल का मन गहन प्रशंसा से भर उठा। उसने साबित कर दिखाया था कि खाम खां ही होटल बिजनेस में उसका बड़ा नाम नहीं था। काबिले तारीफ चतुराई और दानिशमंदी से उसने गेहूं अलग कर दिया था और भूसा अलग कर दिया था। एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क। बदहवास हमने ब्रजवासी की हाजिरी भर रहा था। तूने ठीक पहचाना, ब्रजवासी बोला। हाँ बाप, उनने बोला, वो खरा सोहल था। फिर भी तूने उसे निकल जाने दिया, वहीं खत्म न कर दिया उसे। मैं अकेला क्या कर सकता था बाप? अरे वो भी तो अकेला था। बाप, तुम इधर नवा है, तुम तुम्हेरे को नहीं मालूम कि वो क्या बला है। उसका अकेला होना और मेरा अकेला होना एक ही बात नहीं है। बेवकूफ, खाम खाह उसके रौब से थर्राया जा रहा, खाम खाह इतना अच्छा मौका हाथ से निकल जाने दिया। जिस एक शख्स की हस्ती मिटाने की खातिर इतना खून खराबा किया जा रहा है, उसे सामने पा कर भी कुछ न किया। लानत। बाप, अब मैं क्या बोलेगा? वो वहां तक पहुंच कैसे गया? हैरानी है बाप। मालूम करना था। अब क्या फायदा? हमेरा काम तो हो गया। लाश वाला जहाज तो अब तक दिल्ली उतर भी चुका होगा। तुझे उसके पीछे जाना चाहिए था। जहाज के अहमक, सोहल के। मेरी मजाल नहीं हुई बाप, उसे पता चल जाता तो। यानी कि औरतों के लिए ही सूरमा है। अब क्या बोलेगा बाप? चुप ही कर, इसी में तेरी भलाई है। बाप, इतना सुनहरा मौका हाथ से निकल जाने दिया। सोहल न हुआ होवा हो गया जिसके सामने पड़ते ही तेरी सिट्टी पिट्टी गुम हो गई। पण बाप, दफा हो। शोहाब होटल सीव्यू पहुंचा। मुझे वो सब इंस्पेक्टर आपके जाते ही मिल गया था। उसने विमल को बताया, उससे बात होते ही मैं गोली की तरह एयरपोर्ट पहुंचा था, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ था। इंडियन एयरलाइंस की वो फ्लाइट जिससे ताबूत बुक था, मेरे सामने उड़ गई थी। अब तब तो वो प्लेन दिल्ली पहुंच भी चुका होगा। वो तो हुआ, विमल उतावले भाव से बोला, लेकिन वहां से कुछ तो जाना होगा।
बस यही जाना कि कंसाइनमेंट बुक कराने वाला रमेश वर्मा था और उसने दिल्ली के लिए सेल्फ की बुकिंग कराई थी। सेल्फ की बुकिंग क्या मतलब? सेल्फ की बुकिंग में पाने वाले का कोई पता लिखना ज़रूरी नहीं होता। जिसके पास भी रसीद होती है, वो माल छुड़ा लेता है। फिर तो वो शख्स भी ताबूत के साथ दिल्ली गया होगा। मैंने उस फ़्लाइट की पैसेंजर लिस्ट देखी थी। उसमें किसी रमेश वर्मा का नाम दर्ज नहीं था। कोई फ़ायदा न हुआ। ये तो पता न चला न कि ताबूत सुमन की थी या नहीं। बाप, वो वैसे भी कैसे पता चलता? जहाज़ न भी उड़ गया होता तो भी कार्गो बुकिंग सेक्शन में कौन मुझे ताबूत खोलकर भीतर झांकने देता? ताबूत प्लेन में लोड किया जा चुका होता तो क्या मेरा उसके कार्गो होल्ड में घुस पाना मुमकिन होता? ठीक है भाई, ठीक है। कुछ क्षण खामोशी रही। मुझे एक बात हजम नहीं हो रही, विमल यूँ बोला जैसे स्वतः भाषण कर रहा हो कि मरने वाली हेरोइन के नशे में थी। यही बात मेरे मन में उम्मीद जगा रही है कि शायद वो सुमन न हो। शोहाब मेरे भाई, तू एक काम कर। हुक्म कीजिए। बांद्रा के उस मुर्दाघर में वापस जा और उसे डॉक्टर का पता कर जिसने की लाश का पोस्टमार्टम किया था। उससे जाती तौर पर इस बात की तस्दीक कर कि क्या मरने वाली वाकई हेरोइन के नशे में थी। बेहतर हो सके तो पोस्टमार्टम रिपोर्ट की एक कॉपी भी हासिल कर। ठीक है। तेरे पीछे मैं एयर फ़्लाइट का दूसरा सिरा पकड़ने की कोशिश करता हूँ। जी। मैं दिल्ली मुबारक अली को फ़ोन लगाता हूँ। Asterisk asterisk asterisk. झामनानी ने उस काली वैन का मुआयना किया जो कि हुक्मी उसे दिखा रहा था। वैन के दोनों पहलुओं में सफ़ेद अक्षरों में इंग्लिश में हर्स और हिंदी में शववाहन लिखा था। वैसे शववाहन शहर के कई श्मशान घाटों पर पाए जाते थे, मुर्दा ढोने के लिए फिक्स्ड फ़ीस भरकर मिलते थे और दिल्ली की सड़कों पर आम दिखाई देते थे। टी। झामनानी ने भोगीलाल की ओर देखा। भोगीलाल ने सहमति में सिर हिलाया। वड़ी क्या स्टोरी है नी, झामनानी हुक्मनी से बोला।
ये निगमबोध घाट की असली गाड़ी है, जो कि बिगड़ी हुई निकलसन रोड की एक रिपेयर शॉप में खड़ी। रिपेयर शॉप आज बंद है क्योंकि मालिक के घर में मातम हो गया है। गाड़ी रिपेयर शॉप के कंपाउंड में वैसे ही लावारिस खड़ी थी जैसे कि ऐसी वाहियात गाड़ियां खड़ी होती हैं। मैंने चेक किया तो पाया कि इसमें कोई बड़ा नुक्स नहीं था। मैंने वो नुक्स खुद ही ठीक कर लिया और गाड़ी को इधर निकाल लाया। हमारा काम हो जाए और गाड़ी को इधर निकाल लाया। हमारा काम हो जाए, फिर मैं वापस इसे वहीं खड़ी कर आऊंगा। कहीं किसी ने टोका तो? तो मैं जवाब दूंगा। मैं श्मशान घाट के ड्राइवर की वर्दी होऊंगा। मैंने वहां का एक नकली आइडेंटिटी कार्ड भी बनवा लिया है। ये देखिए। दोनों दादाओं ने कार्ड का मुआयना किया और उससे संतुष्टि जताई। मैंने बहुत गौर किया है, साहब। हुक्मनी बोला, murda गाड़ी को कोई नहीं रोकता, कोई नहीं चेक करता। चोखो भोगीलाल बोला, ठीक है। झामनानी बोला, तू वैन में बैठ, हम तेरे पीछे आते हैं। मनी वैन की ड्राइविंग सीट पर जा बैठा। झामनानी और भोगीलाल एक होंडा अकार्ड में सवार हुए। वैन चली तो भोगीलाल ने अपनी होंडा अकार्ड उसके पीछे लगा दी। आगे पीछे दौड़ती दोनों गाड़ियां एयरपोर्ट पर पहुंची। ये फैक्स पकड़। झामनानी ने वहां उसे एक पर्चा थमाया, इसी को जमा कराने पर तेरे को ताबूत मिलेगा। कोई दिक्कत तो नहीं होगी? हुक्मनी संदिग्ध भाव से बोला, उम्मीद तो कोई नहीं नहीं होगी तो आके खबर करना। हम इधर कार में ही बैठे हैं। आप में से कोई मेरे साथ नहीं चलेंगे? वड़ी क्यों जरूरत है नहीं तेरे को साथ की। ताबूत मैं अकेला कैसे वैन में ला दूंगा? लख दी लानत हुई। वड़ी मैं तेरे साथ ताबूत उठाने इधर आया हूं। उधर पोर्टर लोग होते हैं, पैसा देगा काम हो जाएगा। समझ गया नी? हुक्मनी ने सहमति में सिर हिलाया। सब तो जाता क्यों नहीं? अभी कोई तेरे को सिग्नल देगा तो इधर से हिलेगा। मनी वैन को आगे बढ़ा ले गया। उसने कार्गो सेक्शन वाली इमारत के करीब वैन रोकी और भीतर डिलीवरी काउंटर पर पहुंचा। डिलीवरी में कतई कोई दिक्कत न आई।
दो पोर्टरों ने ताबूत को वैन में लाद दिया। उनकी फीस भरकर वो वैन की ड्राइविंग सीट पर जा बैठा और उसे चलाता हुआ वापस ले चला। झामनानी होंडा अकार्ड के हुड से टेक लगाए खड़ा था। हुक्मनी ने इशारे से उसे बताया कि सब काम चौकस हो गया था। झामनानी के चेहरे पर से उत्कंठा के भाव गायब हुए, वो लपक कर कार में भोगीलाल के पहलू में जा बैठा। तत्काल भोगीलाल ने कार वैर के पीछे लगा दी। ये तो वो सिंधी दादा झामनानी था, मुबारक अली एकाएक बोला। उस सफेद विलायती कार में जो अभी चौराहा पार करके हमारे पहलू से गुजरी और जो, वो क्या कहते हैं, अंग्रेजी में हमारे से उल्टी तरफ गई। वो मुबारक अली की टैक्सी में सवार थे जिसे अली चला रहा था। उसका जुड़वा वली आगे उसके पहलू में बैठा हुआ था। पीछे मुबारक अली के साथ हाशमी सवार था। तो क्या हुआ? वली बोला। अरे कमबख्त मारो, मुबारक अली बोला, उसके आगे आगे एक मुर्दा गाड़ी थी। पीछे चलो। किसके? झामनानी के या मुर्दा गाड़ी के? जरूरी नहीं, हाशमी दबे स्वर में बोला, झामनानी का मुर्दा गाड़ी से कुछ लेना देना हो। पण मामू वली अनुनयपूर्ण स्वर में बोला, मुंबई से मैसेज लेट मिलने की वजह से हम पहले ही बहुत लेट हैं। अब अपनी असली मंजिल छोड़कर उल्टे घूम पड़े तो सब चौपट हो जाएगा। मुबारक अली कुछ क्षण सोचता रहा, फिर उसने सहमति सिर हिलाया। टैक्सी बदस्तूर एयरपोर्ट की ओर दौड़ चली। अब वैन और होंडा अकार्ड की मंजिल छतरपुर का फार्म थी। दोनों वाहन कुछ अरसा नेशनल हाईवे नंबर आठ पर दौड़ते रहे और फिर हाईवे छोड़कर महिपालपुर महरौली रोड पर घूम गए। उस सड़क पर बहुत मामूली ट्रैफिक था। गाहे गाहे कोई बस, कोई ट्रक या कोई इक्का दुक्का कार ही सड़क पर से गुजरती पाई गई। महिपालपुर से आगे तो सड़क बिल्कुल ही यूं थी जैसे उजाड़ में से गुजर रही हो। तब हुक्मनी को सिगरेट की तलब लगी। उसने जेब से पैकेट निकाला और एक हाथ स्टीयरिंग से फारिग करके उसे खोला। पैकेट को तनिक झटका तो एक सिगरेट बाहर उछल आया। उसने सिगरेट को अपने होंठों से थामा और पैकेट जेब के हवाले किया। उसी जेब से उसने माचिस बरामद की, स्टीयरिंग पर से दोनों हाथ हटाकर माचिस जलाई और उसकी लौ सिगरेट को दिखाई। सिगरेट सुलगा चुकने के बाद जब उसने सिर उठाकर सामने सड़क पर झांका तो उसके प्राण कांप गए।
सामने सड़क में झोल था और उस पर दो ट्रकों के बराबर का रेलवे कंटेनर ट्रक उसकी तरफ आ रहा था। आतंकित भाव से उसने जोर से ब्रेक लगाई और वैन को कंटेनर ट्रक की चपेट में आने से बचाने के लिए वैन को तेजी से बाएं काटा। यूं वैन कंटेनर ट्रक से टकराने से तो बच गई, लेकिन एक पहिया सड़क के नीचे कच्चे में उतर जाने की वजह से डामवाडोल हुई। किसी पत्थर से अगला पहिया टकराया और फिर वैन उसके कंट्रोल से निकल गई। उसके हाथ से स्टीयरिंग छूट गया और वो एक धड़ाम की आवाज के साथ अपने एक पहलू के बल एक गहरी खड्ड में जाकर गिरी। उसका सिर डैशबोर्ड से टकराया और ऐसा झंझनाया कि उसकी आंखें बंद हो गईं। लेकिन जल्दी ही उसने आंखें खोली और कांखते कराहते अपना मुआयना किया। ये देखकर उसकी जान में जान आई कि कोई गंभीर चोट उसे नहीं आई थी, जो कि एक करिश्मा ही था। ऊपर सड़क पर उसे होंडा अकार्ड खड़ी दिखाई दी। झामनानी और भोगीलाल कार से बाहर निकल आए थे और आतंकित भाव से उल्टी पड़ी वैन को देख रहे थे। हुक्मनी, हुक्मनी। फिर झामनानी ने आवाज लगाई, कर्मा मारे वड़ी किधर है नी? है भी या नहीं? जिंदा है या मर गया? हुक्मनी ने वैन का दरवाजा खोला और कांखता कराहता किसी तरह से आड़ा तिरछा होकर उसमें से बाहर निकला। मैं ठीक हूं साहब, वो हामफता सा बोला। वड़ी लानत है नी तेरे ठीक होने पर। अरे तेरे पर झूलेलाल की मार, ये क्या कर दिया तूने? क्या कर दिया? पीछे देख कमबख्त। तब हुक्मनी को दिखाई दिया कि वैन के खड्ड में गिरने के धक्के से वैन का पिछला दरवाजा खुल गया था, उसमें से ताबूत बाहर निकलकर टूट गया था और लाश ताबूत में से आधी बाहर अटकी पड़ी दिखाई दे रही थी। ताबूत की स्थिति ऐसी थी कि वो एक तिहाई वैन के नीचे दबा हुआ था। हे भगवान! आतंक के अतिरेक में हुक्मनी के मुंह से अपने आप ही निकल गया दिन दहाड़े। अरे गोली लगे तेरे को कमीने। भोगीलाल बोला, गाड़ी चला रिया था के भीतर डांस कर रिया था। अरे कर्मा मारे झामनानी कल्पा, अब ताबूत को वैन के नीचे से निकाल और लाश को किसी तरीके से कार में ला। हुक्मनी ने वैन के परले पहलू में जाकर ताबूत को उसके नीचे से खींचने की नीयत से उसे अभी थामा ही था कि वैन जोर से हिली। वो घबरा कर पीछे हट गया।
वड़ी, क्या हुआ नी? ताबूत यूँ फंसा हुआ है, हुक्मनी परेशान स्वर में बोला। कि मैंने इसे खींचा तो वैन मेरे ऊपर आ पड़ेगी। लख दी लानत। सिंधी भाई भोगीलाल बोला, जो करना है, जल्दी कर। आते जाते लोगों में से एक ने भी गाड़ी रोकी तो देखते देखते इधर भीड़ लग जाएगी। वड़ी, मैं क्या करूँ नी? लाश का काम हो गया। लाश को क्यों कलप रिया है? उसे गोली मार और अपना माल निकाल। वड़ी, एकदम ठीक बोला नी। मैं ही चढ़िया हो गया था। तेरी गाड़ी में कोई बोरा, कोई बड़ा झोला या कोई बड़ा बैग वैग है? तिरपाल है। कहाँ है? पीछे डिक्की में है। पीछे जाके डिक्की खोल और तिरपाल निकाल। फिर झामनानी खुद नीचे खड्ड में उतरा। उसने वैन के बोर्ड के खाने में हाथ डाला तो वहाँ पड़े औजारों में उसे एक चाकू दिखाई दिया। उसने चाकू वहाँ से उठाकर जबरन मानी को थमाया और बोला, चल शुरू कर नी। क्या? हुक्मनी हड़बड़ाकर बोला। वड़ी लाश के टांके काट और क्या नी? मैं? हुक्मनी घबराकर एक कदम पीछे हट गया। जल्दी कर, कर्मा मारे, नहीं तो गोली मार दूँगा, कांपते हाथों से हुक्मनी ने टांके काटने शुरू किए। भोगीलाल ने झामनानी की तरफ़ तिरपाल उछाली। झामनानी ने तिरपाल लपकी और उसे यूँ व्यवस्थित किया कि उसने एक बोरे की शक्ल अख्तियार कर ली। वड़ी सांप लड़ गया नी, वो कल्पा, अब भीतर से माल क्यों नहीं निकालता? आँखें नीचे हुक्मनी ने सामने से खुल चुकी लाश के भीतर हाथ डाला और हेरोइन की थैलियाँ झामनानी को थमानी शुरू कर दी। झामनानी उन्हें तिरपाल के टेम्परेरी बोरे में डालने लगा। वड़ी जल्दी करनी। हुक्मनी तेज़ी से हाथ चलाने लगा। वड़ी सब माल निकल आया नी। हुक्मनी ने बड़े यत्न से आँखें खोलकर लाश के भीतर झांका और फिर फंसे कंठ से बोला, हाँ। हाँ। तो आके तिरपाल पकड़ और इसे ले जाके कार में रख। हुक्मनी ने तिरपाल थामी और गिरता पड़ता खड्ड से ऊपर सड़क पर पहुँचा वर्टिकल बार। झामनानी वैन के करीब पहुँचा। उसने उसके डीजल के टैंक का ढक्कन खोला तो डीजल बाहर बहने लगा। बहते डीजल में उसने अपना रूमाल भिगोया और उससे अलग हटा। फिर वो ऊपर कार के करीब पहुँचा। क्या मर्ज़ी है? भोगीलाल धीरे से बोला।
क्रियाकर्म की मर्जी है, नी झामनानी बोला, और क्या मर्जी होगी? बात भोगीलाल की समझ में आई तो वो प्रशंसात्मक स्वर में बोला, सिंधी भाई, बहुत कमबख्त दिमाग दिया है नीली छतरी वाले ने तन्ने। अब माचिस तो देनी। भोगीलाल ने उसे लाइटर थमाया। झामनानी ने रुमाल का गोला सा बनाया और फिर उसे लाइटर की लौ छुआकर वैन की तरफ उछाल दिया। रास्ते में ही आग का गोला बन चुका रूमाल जब बहते डीजल पर जाकर गिरा तो डीजल तत्काल धधका। वो सब कार में सवार हो गए। जब तक हार वहां से रवाना हुई तब तक पीछे वैन धू धू करके जल रही थी। एसीपी प्राण सक्सेना थाने की इमारत की अपनी पहली मंजिल के ऑफिस से बाहर निकला तो हवलदार तरसेम लाल ने उठकर जोर से उसे सैल्यूट मारा वर्टिकल बार। उस वक्त शाम के सात बजे थे और एसीपी वाले फ्लोर पर सन्नाटा था। खुद वो वहां इसीलिए मौजूद था क्योंकि अभी एसीपी नहीं उठा था। वो बाहर का रास्ता पकड़ते एसीपी के पीछे पीछे गलियारे में चलने लगा। वैसे ही चलता वो नीचे कंपाउंड में एसीपी की गाड़ी तक पहुंचा। एसीपी के ड्राइवर ने लपक कर पीछे का दरवाजा खोला। एसीपी भीतर बैठ गया तो मुस्तैदी से उसे बंद किया और और वापस ड्राइविंग सीट पर जा बैठा। गाड़ी के वहां से हिलते ही तरसेमलाल ने फिर ठोक कर सैल्यूट मारा वर्टिकल बार। गाड़ी वहां से रुखसत हो गई। गया वो मन ही मन बोला, अब मैं कमाता हूं पांच हजार कलदार। लापरवाही से चलता तो वापस पहली मंजिल पर पहुंचा जहां की एसीपी के ऑफिस की बत्तियां वगैरह बंद करके उसने उसे ताला लगाना था। वो भीतर दाखिल हुआ। उस रोज उसने एसीपी को न आती बार ब्रीफ केस थामे देखा था और न जाती बार। बढ़िया, यानी कि फाइल ऑफिस में ही होगी। ऑफिस में होगी तो या टेबल पर होगी या साइड रैक पर होगी, क्योंकि वो जानता था कि एसीपी फाइलों को मेज के दराजों में नहीं रखता था। उनमें वो अपना ही इतना निजी सामान भर के रखता था कि फाइल जैसी चीज के लिए उसमें जगह ही नहीं होती थी। फिर उसे साइड रैक पर पड़ा एसीपी का चमड़े का ब्रीफ केस दिखाई दिया। फाइल वो ब्रीफ केस में बंद कर गया हो सकता था। तो क्या हुआ? ब्रीफ केस ने नंबरों वाला ताला था और उसे मालूम था कि वो किस नंबर से खुलता था। उसने कितनी ही बार एसीपी को ताले के अंकों की तीन कतारों को शून्य शून्य सात पर लाकर ताला खोलते देखा था।
मेज के करीब पहुंचकर उसने सामने निगाह दौड़ाई तो फ़ाइल उसे कहीं दिखाई न दी। यानी कि ब्रीफ केस में थी। कोई बात नहीं, अभी निकालता हूँ। वो ताले के अंकों को शून्य शून्य सात पर लाया तो तत्काल ब्रीफकेस खुला। उसने उसका ढक्कन उठाकर भीतर झांका तो फ़ाइल को ऊपर ही मौजूद पाया। फ़ाइल पर काले मारकर से मोटे मोटे अक्षरों में मायाराम बावा लिखा साफ़ दिखाई दे रहा था। बढ़िया। इधर मैंने फ़ाइल उठाई, उसमें से तस्वीरें निकाली, नीचे के बाजू में ही मौजूद जेरोक्स वाले से उसकी कापियाँ निकलवाई, तस्वीरें वापस लाके फ़ाइल में रखी, फ़ाइल ब्रीफ केस में डाली, ब्रीफ केस पहले की तरह बंद किया और पाँच हज़ार रुपए खरे। उसने फ़ाइल की तरफ़ हाथ बढ़ाया। ये क्या हो रहा है? आवाज़ ऐसी कड़कदार थी कि तरसेम लाल के प्राण कांप गए। उसने घूमकर वापस देखा तो पीछे सब इंस्पेक्टर जनकराज को खड़े पाया। ये क्या कर रहा है? जनकराज उसे घूरता हुआ बोला। कुछ नहीं। तरसेम लाल हकलाता सा बोला, साहब का ब्रीफकेस खुला रह गया था, उसे बंद कर रहा था। झूठ बोलता है। ब्रीफकेस खुला नहीं रह गया था, उसे तूने खोला था और अभी तू उसमें से फ़ाइल निकालने लगा था। कौन सी फ़ाइल? कमीने, तुझे पता है कौन सी फ़ाइल? गाली मत दीजिए साहब। लेकिन तुझे ये नहीं पता कि जिस चीज़ की तुझे तलाश है वो उस फ़ाइल में नहीं है। क्या? अब ब्रीफकेस खोल ही लिया है तो खुद देख क्या। आप मुझ पर बेजा इल्ज़ाम लगा रहे हैं साहब। मैंने ब्रीफकेस नहीं खोला, मैं तो खुले रह गए ब्रीफकेस को बंद। बकता रह, बकता रह। साहब आप ये तस्वीरें ढूंढ रहा था न? तरसेम लाल ये देखकर सन्न रहा गया कि उसे जिन तस्वीरों के मायाराम वाली फ़ाइल में होने की खबर की गई थी, वो एस आई जनकराज उसे जेब से निकालकर दिखा रहा था। अब बोलती क्यों बंद हो गई? जनकराज खा जाने वाली निगाहों से उसे घूरता हुआ बोला। तरसेम लाल ने बेचैनी से पहलू बदला। अब बोल, किसके हाथों बिका? साहब आप नाहक। तू नहीं बोलता तो मैं बोलता हूँ। क्या?
इंस्पेक्टर देवीलाल ने कहा, तुझे ये काम करने के लिए। या शायद खुद झामनानी ने। हे भगवान, ये कमीना तो बहुत कुछ जानता था। साले, मायाराम को यहाँ से पंजाब ले जाए जाने का प्रोग्राम भी तूने ही लीक किया था। बटा, हे भगवान, बहुत कुछ क्या, ये तो सब कुछ जानता था। अब ये काम क्योंकि तू झामनानी के लिए कर रहा है, इसलिए वो काम भी तूने उसी के लिए किया होगा। होगा? होगा बोला हरामी। यानी कि सब कुछ नहीं जानता था। काफ़ी कुछ की अटकलें लगा रहा था। साले, थाने में झामनानी का भेदिया तू है। साहब आप नाहक मुझ पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं। तरसेम लाल दिलेरी से बोला, मैंने पहले भी कहा और फिर फिर और फिर कहता हूँ कि मैंने कुछ नहीं किया। कुछ नहीं किया का बच्चा। साहब आप फिर गाली। चल। चगियाई एस एच ओ के पास। अब वो ही तेरी खबर लेगा। चलिए। पहले ब्रीफ केस बंद कर, बत्तियाँ बुझा और ताला लगा। वो सब काम करने के बाद तरसेम लाल यूँ गलियारे में जनकराज के आगे आगे चला जैसे जनकराज उसे नहीं, वो जनकराज को एस एच ओ के पास ले जा रहा था। एस एच ओ नसीब सिंह अपने ऑफ़िस में मौजूद था। जनकराज ने उसके सामने तमाम वाक्या दोहराया। नसीब सिंह ने घूर कर हवलदार की तरफ़ देखा। जैसा कि उससे अपेक्षित था, तरसेम लाल पूरी ढिठाई के साथ न केवल हर बात से मुकर गया बल्कि ज़ोर ज़ोर से बोलता हुआ जनकराज पर तोहमत लगाने लगा कि वो उसे खामखा हलकान कर रहा था। ठीक है। नसीब सिंह बोला, जा। मैं ऐसे नहीं जाने का साहब, तब तरसेम लाल और शेर हो गया। पहले कहिए कि आपको मेरी बात पर विश्वास है। कहा। नसीब सिंह बड़े सब्र के साथ बोला, मुझे तेरी बात पर विश्वास है। जनकराज को ज़रूर तेरी बाबत कोई गलतफहमी हुई। अब घर पहुँच, बीवी इंतज़ार कर रही होगी। जाता हूँ साहब। आपका शुक्रिया। नमस्ते। निगाहों से जनकराज पर भाले बर्छियाँ बरसाता और उसकी तत्काल मौत की कामना करता तरसेम लाल यूँ ऐंठा हुआ वहाँ से रुखसत हुआ जैसे कोई दंगल जीत कर जा रहा। हो। साहब, पीछे जनकराज आवेशपूर्ण स्वर में बोला, ये क्या किया आपने? बैठ भाई। लेकिन, अरे बैठ तो सही।
जनकराज धम्म से एक कुर्सी पर बैठा और बोला, साहब मेरे से लिखवा लीजिए कि ये ही यो भेदिया है जो। भैया, मुझे तेरी बात पर पूरा यकीन है। फिर भी आपने उसे यूँ चले जाने दिया। और क्या करता? देखा नहीं था कैसे दीदे फाड़ रहा था और उल्टे तेरे पर इल्ज़ाम लगा रहा था। वो तो उसने करना ही था, लेकिन उसकी डंडा परेड तो नहीं हो सकती न आखिर महकमे का आदमी है, हवलदार है, उसके साथ कोई ज़ोर ज़बरदस्ती करने का नतीजा ये होता कि हम लाइन हाजिर होते और वो हमारे पर हंस रहा होता। साहब, मैंने अपनी आँखों से उसे एसीपी साहब का ब्रीफकेस खोलते देखा था और साबित कर सकता है। जनकराज हड़बड़ाया। तो कहता है, उसने ऐसा किया। वो कहता है, उसने ऐसा नहीं किया। मैं अंग्रेज़ थानाध्यक्ष होता तो कहता कि it is your word against his word. समझा कुछ? जनकराज ने सहमति में सिर हिलाया। सर, फिर एकाएक वो बोला, हाँ, परसों रात की एक बात है जो कि मैंने आपको नहीं बताई थी वर्टिकल बार वो बात अब सुनिए। ऐसी क्या बात है? जनकराज ने उसे कनाट प्लेस थाने के एस एच ओ देवीलाल की परसों रात को अपने क्वार्टर पर आमद की बाबत बताया। ओह, नसीब सिंह बोला तो देवीलाल ने साफ़ झामनानी का नाम लिया था कि तस्वीरें उसे चाहिए थीं। जी हाँ। फिर भी ये बात तुमने मुझे न बताई। साहब, आपकी बराबरी के अफसर की लाज रखी। अब तो हमें बड़ा मज़बूत इशारा मिल रहा है कि झामनानी ही वो शख्स है जो तमाम खटराग फैला रहा है या फैलवा रहा है। जी हाँ। लेकिन क्यों? कोई तो वजह होगी। ज़रूर होगी। और वो वजह हम जान के रहेंगे। कैसे? जैसे को तैसा वाले तरीके से। हम भी झामनानी का कोई आदमी फोड़ने की जुगत भिड़ाएँगे और फिर उसी से कुबुलवाएँगे कि ये सिंधी दादा किस फिराक में है। ओह! सोहल तो हमारे हाथ से निकल गया। हम झामनानी को ही काबू में कर सके तो जनकराज हमें बहुत यश मिल सकता है।
वो तो बाद की बात है, साहब। अब वो कमीना हवलदार तरसेम लाल तो मेरे मुँह पर जूता मार गया ना? अरे मेरे भाई, तू ये न समझ कि मैंने उसे छोड़ दिया है। मैं उसे सिर्फ़ ढील दी है ताकि वो लापरवाह हो जाए। मुझे पूरा यकीन है कि हमारे बीच ये ही वो भेदिया है जिसकी वजह से मायाराम के साथ इतनी बड़ी वारदात हुई। अब देखना, मैं भी इसकी वर्दी उतरवा के रहूँगा। कैसे? जनकराज उत्सुक भाव से बोला। नसीब सिंह ने बताया। शहाब होटल सीव्यू वापस लौटा। क्या जाना? विमल उत्सुक भाव से बोला। बहुत कुछ जाना, सर, शोहाब बोला, सर, मरने वाली वो लड़की सुमन थी या नहीं थी, इस बात की तस्दीक का अभी भी कोई जरिया सामने नहीं है, लेकिन एक बात पक्के तौर पर साबित हो गई है। क्या? उस लड़की का कत्ल हुआ था। क्या? उसको बेहोश करके समंदर में जबरन डुबोकर मारा गया था। कैसे? कैसे जाना? पोस्टमार्टम वाले डॉक्टर से बात करके जाना। वो कहता है कि लाश में हेरोइन के अलावा और ड्रग्स के भी अवशेष पाए गए थे। और ड्रग्स? जी हाँ। एक का नाम स्कोपोलामाइन, स्कोपोलमाइन है और दूसरे का फिनोथायाजीन, फोनोथियाजाइन है। इन दो ड्रग्स का कॉम्बिनेशन किसी को इस हद तक निढाल और बेजान बना सकता है कि उसके असर क्या किया और न ये पता चलता है कि खुद उसके साथ क्या बीती। और जो उस लड़की के साथ बीती, वो ये बीती कि उसे जबरन पानी में डुबोकर मारा गया। हेरोइन उसके जिस्म में इसलिए पहुंचाई गई ताकि ये समझा जाता कि वो नशे की हालत में लापरवाह होकर डूब मरी थी। इस ड्रग्स का ज़िक्र पोस्टमार्टम रिपोर्ट में है? नहीं। क्यों? पुलिस ने गैर ज़रूरी समझा। डॉक्टर कहता है कि पुलिस कहती थी कि इससे केस खामखा पेचीदा होता। कमाल है। अपना काम घटाने की और केस को सिंपल रखने की नीयत से पुलिस ने डॉक्टर की रिपोर्ट के इस पहलू को नजरअंदाज कर दिया। पुलिस ऐसा आम करती है। तभी तो जब कभी कोई हो हल्ला हो जाता है तो दोबारा पोस्टमार्टम किए जाने का हुक्म होता है, ताकि पुलिस ये लीपापोती कर सके कि पहली बार इत्तफाक से वो हकीकत डॉक्टर की निगाह में नहीं आई थी।
लेकिन किसी ने एक अनजान नामालूम लड़की का कत्ल किया तो अपने किसी नफे की खातिर किया। कोई वजह सामने नहीं है। डॉक्टर कहता है कि इसीलिए उसने पुलिस की बात मान ली थी और उन दो ड्रग्स की लाश में मौजूदगी को नजरअंदाज कर दिया था। अगर वो मरने वाली सुमन थी तो क्यों किसी ने उसकी लाश को उसका फर्जी सगेवाला बन के क्लेम किया? सर, अगर वो भाई रमेश वर्मा फर्जी था तो लाश का कोई रोल होना चाहिए। तो हमें ये तस्लीम करके चलना पड़ेगा कि उसे लाश बनाया ही उसके किसी खास रोल को मद्देनजर रख कर गया था। अगर भाई जेनुइन था तो फिर लाश सुमन वर्मा की नहीं थी। पता नहीं क्या गोरखधंधा है। मेरा तो दिमाग भन्ना गया। दूसरे सिरे से अभी कोई खबर नहीं आई लाश की बाबत। नहीं, दो बार फोन लगा चुका हूं। अपने टैक्सी स्टैंड पर न मुबारक अली है और न उसकी टैक्सी है। तभी इरफान वहां पहुंचा। क्या बात है मियां? विमल झुंझलाया सा बोला, बड़ी देर लगाई लौटने में, सुबह से शाम कर दी। सब खबर लगा के आया हूं उस भीड़ की, इरफान बोला, इसलिए देर लगी। क्या जाना? बोलेगा बाप वर्टिकल बार पहले एक खास खबर सुन जो मैं होटल की मीटिंग की अफरातफरी में तेरे को सुना नहीं पाया। तू मेरे नफानन उस भीड़ के पीछे भेज दिया तो तब भी मैं एच। खबर क्या है? कृपया मेरे चैनल ऑडियो बुक मॉल एवं Audiobook Godown को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। आपको यहाँ ऑडियो बुक पसंद आई तो लाइक जरूर करें। तुका आ रहा है। अरे कब? आज ही रात दस बजे एयरपोर्ट पर पहुंचेगा। एकदम चौकस, एकदम फिट। कैसे मालूम? चिट्ठी आई उसका मेरे नाम, मेरे घर के पते पर। आज ही मिला। लिखा है वो वागले के साथ बी ओ ए सी की फ्लाइट नंबर चार सौ पैंसठ से आ रहा है, जो कि रात दस बजे शहर हवाई अड्डे पर पहुंचेगी। ये तो वाकई बहुत बढ़िया खबर है कि तुका न सिर्फ लौट रहा है बल्कि तंदुरुस्त होकर लौट रहा है।
अल्लाह का फजल है कि चिट्ठी टाइम पर मिल गई। एक दिन लेट मिली होती तो सोच बाप कि कितना बुरा होता। उधर तुका शहर पर हैरान हो रहा होता कि मैं उसे लेने उधर क्यों न पहुंचा और मेरे को खबर लगती अगले रोज जबकि तुका कब का आ भी चुका होता। मैं भी चलूंगा एयरपोर्ट। जरूर चलना बाप। उसे क्या मालूम होगा तू मुंबई में है। खुश हो जाएगा तुझे देख के। हाँ, अब बोल क्या खबर लगा के आया उस भीड़ू की। उसका नाम बाबू कामले है। आजकल वो कमाठीपुरे की एक चाल में रहता है और वहीं का एक ईरानी का रेस्टोरेंट उसका अड्डा है। अड्डे से मुराद ये है किसी से कोई मेल मुलाकात करनी हो तो चाल की जगह उस रेस्टोरेंट में करता है। वो रेस्टोरेंट भी ऐसा ही है जहां उस जैसे भीड़ू लोग हर वक्त जमा रहते हैं। और वो कंपनी का ही आदमी निकला है। सुना है कि कंपनी के जलाल के दिनों में उसकी अच्छी पूछ थी। ओहदेदार था। ओहदेदार तो नहीं, लेकिन प्यादों से बेहतर हैसियत रखता था। श्याम डोंगरे का लेफ्टिनेंट बताया जाता था। अब किसका लेफ्टिनेंट है अभी मालूम नहीं पड़ सका। मैं उधर उसकी ताक में एक आदमी लगा के आया हूं जो कि उस पर ही नहीं, उसकी मेल मुलाकात पर भी निगाह रखेगा। फिर देर सबेर हमें उस शख्स की खबर जरूर लगेगी जिसके की अंडर में वो आजकल काम कर रहा है। ये पक्का है कि काम अंडर में ही कर रहा है, खुद ही करता धरता नहीं। हाँ, कैसे पता है? बाप, दोपहर बाद का अक्खा टेम उसने उस ईरानी के रेस्टोरेंट में गुजारा। जो खुद करता धरता हो वो क्या ऐसे मक्खियां मारता है। वो पंड्या जिसकी मैंने टांग तोड़ी थी वो भी उसी चाल में रहता है। दोनों आजू बाजू के कमरे में रहते हैं वहां। बाप, वो दोनों भीड़ मेरे को एक ही हैसियत के आदमी लगे। कोई फर्क था तो ये कि पंड्या घर में चारपाई पर पड़ा टेम या कर रहा था और बाबू कामले वही काम ईरानी के रेस्टोरेंट में बैठा कर रहा था। मेरे को भी इसी बात की उम्मीद लगती है कि ये लोग किसी की शह पर मेरे पीछे पड़े हैं। कौन होगा वो? उस भाई के सगे छोटा अंजुम के बारे में क्या ख्याल है? भिंडी बाजार कौन सा दूर है कमाठीपुरे से? पण बाप, जो लोग तुझे अपनी तरफ करने की उम्मीद रखते हैं वो भला ऐसा कोई कदम।
या तो नाउम्मीदी में उठा रहे होंगे या मुझे अपनी ताकत दिखा रहे होंगे। बरोबर बोला, बाप। बहरहाल आज ही रात नहीं तो कल तक पता चल जाएगा कि बाबू कामले आजकल किसका हुक्का भर रहा है। ठीक, विमल एक क्षण ठिठका और फिर बोला, कल की तो कोई बात ही न हुई। कल क्या हुआ? बहुत बढ़िया तफरीह हुई, बाप इरफान खीसे निपोरता हुआ बोला, जनता का नजारा हो गया। क्यों शोहाब? शोहाब शर्माया। मेरा सवाल विमल बोला, तुम्हारी तफरीह की बाबत नहीं था। छोटा अंजुम की बाबत था। इरफान बोला, हाँ। वो कल भी अपने टेम पर उधर पहुँचा था और पहुँच वही कुछ किया था जो तू खुद हमें बताएला था। हमने जो जुदा बात जानी वो ये है, बाप की छोकरी के साथ वो रात भर की सोहबत नहीं करता। अच्छा। हाँ। उसकी छोकरी कल साढ़े बारह से थोड़ी से देर बाद नीचे आ गई और फिर वापस नहीं गई थी। बकौल बुझेकर वो खुद सुबह आठ बजे उठकर भिंडी बाजार गया था। यानी कि मौज मस्ती कर चुकने के बाद सोता अकेला है। ऐसी जान पड़ता है। अभी और वाच करके तस्दीक करनी होगी। आज आप अकेले उधर जाएँगे। उसने घूर कर शोहाब को देखा जिस पर कि उसकी बात की कोई प्रतिक्रिया नहीं हुई थी। जनाब, मैं आपसे मुखातिब हूँ। जी। शोहाब हड़बड़ाया, जी, क्या फरमाया? अभी पिछली रात के ही सपने आ रहे हैं। वो खिसियाया सा हंसा। मैं कह रहा था कि आज आप अकेले उस ठिये पर जाएँगे। ठीक है। कदरन जल्दी जाएँगे और कोशिश करेंगे कि आपको सात नंबर कमरा मिले। लेकिन वो तो ग्यारह बजे छोटा अंजुम के हवाले होता है। तभी तो बोला कि आप कदरन जल्दी जाएँगे। उधर कमरे के फ़ी दिन रेट के अलावा फ़ी घंटा रेट भी हैं। तुम शाम सात बजे ही उधर पहुँच जाओगे तो सात, आठ, नौ, दस तक कोई एक घंटा तो निकल ही आएगा जबकि वो कमरा तुम्हारे हवाले होगा। वर्टिकल बार अगर तुम्हारी ये कोशिश कामयाब हो जाए तो तुमने कमरे का पूरा जुग्राफिया समझ के आना है। न हुई तो तो कल फिर ट्राई करेंगे। एक से ज्यादा जने ट्राई करेंगे। किसी के पल्ले तो कभी वो कमरा पड़ेगा। ठीक। विमल खामोश हो गया। बाप इरफान बोला, मैं एक बात पूछना मांगता है।
क्या विमल बोला? छोटा अंजुम की तरफ इतनी तवज्जो किस लिए? इसलिए क्योंकि मुझे एकाएक एक बात सूझी है। क्या? कहीं छोटा अंजुम ही तो भाई नहीं। क्या? जैसे मैं सोहल राजा गजेंद्र सिंह बन सकता हूं, वैसी ही डबल आइडेंटिटी, दोहरी शख्सियत क्या भाई की नहीं हो सकती? इरफान सकपकाया। उसने शोहाब की तरफ देखा तो उसे भी वैसे ही सकपकाते पाया। अंडरवर्ल्ड में आम कहा जाता है कि भाई का दुबई में बसे होने का प्रचार इसलिए है ताकि किसी की उसकी मुंबई में मौजूदगी की तरफ तवज्जो न जाए। आज की तारीख में भाई मेरे पीछे पड़ा है। वो या मुझे बखिया बना देखना चाहता है या मुझे जहन्नुम रसीद देखना चाहता है। जब उसके अपनी दूसरी ख्वाहिश पर अमल करने का वक्त आएगा तो छोटा अंजुम की बाबत हमारी खुफिया जानकारी हमारे बहुत काम आएगी, बशर्ते कि वो भाई हो। न भी हो तो भी। तो हम उसी से कुबुलवाएंगे कि वो भाई है, और अगर वो भाई नहीं है तो भाई कहाँ है? गुस्ताखी माफ बाप, मेरे को ये बात नहीं हजम हो रही कि छोटा अंजुम भाई होगा। पास्कल के बार में वो तेरे को टेलीफोन का अपना अलग नंबर दिया और भाई का अलग नंबर दिया, जो कि मोबाइल फोन का नंबर था, जिसके बारे में ये नहीं जाना जा सकता कि वो कहाँ चल रहा था। ये गौरतलब बात है कि जैसे उसने अपना इधर के एक आम एक्सचेंज का नंबर दिया, वैसे भाई का आम एक्सचेंज का नंबर नहीं दिया। तेरा मतलब है कि भिंडी बाजार वाले नंबर पर भी वो ही बोलेगा और मोबाइल पर भी वो ही बोलेगा? हो सकता है। एक ही आवाज दो जगह सुनाई देगी तो आवाज बदल लेना कोई बहुत बड़ा कारनामा नहीं है। एक ही वक्त दोनों फोन बजाए जाएं तो तो वो एक पर जवाब दे देगा, दूसरे को बजने देगा। वर्टिकल बार हम उसे मजबूर तो नहीं कर सकते कि वो दोनों कॉल इकट्ठी रिसीव करे। बाप लोग बाग ये तो कहते हैं कि भाई इधर ही पाया जाता है, लेकिन साथ में ये भी कहते हैं कि भाई की तरह ही पाया जाता है, अपने ही लेफ्टिनेंट छोटा अंजुम की तरह नहीं। ये कहीं गजट में छपा है कि छोटा अंजुम करके कोई शख्स भाई का लेफ्टिनेंट है।
नहीं, पण लोग बाग भाई की शक्ल पहचानते हैं। अगर छोटा अंजुम भाई होता तो कोई तो कहता कि वो छोटा अंजुम नहीं भाई था। अगर छोटा अंजुम सिर्फ मेरे ही लिए वजूद में लाया गया है तो फिर क्यों कहता? क्या मतलब? अरे भाई, जब दुनिया को दिखाई दे तो भाई है, मुझे दिखाई दे तो छोटा अंजुम है। ओह, मेरे से मुलाकात खत्म, छोटा अंजुम का वजूद खत्म। ये ठीक कह रहे हैं, शोहाब बोला। यानी कि अब ये भी तफ्तीश का मुद्दा है, इरफान बोला कि छोटा अंजुम भाई है या नहीं? हाँ। विमल बोला, बहरहाल छोटा अंजुम भाई हो या न हो, उसकी बाबत ज्यादा से ज्यादा जानकारी हमारे खूब काम आ सकती है। ठीक। बाप, सुमन बीबी की कोई खबर? मुंबई से तो है नहीं, दिल्ली से अभी तक कोई आई नहीं। मैं विमल मेज पर पड़ा फोन अपनी तरफ घसीटता हुआ बोला, मुबारक अली को फिर ट्राई करता हूँ। इस बार मुबारक अली से तत्काल संपर्क हुआ। क्या बात है मियाँ, विमल शिकायत भरे स्वर में बोला, तुम्हारी तो कोई खोज खबर ही नहीं है। क्या बोलेगा बाप? मुबारक अली की परेशान आवाज उसके कान में पड़ी, खोज की खबर लगे तो कुछ बोले न, अभी तो भटक ही रहे हैं। क्या हुआ तेरा, वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में, संदेशा मेरे को लेट मिला। मैं अली वली और हाशमी को लेकर फौरन हवा के अड्डे पर पहुंचा, पण लेट पहुंच। वो तेरी बताई फ्लाइट तो कब की उधर पहुंच चुकी थी। हाशमी हवाई सामान के महकमे में पता करने गया तो पता चला कि उधर उस फ्लाइट से मैयत वाला तीन ताबूत पहुंचा था, जो कि लोग बाग अपना अपना ले जा भी चुके थे। बाप देर से पहुंचने की वजह से सब, वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में, घपला हो गया। ओह, पण एक बात तेरे को बोलता है। क्या? मैं हवा के अड्डे की सड़क पर झामनानी को देखा। उससे क्या होता है? वो कहीं भी गया हो सकता है। एयरपोर्ट वाली सड़की पर उसके देखे जाने से तो ये साबित नहीं होता कि वो उस ताबूत को रिसीव करने के लिए एयरपोर्ट पर गया था। बाप, उसकी गाड़ी के आगे आगे मैं एक मुर्दा ढोने वाली गाड़ी को भी देखा। जरूरी तो नहीं कि वो मुर्दा गाड़ी उसके साथ हो।
जरूरी तो नहीं, पण जब कुछ हाथ न आ रहा हो तो गैर जरूरी पर भी, वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में, करने में क्या वांदा होता है, बा होता है। इतने बड़े दिल्ली शहर में तू एक मुर्दा गाड़ी को कैसे तलाश कर सकता है? देर सबेर कर भी लेगा तो क्या गाड़ी का मुर्दा अभी उसके भीतर ही होगा? बरोबर बोला बाप। जो काम बिगड़ गया सो बिगड़ गया, अब तू छोड़ उसका पीछा। बाप, मेरे को अफसोस है कि खामखा जब मैं ही वक्त रहते तेरे तक संदेशा न पहुंचा सका तो तेरी क्या गलती है काम बिगड़ने में? बाप, अगर इधर मैं भी वो ऑल इंडिया जेबी फोन का इंतजाम करके रखे तो सोचेंगे इस बाबत। वर्टिकल बार फिलहाल खुदा हाफिज। बीओएसी की फ्लाइट नंबर चार सौ पैंसठ ठीक समय पर शहर एयरपोर्ट पर उतरी। वागले के साथ खुद चलकर तुकाराम अराइवल लाउंज में पहुंचा। तुकाराम बहुत दुबला हो गया था, बहुत कमजोर हो गया था, लेकिन फिर भी तन कर चल रहा था। उसकी जिस टांग को गैंगरीन की वजह से इधर काट दिए जाने की धमकी थी वो उधर लंदन में लेसर बीम से ऑपरेशन और मवाद सुखाने की नई टेक्नोलॉजी से अब ठीक हो गई थी। अलबत्ता उस टांग की वजह से अब उसकी चाल में हल्की सी लंगड़ाहट थी। आई तेरा क्या ख्याल है? तुकाराम बोला, इरफान इधर पहुंचा होगा। क्यों नहीं पहुंचा होगा? वागले बोला, तूने चिट्ठी लेट लिखी थी, फिर भी मिल गई होगी उसे। मुंबई जैसे बड़े शहर में हवाई डाक आजकल हवा की तरह पहुंचती है। अपना सरदार मुंबई में होगा। हो सकता है। नहीं होगा तो इरफान को खबर होगी। होगा तो भी खबर होगी कि किधर है। हाँ, गणपति से मेरी प्रार्थना है कि वो इधर ही हो। मैं उसे हैरान कर देना चाहता हूं। मैं एकाएक उसके सामने जो खड़ा होना चाहता हूं, अपने दो पैरों पर। तुम्हारी प्रार्थना कबूल होगी। वर्टिकल बार। मैं तो हार गया था, वागले तकदीर के हवाले छोड़ भी चुका था अपने आप को और चारपाई पर पड़ा बस मौत के आने का इंतजार कर रहा था, जबकि एक खुदाई फरिश्ते की तरह वो आया और मेरी मुर्दा जिस्म में जान फूंक गया, मुझ नाउम्मीद की उम्मीद जगा गया। तूने कभी सोचा था कि मैं कभी उठकर अपने पैरों पर खड़ा हो पाऊंगा?
वागले ने इनकार में सिर हिलाया। लेकिन देख करिश्मा हो गया। सरदार कहता था कि मैं अपने पैरों पर चलकर वापस लौटूँगा। देख ले, एन ऐसा ही हुआ है। सरदार बहुत खुश होगा। अगर वो मुंबई में हुआ तो हम आज ही उससे मिलेंगे। जरूर। तब तक वो अराइवल लाउंज से बाहर निकल आए थे। इरफान कहीं दिखाई दे रहा है, तुकाराम ने पूछा। अभी नहीं। भीड़ है। यहीं कहीं होगा। दिख जाएगा। मेरा मतलब है, आया होगा तो। जरूर आया होगा। तभी दो व्यक्ति उनके पास पहुँचे। आप तुकाराम हैं? एक बोला, आप वागले हैं। हाँ। वागले बोला, क्या माँगता है? आप बी ओ ए सी की फ्लाइट नंबर चार सौ पैंसठ से उतरे हैं, जो लंदन से आई है। दूसरा बोला, आई। क्या माँगता है? वागले बोला, मेरा नाम हुमने है। पहला बोला, ये मेरा जोड़ीदार कोली है। हमें इरफान ने भेजा है। हम आपके लिए गाड़ी लाए हैं। किस लिए? आपको घर ले जाने के लिए। किसके घर? आपके घर। चैम्बूर। वागले ने तुकाराम की तरफ देखा। इरफान खुद क्यों नहीं आया? तुकाराम उन्हें घूरता हुआ बोला, आ सकता होता तो वो ही आता। क्या मतलब? वो अस्पताल में है। उसे गोली लगी है। अरे, क्या हुआ? बस हो गया कुछ। कौन से अस्पताल में है वो? मलाड के सरकारी अस्पताल में। वागले जाके अस्पताल फोन लगा। उसकी क्या जरूरत है? उनने जल्दी से बोला, आप चाहें तो हम आपको आपके घर चैम्बूर ले जाने की जगह मलाड ले चलते हैं। देखेंगे। अभी बाजू में रुक। पण वागले, मैं क्या बोला तेरे को? वागले ने सहमति में सिर हिलाया। उसने टेलीफोन बूथों की दिशा में कदम बढ़ाया ही था कि ठिठक गया। उसकी निगाह उसी क्षण मार्की में आकर रुकी एक एम्बुलेंस पर पड़ी। एम्बुलेंस के उसकी तरफ वाले पहलू पर बड़े बड़े शब्दों में लिखा था, Doctor Deshmukh nursing home, Colaba, Mumbai. उसके देखते देखते दो व्यक्ति एम्बुलेंस से बाहर निकले। दोनों के हाथ में लकड़ी पर टंगे बोर्ड थे। एक पर इंग्लिश में लिखा था, paging for mister Tukaram and mister Wagle from B O A C flight number चार सौ पैंसठ। दूसरे बोर्ड पर वही इबारत मराठी में अंकित थी। वागले की तुकाराम से निगाह मिली। तुकाराम ने सहमति में सिर हिलाया। वागले लंबे डग भरता बोर्ड उठाए उन दो व्यक्तियों के पास पहुंचा। उसने देखा दोनों अस्पतालों में प्रयुक्त होने वाले सफेद कोट पहने थे, जिनकी जेबों पर धागे से डॉक्टर देशमुख नर्सिंग होम कढ़ा था। दोनों के गले में जंजीर से लटकते नर्सिंग होम के आइडेंटिटी कार्ड थे, जिन पर उनकी तस्वीरें हुई थीं। वागले आश्वस्त हुआ। मेरा नाम वागले है, वो बोला। वर्टिकल बार। खुशामदीद। इंग्लिश को बोर्ड उठाए व्यक्ति बोला। रास्ते में भारी ट्रैफिक जाम लगा था, मराठी के बोर्ड वाला बोला, फिर भी शुक्र है कि हम टाइम पर पहुंच गए। हम पहला बोला, डॉक्टर देशमुख के हुक्म से आपको लेने आए हैं। कहाँ के लिए? वागले बोला। कोलाबा के लिए, नर्सिंग होम के लिए। लेकिन तुका तो बिल्कुल ठीक है। इलाज के लिए नहीं। इलाज के लिए नहीं तो आजकल इधर के हालात ऐसे हैं कि वो उसके कान के पास मुंह ले जाकर बोला, सोहल को आपका चैम्बूर जाना मुनासिब नहीं जान पड़ता। खराब हालात की वजह से खुद उसका यहाँ आना भी मुनासिब नहीं था, इसलिए आपको कोलाबा ले चलने के लिए हम आए हैं। सरदार को हमारी आमद की खबर है? हाँ। कैसे? डॉक्टर देशमुख ने बताया। ओह, सरदार खुद कहाँ है? नर्सिंग होम में, आप लोगों के इंतजार में। एम्बुलेंस में वायरलेस टेलीफोन है, आइए आपकी बात कराता हूं। किससे? डॉक्टर साहब से। उससे जिसे आपने सरदार कहा। दोनों से। एम्बुलेंस क्यों लाए? डॉक्टर साहब को तो मालूम है कि तुका एकदम तंदुरुस्त होकर लौट रहा है।
इधर पार्किंग पर पाबंदी है, लेकिन वो पाबंदी एम्बुलेंस के लिए नहीं है। इसलिए ओह, टैक्सी स्टैंड तक आधा किलोमीटर पैदल चलकर जाना पड़ता है। एम्बुलेंस तो आप देख रहे हैं कि एन आपके सामने खड़ी है। वागले ने घूमकर पीछे देखा तो पाया कि तुकाराम अकेला खड़ा था। मैं अभी आया, वो बोला। वो लंबे डग भरता वापस तुकाराम के करीब पहुंचा। वो कहाँ गए, उसने पूछा। चले गए, तुकाराम बोला। बोले अभी आते हैं। आएंगे? तेरा क्या ख्याल है? वागले ने इनकार में सिर हिलाया। ठीक, तुकाराम बोला, इतनी मुद्दत बाद वापस मुंबई में कदम रखते ही सबूत मिल गया कि हम पाप की नगरी में वापस लौट आए हैं, जो कि हमारी गैरहाजिरी में जरा नहीं बदली। हाँ, उन्हें हमारी वापसी की कैसे खबर थी? इरफान से कुबुलवाया होगा। मुझे इरफान की फिक्र, वागले। वागले ने चिंतापूर्ण भाव से सहमति में सिर हिलाया और फिर अपना और तुकाराम का सूटकेस संभालता हुआ बोला, आओ। कहाँ? वागले ने बताया, वर्टिकल बार। बढ़िया, तुकाराम बोला और वागले के साथ हो लिया। दोनों एम्बुलेंस के करीब पहुंचे तो आगे ड्राइवर के पहलू में बैठे एक व्यक्ति ने, जो कि पहले दो व्यक्तियों जैसी ही अस्पताल की यूनिफॉर्म पहने था, लपक कर एम्बुलेंस का पिछला दरवाजा खोला। तुकाराम और वागले से उनके सूटकेस लेकर पहले दो व्यक्तियों ने उन्हें भीतर रखा और फिर तुकाराम को भीतर चढ़ने में उसकी मदद की। फिर वागले भीतर सवार हुआ। तभी एक टैक्सी एम्बुलेंस के पीछे आकर रुकी। वागले के पीछे पहले दो व्यक्ति भीतर सवार हुए तो तीसरे व्यक्ति ने पीछे का दरवाजा बंद किया और जाकर आगे ड्राइवर के पहलू में बैठ गया। अरे! टैक्सी में विक्टर के पहलू में बैठे इरफान के मुंह से निकला, ये तो वागले था। एम्बुलेंस सड़क पर लुढ़क चली। टैक्सी में पीछे बैठा विमल चौंका। कहाँ? वो बोला। उस एम्बुलेंस में जो अभी अभी यहां से रवाना हुई। तुका भी था। मुझे नहीं दिखाई दिया था, लेकिन अगर वागले था तो यकीनन तुका भी होगा। एम्बुलेंस में। इसका मतलब है कि वो भला चंगा होकर नहीं लौटा। विक्टर, एम्बुलेंस के पीछे चल।
तत्काल विक्टर ने टैक्सी आगे बढ़ाई। कुछ देखा था विमल ने पूछा, कहाँ की एंबुलेंस थी? नहीं। इरफान बोला, नाम तो आजू बाजू होता है। पीछे तो खाली जमा का लाल निशान बना हुआ था। विक्टर टैक्सी की रफ्तार बढ़ा और उसके बाजू में पहुँच। बहुत दक्षता से टैक्सी चलाते हुए विक्टर ने आदेश का पालन करके दिखाया। इस पर तो डॉक्टर देशमुख के नर्सिंग होम का नाम लिखा है। इरफान बोला, डॉक्टर देशमुख ने एंबुलेंस क्यों भेजी? तुका ने तुझे जो चिट्ठी लिखी थी, उसमें कहीं इस बात का ज़िक्र था कि वो अभी भी एंबुलेंस का मोहताज था। नक्को, ऐसा होता तो अभी लौटता क्यों? बिल्कुल। और अपनी हालत की जो खबर उसने डॉक्टर देशमुख को की, वो तुझे क्यों न की? इरफान, मुझे दाल में कुछ काला लग रहा है। इस एंबुलेंस में कोई भेद है। बाप, पीछे तो हैं ही। ये उधर कोलाबा पहुंचेगी तो पता लगा जाएगा कि क्या भेद है। तू अंधा है? क्या बोला बाप? सामने सड़क पर देख। ये एंबुलेंस कोलाबा की तरफ़ नहीं जा रही। ये कहीं और ही जा रही है। ये तो कोलाबा से उलट डायरेक्शन में जा रही है। और मैं क्या बोला? तो क्यों करें? इसे रुकवा। विक्टर सुना। विक्टर ने सहमति में सिर हिलाया और फिर एक्सीलेटर पर पांव दबाकर टैक्सी की स्पीड बढ़ाई। तत्काल एंबुलेंस की भी स्पीड बढ़ी। हॉर्न दे। इरफान बोला, मैं हाथ से इशारा करता हूँ। एंबुलेंस के ड्राइवर ने रियर व्यू मिरर में से इरफान का रुकने का इशारा करता हाथ देखा और टैक्सी का निरंतर बजता हॉर्न भी सुना, लेकिन उसने तरफ़ कतई कोई ध्यान न दिया। टैक्सी आगे निकाल, इरफान दांत भींचे बोला, और एंबुलेंस के आगे अड़ा दे। जो होगा, देखा जाएगा, विक्टर ने सहमति में सिर हिलाया। टैक्सी एंबुलेंस के पहलू से निकालकर आगे सरकने लगी। प्रत्यक्षत विक्टर एंबुलेंस के ड्राइवर के ज़्यादा दक्ष ड्राइवर था। विक्टर एंबुलेंस को ओवरटेक करके आगे निकलने ही वाला था कि एकाएक सामने एक बस आ गई। वर्टिकल बार मजबूरन उसे रफ्तार कम करे के टैक्सी को एंबुलेंस के पीछे करना।
पड़ा। बस उसके पहलू से गुजर गई तो उसने फिर टैक्सी की रफ्तार बढ़ाई। एकाएक एंबुलेंस के पिछले दरवाजे के दोनों पल्ले खुले और भीतर से दो मानव शरीर हवा में उछले और सड़क पर आकर गिरे। उस अप्रत्याशित घटना से टैक्सी में सवार तीनों की आंखें आतंक से फट पड़ी। बला की होशमंदी दिखाते हुए विक्टर ब्रेक के पैडल पर लगभग खड़ा न हो गया होता तो टैक्सी यकीनन उन शरीरों से टकराती और उलट जाती। आई। टैक्सी के रुकते एम्बुलेंस सड़क पर से गायब हो चुकी थी। क्या है? विमल बोला। देखना पड़ेगा, बा। इरफान बोला। तीनों टैक्सी से बाहर निकले। उन्हें सामने सड़क पर जो नजारा दिखाई दिया, उससे तीनों को जैसे लकवा मार गया। मानव शरीर तुका और वागले के थे। दोनों की कनपटी के साथ रिवॉल्वर लगाकर उन्हें शूट कर दिया गया था और फिर उन्हें एम्बुलेंस से बाहर फेंक दिया गया था। तुका की पथराई आंखें विमल को दिखाई दी तो उसका कलेजा चाक होने लगा। टाइम्स तंदुरुस्त होकर लौटा तुका अभी अपने घर में कदम भी नहीं रख पाया था कि मरा हुआ उसके सामने पड़ा था। था। रामभक्त हनुमान जैसा वागले उसके पहलू में मरा पड़ा। वाहे गुरु सच्चे पातशाह, ये कैसा इम्तहान है। अब तो मेरी एक ही तमन्ना है, उसके कानों में तुका की आवाज गूंजी कि मैं जल्द अज जल्द अपने पैरों पर खड़ा हूं और तेरे साथ कंधे से कंधा मिलाकर हर वो काम करूं जो तुझे मुनासिब लगता है। ये आदमी लेटा क्यों हुआ है? झूठी फरेबी बात तो ये कभी नहीं करता था, फिर क्यों ये उठकर खड़ा नहीं होता? खड़ा नहीं होगा तो कैसे मेरे साथ कंधे से कंधा मिलाएगा? बाप! आतंकित इरफान ने उसे पकड़कर झिंझोड़ा। इरफान, तुका को खड़ा कर, इसे बोल सरदार आया है। इसे बोल ये उठकर मेरे गले लगकर मुझे रिसीव नहीं करेगा तो मैं वापस लौट जाऊंगा। सरदार! इरफान ने उसे फिर झिंझोड़ा। मेरा बाप मर गया लोगों, विमल बिलख कर बोला, मेरा बाप मर गया। इरफान ने विक्टर को इशारा किया, दोनों ने उसे जबरन पकड़कर टैक्सी में सवार कराया। ये क्या करते हो कमबख्तो? विमल चिल्लाया। होश में आ बाप। इरफान घुड़क कर बोला, लोग इधर आने भी लगे हैं।
अभी भीड़ इकट्ठी हो जाएगी, फिर पुलिस आएगी, पंचनामा होगा, गवाहियां होंगी। ऐसे में तेरा इधर टिकना गलत है। विक्टर तेरे को इधर से लेकर जात है। लेकिन तुका वागले, मैं है न, मैं है न। लेकिन बाप, वक्त की नजाकत समझ। ये फौजदारी का मामला है। लाशें अभी कोई हमारे हवाले नहीं हो जाने वाली। इन्हें पुलिस लेकर जाएगी, चीर फाड़ होगा, फिर कल किसी वक्त सुपुर्दगी होगी। लेकिन किसने किया? किसने किया ये? ये देखेंगे, देखेंगे। जिन्होंने किया उनका इससे कहीं बुरा हश्र करेंगे, पण इस वक्त तू जा, खुदा के वास्ते इस वक्त तू जा। मेरा यकीन कर, मैं इधर सब संभाल लूंगा। मेरा यकीन कर बा। विमल खामोश हो गया। इरफान ने चैन की सांस ली और फिर विक्टर को इशारा किया। विक्टर ने तत्काल टैक्सी वहां से दौड़ा दी। एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क। बढ़िया बढ़िया, ब्रजवासी मुदित मन से बोला। फिर उसने बाकायदा टोकस की पीठ थपथपाई, शाबाश, बेहतरीन काम किया तूने। सिंधी भाई सुनेगा तो मेरे से कहीं ज्यादा और कहीं बड़ी समझ गया। मैं बड़ी बोला शाबाशी देगा। टोकस बाग बाग हो गया। चिरकुट ने आशापूर्ण निगाहों से ब्रजवासी की तरफ देखा। तू भी उस शाबाशी में बराबर का हिस्सेदार है। ब्रजवासी ने उसकी पीठ थपथपाई। सिपहसालार को मिली शाबाशी उसकी फौज के लिए भी बराबर होती है। ऐसा साहब? चिरकुट बोला। हाँ, और अभी मैं इधर ही हूं। मेरे जाने से पहले देखना, ये शाबाशी तेरी सारी जेबों में लबालब भरी होगी, भले ही वो कितनी हो। शुक्रिया बाप। मुझे खुशी है कि तू हमारे आदमी का बहुत उम्दा तरीके से साथ दे रहा है। क्यों टोकस? असल जहूरा तो सब आपका ही है साहब। वो बोला, दोहरी चाल चलना तो आप ही को सूझा था। वो तो है। ब्रजवासी बोला, वो तुकाराम घुटा हुआ तजुर्बेकार आदमी बताया जाता था, इसीलिए मुझे उसके साथ डबल ब्लफ खेलना सूझा। मुझे यही उम्मीद थी कि एयरपोर्ट पर उसके सामने जो पहले पेश होगा वो आदतन उस पर शक करेगा, लेकिन पेश होने वाली दूसरी पार्टी को सहज ही जेन्युइन समझ लेगा। देख ले, ऐन यही हुआ। बिल्कुल यही हुआ साहब।
तूने ये एक और भी काबिले तारीफ काम किया जो तुका और वागले को शूट करके लाशें एम्बुलेंस से बाहर फेंक दी, वरना एम्बुलेंस के पीछे लगे वो लोग पीछे ही लगे रहते और पता नहीं यूं कौन सी मुसीबत खड़ी करते। इसे कहते हैं तुर्त फुर्त सोच कर नतीजा। शाबाश। साहब, मैंने सोचा था कि मरना तो उन्होंने था ही, तब मरते या थोड़ी देर में मरते, क्या फर्क पड़ता था। उन्हें नहीं पड़ता था, हमें पड़ता था। पड़ा। शाबाश। शुक्रिया साहब। लेकिन तू ये पता न लगा पाया कि टैक्सी में कौन लोग सवार थे। साहब, उसके लिए रुकना पड़ता या वापस लौटना पड़ता। उस माहौल में वो दोनों ही काम गलत होते। रात के वक्त हेडलाइट्स की चमक ऐसी तीखी होती है कि उसके पीछे की सूरतें शिनाख्त में नहीं आती। बहरहाल जो कोई भी थे, होंगे तो वो लंदन के मुसाफिरों के कोई हिमायती या सगे वाले ही। जहन्नुम के मुसाफिर बोलिए साहब। अब देखते हैं इस वार से सोहल कैसा तड़प कर दिखता है और तड़प कर कहाँ नमूदार होता है, दिल्ली में या मुंबई में। Asterisk asterisk asterisk. Vimal Colaba में डॉक्टर देशमुख के नर्सिंग होम में डॉक्टर के ऑफिस में उसके सामने बैठा था। उससे थोड़ा परे हटकर विक्टर खड़ा था। विमल को पहले से मालूम था कि डॉक्टर देशमुख का आवास नर्सिंग होम की ही इमारत में उसके टॉप फ्लोर पर था, जहां से बहुत हुज्जत के बाद वो उतरकर नीचे आने को तैयार हुआ था। आपने मुझे पहचाना? विमल कठोर स्वर में बोला। कठोर स्वर पर डॉक्टर सकपकाया, फिर सुसंयत स्वर में बोला, हाँ, तुम वो शख्स हो जिसने मुझे चैम्बूर वाले तुकाराम के इलाज के लिए उसके साथ लंदन जाने को एंगेज किया था। नाम मुझे याद नहीं, क्या बताया था तुमने अपना? भूलना चाहिए तो नहीं था आपको मेरे जैसे कैश कस्टमर का नाम, ऐसे शख्स का नाम जिसने आपकी चार गुना फीस अदा की थी। बहरहाल विमल विमल बताया था मैंने अपना नाम। हाँ विमल, तुम्हें तो खुशी होनी चाहिए कि तुम्हारा पेशेंट एकदम तंदुरुस्त होके लौट आया है। या डॉक्टर देशमुख ने उसे घूरा, कहीं ऐसा तो नहीं कि अभी तुकाराम तुम्हारी भेंट नहीं हुई। बहरहाल खबर तो है न तुम्हें उसके लौट आने की? खबर है, जो कि जाहिर है कि आपको भी है। है तो सही, लेकिन जाहिर कैसे है? तुम्हारे पर कैसे जाहिर है?
उस एम्बुलेंस की वजह से जो कि आपने तुका को लिवा लाने के लिए एयरपोर्ट पर भेजी। लिवा पाने के लिए? कहाँ लिवा लाने के लिए? आप बताइए। और एम्बुलेंस? हमने कहाँ भेजी एम्बुलेंस? हमें किस हाँ एम्बुलेंस भेजने के लिए? ये भी आप बताइए। हमने कोई एम्बुलेंस नहीं भेजी। किस लिए भेजते भला? पूरी तरह से तंदुरुस्त होकर लौट रहे आदमी को क्या एम्बुलेंस की जरूरत होती है? आपने नहीं तो आपके नर्सिंग होम ने भेजी। मैंने अपनी आंखों से आपके नर्सिंग होम की एम्बुलेंस अभी दस बजे के करीब एयरपोर्ट पर देखी थी। मैं पूछता हूं कि होल्ड ऑन, होल्ड ऑन। उसने इंटरकॉम पर एक नंबर डायल किया और नर्सिंग होम के ड्यूटी ऑफिसर को वहां तलब किया। अभी कोई एम्बुलेंस एयरपोर्ट पर भेजी थी? डॉक्टर देशमुख कड़े स्वर में बोला। नो सर, जवाब मिला। तो कहाँ भेजी थी? कहीं भी नहीं। दोनों एम्बुलेंस बाहर कंपाउंड में खड़ी हैं। आज दोपहर से कोई एम्बुलेंस नर्सिंग होम से बाहर नहीं गई। सुना आपने? डॉक्टर देशमुख विमल से संबोधित हुआ। सुना, विमल बोला। तो फिर? अभी और रुकिए डॉक्टर फिर ड्यूटी ऑफिसर की तरफ घूमा, दोनों एम्बुलेंस की लॉग बुक्स इधर लेकर आओ और लाकर साहब को दिखाओ। जरूरत नहीं, विमल बोला। क्यों जरूरत नहीं? जब तुम इन्हें रुखसत कीजिए। लेकिन मुझे इनकी बात पर विश्वास है। मुझे आपकी बात पर विश्वास है। जाने दीजिए इन्हें। डॉक्टर देशमुख ने सहमति में सिर हिलाया और फिर ड्यूटी ऑफिसर को इशारा किया। ड्यूटी ऑफिसर वहां से चला गया। क्या माजरा है? पीछे डॉक्टर बोला। आपको तुकाराम की लंदन से वापसी के प्रोग्राम की खबर थी? बिल्कुल थी। क्यों न होती? वो मेरा स्पेशल पेशेंट था। मैं लंदन उसके साथ रहा था और वापस आकर भी उसके केस के डेली टच में रहता था। फिर भला क्यों कर मुझे उसके वापसी के प्रोग्राम की खबर न होती? और किसे खबर थी? मेरे सिवाय किसी को नहीं। आपने किसे बताया?
तुम इतने सवाल क्यों पूछ रहे हो? वजह आप मेरे बिना बताए भी जान जाएंगे वर्टिकल बार फिलहाल जवाब दीजिए। प्लीज। भाई, कल उसके गांव से दो आदमी यहां आए थे। तुकाराम की बाबत बहुत परेशान थे बेचारे। बोलते थे उसकी बीवी बहुत फिक्र कर रही थी। तुकाराम की बीवी? हाँ, इसीलिए उसने उन दोनों को उसकी बाबत पूछताछ करने के लिए यहां भेजा था। आपने क्या बताया? यही कि वो एकदम तंदुरुस्त होकर आज 10 बजे बी ओ ए सी की फ्लाइट नंबर चार सौ पैंसठ से यहां पहुंच रहा था। डॉक्टर साहब, ये जानकारी आपने तुकाराम के किसी गांव वालों को नहीं, उसके कातिलों को दी थी। क्या मतलब? तुकाराम विधुर था। उसकी बीवी को मरे दस साल से ऊपर हो चुके हैं। था? था बोला तुमने? हाँ। क्या हुआ उसे? विमल ने बताया vertical bar. Oh my God. सुनकर डॉक्टर ने नेत्र फट पड़े, ओह माई गुड गॉड। ऐसा डेयर डेविल क्राइम। हमारे यहाँ की नकली एम्बुलेंस बना ली, नकली स्टाफ बना लिया और उस शख्स को मार डाला जो शफा हासिल करने के लिए लंदन गया था, जो इसलिए लंदन गया था ताकि लौटकर तंदुरुस्त मर सकता। काल का पंजा मरोड़ देने की कुव्वत रखने वाला वीर मराठा कुत्ते की मौत मारा गया। विमल का गला सुध गया, इसलिए मारा गया क्योंकि आपने किसी के सामने उसकी वापसी का प्रोग्राम उगल दिया। अब मुझे क्या मालूम था कि आपने मुझे यतीम कर दिया। वो वो तुम्हारा पिता था। हाँ, वो मेरा पिता था। लेकिन तुम तो मराठा नहीं जान पड़ते। है न आपके लिए अचरज की बात? I am sorry young man, I am really sorry. मुझे नहीं मालूम था कि कि अब तुम क्या करोगे? मैं क्या करूंगा? मैं क्या करूंगा? मरने वाले के साथ तो नहीं मर जाऊंगा, अलबत्ता ऐसा हो जाए तो मुझे जरा अफसोस नहीं होगा। विमल ने एक आह भरी, मैं सीखूंगा कि कैसे कोई इस कत्लगाह में यतीम की जिंदगी जी सकता है। सलीब की तरह इस लानत को कि मैं अपने बाप की जान की हिफाजत न कर सका, मैंने उसे अपनी आंखों के सामने मर जाने दिया। अपने कंधों पर ढोता अत्याचार के इस डेरे में मैं तब तक प्रेत की तरह विचरूंगा जब तक कि मैं र नहीं जाता या मार नहीं डालता।
आखिरी शब्द कहते कहते विमल के दांत यूँ किटकिटाने लगे कि डॉक्टर ने घबराकर अपनी कुर्सी पीछे सरका ली। मैं इस विश्वास के साथ यहाँ से जा रहा हूँ कि तुका की मौत से आपका या आपके नर्सिंग होम का कोई लेना देना नहीं, आप अनजाने में उस बिसात का एक मोहरा बन गए। जिस पर तुका की हारी बाजी लगाई गई थी, लेकिन विमल ने कहर भी निगाहों से डॉक्टर की तरफ़ देखा, आइंदा दिनों में अगर मुझे मालूम हुआ कि आप या आपके स्टाफ में से कोई तुका के कातिलों से मिला हुआ था तो मैं वापस आऊँगा और आपके इस फैंसी नर्सिंग होम को जलाकर ऐसा राख करूँगा कि न इसका कोई वजूद रहेगा और न आपका। ये मेरा वादा है आपसे, डॉक्टर देशमुख, जिसे भूल न जाना। डॉक्टर ने चेहरे पर दहशत के ऐसे भाव आए जैसे कि वो कुर्सी पर बैठा बैठा ही मर जाने वाला हो। लकवे की सी हालत में फटी फटी आँखों से वो विमल को वहाँ से देखता रहा। एक पीसीओ से विमल ने उस लोकल नंबर पर फोन किया जो कि उसे छोटा अंजुम ने संपर्क के साधन के तौर पर दिया था। हल्लो। दूसरी ओर से कोई बोला, कौन? छोटा अंजुम को फोन दे। कौन बोलता है? उसको फोन दे, कमबख्त। विमल कहर भरे स्वर में बोला, बाप मेरे से जितना मर्जी कड़क बोल, कोई वादा नहीं। पण वो भी पूछेगा। उसे बोल, मैं वो सफेद गुलाब वाला शख्स हूँ, भाई जिससे जुगलबंदी का तमन्नाई है। अभी बाप, अभी। हल्लो। फिर छोटा अंजुम की परिचित आवाज उसके कान में पड़ी, मैं छोटा अंजुम। तुम वही हो जो मैं समझ रहा हूँ? वही हूँ। तभी तेरे को फोन किया। जहन सीब, मैं तो नाउम्मीद हो चला था। अब अच्छी खबर सुना डालो कि तुमने भाई की पेशकश कबूल करने का फैसला कर लिया है। मेरा जो फैसला है वो मैं भाई को ही सुनाऊँगा। फिर भी पता तो लगे कि या तू कबूल कर कि तू भाई है, फिर मैं तेरे को ही तू सुनाता हूँ। मैं भाई पागल हुआ है। अरे मैं छोटा अंजुम हूँ। छोटा अंजुम भाई का खास या खास भाई। अरे क्या बहकी बहकी बातें कर रहा है। भाई से बात करना चाहता है तो भाई को फोन कर। मैंने मोबाइल नंबर दिया तो था उसका। मुझे नंबर नहीं, उसका पता चाहिए। क्यों? मालूम पड़ जाएगा। कुछ क्षण खामोशी रही। लेकिन क्यों? मेरे को उससे मिलना है।
ये तो भाई के लिए भी खुशी की बात होगी, लेकिन तू दुबई तो जा नहीं सकता क्योंकि तेरे पास पासपोर्ट नहीं है। मुझे पता चला है कि ये भाई की स्थापित की कोरी अफवाह है कि वो दुबई में है ताकि पुलिस पीछे न पड़े। असल में वो मुंबई या उसके आसपास ही कहीं पाया जाता है। तुम्हें गलत पता चला है। ये ठीक है कि बहुत सख्त ज़रूरत आन पड़ने पर वो कभी कभार इधर का फेरा लगाता है, जो कि चंद्र घंटों का ही होता है। अगर तेरे इरादे नेक हों तो ऐसा फेरा वो तेरे लिए भी लगा सकता है। उसे कह कि लगाए और फिर खबर करे कि वो कहाँ पाया जाता है। गोया कि तेरे इरादे नेक हैं। हाँ, बहुत ज़्यादा। तो तू चाहता है कि वो तेरे रूबरू हो तो तब तू उसकी पेशकश कबूल करेगा? पहली बात ठीक है। पहली बात? हाँ, मैं चाहता हूँ कि वो मेरे रूबरू हो। वो मेरे रूबरू हो ताकि मैं उसका फातिहा पढ़ सकूँ। क्या बकता है? कृपया मेरे चैनल ऑडियो बुक मॉल एवं ऑडियो बुक Godown को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। आपको यहाँ ऑडियो बुक पसंद आई तो लाइक ज़रूर करें। मैं उसकी लाश पर भांगड़ा डाल सकूँ। तू तू पागल तो नहीं हो गया है? मैं उसका कलेजा निकाल कर खा सकूँ। अरे क्यों ऐसी वाहिद बाही बक रहा है? ऐसा क्या कर दिया है हमने जो तू एकाएक भाई के खिलाफ आग उगलने तू लगा है? तुझे नहीं मालूम? अल्लाह कसम नहीं मालूम। तुम लोगों ने तुकाराम को मार डाला। क्या? तुका मर गया? मेरे पर दबाव बनाने के लिए तुम लोगों ने मेरे पिता समान तुकाराम को बेरहमी से कत्ल करा दिया। जे अल्लाह। सरदार, सुन, खुदा के वास्ते सुन। क्या सुनूं हरामजादे? गाली दस और दे ले लेकिन सुन। कह क्या कहना चाहता है? हमें इस बात की तो खबर है कि तुका अपना इलाज कराने के लिए लंदन गया हुआ था, लेकिन वो लौट आया था। इस बात की हमें कतई कोई खबर नहीं। मैं सच्चा मुसलमान हूँ। अपने बनाने वाले की कसम खाकर मैं कभी झूठ नहीं बोलता। मैं पाक परवरदिगार की कसम खाकर कहता हूँ कि न हमें तुका के वापस लौट आए होने की कोई खबर है और न अगर वाकई उसका कत्ल हो गया है तो उसमें हमारा कोई हाथ है।
तो ऐसा किसने किया? हमें नहीं मालूम। मुझे तो दूसरा कोई दिखाई नहीं देता जिसकी कत्ल में कोई दिलचस्पी हो। तुका के कोई तो होगा ही, वरना वो कत्ल वाकया न हुआ होता। लेकिन सुन, सुन, अभी और सुन, तू इस वक्त भड़का हुआ है। भड़के हुए आदमी की अक्ल काम नहीं करती, इसीलिए तू अपनी नाक से आगे नहीं सोचना चाहता और कूद कर इस गलत बेबुनियाद नतीजे पर पहुंचा हुआ है कि तुका का कत्ल हमने कराया। नहीं कराया? कसम खाकर तो बोला कि नहीं कराया। मैंने झूठ बोला हो तो मेरी रूह दोजख की आग में झुलसे कयामत के दिन तक उसे चैन और सुकून नसीब न हो। इससे ज्यादा मैं कुछ नहीं कह सकता। अगर ऐसा सच्चा मुसलमान है तो कबूल कर कि तू ही भाई है। अरे कैसे मैं कोई गलत, वाहियात, बेबुनियाद बात कबूल कर सकता हूँ? तू भाई नहीं है। नहीं हूं, मैं महज उसका खादिम हूं। वो पक्का ही मुंबई में नहीं रहता। नहीं रहता। वो पक्का दुबई में रहता है। अलबत्ता कभी कभार चोरी से, चुपके से इधर आता है। भाई ने तुका और वागले का कत्ल नहीं कराया। नहीं कराया। मुझे तेरी बात पर एतबार नहीं। अरे अहमक, भाई अभी तेरे से इतना नाउम्मीद नहीं हुआ कि ऐसा कदम उठाया जाने का हुक्म देता। नहीं भाई कुम्हार का गुस्सा गधे पर उतारने का हामी है। भाई भाई है, वो खुला खेल खेलता है, छुप कर वार नहीं करता। जाबर को जीतने के लिए कमजोर को अपना शिकार नहीं बनाता। बनाता है। जब जाबर पर पेश न चल रही हो तो बनाता है। क्या मतलब? पिछले तीन दिनों में दो बार मेरे पर जानलेवा हमला हुआ, लेकिन नाकाम रहा। मेरे पर पेश न चली इसलिए तुका के जरिए मेरे पर चोट की। किसने किया तेरे पर हमला? नाम बता उसका। मैं उसी को पकड़कर तेरे सामने लाता हूं और उससे कबूलवाता हूं कि उसने भाई के कहने पर तेरे पर हमला नहीं किया था। क्या मुश्किल काम है तेरे लिए या भाई के लिए? तौबा, तू तो कसम खाए बैठा जान पड़ता है कि अक्ल से काम नहीं लेगा। बातें न बना, समझा? मुझे एक बात बता, जिन लोगों ने तेरे पर हमला किया वो तेरे को पहचानते थे ना? पहचानते ही होंगे, वरना हमला क्यों कर करते? क्या कहना चाहता है?
और ये भी जानते थे कि हमला करने के लिए तू कहाँ पाया जाएगा। क्या कहना चाहता है? अरे, हम तेरा पता जानने के लिए अक्खी मुंबई में मारे मारे फिर रहे हैं। अगर तेरा हमलावर हमारा आदमी होता तो इसका मतलब है कि हमें मालूम था कि तू कब कहाँ पाया जाता था। ऐसा होता तो क्या हम तेरे खुद हमारे रूबरू नमूदार होने के मोहताज होते? सफ़ेद फूल के शिनाख्ती निशान के मोहताज होते। सीधे ही तेरे सिर पर न आ खड़े होते तुझे ये फतवा सुनाने की या तो हमारे से इत्तफाक की राह पकड़ या जहन्नुम रसीद हो। विमल के मुँह से बोल न फूटा। भाई को अभी तेरे से नाउम्मीदी नहीं हुई। उसे जब तेरे से नाउम्मीदी हो जाएगी तो वो जैसे भी बन पाएगा, तेरे पर सुन रहा है। तेरे पर वार करेगा और तब उसका एक ही वार तेरी हस्ती मिटा देगा। ये सब लिफाफेबाजी है जो तू अपने भाई को खुदा से भी दस इंच ऊँचा साबित करने के लिए कर रहा है। चल ऐसे ही सही, लेकिन यकीन कर, तुका की मौत से हमारा कोई लेना देना नहीं। तो किसका है? आधी रात से ऊपर का टाइम हो रहा है, जाके सो जा। कोई घूंट वूंट लगाता हो तो और भी अच्छा लगा और सो जा। सुबह जब सोकर उठेगा तो भेजे पर जो गुस्से का शैतान सवार है वो रुखसत ले चुका होगा। तब तू कोई अक्ल की बात सोचने के काबिल होगा। तब तुझे अपने आप सूझेगा कि ये पीठ पीछे वार तेरे पर किसने किया। अब जा, सो जा वर्टिकल बार मैं खुदावंद करीम से तेरे लिए दुआ करूँगा कि वो तुझे सुकून अता फरमाए और जो सदमा तुझे लगा है, उसे झेलने की तुझे ताकत दे। संबंध विच्छेद हो गया। एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क। शुक्रवार 12 मई, दिल्ली, मुंबई। सुबह ड्यूटी पर पहुँचते ही सब इंस्पेक्टर जनकराज अपने एसएचओ के हुजूर में पेश हुआ। गुड मॉर्निंग सर, वो बोला। आओ भाई। एसएचओ नसीब सिंह बोला। बैठो। शुक्रिया जनाब वर्टिकल बार। क्या खबर है? कल नौ बजे या उसके बाद टीवी न्यूज़ देखी? नहीं। आज का अखबार? वो भी नहीं। वो क्या है कि कल मैं बीवी बच्चों के साथ एक शादी पर गया था। आठ बजे का गया, डेढ़ बजे लौटा था। दो बजे कहीं जाके सो पाया, इसलिए आज साढ़े नौ बजे तक नींद न खुली। अब मैं अभी तुम्हारे आगे आगे ही यहाँ आ बैठा हूँ।
फिर तो करारी खबर है आपके लिए। क्या? वो लड़की सुमन गोल मार्केट के कोविल हाउसिंग कम्प्लेक्स वाली काम हो गया उसका। अरे, कब? कल दोपहर बाद किसी वक्त। चसी, दिल्ली में ही। लौट आई। लौटा दी गई। लाश की सूरत में। क्या किस्सा है भाई? सर, कल नौ बजे की न्यूज़ में उस लड़की सुमन वर्मा की तस्वीर दिखाई गई थी और बताया गया था कि महिपालपुर रोड पर एक सरकारी मुर्दा गाड़ी एक्सीडेंट की शिकार हो गई थी। उस मुर्दा गाड़ी में सुमन वर्मा की लाश बंद थी। लाश बंद थी। यानी कि वो एक्सीडेंट की वजह से लाश न बनी। नहीं, साहब। ज़िंदा सुमन वर्मा का मुर्दा गाड़ी में क्या काम? तो कैसे? कैसे? मैं सब बताता हूँ। मुझे अपनी कह लेने दीजिए, फिर सब अपने आप ही स्पष्ट हो जाएगा। कहो कहो। टीवी की वो खबर देखकर सुमन वर्मा की बाबत मेरी उत्सुकता जाग उठी थी। नतीजतन में फौरन महरौली थाने पहुँचा था जिसके अंडर की वो दुर्घटना स्थल आता था। वहाँ मुझे मालूम हुआ कि मुर्दा गाड़ी एक खड्ड में जा गिरी थी और उसमें आग लग गई थी। गाड़ी में एक ताबूत लदा हुआ था जो कि बाहर आ गिरा था और एक पहलू के बल उल्टी गाड़ी के नीचे एक तिहाई दब गया था। गिरते वक्त ताबूत खुल गया था और उसमें से लाश नुमाया होने लगी थी। ये गारंटी कैसे है कि वो लाश ही थी? क्या इसलिए कि वो ताबूत में बंद थी और ताबूत मुर्दा गाड़ी में था? नहीं, साहब, सिर्फ़ इसलिए नहीं। वो क्या है कि उस लाश का पोस्टमार्टम हुआ हुआ था। गले से लेकर पेट तक सिली हुई वो साफ़ दिखाई देती थी। तुमने लाश देखी थी? जी हाँ। वो यकीनन सुमन वर्मा की लाश थी। तुम कहते हो कि एक्सीडेंट के बाद मुर्दा गाड़ी में आग लगी गई थी। तो फिर लाश जलने से कैसे बच गई? जलने से नहीं बची थी, लेकिन पूरी नहीं जल सकी थी। क्यों? क्योंकि ऐसा हो पाने से पहले फायर ब्रिगेड वालों ने मौका वारदात पर पहुंचकर आग बुझा दी थी। सड़क पर से किसी ने उस आग का नजारा किया था और अपने मोबाइल।
फोन से फायर ब्रिगेड को फोन कर दिया था। फायर ब्रिगेड आनन फानन वहां पहुंचा था, इसलिए सब कुछ स्वाहा हो चुकने से पहले आग बुझा दी गई थी। नतीजतन लाश का चेहरा और कंधे जलने से साफ बच गए थे, छाती और पेट महज झुलसे थे, लेकिन कमर के नीचे का तमाम हिस्सा जलकर कोयला हो गया था। ओह, मुर्दा गाड़ी के ड्राइवर पर क्या बीती? वो वहां नहीं था। यानी कि एक्सीडेंट होने पर वैन को छोड़कर भाग गया था। साहब, सरकारी मुर्दा गाड़ी का ड्राइवर भागकर कहा जा सकता था? क्या कहना चाहते हो? वो गाड़ी चोरी की थी। यानी कि वो ड्राइवर फर्जी था? यकीनन साबित हो चुका है। महरौली थाने वाले गाड़ी के असली ड्राइवर से बात कर भी चुके हैं, जो कि गाड़ी को मरम्मत के लिए निकलसन रोड की एक रिपेयर शॉप में छोड़कर आया था। वर्टिकल बार वो निगमबोध घाट की गाड़ी थी जो कि रिपेयर शॉप से चुराई गई थी। उस लाश को ढोने के लिए जाहिर है। कहां से ढोने के लिए? कहां थी लाश? क्या किस्सा है? लाश क्योंकि ताबूत में बंद थी और ताबूत पर क्योंकि इंडियन एयरलाइंस का एयरक्रेट का स्टिकर लगा हुआ था, इसलिए एयरपोर्ट पर उस बाबत तफ्तीश की गई थी। पता लगा था कि कल इंडियन एयरलाइंस की दोपहर की फ्लाइट से तीन ताबूत पहुंचे थे। उसमें से दो के क्लेमेंट प्लेन पर उनके साथ ही आए थे। तीसरा कार्गो के तौर पर सेल्फ की बुकिंग पर दिल्ली पहुंचा था, इसलिए उसे छुड़ाने वाले का कोई नाम पता दिल्ली एयरपोर्ट पर इंडियन एयरलाइंस के कार्गो ऑफिस में उपलब्ध नहीं है। बाकी दो ताबूतों की बाबत ऐसी जानकारी उपलब्ध थी, इसलिए महरौली थाने वालों ने उन्हें मुंबई से लाने वालों से बात कर ली थी। इसका तो साफ मतलब हुआ कि वो तीसरा सेल्फ वाला ताबूत ही था जो कि दुर्घटना की शिकार मुर्दा गाड़ी में बंद था। बिल्कुल। यानी कि वो लड़की, वो सुमन वर्मा, ट्रेन पर सवार होकर मुंबई गई और दो दिन बाद कल लाश बनकर दिल्ली लौटी। वैसे तो साहब इतनी ही बात कम रहस्यपूर्ण नहीं, लेकिन बात इतनी ही होती तो भी गनीमत थी। यानी कि अभी और भी पोल है। बहुत बड़ी, ढोल की पोल जितनी बड़ी। क्या किस्सा है?
उस अधजली लाश को पोस्टमार्टम के सुपुर्द किया गया था क्योंकि एक्सीडेंटल केस में ऐसा ही दस्तूर है। नए पोस्टमार्टम में ये पाया गया था कि मौत हुए 48 घंटे हो चुके थे। ये मामूली प्रोसीजरल बात है। जो खास हैरान कर देने वाली बात है वो ये है कि लाश में से उसका दिल, जिगर और आंतें गायब थीं। हे भगवान! लाश क्या किसी अघोरी या किसी चांडाल के पल्ले पड़ गई थी जो? और लाश की पसलियों के पिंजर में प्लास्टिक की एक थैली फंसी पाई गई थी जिसमें कि सौ ग्राम प्योर हेरोइन थी। यानी कि उस एक थैली में लाखों का माल था। एस एच ओ सन्न रह गया। अंडरस्कोर अब समझे कुछ साहब? जनकराज अर्थपूर्ण स्वर में बोला। हेरोइन की एक थैली एस एच ओ मंत्रमुग्ध स्वर में बोला, सिर्फ एक थैली, जो कि बेध्यानी में किसी की लापरवाही की वजह से लाश में अटकी रह गई थी। लाश में एक थैली की मौजूदगी और उसमें से उसके वाइटल ऑर्गन्स की गैर मौजूदगी साफ जाहिर करती है कि लाश को हेरोइन ढोने के कंटेनर के तौर पर इस्तेमाल किया गया था। लाश हेरोइन से भरा बक्सा था जो कि अगर एक्सीडेंट न हुआ होता तो दिल्ली के किसी टॉप के नारकोटिक्स स्मगलर के पास पहुंचता। तुम ये कहना चाहते हो कि लाश हेरोइन की वैसी कई थैलियों से भरी हुई थी और उसमें कई थैलियों की जगह बनाने के लिए ही उसकी आंतें, दिल, जिगर वगैरह निकाल दिए गए थे। बिल्कुल साहब, लाश में कई थैलियां न होती तो एक कहां से आती? यानी कि एक्सीडेंट के बाद लाश में से माल निकाल लिया गया था और ये काम क्योंकि दिनदहाड़े राह चलती सड़क पर किया गया था इसलिए हड़बड़ी में हेरोइन की एक थैली लाश में रह गई थी। बिल्कुल। फिर तो ये भी हो सकता है कि मुर्दा गाड़ी को आग एक्सीडेंट की वजह से न लगी हो, उसे जानबूझकर सबूत नष्ट करने के लिए आग लगाई गई हो। जी हाँ, किसी राहगीर ने, किसी मोबाइल वाले राहगीर ने फायर ब्रिगेड को फोन करने की जिम्मेदारी न दिखाई होती तो लाश यकीनन जलकर ऐसी कोयला हो चुकी होती कि उसकी शिनाख्त असंभव होती और हेरोइन की वो एक थैली भी लाश के साथ ही भस्म हो चुकी होती। और हमें सपने में ख्याल न आता कि वो लाश सुमन वर्मा की हो सकती थी, जो कि हमारे हवलदार शीशराम की आंखों के सामने सोहल के बच्चे के साथ मुंबई की गाड़ी में सवार हुई थी। जाहिर है बच्चे का क्या हुआ होगा, भगवान जाने।
लड़की का उसकी लाश को हेरोइन का संदूक बनाने के लिए कत्ल हुआ होगा या मरी वो दुर्घटनावश ही होगी, लेकिन लाश इत्तेफाक से हेरोइन स्मगलरों के हाथों पर पड़ी होगी। कुछ भी हुआ हो सकता है, लेकिन अगर दूसरी बात सच है तो फिर तो ये लाखों में एक चांस वाला इत्तेफाक हुआ। बहरहाल जो भी हुआ, जैसे भी हुआ, हेरोइन स्मगलिंग के एक बहुत सोचे विचारे षड्यंत्र के तहत हुआ। जी हाँ। शुक्र है कि ऐसा फसादी केस हमारे पल्ले न पड़ा। महरौली थाने वालों के पल्ले भी नहीं पड़ा है, साहब। मतलब केस नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो को सौंप दिया गया है। तुम्हारा क्या ख्याल है, लाश में सात आठ किलो हेरोइन तो समा ही गई होगी। सात आठ नहीं तो पाँच छह किलो तो कहीं नहीं गई। इतनी मिकदार भी मोटा माल ही कहलाएगी। जी हाँ। पहले तो दिल्ली का ड्रग लॉर्ड गुरबख्शलाल हुआ करता था। वो तो पहुँच गया ऊपर। अब कौन पर निकाल रहा होगा उसकी जगह लेने के लिए? कोई भी हो सकता है, साहब, लेकिन मेरा एतबार झामनानी पर है। वजह? ऐसे ही अंदर की आवाज़ है। उन्ह एस एच ओ हंसा अंदर की आवाज़ है। कहता है अंदर की आवाज़ है। साहब, जो मेरे मन में था, मैंने बोल दिया। जनकराज, जिन बातों की वजह से झामनानी हमारी निगाहों में आया है, उनका हेरोइन स्मगलिंग से कोई रिश्ता नहीं बनता। हेरोइन स्मगलर न मायाराम था, न सोहल है। साहब, इस बात में अब कोई दो राय मुमकिन नहीं कि हमारा हवलदार तरसेमलाल झामनानी के हाथों बिका हुआ है। इसीलिए ज़ाहिर है कि उसी ने मायाराम की बाबत हर बात झामनानी तक पहुंचाई थी। मेरे से नाउम्मीद होकर उसी को सोहल की तस्वीरों की कापियों के लिए सांठा गया था। कुबूल। सब कुबूल। लेकिन इनमें से कोई बात हेरोइन स्मगलिंग के खतरनाक धंधे से जुड़ी नहीं दिखाई देती। तो फिर वो क्यों सोहल की फिराक में है? होगी कोई वजह। वो तो आपने कल भी कहा था और ये भी कहा था कि वो वजह आप जान के रहेंगे, लेकिन वजह का कोई सिर पैर, कोई और छोर, कोई अंदाज़ा तो होना चाहिए।
मेरा अंदाजा है कोई जाती खुंदक। झामनानी की सोहल से। हाँ? आप झामनानी का कोई आदमी फोड़ने की जुगत भिड़ाने वाले थे। भाई, अभी कल शाम की तो बात है वो। आज करेंगे कुछ। हर काम अभी लगाओ, अभी दर्द बंद वाली किस्म का तो नहीं होता। ऐसे काम होते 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 हैं। होगा ये काम। उम्मीद तो पूरी है कि देर सबेर होगा। झामनानी का कोई तो ऐसा जमूरा मिलेगा जो पुलिस से बना के रखने का तमन्नाई होगा, जो पुलिस पर एहसान करना अपने लिए मुफीद काम समझेगा। ओह! फिर तो उसी के ज़रिए ये पता लगाने की कोशिश की जा सकती है कि झामनानी की सोहल से क्या खुंदक है। करेंगे भाई, बहुत कुछ करेंगे। पहले सांठ तो पाए ऐसा। कोई बंदा। आप तरसेमलाल को भी फिट। वो भी करेंगे। वो भी करेंगे। तू हौसला रख। अभी तो दिन चढ़ा है, यार। जनकराज खामोश हो गया। एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क। छोटा अंजुम ने घड़ी पर निगाह डाली। साढ़े नौ बज चुके थे। फिर भी उसने झिझकते हुए भाई को फोन लगाया। आदाब। जवाब मिला तो वो तत्पर स्वर में बोला, छोटा अंजुम बोलता हूँ। क्या खबर है? भाई तुकाराम खलास। उसका जोड़ीदार वागले खलास। है। अरे, कैसे? कब? कहाँ? छोटा अंजुम ने बताया। किसका कारनामा है ये? भाई ने पूछा। मालूम नहीं पण सोहल समझता है कि ये हमारा काम। कैसे मालूम? कल रात वारदात के बाद मेरे को फोन किया। बहुत तड़प रहा था। बहुत वाहित बाही बक रहा था। छोटा अंजुम एक क्षण ठिठका और फिर झिझकता हुआ बोला, आपके खिलाफ। साफ इल्जाम लगा रहा था कि तुका का कत्ल आप हमने कराया था। तू क्या बोला? मैं वही बोला जो सच था। मैंने कसम खाकर कहा कि उस काम में हमारा कोई हाथ नहीं था। उसे यकीन आ गया। लगता तो नहीं। क्यों? क्योंकि वो बहुत भड़का हुआ था। आपके हमारे खिलाफ आग उगल रहा था। छोटा अंजुम बोलो, बाप तू अहमक है।
जी। अरे नामाकूल, जब तुका की मौत की चोट उस पर इतनी भारी गुजरी थी तो उसे समझने देना था कि वो काम हमारा था। किसी और के मुगालते में अगर उसे हमारी ताकत का एहसास हो रहा था तो होने देना था। ओह, ये तो बहुत बड़ी भूल हुई। और मैं क्या बोला? मेरे को ये नहीं सूझा था। मैंने तो उल्टे जी जाने से कोशिश की थी उसे ये यकीन दिलाने की कि ये काम हमारा नहीं था। मुझे सूझा ही नहीं था कि जिस वाक्य ने उसे ऐसा हिलाकर रख दिया था, उसका क्रेडिट हमें लेना चाहिए था। बहरहाल यूँ उसकी एक कमजोरी हमारे हाथ लगी है। अपने किसी अजीज की, किसी करीबी की जान जाती देखकर वो तड़पता है। अंगारों पर लोटता जान पड़ता था। बा, अब तू किसी ऐसे शख्स की तलाश कर जो उसका करीबी हो ताकि हम उसे और तड़पाने का सामान कर सकें। तू सोहल को तलाश न कर सका, लेकिन क्या तू उसके किसी करीबी को, किसी अजीज को, किसी खासुल खास को भी नहीं तलाश कर सकता? मैं समझ गया। मैं पूरा कोशिश करूंगा। वो दोबारा तुका की बाबत तेरे से बात करे और अभी भी यही समझता लगे कि वो काम हमारा था तो समझने दे उसे, बल्कि शह दे उसे, उसे समझने दे कि पहले तूने उस बाबत झूठ बोला था। भाई, मैं एक परवरदिगार की कसम खाकर। कसम तोड़ने को कौन बोला तुझे? मैं बोला उसे समझने दे। मैं ये नहीं बोला कि तू उसे समझा। तू बात ही मत करना इस बाबत उससे। तू जितना इस बात को टालेगा उसका शक उतना ही मजबूत होगा कि असल में ये काम हमारा ही था और पहले उसके कहर से खौफ खाकर तूने झूठ बोला था। मैं समझ गया बा, सब ऐसी होगा। बढ़िया। एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क। घंटी बजने पर विमल ने रिसीवर उठाकर कान से लगाया। हल्लो, वो माउथपीस में बोला। बाप, आवाज आई, मैं मुबारक अली। बोलो मियाँ, कैसे फोन किया सुबह सुबह? अच्छा हुआ तू होटल के फोन पर मिल गया। बाप, बुरी खबर। क्या हुआ? बहुत बुरी खबर है बा, इतनी बुरी की जुबान पर नहीं आती।
अरे, अब कुछ कह भी चुको। क्यों मुझे सस्पेंस में डाल रहे हो? बाप, सुमन बीबी, क्या हुआ उसे? मेरे से नहीं कहा जाता। हाशमी से सुन। मैं फोन उसे देता है। हाशमी ने दबी आवाज में सुमन की बाबत वो सब बयान किया जो कि टीवी की खबरों में आया था और अखबारों में छपा था। दाता विमल के मुंह से निकला, किस जंजाल में जा फंसी वो बेचारी? जनाब हाशमी की आवाज आई, वो बहुत बड़ी साजिश का शिकार हुई जान पड़ती है। किसकी साजिश? पता लगाने की कोशिश करेंगे। अब लाश का क्या होगा? मामू भी यही पूछ रहे हैं। मामू, तुम भी मुबारक अली के भांजे हो? हाँ, मामू ने ही बताया था आपको। कब? तब जब पिछली बार आप दिल्ली में थे, जब मैं आपका भेजा कुल्लू से वापस लौटा था। ओह, भूल गया मैं। याददाश्त बहुत बिगड़ती जा रही है मेरी। हम चौदह भांजे हैं मामू के, पांच बहनों से। ओह, लाश का कोई क्लेमेंट सामने न आया तो उसे लावारिस करार दे दिया जाएगा और इलेक्ट्रिक क्रीमेटोरियम के हवाले कर दिया जाएगा। ऐसा नहीं होना चाहिए। तो क्या करें? हम तो मुसलमान हैं, हमें हिंदू की लाश कौन सौंपेगा? मुझे सोचने दो, होल्ड रखना। विमल ने माथा थाम लिया। अभी वो तुका और वागले के हौलनाक अंजाम से उबरा नहीं था कि वो नई विपत्ति सामने आ गई थी। जिस लड़की ने उसके बेटे से उस तक सुरक्षित पहुंचाने के लिए इतनी जहमतें उठाई थीं, जिसकी जान ही उनकी वजह से गई जान पड़ती थी, उसे क्या वो लावारिस विद्युत शवदाह गृह के हवाले हो जाने दे। लेकिन एक ही वक्त में वो दिल्ली और मुंबई दोनों जगह भी तो मौजूद नहीं हो सकता था। मैं दिल्ली जाती हूँ। तब तक खामोशी से पास बैठी नीलम एकाएक बोली। सूरज विमल के मुंह से निकला। फिरोजा संभाल लेगी, थोड़े ही अरसे की तो बात है, कल तक तो लौट भी आऊंगी। सोचते हैं, अभी चुप कर। नीलम खामोश हो गई। दिमाग पर जोर देता विमल उस दुश्वारी का कोई हल सोचता रहा।
वाहे गुरु सच्चे पातशाह, जीव जंत सभी शरण तुम्हारी, सरब चिंत तुध पासे। हाशमी, वो माउथपीस में बोला। जनाब, हाशमी की आवाज आई। गैलेक्सी के शुक्ला साहब के पास जा, उनको बोल कि वो अपने आप को सुमन का अभिभावक बताकर उसकी लाश क्लेम करें। वो करेंगे ऐसा, मेरी खातिर जरूर करेंगे। अगर आप आ सकते होते तो तो बात ही क्या थी, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता। गुस्ताखी माफ जनाब, वजह? कल रात तुकाराम और वागले के लंदन से मुंबई पहुंचते ही उनका कत्ल हो गया है। उन दोनों का भी इस दुनिया में कोई नहीं। मेरा उनकी खातिर इधर रुकना जरूरी है। तुकाराम, वागले, तू नहीं जानता, मुबारक अली जानता है। जरा होल्ड कीजिए। कुछ क्षण हमारी की खुसर पुसर जैसी आवाज विमल को सुनाई दी, फिर मुबारक अली लाइन पर आया। बाप, ये क्या बोला तू? कौन ये नापाक काम किया? अभी मालूम नहीं। यहाँ की पुलिस इसे गैंग किलिंग बता रही है, लेकिन किसी की निशानदेही की जिम्मेदारी नहीं ले रही। लेकिन होंगे कौन वो मरदूद जिन्होंने? नहीं मालूम, कुछ समझ में नहीं आ रहा। अक्ल ये कहती है कि ये कंपनी की किस्म का काम है, लेकिन कंपनी अब कहाँ रखी है? बाप, आज अगर मैं जिंदा हूं, मैं कब का फांसी पर नहीं झूल गया तो तुकाराम की वजह से, जिसने पुलिस हेडक्वार्टर से एन पुलिस कमिश्नर की नाक के नीचे से मेरे भाग निकलने और फरार हो जाने का इंतजाम किया था। बाजरिया वागले, मैंने उसे वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में पैगाम भेजा था कि अगर मुबारक अली जिंदा रहा तो कभी उसके किसी काम आके दिखाएगा। अब तू बोलता है कि वो मुझे मौका दिए बिना ही इस जहां से रुखसत हो गया। हाँ, अपना कर्जा छोड़ गया वो मेरे ऊपर। मुबारक अली, जो खतरनाक मवाली और दुर्दांत हत्यारा था, का गला रुध गया। अब मैं कर्जाई मरूंगा। बा। विमल खामोश रहा। बाप, तू उधरीच रह, इधर मैं सब संभालता है, हाशमी सब संभालता है, हम सब सब संभालते हैं।
लेकिन मैं एक ही जैसे कामों को दो मुख्तलिफ जगह कैसे अंजाम दे सकता हूँ? इधर मैंने अपने पिता समान तुका को, अपने भाई समान वागले को भी तो मुखाग्नि देनी है। ये कैसा इम्तहान ले रहा है मेरा वाहे गुरु मेरा। सब ठीक हो जाएगा। धुंध मिट जाएगी। चानन हो जाएगा। सूरज निकलेगा तो तारे छुप जाएंगे, अंधेरा भाग जाएगा। सब ठीक हो जाएगा सरदार जी, सब ठीक हो जाएगा। विमल ने सहमति में सिर हिलाया और एक आह भरी। मुझे वो दिन याद आते हैं, फिर वो बोला, जबकि बखिया से हमारी जंग जारी थी। तब बखिया ने तुका के भाइयों पर ऐसा कहर बरपाया था कि एक की मिट्टी उसने अभी ठिकाने नहीं लगाई होती थी कि दूसरे की मौत की खबर आ जाती थी। कैसा शेरदिल था तुका जो इतने सदमे झेल गया। तुम भी शेरदिल हो, सरदार हो, खालसा हो। माता भगवती भवानी तुम्हें बेपनाह ताकत देगी। दाती ही तुम्हें दिशा ज्ञान कराएगी। विमल खामोश रहा। अगम अगोचर अलख अपारा, चिंता करहु हमारी। तभी इरफान और शोहाब वहां पहुंचे। क्या खबर है? विमल व्यग्र भाव से बोला। बारह बजे होगा पोस्टमार्टम। शोहाब बोला, एक बजे तक लाशें मिल जाएंगी। जल्दी क्यों नहीं? पोस्टमार्टम वाला डॉक्टर आता ही बारह बजे है और ढाई तीन से पहले असल काम नहीं शुरू करता। कुछ करना था इस बाबत। किया। तभी तो पोस्टमार्टम बारह बजे होगा और फौरन सुपुर्दगी की कार्यवाही होगी, वरना वो तो शाम भी कर दे तो कोई बड़ी बात नहीं। इसका मतलब है कि मैं तीन बजे तक अंतिम संस्कार से फारिग हो सकता हूं और फिर चार या पांच बजे की फ्लाइट पकड़कर दिल्ली। बाप इरफान जल्दी से बोला, तू ऐसा नहीं कर सकता। क्या बोला? कैसा नहीं कर सकता? तू तुका और वागले का संस्कार नहीं कर सकता। क्या बकता है? वो मेरे मालूम मालूम वो दोनों मेरे भी उतने ही सगे थे जितने की तेरे, बल्कि तेरे से ज्यादा, लेकिन उनके संस्कार की बाबत जो तू चाहता है वो नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि मैं तेरे को ऐसा नहीं करने दूंगा। अरे क्यों नहीं करने देगा?
क्योंकि मरने वाला तुका था जिससे तेरे ताल्लुकात से तमाम अंडरवर्ल्ड ही नहीं, पुलिस भी वाकिफ है। हर कोई इस बात से भी वाकिफ है कि तुका का इधर कोई नहीं है। कभी इधर उसके साथ उसके चार भाई थे, लेकिन सब के सब कंपनी के साथ छिड़ी तेरी जंग में शहीद हो गए। जिन लोगों ने तुका को मारा है, वो इस हकीकत से बेखबर नहीं हो सकते। उन्हें भी और पुलिस को भी तेरे से बराबर ये ही उम्मीद होगी कि तुका की चिता को आग तू देगा। वागले की बाबत उन्हें कोई गलतफहमी हो सकती है, लेकिन तुका की बात नहीं। वो तुका की लाश पर निगाह रखेंगे और जहां लाश जाएगी वहां पहुंचेंगे। बाप, नतीजा जानता है क्या होगा? या तो तू तुका के कातिलों के हाथों मारा जाएगा या पुलिस की गिरफ्त में पहुंचेगा। मुझे परवाह नहीं। मैं चाहे गोली खाऊं, चाहे फांसी लगूं, तुका का अंतिम संस्कार मेरे ही हाथों होगा। और अगर वागले का कोई सगा संबंधी सामने नहीं आता तो उसका भी। बाप, तू जज्बाती हो रहा है। कमबख्तो, क्या उम्मीद करते हो मेरे से इन हालात में? पत्थर हो जाऊं। वक्त की जरूरत तो ये ही है, लेकिन लगता है कि तू वक्त की जरूरत को नहीं समझने वाला। विमल खामोश रहा। शहाब को उम्मीद थी कि विमल उससे पिछली रात की बाबत सवाल करेगा, लेकिन ऐसा न हुआ। खुद शहाब ने उस नाजुक घड़ी में उस बाबत जुबान खोलना मुनासिब न समझा। ठीक है। इरफान असहाय भाव से गर्दन हिलाता हुआ बोला, करते हैं कुछ। जौहर ज्वाला में जारी। कृपया मेरे चैनल ऑडियो बुक मॉल एवं ऑडियो बुक Godown को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। आपको यहाँ ऑडियो बुक पसंद आई तो लाइक ज़रूर करें। समाप्त।